फ्लोरीन था वो क्या करता था, कार्बन कार्बन की जो चेन्स थी उस कार्बन कार्बन की चेन से इलेक्ट्रॉन खींचता था। तो जो लोग इलेक्ट्रॉन खींचते हैं कार्बन कार्बन की चेन से, उनको माइनस आई इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स कहते हैं। अगर मान लो कोई नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर प्रेजेंट है और नाइट्रोजन पर प्रेजेंट है, कार्बन पर प्रेजेंट है, तो वो नेगेटिव चार्ज कहां ज्यादा स्टेबल होता है? नेगेटिव चार्ज जहां पे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वहां ज्यादा स्टेबल होता है। हाइपर कॉन्जुगेटिव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, यहां पर चार बनेंगे, तो जहां पे जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर वो उतना ज्यादा स्टेबल होता है। सिमिलरली जैसा कि रेजोनेंस में कहा करते थे, जिसके जितने ज्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे वो मॉलिक्यूल उतना ज्यादा स्टेबल होता है। ये इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर इन दोनों में सेम आ रहे थे, इसलिए हमने यहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग कंसीडर किया है। इसमें ना कंसिडर कर देना क्योंकि यहां माइनस एम थोड़ी ना। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। Welcome to this amazing platform physics वाला। मेरा नाम ओम और आप देखना शुरू कर चुके हैं ArjunaNEET के इस बेहतरीन से यूट्यूब बैच में OrganicChemistry का अगला lecture, that is GOC general organic chemistry. यहां पर बहुत सारी बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाए जाएंगे। यही वो CHAPTER है जिस पर आपके OrganicChemistry की बिल्डिंग करी होगी भैया। बिल्डिंग क्या होगी? खड़ी होगी। तो ये एक आधारशिला है, ये वो बेस है, ये वो नींव है जिसको बिना पढ़े, बिना समझे, बिना मजबूत किए आप अपनी इमारत बना नहीं पाएंगे। तो कृपया ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे। और मैं आपको बता दूं, ये CHAPTER कंप्लीटली कॉन्सेप्चुअल है, तो कॉन्सेप्चुअल अप्रोच पर ध्यान देंगे, रटने पर ध्यान नहीं देना है। यूजुअली आप में से बहुत सारे बालक रटते हैं, इसीलिए उनको समस्याएं आती हैं। एक बात है कि समझ में ना आना, तो एक बात ध्यान रखना, मैं कोशिश करूंगा कि समझा दूं। अगर कहीं पर आपको प्रॉब्लम आती है थोड़ा सा पीछे जाइए एक दो मिनट और उसको दोबारा सुन करके वहां तक पहुंचेगा। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं हर एक शब्द क्लियर होने वाला है। शब्द बोल रहा हूं, सेंटेंस तो समझ ही जाएंगे फिर, है ना। आइए जी, ये सारे टॉपिक जो आपको पढ़ने हैं वो ये रहे। यहां पे टोटोमेरिज्म जो पॉइंट लिखा है, वैसे तो ये आइसोमेरिज्म में पढ़ा दिया जाता है, लेकिन आइसोमेरिज्म में मैंने इसलिए नहीं पढ़ाया क्योंकि वहां उसको समझना कठिन है। तो यहां पे समझेंगे क्योंकि हमें यहां पर एसिड और बेस के बारे में पता चल चुका होगा। आइए जी, आज का हमारा टॉपिक है that is cleavage of bond. हम यहां से शुरुआत करेंगे। हम बॉन्ड के साथ तोड़ताड़ मचाएंगे। दो तरीके से तोड़ा जा सकता है। अब बॉन्ड क्या होता है भैया? ए और बी, दो लोगों ने क्या किया, एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करके एक सिग्मा बॉन्ड बनाया। अब हमें वही सिग्मा बॉन्ड तोड़ना है, तो दो तरीके से तोड़ सकते हैं। या तो दोनों इलेक्ट्रॉन ए को दे दें या दोनों इलेक्ट्रॉन बी को दे दें, तो किसी में से ए और बी में से कोई ऐसा होगा जिसके पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, लेकिन इनमें से कोई एक ऐसा होगा जिनके पास दोनों इलेक्ट्रॉन होंगे। अच्छा, पहला तरीका। दूसरा तरीका है कि वो जो दो, दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड में थे, शेयर्ड पेयर्ड ऑफ इलेक्ट्रॉन, उनको एक उठा करके ए को दे दीजिए, एक बी को दे दीजिए। तो इस दो तरीके को हम नाम देते हैं। पहला पढ़ लेते हैं, पहला तरीका है दैट इज होमोलिटिक क्लीवेज। तो ऐसा तोड़ताड़, ऐसी ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड जहां पर सबको इज्जत दी जा रही है, मतलब सेम तरीके से इसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है इलेक्ट्रॉन का। मतलब क्या कहने का है कि जैसे मान लीजिए, शब्द समझिएगा, जैसे मान लीजिए कहीं पर कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, कहीं पर कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, और इस बॉन्ड को बनाने में कार्बन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, हाइड्रोजन ने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, और मैं कुछ इस तरीके से इसका विभाजन करूं, इसको तोड़ूं कि एक इलेक्ट्रॉन को उठा करके मैं इधर रख दूं और दूसरे इलेक्ट्रॉन को उठा करके मैं इधर रख दूं। जब आप एक इलेक्ट्रॉन को इस तरीके से हटाएं तो देखिए पूरा एरो नहीं बनाना, हाफ एरो बनाना, हाफ एरो बनाना है। तो इस तरीके से क्या बनता है वो देख लेते हैं। जब इस तरीके से टूटता है तो कार्बन की खोपड़ी पर, कार्बन की खोपड़ी पर उसका ही एक इलेक्ट्रॉन यहां पर और हाइड्रोजन की खोपड़ी पर उसका ही एक इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाता है। अगर मैं वैलेंसी की बात करूं तो यहां पर चाहो तो वैलेंसी भर लियो भैया, भर लियो भैया। यहां पर हमने क्या किया, ये वैलेंसी भरने की बात करी, यहां पर कुछ भी लगा हो सकता है, इसकी तीन वैलेंसी यहां पर हमने भर दी है। बात ठीक ठाक है, समझ में आ रही है? यस। ये होमोलिटिक क्लीवेज है और होमोलिटिक क्लीवेज से जो लोग पैदा होते हैं, जिनका जन्म होता है, उनको हम रेडिकल्स कहते हैं। मेरे साथ शब्द बोलिए, क्या बोलते हैं इसको? रेडिकल बोलते हैं। ठीक है जी, इसको हम रेडिकल बोलते हैं। एक एक इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं, इस तरीके से लोग रेडिकल कहलाते हैं। तो कोई कहे अंग्रेजी में लिखकर कि होमोलिटिक क्लीवेज के बाद हमें रेडिकल्स मिलते हैं, तो बात समझ जाओगे ना? हाँ सर। आइए अगला देखते हैं। अगली चीज है भैया जी हेट्रोलिटिक क्लीवेज। क्या हेट्रोलिटिक क्लीवेज? हेट्रो का मतलब ही होता है डिफरेंट। हेट्रो का मतलब डिफरेंट, मतलब देखो यहां सेम का क्या मतलब था, कौन बताएगा जी सेम का मतलब क्या होता है? सर हमारा दिमाग बताएगा, हाँ हम बताते हैं क्या होगा। सेम का मतलब ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस तरीके से किया गया कि वो सेम तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन है, एक इलेक्ट्रॉन इनको तो एक इलेक्ट्रॉन इनको। यहां डिफरेंट टाइप का क्या देखने को मिलेगा वो सुनो, डिफरेंट शब्द पकड़िएगा, ये हेट्रो शब्द आपको पूरी Chemistry में कई बार मिलेगा। समझात समझावत है बालक, इधर देखो पहली कंडीशन लेता हूं जहां पर कार्बन ने अपनी वैलेंसीज मान लीजिए तीन किसी और से भरी हैं, एक मैंने सामने फ्लोरीन ले लिया है, क्या लिया बालक? फ्लोरीन लिया है। मैं कार्बन एंड फ्लोरीन के इस बॉन्ड को प्यार से देखना चाहता हूं, और जब मैंने देखा तो हमने पाया कि कार्बन ने एक इलेक्ट्रॉन अपना दिया होगा, फ्लोरीन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया होगा। अब हमें पता है कि यार फ्लोरीन जो होता है वो बहुत ही ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो क्या करेगा? कार्बन से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, अपनी तरफ खींचेगा। तो इस तरीके से यहां मान लीजिए कि भैया फ्लोरीन जो है इलेक्ट्रॉन को रखने की, पाने की लालायत है भैया, इच्छा रखता है। अच्छा जी, तो इसलिए एक्चुअली यहां पर क्या होगा, ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके फ्लोरीन की खोपड़ी पर इस तरीके से आ जाएंगे। जब दोनों इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन की खोपड़ी पर जाएंगे तो क्या होगा समझना, कार्बन जिसकी वैलेंसी तीन भरी गई है किसी से, उस पर क्या होगा, अरे उसका तो इलेक्ट्रॉन कोई ले गया। समझो किसी एटम से तुमने इलेक्ट्रॉन निकाला है, तुमने इलेक्ट्रॉन निकाला है तो क्या होगा, उसकी खोपड़ी पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्या आएगा भैया? उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अरे किसी एटम का तुमने इलेक्ट्रॉन खींच लिया, भैया उन्होंने दिया था कि तुम शेयरिंग कर लो, वो तुम पे भरोसा करते थे, लेकिन तुमने क्या किया, ये दिल तोड़ दिया बेचारे का। देखो भैया, हाँ, तो यहां पर इस कार्बन की खोपड़ी पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो इसका मतलब यह है कि पॉजिटिव चार्ज पैदा तब होता है जब किसी एटम का इलेक्ट्रॉन खींच लिया जाता है। अच्छा, लेकिन फ्लोरीन को ध्यान से देखें, फ्लोरीन को ध्यान से देखें, फ्लोरीन को अपना इलेक्ट्रॉन तो मिल रहा है लेकिन साथ साथ कार्बन वाला इलेक्ट्रॉन भी मिल रहा है, इसलिए उसकी खोपड़ी पर कंप्लीट एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। यह नेगेटिव चार्ज क्यों लगाया गया? क्योंकि उसके ऊपर एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, किसका, कार्बन वाला इलेक्ट्रॉन आ रहा है, इसलिए इसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज आएगा। अच्छा, कार्बन की खोपड़ी पर यह जो चीज नजर आई है, ध्यान दीजिएगा, इसको कैटायन कहते हैं और इसको एनायन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कैटायन, कैटायन, इसको कहते हैं एनायन। और जब कैटायन शब्द पकड़िएगा, जब ये पॉजिटिव चार्ज कार्बन की खोपड़ी पर हो तो इसको कार्बोकैटायन कहते हैं, तो इसको कार्बोकैटायन कहते हैं। जब ये पॉजिटिव चार्ज कार्बन की खोपड़ी पर हो तो इसको हम कार्बोकैटायन कहते हैं। तो कोई कार्बोकैटायन आज के बाद से जीवन में तुम्हें कहेगा तो समझ जाओगे ना? हाँ सर समझ जाएंगे। अगली बातचीत और चर्चा का कुछ और विषय बनाते हैं। यहां देखिएगा, मान लीजिए मेरे पास कार्बन है, उसकी तीन वैलेंसीज कहीं से भरी गई हैं, उन्होंने एक बॉन्ड बना रखा है मान लीजिए हाइड्रोजन के साथ। किसके साथ? हाइड्रोजन के साथ। कुछ यहां पर ऐसा हमला होता है, कुछ रिएक्शन होती है कि भैया ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन उठा करके मजबूरी बस कार्बन को अपने ऊपर रखना पड़ता है।
इस सिचुएशन में क्या होगा? आप कहेंगे सर पहले तो कार्बन का इलेक्ट्रॉन खिंचवाया तो उस पर पॉजिटिव आया, लेकिन आपने यहां दोनों इलेक्ट्रॉन अगर कार्बन को दिए तो निश्चित है, सुनिश्चित है कि उस कार्बन पर, अरे बोल रहे बालक क्या होगा, उस कार्बन पर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। क्यों होगा नेगेटिव चार्ज? क्योंकि हाइड्रोजन वाला इलेक्ट्रॉन भी कार्बन की खोपड़ी पर आ चुका है। हाइड्रोजन ने अपना खुद का इलेक्ट्रॉन खो दिया, इसलिए इस हाइड्रोजन को बर्दाश्त करना पड़ेगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन निकल चुका है। अरे बात समझ में आई क्या? ये बात समझ में आई क्या जी? अब देखिए ये भाई साहब को हम कहेंगे तुम कैटायन हो, इनका नाम है कैटायन। कैटायन कौन होता है? ऐसा स्पीसीज जहां पर पॉजिटिव चार्ज हो उसको हम कैटायन कहते हैं। लेकिन ये जो चीज है ये एनायन है, ये एनायन है। लेकिन ये जो एनायन है, ये जो नेगेटिव चार्ज है वो कहां पर है? कार्बन की खोपड़ी पर है, इसलिए इसको कार्ब एनायन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? कार्ब एनायन। तो ये है कार्ब एनायन और ये है कार्बोकैटायन। ये है भैया जी हमारा रेडिकल, यहां दोनों को रेडिकल बोलते हैं। ये शब्द पकड़ में आने चाहिए। अब मैं कुछ लैंग्वेज बोलूंगा, इसको याद रखेंगे, आगे बड़ा काम आएगा। क्या बोलना है कि देखो भैया, जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है वो दूसरे का इलेक्ट्रॉन हड़प लेता है, खींच लेता है, तब उस पर नेगेटिव आता है। ये देखिए नेगेटिव चार्ज कब आता है? जब वो दूसरे का इलेक्ट्रॉन हड़प लेता है। पॉजिटिव चार्ज कब आता है? जब अपना इलेक्ट्रॉन कोई खो देता है। तो ये शब्द से आपका काम आगे बनने वाला है। आइए अगला देखते हैं। अगला पॉइंट है, देखिए ये जो शुरुआत बात पढ़ी है ना, ये बहुत आनंदमयी चीज होगी आगे के लिए। आइए देखते हैं, टॉपिक है फर्स्ट वन, जो टॉपिक हमें पढ़ना होता है that is inductive effect. बहुत बेसिक बात है। आपने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शब्द सुना होगा। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का मतलब होता है एक ऐसा एलिमेंट जो कोवलेंट बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचता हो, उसको हम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कहते हैं। ये बात पीरियोडिक टेबल में पढ़ी गई थी, पढ़ी गई थी ना। और हम क्या कहते थे? हम कहते थे जब हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, इसी वजह से फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के तौर पर जाना जाता है। ये सब बेसिक बातें पहले हो चुकी हैं, हाँ हो चुकी हैं। चलिए और कुछ बातें करेंगे। यहां पर क्या होगा, कुछ कार्यक्रम का आनंद लेंगे। देखिए भैया यहां पे क्या होगा, हम पहले बहुत ही एक बेसिक सी बात करेंगे। आइए जी समझाते हैं आपको। हम अगर आपके सामने प्रस्तुत करें एक एक molecule that is C S three C H two C H three, C S three C H two C H three, ये क्या है भैया, इसका नाम क्या होता है बताओ? चलो नाम क्या होता है सर? इसका नाम तो प्रोपेन है। हाँ, तो ये जो प्रोपेन है यहां पर कार्बन है और हाइड्रोजन है। कार्बन और हाइड्रोजन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। अगर आपको याद हो तो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है 2.5 ऑन पॉलिंग स्केल, हाइड्रोजन पर हाइड्रोजन की होती है 2.1। तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ना होने की वजह से यहां पर इन पर कोई चार्ज डेवलप नहीं होते। तो इसको हम कहते हैं कि ये एक नॉन पोलर, क्या नॉन पोलर मॉलिक्यूल है।
शब्द पकड़िएगा, मैंने क्या बोला, ये एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, यहां कोई पोलैरिटी नहीं आती, कोई पॉजिटिव नेगेटिव कोई चार्ज क्रिएट नहीं होते। लेकिन अगर लेकिन अगर हम कुछ ऐसा कर्मकांड कर दें, लेकिन अगर हम कुछ ऐसा कर्मकांड कर दें कि ये जो सी एच थ्री है उससे हम एक हाइड्रोजन हटा दें। शब्द पकड़िएगा, क्या बोला मैंने, शब्द पकड़िएगा, क्या बोला मैंने, मैंने कहा कि जो सी एच थ्री है उसको मैं सी एच टू लिख दूं, जो सी एच थ्री है उसको मैं सी एच टू लिख दूं, और वहां का जो एक हाइड्रोजन है या उसको हटा करके उसकी जगह पर अगर मैं फ्लोरीन लगा दूं, क्या करूं, fluorine. And fluorine is the most electronegative element. वो क्या करेगा, वो इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। ये बॉन्ड किसके किसके बीच में, कार्बन एंड फ्लोरीन के बीच में है। इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट होंगे, फ्लोरीन की तरफ शिफ्ट होंगे। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है। पॉलिंग स्केल पर इसके डेटा आता है 4.0 और कार्बन का कितना, 2.5। तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, फ्लोरीन। तो फ्लोरीन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेता है। क्या करता है, उसको अपनी तरफ खींच लेता है। तो इस फ्लोरीन की खोपड़ी पर ध्यान सुनिएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है, जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो अभी शेयर्ड थी कार्बन एंड फ्लोरीन के बीच में, वो शिफ्ट हो रही है टुवर्ड्स फ्लोरीन, इसलिए फ्लोरीन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज आएगा। लेकिन ये नेगेटिव चार्ज कंप्लीट नहीं होगा। पीछे जो हमने पढ़ा था उसमें ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आ रहे थे फ्लोरीन पर, यहां उठ के नहीं जा रहे, बस सरक रहे हैं, सरक रहे। उठ के जाने का मतलब कूद के उसी के ऊपर आ जाना और उनके बीच में तब बॉन्ड टूट जाएगा। लेकिन यहां बॉन्ड है, लेकिन बस इलेक्ट्रॉन को सरकाया गया और भैया फ्लोरीन की तरफ शिफ्ट कराया गया, क्योंकि फ्लोरीन की ताकत ज्यादा है, वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ज्यादा अच्छे से खींच पाता है। अच्छा, ऐसा होने पर तो कंप्लीट नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा, फिर क्या आएगा, फिर आएगा भैया पार्शियल नेगेटिव चार्ज। डेल का मतलब होता है पार्शियल, पार्शियल मतलब एक छोटे चार्ज को बताने का तरीका है, कंप्लीट चार्ज तो है नहीं, छोटा चार्ज है, वो कितना है वो भी हमें पता नहीं है, तो उसको लिखने का तरीका होता है पार्शियल नेगेटिव चार्ज। इस वजह से यहां पर कहते हैं फ्लोरीन पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आता है। तो ये कार्बन एंड फ्लोरीन में फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है, देख लो, इलेक्ट्रॉन की वजह से इस पर नेगेटिविटी आ जाती है। समझ में बात आ रही है? ये सारी बातें वैसे पीरियोडिक टेबल में करवाई जाती है, केमिकल बॉन्डिंग में समझाया जाता है, लेकिन एक बार दोबारा यहां देख लिया हमने कि फ्लोरीन की खोपड़ी पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा। लेकिन जो कार्बन होगा, क्योंकि उसका इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है टुवर्ड्स फ्लोरीन, उससे खिंचवा लिया किसने, फ्लोरीन ने, तो कार्बन की खोपड़ी पर उतना ही लेकिन पॉजिटिव चार्ज आता है, that is plus del. अब देखो इस फ्लोरीन के चक्कर में यहां तो कोई पोलैरिटी नहीं थी, लेकिन यहां पर चार्जेस डेवलप होना शुरू हो गए, इसलिए हम इसको कहते हैं पोलर मॉलिक्यूल।
शब्द पकड़ पा रहे हैं? मैंने क्या बोला? हम बोल रहे हैं भैया ये क्या है, एक पोलर मॉलिक्यूल है। अच्छा जी, अब एक बात समझिएगा, ये कार्बन ऐसा जिस पर थोड़ा सा पॉजिटिव चार्ज है, ये कार्बन ऐसा जिस पर कोई चार्ज नहीं है। तो ये जो कार्बन और कार्बन के बीच में यहां पे जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इलेक्ट्रॉन्स कहां जाना चाहेंगे? सर इलेक्ट्रॉन्स को तो पॉजिटिव चार्ज चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स तो नेगेटिव होते हैं। अच्छा, तो इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होंगे इस पॉजिटिव चार्ज की तरफ। तो देखिए अगर इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होंगे, शब्द पकड़िएगा, अगर ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होंगे प्लस की तरफ, तो एक बात बताइए इस कार्बन पर क्या होगा? इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन जो होंगे, देखना कार्बन कार्बन के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं इधर, तो इस कार्बन पर थोड़ा सा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा, बहुत कम चार्ज आएगा। और बहुत कम चार्ज को दो बार डेल लिख करके बताते हैं, ध्यान रखना। दो बार डेल लिखने का मतलब ये नहीं होता ज्यादा चार्ज, दो बार डेल मतलब कम चार्ज। अब देखो अगर यहां पे पॉजिटिव है तो ये कार्बन कहता है हमारे बगल में एक ऐसा कार्बन है जहां पर प्लस है, ओ तो इलेक्ट्रॉन को ऐसा करो उधर ही भेज दो। इलेक्ट्रॉन कहेगा भैया मैं तो उधर ही जाऊंगा, इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा तो इस कार्बन पर ट्रिपल डेल लगा दीजिए। ट्रिपल डेल का मतलब बहुत कम चार्ज। तो देखें ये वाला सबसे बड़ा चार्ज है, फिर उससे छोटा, उससे छोटा चार्ज क्रिएट हुआ। लेकिन ये क्रिएट किसने करवाया? ये फ्लोरीन ने क्रिएट करवाया। तो कहते हैं कि यहां फ्लोरीन का Inductive Effect लगता है। यहां पे फ्लोरीन नहीं था तो ये नॉन पोलर था, कोनो चार्ज नहीं था, लेकिन फ्लोरीन के एंट्री मारते ही पूरा का पूरा मॉलिक्यूल क्या हो जाता है, क्या हो जाता है भैया? पोलर हो जाता है। अरे भैया देख रहे हो, अलग अलग लैंग्वेज में समझा रहा हूं ताकि समझ में आ जाए, ठीक है भैया। हाँ, तो ये पोलर मॉलिक्यूल बन गया। अच्छा जी, अब अंग्रेजी पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। अंग्रेजी पढ़िए, the effect which includes push और pull of electrons in covalent sigma bond is known as inductive effect. यहां पे हो क्या रहा है, सिग्मा के इलेक्ट्रॉन्स एक जगह से दूसरे जगह पर पहुंचाए जा रहे हैं। ये भाई साहब क्या कर रहे हैं, इसको अपनी तरफ खींच रहे हैं। और कहा जाए देखने का तरीका, हम कहेंगे फ्लोरीन यहां खींच रहा है, इसको कहने का दूसरा तरीका और भी है कि ये कार्बन इसको ढकेल रहा है। तो यहां पर चल क्या रहा है, पुश या पुल मैकेनिज्म चल रहा है। सिग्मा बॉन्ड में बस इलेक्ट्रॉन को ढकेला जा रहा है। इतनी बात समझ में आ गई, इसी को Inductive Effect कहते हैं। शब्द पकड़िएगा, कुछ प्रॉपर्टीज आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। प्रॉपर्टीज की अगर मैं बात करूं तो पहला लिखा है it generates partial positive and negative charge in organic compound. इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में partial positive and negative charges create हो जाते हैं जब वहां पर Inductive Effect लगता है, वो आप देख पा रहे हैं। यहां पे तो नहीं था ना, हाँ, लेकिन इसके लगने के बाद ये कार्यक्रम हुआ है, है ना। ओके, तो it is a permanent effect. ऐसा नहीं है कि भैया ये थोड़ी देर रहेंगे, थोड़ी देर बाद नहीं रहेंगे, ऐसा नहीं है। ये परमानेंट मॉलिक्यूल के अंदर ये चार्जेस डेवलप्ड रहेंगे। जब तक फ्लोरीन रहेगा तब तक यहां पे प्लस प्लस दिखाई देते रहेंगे और फ्लोरीन की खोपड़ियों पर नेगेटिव रहेंगे, मतलब परमानेंट इफेक्ट है, बदलने वाला अरे बोल रहे बाबा नहीं है। अगला, it is a distance dependent effect. Obviously ये फ्लोरीन जहां लगा है वो सबसे ज्यादा खून इस कार्बन का चूसता है। अरे ये फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, ज्यादा पावर कहां दिखाएगा, जो बगल में है, तो पड़ोसी को लोग ज्यादा परेशान कर रहे हैं, इसका इलेक्ट्रॉन ये आसानी से खींचेगा, तो सबसे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज यहां पर आता है। लेकिन जैसे जैसे आप दूर जाएंगे फ्लोरीन से, जैसे जैसे दूर जाएंगे फ्लोरीन का इफेक्ट इस वाले कार्बन पर कम से कम होता जाएगा, रहेगा लेकिन कम होता जाएगा। और एक बात बताता हूं, Inductive Effect को तीन कार्बन तक ज्यादातर कंसीडर करते हैं और नहीं तो हद तक जाते हुए चार कार्बन देख लिया जाता है, बस चार कार्बन तक से ज्यादा जो है Inductive Effect को कभी कंसीडर नहीं करना होता। अच्छा जी, डिस्टेंस डिपेंडेंट समझ में आया। अगला, it operates only through sigma bond, ये सिर्फ सिग्मा बॉन्ड के थ्रू ऑपरेट होता है, या ये पाई बॉन्ड में ऑपरेट नहीं होता। आइए Types Of Inductive Effect में समझते हैं, पहचानने के तरीके सीखते हैं। अगर आप रटते होंगे तो विश्वास मानिए अब रटना आप बंद कर देंगे, ठीक है जी। आइए इंडक्ट, Inductive Effect में प्लस आई इफेक्ट कौन शो करता है, माइनस आई इफेक्ट। ये दो नाम क्यों बने? देखो फ्लोरीन था वो क्या करता था, कार्बन कार्बन की जो चेन्स थी उस कार्बन कार्बन की चेन से इलेक्ट्रॉन खींचता था। तो जो लोग इलेक्ट्रॉन खींचते हैं कार्बन कार्बन की चेन से उनको माइनस आई इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स कहते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कार्बन कार्बन की चेन को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देते हैं, तो उनको हम कहते हैं प्लस आई इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप, ठीक है जी। इसमें कोई दुख दर्द समस्या परेशानी हो तो जरूर बताइएगा। देखिएगा ये एक लाइन लाता हूं, पहले ये शब्द पकड़िएगा। जैसे अगर मैं कहूं कि मेरे पास देखिए कार्बन कार्बन की चार कार्बन की इस तरीके से चेन है, चलो मान लो तीन कार्बन मानते हैं, है ना सर आपने चार बनाई, अभी समझ में आ जाएगा क्या कहना चाह रहा हूं। यहां पे यहां पे मैं ऐसा करता हूं, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज लगा देता हूं। तो देखिए एक दो तीन, तीन कार्बन की एक ऐसी चेन है जिससे मैंने ओ नेगेटिव जोड़ा है, और ओ नेगेटिव पे समझिए ऑक्सीजन एटम पर क्या है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है। नेगेटिव चार्ज का मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी। अब इसका मतलब ये एक ऐसा एटम है जहां पर पहले से खूब इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो उसको इलेक्ट्रॉन खींचने की जरूरत नहीं है, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। तो ये जो ओ नेगेटिव है वो इस कार्बन कार्बन की चेन को इलेक्ट्रॉन देता है, इसीलिए ओ नेगेटिव को minus I sorry plus I effect show करने वाला ग्रुप कहते हैं। ऑब्वियसली यार कार्बन कार्बन की चेन को जो लोग इलेक्ट्रॉन देंगे, जो लोग इलेक्ट्रॉन बढ़ाएंगे, प्लस करेंगे, बढ़ाना मतलब प्लस करेंगे, उनको हम प्लस आई इफेक्ट के अंदर कंसीडर करेंगे। लेकिन लेकिन हे बंधु हे बांधव, अभी जो पढ़ाया था उससे आपको ये बात तो समझ में आ ही गई थी कि भैया अगर हमने यहां फ्लोरीन लगाया, अगर हमने यहां फ्लोरीन लगाया तो वो क्या करेगा, कार्बन कार्बन की इन चेन से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा भाई, इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ खींचेगा, क्योंकि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये कार्बन कार्बन की चेन से इलेक्ट्रॉन को अगर ये अपनी तरफ खींचेगा, इसका मतलब है कि भैया फ्लोरीन जो है इस समय माइनस आई इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप है। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रहा है, माइनस कर रहा है, क्या कम कर रहा है, कहां पर, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां पे कम कर रहा है, इस कार्बन कार्बन की चेन में, इसलिए इसको माइनस आई के अंदर कंसीडर करते हैं। अब आइए देखते हैं क्या लिखा है, more electropositive than hydrogen. More electropositive का मतलब उसके ऊपर प्लस चार्ज होता है, ऐसा नहीं है। इलेक्ट्रोपॉजिटिव का मतलब होता है जिसके पास भर भर के इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, भर भर के उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है। तो देखिए ओ नेगेटिव यहां पे कंसीडर हो रहा है। यहां हाइड्रोजन, ऐसे समझिए कि हाइड्रोजन एक रेफरेंस है, हाइड्रोजन से ज्यादा हाइड्रोजन वैसे भी ना तो इलेक्ट्रॉन देता है ना तो इलेक्ट्रॉन लेता है। अब वो इसीलिए हाइड्रोजन को एज ए रेफरेंस ट्रीट किया गया कि हाइड्रोजन से ज्यादा जो लोग इलेक्ट्रॉन सपोर्ट करने की इच्छा जाहिर करते हैं किसी कार्बन कार्बन की चेन को, उसको कंसीडर कर लीजिए प्लस आई के अंदर। और हाइड्रोजन से के रिस्पेक्ट में जो लोग कार्बन कार्बन की चेन से ही इलेक्ट्रॉन निकलवा लाना चाहते हैं उनको माइनस आई में कंसीडर कर लीजिए। तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, इस एलिमेंट को हम कहां कंसीडर करेंगे, माइनस आई में। जैसे फ्लोरीन, फ्लोरीन क्या है भैया, फ्लोरीन के बारे में अगर आपको पता है तो फ्लोरीन जो होता है उसका 4.0 होती है क्या भैया जी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पॉलिंग स्केल पर। हाइड्रोजन की होती है 2.1। तो यहां से समझ में आ रहा है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है भैया, फ्लोरीन। तो जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसको माइनस आई में ले लीजिए, दैट्स इट. सिंपल बात है ना, पहचानने में आनंद आ रहा है। यस, अगला देखते हैं। It pushes electron pair towards carbon chain. Carbon chain की तरफ इलेक्ट्रॉन को यह पुश करता है, लेकिन ये भाई साहब कार्बन चेन से ही इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करना चाहते हैं या कहिए पुल करना चाहते हैं। तो पुल का खेल माइनस आई में है, पुश का खेल प्लस आई में है। सिर्फ बात यहीं तक नहीं है, इसको और पहचानने के तरीके हैं, उनको देखते हैं। चलिए देखते हैं। एनायन, एनायन में समझाता हूं। एनायन की अगर मैं बात करूं तो आप ले सकते हैं इस तरीके से, देखिए C H two negative, C H two negative, और क्या ले सकते हो भैया, कार्बन ले लिया, कार्बन के बाद आप नाइट्रोजन ले लीजिए, एन एच नेगेटिव, और ले लीजिए ओ नेगेटिव। वैलेंसी के हिसाब से ये लिखा जाता है। आप देखिए कार्बन की वैलेंसी होती है चार, तो तीन अगर बॉन्ड बना दिए तो एक नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। नाइट्रोजन की वैलेंसी है तीन, तो दो बॉन्ड बनाया, एक इधर एक हाइड्रोजन के साथ एक नेगेटिव, तो इस तरीके से वैलेंसी फुलफिल होती है। ऑक्सीजन की कितनी होती है, दो, एक बॉन्ड बनाया एक नेगेटिव चार्ज।
ये एनायंस क्या करेंगे, प्लस आई इफेक्ट में कंसीडर किए जाएंगे, क्योंकि एनायंस में जो ये फर्स्ट कार्बन है, यहां नाइट्रोजन है, ये जो ऑक्सीजन, जो इसका फर्स्ट एटम है, उनकी खोपड़ियों पर खूब नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव चार्ज का मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उनके ऊपर ज्यादा है, तो वो कार्बन की चेन को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देंगे, तो इसलिए ये प्लस आई में कंसीडर किए जाएंगे। I hope आपको आनंद आया हो, है ना जी। हाँ, कैटायन की बात करते हैं। अरे भैया एनायन जो है इलेक्ट्रॉन देगा, तो कैटायन मतलब जिसकी खोपड़ी पर प्लस चार्ज है वो तो इलेक्ट्रॉन नोचने का काम करेगा, खींचने का काम करेगा। अरे बात सही कह रहे हैं ना जी। हाँ, तो यहां पर आप कंसीडर कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए NH3 positive कहीं पे है, NH3 positive कहीं पर है, या आप ले लीजिए कि भैया कहीं पर CH2 plus है, कहीं पर CH2 plus है, कार्बन की खोपड़ी में भी प्लस है। ऐसे लोग कहां कंसीडर किए जाते हैं, माइनस आई में। सल्फर वाला भी मिल सकता है, SH2 positive, या कभी-कभी SR2 positive भी लिख करके आप बता सकते हैं। कुल मिला के जो कैटायंस होंगे वो इलेक्ट्रॉन खींचने का काम करेंगे कार्बन कार्बन की चेन से, उसके लिए उसको माइनस आई में। अगली बात है मेटल्स की। अब देखो मेटल्स को समझाता हूं मैं। अब जैसे लिखा कैसे जाता है, मान लो ये कार्बन कार्बन की चेन है, कृपया ध्यान देना, कार्बन कार्बन की एक चेन है, मैं यहां लिख रहा हूं मैग्नीशियम और इसके बाद लिख रहा हूं यहां पर मान लीजिए ब्रोमीन। ध्यान दीजिएगा, मैग्नीशियम और ब्रोमीन, हमें स्टडी करनी है इन पर, हमें स्टडी करनी है इन पर, तो कृपया फोकस वहीं तक रखेंगे, ठीक है। यहां पे मैग्नीशियम ब्रोमीन को देखने की जरूरत नहीं है। अब देखो ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, तो कार्बन कार्बन की चेन इधर है, मैग्नीशियम एक मेटल है और मेटल अपना करेक्टर रखता है इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ये तो फेमस है ना। अरे मेटल फेमस इलेक्ट्रॉन देने के लिए भैया, इलेक्ट्रॉन देने के लिए फेमस है, इसलिए मैग्नीशियम क्या करेगा, यहां इलेक्ट्रॉन दे करके सपोर्ट करता है। मैग्नीशियम यहां इलेक्ट्रॉन दे करके कार्बन कार्बन को सपोर्ट करता है। तो ये बात आपकी खोपड़ियों में जानी चाहिए कि अगर कहीं मेटल है तो वो इलेक्ट्रॉन देने का ही काम करता है मानो। अच्छा अगली बात कर लें, इसमें कोनो दिक्कत, कोनो समस्या, कोनो परेशानी नहीं है ना जी? अरे सर है, हमको हमको बहुत दिक्कत है, और एग्जाम्पल दीजिए, ऐसे हम नहीं समझते हैं। चलिए, वैसे तो यहां पर सोडियम जो है प्लस बनाता है, ऑक्सीजन माइनस बनाता है, लेकिन अगर इस तरीके से समझाना है प्लस आई में तो देखते हैं, देखना यहां की बात करें तो सोडियम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करेगा। किसको भैया, ऑक्सीजन को, है ना। वैसे सिंपली बोल सकते हो कि ये इस तरीके से एग्जिस्ट करता है, ऑक्सीजन पर खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज, सोडियम की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज, ठीक है जी। इलेक्ट्रॉन देने का काम कौन करता है, ऑक्सीजन। अगला देखते हैं हैलोजन्स की पूरी बिरादरी, फ्लोरीन। आपको पता ना कि मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव फैमिली कौन है, अरे भैया हैलोजन फैमिली। तो जो ये फ्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ये ब्रोमीन है, ये जो आयोडीन है, ये सब के सब लोग कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचने का काम करते हैं, क्योंकि इन सब की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू जो है वो कार्बन से ज्यादा होती है, इसलिए ये लोग इलेक्ट्रॉन खींचेंगे जैसा कि फ्लोरीन कर रहा है। अगला एल्काइल ग्रुप्स के लिए देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक तो सी एच थ्री ले लेते हैं, कार्बन पर जोड़ देते हैं तीन हाइड्रोजन, वो भी इलेक्ट्रॉन सपोर्ट करता है। दूसरा देख लेते हैं, एक कार्बन पर हम क्या कर लेते हैं, दो इस तरीके, चलो तीन लगा देता हूं, तीन सी एच थ्री लगा देता हूं, तीन सी एच थ्री लगा देता हूं, तीन सी एच थ्री लगा देता हूं। तो देखो होगा क्या, देखो बालक होगा क्या, यहां पे ये इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं, ठीक है। ये देखिए कार्बन को यहां ये कार्बन सपोर्ट करता है, ये सपोर्ट करता है, ये सपोर्ट करता है, और जब कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इकट्ठा होती है तो वो सामने देने की कोशिश करता है। तो ओवरऑल एल्काइल ग्रुप्स इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं। आइए अगला देखते हैं, ग्रुप्स ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। ये बहुत काम की बात है समझना। ग्रुप ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अगर एक कार्बन पर इकट्ठा हो जाए तो निश्चित रूप से वो कहां आएगा, माइनस आई में। अदरवाइज रटते रहोगे, दर्द होती रहती, परेशानियां होती रहती। देखना जैसे एक कार्बन है, है ना, इस कार्बन पर अगर मैंने मान लो कि डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा दिया और मान लीजिए एक हाइड्रोजन लगा दिया। अब मैं पूछूं ये ग्रुप जो है प्लस आई में है माइनस आई में, तो आप कहोगे जो ये कार्बन लगा है उस कार्बन से क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़ा है, तो जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट शब्द पकड़िएगा, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है वो सिग्मा से अपना इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ बुलाएगा, सिग्मा से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ बुलाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन क्या है, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। अगर ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो ये कार्बन कहेगा अच्छा तो मेरा इलेक्ट्रॉन ले जा रहे हो, मैं सामने से इलेक्ट्रॉन खींचूंगा। तो जो कार्बन कार्बन की चेन इस ग्रुप से जुड़ी होगी वो यहां से इलेक्ट्रॉन खींचेगा। अगर ये ग्रुप यहां लगाओगे तो इससे इलेक्ट्रॉन खींचने का काम ये करेंगे। अच्छा जी, इसी तरीके से अगला एक एग्जांपल लेता हूं, that is अगर मान लो मेरे पास एक कार्बन है, कार्बन पर मैं फ्लोरीन लगा दूं, कितने, तीन फ्लोरीन लगा देता हूं। समझना, एक कार्बन पर तीन फ्लोरीन, तो ग्रुप ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट हम क्या कर रहे हैं, एक कार्बन पर फ्लोरीन लगाएंगे, फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। अब अगर इलेक्ट्रॉन सारे फ्लोरीन की तरफ शिफ्ट होंगे, कार्बन की खोपड़ी पर खूब पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब अगर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो सामने से वो भी इलेक्ट्रॉन खींचेगा। तो इस तरीके से पहचान सकते हैं कौन प्लस आई कौन माइनस आई। बात ठीक ठाक है। आइए अगला देखते हैं, रटना नहीं होता, लॉजिकल हम सीखते हैं। आइए देखते हैं एनायंस में हम ऑर्डर निकालना देखेंगे। अभी क्या है भैया देखना, सी एच टू नेगेटिव, अगला है एन एच नेगेटिव, यही बताया था ना, उसके आगे हमने पढ़ा ओ नेगेटिव, और होता है एक that is C double bond O O negative, C double bond O O negative. ध्यान दीजिएगा, C double bond O O negative. तो ये ऑर्डर्स आपको आने चाहिए। अब इनको हम बैठकर रट्टा मारते हैं तभी हम भूल जाते हैं, उसके लिए हम ट्रिक बनाते हैं। अरे ट्रिक की कोनो जरूरत नहीं है, सिंपल है, लॉजिकल लर्निंग करेंगे, रट्टा मारते रहेंगे। कितना रटेंगे भैया, आपको पूरा बायो याद करनी है, वैसे एक तकलीफ है इनऑर्गेनिक में 80% चीजें तो समझ लोगे, लेकिन 20% वहां भी रटना पड़ेगा, समझ रहे हो ना बालक? हाँ, तो इधर भी आइए, ये देखना, ये जो कार्बन है उसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, यहां नाइट्रोजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, यहां ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है। और जब भी आपके एलिमेंट्स जो हैं किसी एक पीरियड के हों, देखो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सेकंड पीरियड एलिमेंट हैं, और जब हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है। तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू कार्बन। जो लोग ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, अगर उनकी खोपड़ी पर तुम इलेक्ट्रॉन रखोगे, नेगेटिव चार्ज रखोगे, तो वो पकड़ के बैठे रहेंगे, वो देना नहीं चाहते, उनकी इच्छा नहीं होती। तो ज्यादा इच्छा किसकी है देने की? आप कहेंगे देखो भैया ये कार्बन बड़ा दिलदार आदमी है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पावर कम है। वो कहता है कि ठीक है भैया हमारे ऊपर नेगेटिव चार्ज आया, मैं डोनेट कर दूंगा। तो ज्यादा डोनेट करने की क्षमता इनके पास प्राप्त है with respect to this. Reason क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। रीजन क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ऐसे समझो ऑक्सीजन बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना इन तीनों में, अगर ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो अपना इलेक्ट्रॉन पकड़ के बैठा रहेगा, कहेगा मैं भैया देने वालों में से नहीं हूं। अगर तुम नहीं दे रहे हो इसका मतलब प्लस आई ऑर्डर में तुम पीछे आओगे। ये बात ठीक लगी? यस। अब देखिए ऑक्सीजन नेगेटिव के बाद आपको यहां देखिए कैसे लगाया दिखाया गया है, बीच में सीयू, तो आपको पता है कि जो आपका आई इफेक्ट है वो डिस्टेंस डिपेंडेंट है। अगर डिस्टेंस डिपेंडेंट है तो जो यहां कार्बन की चेन लगने वाली है वो डायरेक्ट ओ नेगेटिव के टच में तो नहीं है ना, बीच में सीओ आ रहा है, इसलिए वो थोड़ा पीछे होगा। डिस्टेंस डिपेंडेंट के हिसाब से आप इसको देख सकते हैं, या ऐसे समझो कि ओ नेगेटिव जो है इस कार्बन कार्बन की चेन में पहले इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देगा, फिर ये जाकर के बाहर इस तरफ से देंगे। यहां तो ये डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं कार्बन कार्बन की चेन को। कैसे देखते हैं? ये सारे लोगों को आप कार्बन कार्बन की चेन पर लगाते हैं, फिर आप देखते हैं कौन ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे रहा है, लॉजिकली तब समझ में आता है। अब बात आती है एल्काइल ग्रुप्स की। जो एल्काइल ग्रुप ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड है वो जो है ज्यादा सपोर्ट करता है। जैसे एक कार्बन है, इस कार्बन के घर में छोटे मोटे नन्हे मुन्ने बालक हैं, इनके घर में छोटे मोटे नन्हे मुन्ने बालक हैं, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन कोई नहीं देना चाहता। लेकिन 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 एक कार्बन है जिसमें सिर्फ दो नन्हे मुन्ने बालक हैं, लेकिन उनके घर में कोई एक बड़ा आदमी है जो सपोर्ट कर सकता है इस कार्बन को। अगली चीज देखिएगा, एक कार्बन है, कृपया ध्यान दीजिएगा, कृपया ध्यान दीजिएगा। अब मैं तीनों ले लेता हूं, आप चाहो तो दो सी एस थ्री ले लो, यहां पर मैं तीनों सी एस थ्री लेकर के आपको समझा रहा हूं, ठीक है जी। आइए देखते हैं यहां पर क्या है, एक कार्बन के घर में तीन लोग कमाने वाले हैं, तो सी एस थ्री तीनों कमाने वाले क्या करते हैं, इस घर वाले को पैसा भेजते हैं। तो इस कार्बन के पास क्या भरपूर पैसा, भरपूर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, तो भरपूर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, इसलिए वो बाहर की तरफ खूब डोनेट करता है, इसलिए वो बाहर की तरफ खूब डोनेट करता है। लेकिन यहां पे देखो ये नन्हे मुन्ने बालक कमाएंगे तो है नहीं, एक ही है सी एस थ्री, तो वो इलेक्ट्रॉन देगा इनको, तो ये भाई साहब सामने दे देंगे, ठीक। यहां पर तो कोई दे नहीं रहा, तो ये एक बहुत छोटा सा मान लो डोनेशन करते हैं, ये बहुत ज्यादा डोनेशन नहीं कर पाएंगे। तो डोनेशन की ताकत कहां पर है, जहां ज्यादा सब्स्टिट्यूशन है। अब सब्स्टिट्यूशन समझाता हूं।
कार्बन में देखना ध्यान से, ये जो कार्बन है उस पर तीन हाइड्रोजन है, तो इसको कहते हैं कि ये सब्स्टिट्यूटेड नहीं है। लेकिन एक हाइड्रोजन को हटाकर एक सी एच थ्री लगा दिया तो इसको कहते हैं सब्स्टिट्यूट कर दिया गया। यहां पे तो सारा सब्स्टिट्यूशन ही है, है ना जी। शायद आपको इस बात समझ में आ गई, प्लस आई ऑर्डर रटने की जरूरत अब नहीं पड़ेगी। अगली चीज देखते हैं, ये देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। भैया हमें देखना क्या है, माइनस आई ऑर्डर में हमें देखना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन होगा, देखना ध्यान से। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसी की ज्यादा होगी तो उस वो जो है माइनस ऑर्डर में सबसे आगे आएगा, प्राइमरली वही देखा जाएगा। माइनस आई ऑर्डर नहीं लिखना है, माइनस आई इफेक्ट उसका सबसे ज्यादा होगा, माइनस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा होगा, सबसे ज्यादा खून चूसने का काम वही करेगा। किसका खून चूसना है यहां पे? कार्बन कार्बन की चेन का खून चूसने का काम कौन करेगा? तो पता चला फ्लोरीन तो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अरे भैया आपने पढ़ा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये एक ही ग्रुप के मेंबर हैं और ऊपर से नीचे जाने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटती है, तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कौन है? फ्लोरीन। इसके बाद ये ऑर्डर है, अगर ये ऑर्डर है तो यही ऑर्डर जो है माइनस आई का भी होगा। अगली चीज देखें, यहां कार्बन पे दो फ्लोरीन है, यहां कार्बन पर एक फ्लोरीन है। आप सीख गए होंगे अब तक कि जहां दो फ्लोरीन होता है वो क्या करेंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन खींचेंगे। इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो ये सामने से बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेंगे। यहां अगर एक ही फ्लोरीन है तो ये भी थोड़ा कम ही खींचेंगे। तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स अगर कार्बन कार्बन की चेन यहां लगा दी जाए तो ज्यादा ये खींचेंगे, इसलिए माइनस आई पावर इनकी ज्यादा है। तो ऐसा कार्बन जहां ज्यादा नंबर ऑफ फ्लोरीन लगे होंगे, ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स लगे होंगे, वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचते हैं। अगली चीज देखते हैं, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए सीखना है। पहले जानिए कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन जो कि sp हाइब्रिडाइज्ड है। अब आपको हाइब्रिडाइजेशन आना चाहिए। देखिए हाइब्रिडाइजेशन नहीं आता तो कृपया आप हाइब्रिडाइजेशन पहले समझ करके आइए, जो कि आपको पढ़ाया जा चुका है केमिकल बॉन्डिंग के वन शॉट वीडियो में, ठीक है। तो पहले वो सीख करके आइए, तभी आपको आनंद आएगा। कार्बन, एक ऐसा कार्बन जो कि sp हाइब्रिडाइज्ड है, तो वो जो होता है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है विद रिस्पेक्ट टू एक ऐसे कार्बन के जो कि sp3 हाइब्रिडाइज्ड है, सॉरी एक ऐसा नाइट्रोजन जो कि sp3 हाइब्रिडाइज्ड। समझाता हूं, जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए एक नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन पर हमने क्या किया है, दो हाइड्रोजन लगा दिए, यहां पर एक लोन पेयर ऐसे है, ठीक है जी। ये आप क्या है, यहां नाइट्रोजन देखिए एक दो तीन, तीन बॉन्ड बनाता है, एक लोन पेयर रखता है, तो इसका मतलब टोटल चार स्टेरिक नंबर निकालते हैं, स्टेरिक नंबर चार होगा, तो इसलिए इस नाइट्रोजन पर हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा, sp3। अच्छा, लेकिन अगर एक कार्बन ऐसा है जिस कार्बन से, कृपया ध्यान दें, जिस कार्बन से, जिस कार्बन से, मान लो ये वाला कार्बन है, ये कार्बन है, यहां पर मैं हाइड्रोजन कर देता हूं, ठीक है। ये वाला जो कार्बन है, इस कार्बन को देखें, इधर एक सिग्मा बॉन्ड, इधर एक सिग्मा बॉन्ड, अगर दो सिग्मा बॉन्ड है तो स्टेरिक नंबर टू, अगर स्टेरिक नंबर टू तो उस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp हाइब्रिडाइजेशन होगा। तो इस लहजे में इस शब्द को समझिए कि ये जो कार्बन है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है with respect to this nitrogen.
समझ में बात आ गई? ये इसके कहने का मतलब होता है, ये शब्द आना चाहिए। तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव जो होगा वो माइनस आई इफेक्ट ज्यादा शो करेगा, तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को सिग्मा बॉन्ड से खींचने का काम कौन करता है? ये करता है। किसके सिग्मा? कार्बन कार्बन की चेन वाला सिग्मा। अच्छा जी, अगली बात क्या है? ये तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जहां पे फ्लोरीन लगे हैं, फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फ्लोरीन बड़े जालिम है भैया, बहुत जालिम है, फ्लोरीन बहुत जालिम है, वो क्या करेगा? भर भर के इलेक्ट्रॉन खींचेगा। लेकिन क्लोरीन थोड़ा सा कम जालिम है, थोड़ा कम ही इलेक्ट्रॉन खींचेगा। जालिम दोनों है, जालिम मतलब इलेक्ट्रॉन खींचने वाला, परेशान करने वाला, ये तो माइनस आई ऑर्डर में ये आएगा। I hope आपको यहां तक में कोई दर्द, समस्या, परेशानी नहीं होगी। आइए डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन के शब्द को और समझते हैं। जैसे ये परसेंटेज करेक्टर का कहानी है, पीछे अगर आपने जीवन में कभी नहीं पढ़ा तो थोड़ा दुख तकलीफ समस्या आपको नजर आ सकती है, आपको मैं तब भी यहां लिख के मैं बता देता हूं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ई एन मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, किसी एलिमेंट की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तब ज्यादा होती है जब वहां पे परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होता है, परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होता है। सर ये परसेंटेज एस करेक्टर क्या होता है? मैंने तो जीवन में इसको सुना ही नहीं है, पहली बार तो सुन रहा हूं। तो हे बालक, हाइब्रिडाइजेशन पढ़ना चाहिए ना, नहीं पढ़ा तो आपको मैं बता देता हूं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अगर कोई ऑर्डर पूछे तो कहिएगा कि एसपी हाइब्रिडाइजेशन जहां होगा वहां पे एसपी हाइब्रिडेशन ज्यादा जहां पे हो, मतलब जहां पे एसपी हाइब्रिडेशन होगा वहां इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है with respect to sp2 and with respect to sp3। I hope आपको इतनी बात में आनंद आए। ये बात जानना जरूरी। सर हमको कैसे पता चलेगा एसपी हाइब्रिडेशन, गिन के कैसे निकालते हैं वो मैं यहां पे बता देता हूं। जैसे यहां देखना, ये वाला कार्बन किसी कार्बन चेन से लगा होगा तो हमें इस कार्बन पे बात करनी है। देखिएगा जहां पे मैं स्टार लगा रहा हूं उस पर बात करनी है, इस कार्बन जिस पर स्टार लगा रहा हूं उसकी बात करनी है, इस कार्बन जिस पर स्टार लगा रहा हूं उसकी बात करनी है। ध्यान से ये शब्द पकड़िएगा, अदरवाइज दिक्कत होगी समझना। एक कार्बन जिस पर कि एक सिग्मा इधर है, एक सिग्मा इधर है, तो दो सिग्मा बॉन्ड जब लगे होते हैं तो वहां पर एसपी हाइब्रिडाइजेशन होता है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर देखिए एक सिग्मा इधर और इन तीनों में एक सिग्मा होगा दो पाई, तो अगर इस कार्बन पर दो सिग्मा है तो एसपी हाइब्रिडाइजेशन है। अगर एसपी हाइब्रिडाइजेशन तो ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अगर ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये माइनस आई ऑर्डर में आगे आएगा, तो इसलिए इसको आप माइनस आई ऑर्डर में आगे रखेंगे। तो ट्रिपल बॉन्ड वाला आगे आएगा। डबल बॉन्ड में क्या होता है, sp2 hybridisation. कैसे बताता हूं, देखो कार्बन के साथ एक सिग्मा इधर है, हाइड्रोजन के साथ भी एक सिग्मा होगा और इन दोनों बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई, तो सिग्मा कितने हुए इस कार्बन पर तीन, तीन सिग्मा को लिखते हैं sp3। देखो एक एस, पी कितने दो, तो यहां पर sp, sorry sp2, sp2 ना जी, हाँ, तो इसलिए इसको आगे रख दीजिए। डबल बॉन्ड पर sp2 होगा, लेकिन जहां पर सिर्फ सिंगल बॉन्ड्स होंगे, एक कार्बन जिस पर इधर एक सिग्मा लगा, तीन हाइड्रोजन, मतलब इस कार्बन पर टोटल चार सिग्मा है, चार सिग्मा है मतलब sp3 hybridisation, तो ये ऑर्डर आएगा। सिमिलरली यही चीज यहां आपको बताई गई है, सेम ऑर्डर ट्रिपल बॉन्ड। यहां पे देखिए ये कार्बन कनेक्टेड होगा, ये कार्बन कनेक्टेड होगा, ये कार्बन कनेक्टेड होगा, ठीक है। अब अगर इस कार्बन की बात करें तो ये कार्बन sp हाइब्रिडाइज्ड है, ये वाला कार्बन sp2 है, ऊपर की तरह देखो ये कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड है, तो ये ऑर्डर आएगा। आई होप आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। आइए अगला देखते हैं, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप। देखिए अभी डिफरेंट हाइब्रिडेशन, अब डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप में कैसे कंपेयर करेंगे वो देखेंगे। पहला देखते हैं OH एंड NH2, कोई दिक्कत की बात नहीं, इसको अल्कोहल कहते हैं, इसको एमाइन कहते हैं। इनमें अगर माइनस आई ऑर्डर पूछे, माइनस आई का मतलब इलेक्ट्रॉन खींचना। अच्छा, इलेक्ट्रॉन अच्छे से कौन खींचेगा? यहां खींचने वाला ऑक्सीजन है और यहां खींचने वाला नाइट्रोजन। तो आपको पता है कि नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा होती है, बताइए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फैक्टर आपको आना चाहिए, ठीक है जी। लेफ्ट से राइट जाते हैं पीरियोडिक टेबल में तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है। राइट साइड में कौन पड़ता है? ऑक्सीजन। तो electronegativity of oxygen is greater than nitrogen. अच्छा, अगर नाइट्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो नाइट्रोजन तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींच नहीं पाएगा। इलेक्ट्रॉन खींचना कौन चाहता है ज्यादा अच्छे से? ऑक्सीजन। क्यों? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ठीक है जी। ये कम इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, तो जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा उसका माइनस आई ऑर्डर में इज्जत बढ़ जाएगी, वो आगे आ जाएंगे, है ना। जो खून चूसने का काम करे, जो दैत्य स्वभाव का हो, वो माइनस आई ऑर्डर में आता है। आइए अगली बातचीत करते हैं। अगली बातचीत है इनमें देखिएगा ये क्या लिखे हैं, यहां पर देखें एल्डिहाइड और इसमें देखें एल्डिहाइड में देखो सीओ और ये इतना पार्ट तो दोनों में है। यहां पर हाइड्रोजन है, ये कोई रिस्पॉन्स खास शो नहीं करते, लेकिन क्लोरीन क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन खींचेगा, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ये इलेक्ट्रॉन खींचेंगे नहीं। ये वाला पार्ट तो दोनों में सेम है, चाहो तो बनाना बना सकते हो। ये कार्बन और ये ऑक्सीजन, इलेक्ट्रॉन कौन खींच रहा है? ऑक्सीजन। यहां पर एक सिग्मा बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो यहां दो लोग इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, तो इसलिए ये ज्यादा खून चूसने का काम करेंगे, ठीक है जी। ये खून चूसेंगे लेकिन कम इलेक्ट्रॉन खींच पाएंगे, तो ये ज्यादा खींच रहे हैं तो माइनस आई ऑर्डर में ये आगे आ जाएंगे। अगली चीज देखते हैं, अगला क्या है? एल्डिहाइड एंड कीटोन में देख लेते हैं। एल्डिहाइड में तो आपको पता है कि देखो ये वाला तो बना ही लो, क्योंकि ऑक्सीजन तो इलेक्ट्रॉन खींचेंगे ही। यहां पर आर, मान लो आर कोई सी एच थ्री है, तो सी एच थ्री क्या करता है? इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। ये देखो यहां माना माना कि ये इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, लेकिन यहां पर देखो क्या हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन खींच तो रहे हैं लेकिन इसको सपोर्ट भी मिल रहा है, तो इसका मतलब ओवरऑल पूरा ग्रुप जो है ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं खींच पाएगा। अरे भाई ये इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं लेकिन इनको मिल भी जा रहा है इस कार्बन को, तो इसका मतलब इसका पेट अगर खाली किया हो इन्होंने तो इन्होंने भर दिया, इसका मतलब ये ज्यादा खींच नहीं पाएंगे, खींचेंगे तो जरूर, ज्यादा नहीं खींच पाएंगे। ज्यादा कौन खींचेगा? ये ये कम खींचेंगे, इसलिए ये माइनस आई में आगे आएंगे, ठीक है जी। रटना नहीं है, लॉजिकली सीखना है। मोर सब्स्टिट्यूटेड हेटेरोएटम, अब कई बार ये शब्द समझ में नहीं आता, हेटेरोएटम क्या होता है? मोर सब्स्टिट्यूटेड हेटेरोएटम, तो हेटेरोएटम, हेटेरो का मतलब ही डिफरेंट, एटम तो समझ लो डिफरेंट एटम। यहां कार्बन की चेन्स होती है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, तो कार्बन को छोड़कर बाकी हेटेरोएटम कैसे लिखे जा सकते हैं? जैसे आप हेटेरोएटम को कह लीजिए कि भैया ये क्या क्या है, जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, ठीक है, इनको आप हेटेरो एटम की तरह ट्रीट करिए, ठीक है, is more electronegative than less substituted. ये कह रहे हैं कि एक ऐसा नाइट्रोजन जहां पर ज्यादा सी एच थ्री लगे हो, ज्यादा उसका सब्स्टिट्यूशन हुआ हो, वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है विद रिस्पेक्ट टू NH2 के, है ना, क्योंकि अगर नाइट्रोजन पर हाइड्रोजन लगे हैं तो हम कहते हैं कि वो लेस सब्स्टिट्यूटेड है। नाइट्रोजन पर अगर कोई ग्रुप लगा हुआ है एल्काइल ग्रुप, तो उसको कहते हैं मोर सब्स्टिट्यूटेड है। समझ जाएंगे आप अभी यहां पे देखिएगा, जैसे यहां देखिए ऑक्सीजन एक हेटेरो एटम है, कार्बन तो नहीं है ना, ये कार्बन के लिए ये रूल लागू नहीं होता, ध्यान रखना, तभी हेटेरो एटम शब्द लगा है। ऑक्सीजन पर हाइड्रोजन लगा है, ध्यान दीजिएगा, यहां ऑक्सीजन पर आर ग्रुप लगा है, आर मतलब सी एच थ्री ग्रुप हो सकता है। तो जहां पे सब्स्टिट्यूशन, इसको कहते हैं सब्स्टिट्यूशन है, देखो हाइड्रोजन को हटाकर कोई लगाया गया मतलब सब्स्टिट्यूशन है। जहां ज्यादा सब्स्टिट्यूशन है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाता है। अगर ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ये कम इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, तो जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा वो माइनस आई ऑर्डर में आगे आएगा। तो मोर सब्स्टिट्यूशन में वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचता है कार्बन कार्बन की चेन से। यहां देखिए NH2, nitrogen पर दो हाइड्रोजन, कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं है। नाइट्रोजन पर एक आर ग्रुप, एक सब्स्टिट्यूशन है। नाइट्रोजन पर दो आर ग्रुप, दो सब्स्टिट्यूशन है। तो जहां ज्यादा सब्स्टिट्यूशन माइनस आई ऑर्डर में वो आगे आएगा। तो दिस इज द ऑर्डर. अगली चीज देख लेते हैं। हाँ, अगली बातचीत जो है ये थोड़ा यूनिक है, ये कुछ डेटा लिखा है, पहले ना एक बार डेटा देखते हैं क्या कहना है, समझाऊंगा क्या है, डरना नहीं। यहां क्या लिखा है, सी एच थ्री और सी एच थ्री के बीच में एक कार्बन कार्बन के बीच में मैंने एक बॉन्ड बनाया हूं। जो ये बॉन्ड है ना, कार्बन कार्बन का ये जो सिंगल बॉन्ड है, इस कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ आती है वो बॉन्ड लेंथ आती है 154 पिकोमीटर। पिकोमीटर कितना होता है, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर जैसा कुछ सुना तो होगा जीवन में। अच्छा, तो कुल मिला के इतना समझ में आता है कि कार्बन कार्बन के बीच में जो ये सिग्मा बॉन्ड बना, एक बॉन्ड बना, उसकी लेंथ है 154 पिकोमीटर। अगर मैं यही चीज देखो, इसको क्या कहते हैं, इथेन, इसको क्या कहते हैं, इथीन। इथीन में कार्बन कार्बन के बीच में जो ये बॉन्ड है, दोनों बॉन्डों में, है ना जी, अब दो बॉन्ड है जी यहाँ पे, तो एक सिग्मा होगा एक पाई होगा। लेकिन हम क्या कहेंगे, कार्बन कार्बन के बीच में जो इस समय बॉन्ड लेंथ निकल करके आती है वो बॉन्ड लेंथ कितनी है, 134 पिकोमीटर है। और हम ये जानते हैं कि अगर दो कार्बन के बीच में दो बॉन्ड्स होंगे तो वो बॉन्ड लेंथ छोटी होगी, और कार्बन कार्बन के बीच में अगर एक बॉन्ड होगा तो वो बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी। ये बात तो ठीक लग रही है क्योंकि इसका डेटा बड़ा है, इसका डेटा छोटा दिख रहा है, इतनी बात में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब चर्चा करनी थी बेंजीन पर, ध्यान सुनिएगा, अब हमें चर्चा करनी है बेंजीन पर। बेंजीन का फॉर्मूला हमने सुना था सी सिक्स एच सिक्स, बनाने का तरीका हमने सुना था कुछ इस तरीके का। क्या सुना था भैया? कुछ इस तरीके का सुना था कि भैया जी ये जो कार्बन कार्बन की चेन होती है, यहां पर अल्टरनेट पाई बॉन्ड्स होते हैं, अल्टरनेट पाई बॉन्ड्स होते हैं, और हाइड्रोजन जो होता है हर कार्बन पर इस तरीके से कनेक्टेड है। बोलो भैया, हर कार्बन पर एक हाइड्रोजन इस तरीके से कनेक्टेड है।
देखिए, क्या आपने जीवन में बेंजीन को इस तरीके से बना हुआ देखा है? अरे हाँ सर देखा है, इतने भी हम जो है गए गुजरे लोग नहीं हैं। अच्छा, इसको देखते हुए खोपड़ी में एक बात तो आती है कि अगर सर हम इसके बॉन्ड लेंथ की बात करो ना, तो मैं आपको बता सकता हूं कि यहां तीन बॉन्ड ऐसे होंगे जिसका डेटा इससे मैच करेगा, क्योंकि कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड यहां है, कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड यहां है, यहां है, यहां है। अच्छा जी, इसका मतलब ध्यान से सुनिएगा, मैं नंबरिंग करने वाला हूं। ये जो कार्बन है वन, ये कार्बन है टू, ये कार्बन है थ्री, ये कार्बन है फोर, ये कार्बन है फाइव, ये कार्बन है सिक्स। तो इस तरीके से मान लीजिए मैंने नंबरिंग कर दी। तो आप ये कह सकते हैं कि सर देखिए, मुझे तो ऐसा लगता है, अब पता नहीं सही लगता है कि गलत वो आप बताइएगा, लेकिन मुझे ये लगता है कि carbon number one two, carbon number three four, carbon number five six के बीच में जो बॉन्ड्स बने हैं उनका जो डेटा है वो 134 पिकोमीटर आना चाहिए। और आप कहेंगे कि कार्बन नंबर टू थ्री जहां पे सिग्मा बॉन्ड सिर्फ एक दिख रहा है, सिर्फ एक बॉन्ड है, कार्बन नंबर फोर फाइव जहां पर एक बॉन्ड है, कार्बन नंबर सिक्स वन जहां पर सिर्फ एक बॉन्ड है, इन तीनों बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ जो है इनके बराबर 154 पिकोमीटर के बराबर आनी चाहिए। ये हमें लगता है कि बेंजीन में दो डिफरेंट टाइप की बॉन्ड लेंथ होगी, एक बॉन्ड लेंथ होगी 134 पिकोमीटर की, दूसरी बॉन्ड लेंथ होगी 154 पिकोमीटर की। ऐसा हमें लगता है। क्या मैं सही हूं सर? नहीं जनाब, देखने पर यह नहीं मिलता। एक्सपेरिमेंटली जब देखा गया तो एक्सपेरिमेंटली हमें क्या मिलता है वो देखिए। एक्सपेरिमेंटल डेटा फॉर बेंजीन में कार्बन कार्बन की जो बॉन्ड लेंथ थी वो 139 पिकोमीटर मिल गई। ये क्या जुल्म है सर, ये तो ना ये मिला ना ये मिला, ये क्या मिल गया? ये जो चीज मिली वो डेटा कहता है, ये डेटा चिल्ला चिल्ला के कहता है, ये डेटा एक्चुअली इन दोनों के बीच का है, ये डेटा इन दोनों के बीच का है। देखो 134 पिकोमीटर से ज्यादा है लेकिन 154 पिकोमीटर से कम है। इसका मतलब वो हिंट देना चाह रहा है कि बेंजीन में सही से बोलूं तो ना तो कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड है, ना तो कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है, बल्कि एक ऐसा कार्बन कार्बन का बॉन्ड है जहां पे सिंगल बॉन्ड के साथ साथ थोड़ा सा डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, थोड़ा सा डबल बॉन्ड, दोनों कैरेक्टर एक साथ है। और जितने यहां पर कार्बन कार्बन बॉन्ड हैं वो सबकी बॉन्ड लेंथ एक जैसी है, सारी बॉन्ड लेंथ सेम है और वो 139 पिकोमीटर आती है। तो इसमें दो डिफरेंट टाइप के नहीं बल्कि एक ही टाइप के कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ मिलती है। ये डेटा देख कर हमें ये पता चला कि यार ये डेटा तो इनके बीच में आता है, तो इससे हमने अंदाजा लगाया कि इसका मतलब बेंजीन में जो कार्बन कार्बन की जो बॉन्ड लेंथ हम सोच रहे हैं ना, वो इसलिए 139 पिकोमीटर आ रही होगी क्योंकि वहां पर ना तो प्योरली सिंगल बॉन्ड होगा ना तो प्योरली डबल बॉन्ड होगा, उनके बीच का कोई एक करेक्टर होगा। तो वहां से जन्म होता है रेजोनेंस जैसी एक फिनोमिना का, जो ये कहता है, अरे सुन रे बालक, जो ये कहता है कि पाई बॉन्ड अगर Conjugation में हो, Conjugation मतलब double single double single double single, जो ये करेक्टर है double single double single double single, इसको कह रहे हैं वो Conjugation है। और जब कभी भी Conjugation है तो कहते हैं पाई बॉन्ड बैठे नहीं रहते, पाई बॉन्ड नाचते रहते हैं। क्या करते हैं भाई? नाचते रहते हैं। तो चलिए नचाते हैं। क्या नचाना है? सिर्फ पाई बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड को टच भी नहीं करना, पाई बॉन्ड को नचाना है। तो सिग्मा बॉन्ड पहले बना लो, बेंजीन के अंदर सारे सिग्मा बॉन्ड बनाओ। पहले मैंने कार्बन कार्बन के सारे सिग्मा बॉन्ड आपके सामने प्रस्तुत कर दिए हैं, कार्बन कार्बन के। अब कार्बन कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी है जी, तो हाइड्रोजन बना लेते हैं। हाइड्रोजन के सिग्मा बॉन्ड बना लीजिए। बन गया क्या? हाँ सर बन गया। आपको कभी भी रेजोनेंस की फिनोमिना बनाते वक्त सिग्मा बॉन्ड को नहीं घुमाना। सिग्मा बॉन्ड जैसा यहां था वैसा यहां। नचाना क्या है? अरे हमें नचाने की छूट दी है रेजोनेंस ने, सिर्फ पाई बॉन्ड को। तो चलिए नचाते हैं। क्या होगा? वन टू के बीच में जो ये पाई बॉन्ड है, इनके बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे। इससे इस मेरी बात से सहमत होना। अरे यार एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, जी हाँ। तो ये जो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स थे उनको उठा करके आप टू थ्री के बीच में लेकर के आइए, टू थ्री के बीच में लेकर के आइए। इस तरीके से थ्री और फोर के बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको उठा करके आप कहां लेकर के आइए, फाइव एंड फोर के बीच में लाइए। फाइव एंड सिक्स के बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको उठा करके आप सिक्स और वन के बीच में लेकर के आइए। चलिए आइए नचा कर देखते हैं। अगर आप इस तरीके से नचाएं तो आपको समझ में आता है जो पहले वन टू के बीच में पाई बॉन्ड था वो तो हट गया, तो वहां पर सिर्फ एक बॉन्ड बचेगा, टू थ्री के बीच में रिसीव होगा तो यहां बन जाएगा। देखिए हमने यही पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को नचाया, यहां ला दिया। अच्छा जी, अब देखिए थ्री एंड फोर के बीच में पहले पाई बॉन्ड था, अब वहां का इलेक्ट्रॉन हटा करके हमने यहां लगा दिया। अच्छा, यहां पे जो था उसको नचा करके यहां लगा दिया, ये देखो यहां लगा दिया, नचा के ये लग गया क्या जी? इतनी बात समझ में आई? यस। तो इसका मतलब हुआ ये स्ट्रक्चर अगर अपने पाई इलेक्ट्रॉन को डीलोकलाइज कर दे, घुमा दे, क्या करे, घुमा दे, मूवमेंट कर दे, तो ये स्ट्रक्चर पैदा हो जाता है। तो इससे ये स्ट्रक्चर पैदा हो जाता है। अच्छा, अगर ये स्ट्रक्चर अपने पाई इलेक्ट्रॉन को घुमा दे तो ये स्ट्रक्चर पैदा हो जाता है। वो देख लेते हैं। यहां पे जो पाई इलेक्ट्रॉन्स थे, ध्यान दीजिएगा, ये पाई इलेक्ट्रॉन्स थे, चाहे आप इधर चलाइए चाहे आप इधर चलाइए, अभी आप आजाद हैं, है ना, अभी आप किसी भी साइड घुमा सकते हैं, तो यहां पे कोई दुख दर्द परेशानी समस्या नहीं है। मान लीजिए कि मैं ये इलेक्ट्रॉन्स को उठा करके मैं इसको इधर ले आता हूं, यहां के पाई इलेक्ट्रॉन, दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाइए और दोनों को उठा करके आप यहां लेके आइए, दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाइए और उसको आप यहां लेकर के आइए। आप देखिए कि जब आप ये नचा रहे थे तो क्या ये बन रहा है? हाँ सर बन रहा है। इसका मतलब इससे ये बन रहा है और इससे ये बन रहा है, तो देखो इससे ये बन रहा है तो ये साइन, अब इससे ये बन रहा है तो इसका साइन क्या होगा, इधर से आप बना दीजिए। तो इस तरीके से जो ये साइन मिलता है इसको हम कहते हैं रेजोनेंस का साइन है भैया, ये रेजोनेंस का साइन है। इतनी बात समझ में आई? हाँ। तो इसका मतलब बेंजीन के अंदर पाई इलेक्ट्रॉन नाचते रहते हैं, घूमते रहते हैं, डीलोकलाइज्ड फॉर्म में रहते हैं। अच्छा, अगर अब प्रश्न ये उठता है अगर बेंजीन की स्टडी करनी है तो मैं इसको स्टडी करूं या इसको स्टडी करूं, तो सोचा गया भैया ऐसा करो, एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाओ जिसमें इन दोनों का करेक्टर उठा करके डाल दिया जाए। शब्द पकड़िएगा, दोनों का करेक्टर उठा करके डाल दिया जाए। जब दोनों का करेक्टर डालने की कोशिश करी तो हमने क्या कहा कि भैया हमें क्या करना है, पहले तो sigma bond as it is बनाइए, कभी सिग्मा बॉन्ड को मत छेड़िए, सिग्मा बॉन्ड को मत छेड़िए, नहीं तो रेजोनेंस जो है इस वीडियो से बाहर निकल करके थप्पड़ मार जाएगा आपके घर तक। समझिएगा जी क्या कह रहे हैं, सिग्मा बॉन्ड को मत छेड़िएगा। चलिए जी नहीं छेड़ते हैं। अच्छा, इन दोनों का करेक्टर इसमें कैसे डालेंगे, तो आप कहेंगे देखो पहले पाई बॉन्ड कहां था, वन टू के बीच में, अब कहां है, टू थ्री के बीच में। अच्छा, इसका मतलब यहां भी रहेगा यहां भी रहेगा, तो हम इसको दिखाते हैं ऐसे, देखो डॉटेड लाइन से ऐसे दिखाते हैं आधा पाई बॉन्ड, मतलब आधा पाई बॉन्ड यहां है, आधा पाई बॉन्ड यहां है, वही आधा पाई बॉन्ड यहां है, आधा पाई बॉन्ड यहां है, आधा पाई बॉन्ड यहां है, आधा पाई बॉन्ड यहां। तो इस तरीके से आधा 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 पाई बॉन्ड जो है हर तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। अच्छा जी, हमने क्यों सोचा ऐसा, क्योंकि एक्चुअली पाई पहले यहां रहता है फिर यहां रहता है और ये लगातार नाचता रहता है। अगर हर जगह रहता ही है तो उसको बताने का तरीका हमने डॉट लाइन से दिखाया। ये जो चीज है इसको हम रेजोनेंस हाइब्रिड कहते हैं। क्या कहते हैं बालक मेरे, रेजोनेंस हाइब्रिड कहते हैं। नाराज मत होना, बालिकाएं भी यहां पर पढ़ रही हैं, ठीक है जी। रेजोनेंस हाइब्रिड करते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा बेंजीन में से गोला बना दिया जाता है। जो गोला है वो यही बता रहा है कि इलेक्ट्रॉन जो है हर तरफ नाचता हुआ जा रहा है। कौन सा इलेक्ट्रॉन? Pi electron. बस इतना ही कॉन्सेप्ट होता है रेजोनेंस। खत्म हो गया सर? नहीं रहे, अभी तो शुरुआत हुई है। आइए, रेजोनेंस क्या होता है बालक, तो यहां पर लिखा है delocalisation of pi electrons. Pi electrons के नाचने को रेजोनेंस कह देते हैं। अच्छा जी, आइए देखते हैं और इज्जत से और अच्छे तरीके से। ये बात हमने यहां समझा दी। अच्छा, एक बात और बताता हूं, delocalisation of pi electron in conjugation, in conjugation system, एक्चुअली हर जगह रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है, जहां पे कॉन्जुगेटेड सिस्टम होगा वहीं पर पाई इलेक्ट्रॉन्स के नाचने की क्षमता देखने को आपको मिलेगी। और पाई इलेक्ट्रॉन्स में सिर्फ ऐसा नहीं होता कि पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स होंगे, वहां पर आपको पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स भी मिलेंगे, वहां पर आपको लोन पेयर भी मिलेगा, वहां पर आपको नेगेटिव चार्ज भी मिलेगा, वहां पे आपको एक इलेक्ट्रॉन मतलब रेडिकल वाला भी मिलेगा। इन सबको पाई इलेक्ट्रॉन्स तब कहते हैं जब रेजोनेंस की फिनोमिना होगी। आगे बताऊंगा, अभी कृपया शब्द सुन लीजिए, सिर्फ याद नहीं करना कृपया प्लीज, है ना। डीलोकलाइजेशन का मतलब है नाचना, क्या हिंदी में कहते हैं इसको नाचना, और वैसे कहते हैं भैया मूवमेंट। सर नाचने को मूवमेंट नहीं कहते, आपकी अंग्रेजी ठीक नहीं लग रही है। अरे बालक एक तरीके से देखो हाथ कर क्या रहे हो तुम, नाच ही रहे होते हो, बस अगर नाचने को स्टेप वाइज ढंग से कर लिया जाए तो अच्छा डांस हो जाता है, बस इतनी सी बात है, है ना जी। अब कॉन्जुगेटेड सिस्टम को हम कई तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन फिलहाल कुछ शब्द आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। जैसे समझना, मान लो मेरे पास यहां पे यहां पे एक पाई बॉन्ड है। क्या है ये पाई बॉन्ड? थोड़ा गंदा बना दिया है, इसको अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं। कार्बन कार्बन के बीच में हमने एक पाई बॉन्ड बनाया। ऐसे बनाने का मतलब समझते हो ना, यहां पर क्या है CH2 group, यहां पर भी CH2 group. अच्छा जी, यहां पर इस तरीके से मान लो एक दूसरा कार्बन कार्बन का पाई बॉन्ड है, इन दोनों पाई बॉन्ड को मैं आपस में सिग्मा बॉन्ड से अगर कनेक्ट कर दूं तो कह, कहा जाता है कि हमने दोनों पाई बॉन्ड को कॉन्जुगेट कर दिया, पेयर अप कर दिया। तो इसलिए सिस्टम को कॉन्जुगेटेड सिस्टम कहते हैं। और इसीलिए इसको देखो क्या है यहां पर, यहां पर देखो double bond single bond double bond, यही चीज तो यहां पे थी, डबल सिंगल डबल सिंगल, इसलिए इसको कॉन्जुगेटेड सिस्टम कहते हैं। तो कॉन्जुगेटेड सिस्टम में एक चीज ये होती है, दूसरी क्या होती है वो सुन लीजिए। एक होता है कि भैया देखो मेरे पास एक पाई बॉन्ड है, अब यहां पर कोई एक एलिमेंट जेड है जिसकी खोपड़ी पर लोन पेयर हो सकता है, जिसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज हो सकता है, जिसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, जिसकी खोपड़ी पर एक इलेक्ट्रॉन हो सकता है। ये चार कंडीशन हो सकते हैं। ऐसा एटम अगर किसी पाई बॉन्ड से कनेक्ट कर दिया जाए सिग्मा बॉन्ड के थ्रू तो इनको भी कॉन्जुगेटेड सिस्टम में कंसीडर करेंगे। वैसे देखो पांच हो गया, एक तो ये वाला, और देखो अगर एक लोन पेयर है और एक डबल बॉन्ड, तो एक ये negative charge double bond plus double bond radical double bond, है ना जी। तो शायद आपको समझ में आया हो। तो यही वो कॉन्जुगेटेड सिस्टम्स हैं जहां पर आपको डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेंगे। अब आपको और आनंद आएगा। आज जो मैं बना के ले आया हूं वो मैं पहली बार इस तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगा जो लाया हूं। देखिएगा, Orbital Representation Of Resonance, ये बातें तो ठीक है, नाच रहा है, अच्छी बात है, लेकिन सर ना उसके मॉलिक्यूल के अंदर घुस के बताओ कि उनके ऑर्बिटल्स किस तरीके से बिहेव करते हैं। आइए आपके सामने कुछ लोग प्रस्तुत करेंगे जाएंगे, अभी इनको छोड़ते हैं, नहीं तो आपको दर्द, समस्या और परेशानी ये सब आनी शुरू हो जाएगी। ये हमारे पास बेंजीन है, ये हमारे पास बेंजीन, बेंजीन में मैं यहां पर पाई बॉन्ड बनाऊंगा, तो ये क्या करूंगा, सिंगल बॉन्ड छोड़कर दोबारा पाई बॉन्ड बनाऊंगा, सिंगल बॉन्ड छोड़कर दोबारा पाई बॉन्ड बनाऊंगा। क्या मैं इसको बेंजीन कह सकता हूं? हाँ, खुले तौर पर कहिए सर, क्या दिक्कत है इसमें। अच्छा जी, यहां पर अब एक बात कंफर्म है कि देखिए मैंने हाइड्रोजन को छोड़ रखा है, हाइड्रोजन को छोड़ रखा है, हाइड्रोजन पर अपन को ज्यादा चर्चा नहीं करनी है। अच्छा एक बात बताइए, ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है, ये कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन आप बता सकते हैं? बताइए सर, हाइड्रोजन बना लीजिए तब बता देता मैं। अच्छा जी चलिए बना लिया, आप बताइए, बताइए यहां बाकी पर हाइड्रोजन एक एक लगे हुए, आप इतने समझदार हैं कि समझ जाएंगे। फिलहाल बताइए, आप कहेंगे ये जो कार्बन है देखिए इसमें एक सिग्मा बॉन्ड, दो और तीन, अगर इस कार्बन से तीन सिग्मा बॉन्ड जुड़े हैं तो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन होगा sp2 hybridisation. क्या होगा? sp2 hybridisation. ये कार्बन भी कैसा होगा? sp2 hybridisation. दोनों कार्बन sp2 hybridisation है। अगर आप देखें तो एक्चुअली ये छह के छह कार्बन sp2 hybridised हैं, sp2 hybridised हैं, और छह कार्बन अगर sp2 hybridised हैं, एक बार सोच कर देखो sp2 hybridisation में क्या होता है, आपने पढ़ा होगा ट्राइगोनल प्लेनर होता है। इसका मतलब ये छह के छह कार्बन एक ही प्लेन में है, कहां पर है? एक ही प्लेन में है। और रेजोनेंस के लिए जरूरी है कि सारे कार्बन जो कि रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो रहे हैं, पाई बॉन्ड को डीलोकलाइज कराना चाहते हैं, वो सारे कार्बन एक ही प्लेन में होने जरूरी है। वो कंडीशन मैंने सेटिस्फाई करवा दी। अब एक शब्द सुनिएगा, शब्द ये है कि एक बात बताइए, ये पाई बॉन्ड बनाया किसने? ये पाई बॉन्ड भैया बनाया किसने? आपने पढ़ा होगा कि कार्बन कार्बन के साथ जब भी पाई बॉन्ड बनाएगा या सेकंड पीरियड एलिमेंट, कोई भी सेकंड पीरियड एलिमेंट एक दूसरे के साथ अगर पाई बॉन्ड बनाते हैं तो हर बार वो अपने पी ऑर्बिटल यूज करते हैं। सुनिएगा, ये देखो, ये जो कार्बन है उस वो अगर sp2 hybridised है, इसका मतलब उस कार्बन के s और दो पी ऑर्बिटल चले गए हाइब्रिडाइजेशन में सिग्मा बॉन्ड बनाने के लिए, लेकिन इस कार्बन के पास अभी भी एक पी ऑर्बिटल बचा है, यहां पर भी एक पी ऑर्बिटल बचा है, तो इन दोनों के इस तरीके से पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर पाई बॉन्ड का ये फॉर्मेशन कर लेंगे। और इस चीज को मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूं। देखिएगा, व्हाइट कलर से जो मैंने बनाया है ये कार्बन कार्बन के बीच के सिग्मा बॉन्ड्स को हमने रिप्रेजेंट किया है। हाइड्रोजन को हमने इसलिए छोड़ दिया ताकि बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर ना हो जाए, for the sake of simplicity. अच्छा जी, अब शब्द पकड़िएगा, ये पाई बॉन्ड को मुझे एक्सप्लेन करना है तो मैं कह रहा हूं कि ये जो कार्बन है उस कार्बन का एक पी ऑर्बिटल, इस वाले कार्बन का एक पी ऑर्बिटल, दोनों के पी ऑर्बिटल आपस में गठबंधन करके ये जो पाई बॉन्ड है वो बना देते हैं। मेरी इस बात से सहमत हैं? हाँ सर सहमत हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से यहां पर जो पाई बॉन्ड है उसको बनाने के लिए इस कार्बन का पी ऑर्बिटल, इस कार्बन का पी ऑर्बिटल आपस में गठबंधन करके यहां पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। अब आइए, यहां पर जो पाई बॉन्ड है उसको बनाने के लिए इस कार्बन का पी ऑर्बिटल, इस कार्बन का पी ऑर्बिटल आपस में देखिए गठबंधन करके क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड बनाते हैं। तो एक्चुअली ये ऑर्बिटल रिप्रेजेंटेशन इसका ऐसा दिखता है।
सिग्मा बॉन्ड को छोड़ दीजिए क्योंकि उसको कोई मूवमेंट हमें कराना नहीं है, पाई बॉन्ड को समझना है, तो इसलिए हमने उनको पी ऑर्बिटल के थ्रू आपके सामने थ्री डी में एकदम प्रेजेंट कर दिया है। ठीक है जी, ये जो ऊपर ऊपर दिख रहा है ये रेड कलर से बना हुआ है, हल्का हल्का दिख रहा होगा, उतना ही दिखना है, उतना समझने की बात है, इतनी बात में कोई दिक्कत नहीं है, समझ में तो आ ही रहा होगा। हाँ, आइए अगली बातचीत और चर्चा करते हैं किसी और चीज पर, इसी से मिलती जुलती। इसका अगर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं, इसका मैं अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं तो क्या बनाऊंगा ये बताइए आप। चलिए बताइए क्या बनाना चाहिए मुझे। इसका अगर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं, मैं कहूंगा कि जो पाई बॉन्ड यहां थे अब वो वाला पाई बॉन्ड यहां आ जाएगा। दूसरा कलर उठाते हैं जी, यहां देखिए ये वाला जो पाई बॉन्ड है वो पाई बॉन्ड अब यहां आएगा, ये वाला जो पाई बॉन्ड है अब वो यहां आएगा, ये वाला जो पाई बॉन्ड है अब वो यहां आएगा। ठीक है, तो इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गया। देखो ये जो दो स्ट्रक्चर्स बनते हैं इनको आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहते हैं, क्योंकि ये आपस में रेजोनेंस के थ्रू जुड़े होते हैं। क्या कहते हैं इसको? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर, इसको हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कहते हैं। तो मान लीजिए ये फर्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये सेकंड रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अब इसका ऑर्बिटल ग्राफ कैसे बनेगा ये देख लीजिए, इसको मैं समझा देता हूं, देख लीजिए क्या हो रहा है, देख लीजिएगा भैया क्या हो रहा है। यहां पर पाई बॉन्ड देखिए, यहां पे पाई बॉन्ड है, ठीक है जी, तो एक पाई बॉन्ड यहां पे बनाना, ध्यान से देखेंगे, यहां इस कार्बन यहां इस कार्बन के बीच में पाई बॉन्ड बनाना है, तो दोनों के पी ऑर्बिटल आपस में गठबंधन करके क्या कर रहे हैं, दोनों आपस में गठबंधन करके पाई बॉन्ड बना रहे हैं। पाई बॉन्ड ऐसे ही बनता है, इस तरीके से ओवरलैपिंग से बनता है, ये बात तो आप जानते होंगे। अगली बात देखेंगे, यहां जो कार्बन है, ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन, इनकी बात करें तो देखिए इस पर एक पी ऑर्बिटल, इसके पी ऑर्बिटल, इनका आपस में गठबंधन होगा तो पाई बॉन्ड बनेगा। यहां देखिए, यहां और यहां की बात करें, यहां पे जो बनेगा वो देखिए ये है, और इनको आपने आपस में कनेक्ट किया तो ये वाला पाई बॉन्ड यहां एक्सप्लेन होता है। तो इन दोनों को देखकर देखो तो एक्चुअली क्या हुआ पता है, पहले शब्द पकड़िएगा, पहले यहां दोनों पी ऑर्बिटल के बीच में क्या थे, पाई बॉन्ड था, लेकिन अगले वाले में हो क्या रहा है, यहां का जो इलेक्ट्रॉन था वो यहां शिफ्ट होने का मतलब होता है कि यहां के आपस में पी ऑर्बिटल, देखो ये पी ऑर्बिटल आपस में क्या करने लग गए, ओवरलैप। अगले वाले में ये ओवरलैप करने लग गए, देखो यहां देखो नीचे देखो, यहां वाले में यहां ओवरलैप करने लग गए। इसका मतलब इससे इसमें जाने में ओवरलैपिंग में चेंज हो रहा है। इसमें पहले यहां ओवरलैपिंग होती थी, अब यहां ओवरलैपिंग होने लग जाती है। तो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, और ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आपस में क्या किए जा सकते हैं भैया, देख लीजिए, रेजोनेंस के थ्रू बनाए जा सकते हैं। यहां पे आप क्या कहेंगे, ये दोनों भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये दोनों भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। यहां पर कुछ खास नहीं हो रहा है, पहले यहां पर दोनों ओवरलैप करते थे, अब यहां ओवरलैप करते हैं। तो एक्चुअली यहां पर इधर भी ओवरलैपिंग है, इधर भी ओवरलैपिंग है। अब बताइए इन दोनों को देखकर आपको क्या लगता है कि इसका रेजोनेंस हाइब्रिड कैसा दिखता होगा? आप कहेंगे सर सही से देखो तो यो ये वाला पी ऑर्बिटल वो इनके साथ भी जुड़ा है, वो वाला पी ऑर्बिटल इनके साथ भी जुड़ा है। देखिए इसका मतलब सारे के सारे पी ऑर्बिटल एक दूसरे के साथ ऐसे ऐसे कनेक्टेड हैं। अब देखिए यहां पकड़ में आएगा, ये देखिए सारे पी ऑर्बिटल मैंने छह कार्बन पर प्रेजेंट पी ऑर्बिटल आपके सामने रख दिया और मैं रेजोनेंस हाइब्रिड बनाने वाला हूं। और रेजोनेंस हाइब्रिड बनाते वक्त आपको यह बताया गया था, आपको बताया गया था कि भैया हमें करना क्या है कि पाई इलेक्ट्रॉन को इस तरीके से बनाना है। पाई इलेक्ट्रॉन को इस तरीके से बनाना। बनाने का मतलब क्या होता है कि जो ये ऊपर के लोब हैं, ये वाले ऊपर के लोब हैं, ये आपस में क्या हो रहे हैं एक दूसरे के साथ, देख लीजिए एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। दिख रहा है क्या? अरे बालक दिखा कि नहीं? देखो आप ऊपर वाले आपस में एक दूसरे के साथ ओवरलैपिंग कर रहे हैं, नीचे वाले आपस में ओवरलैप कर रहे हैं। देखो नीचे वाले ओवरलैप कर रहे हैं, इसका मतलब पता है क्या हो रहा है? जो कार्बन कार्बन की, ये देखो ये जो व्हाइट कलर से कार्बन कार्बन की हमने एक ऐसे सीट बनाई है, उसके ऊपर भी इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, उसके नीचे भी इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है। देखो कार्बन कार्बन की सीट के ऊपर भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, नीचे भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। क्यों कह पा रहा हूं? क्योंकि ऑर्बिटल्स के लोब ऊपर भी हैं और नीचे भी हैं। तो इस तरीके से आपको पूरा बेंजीन का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, रेजोनेंस का कॉन्सेप्ट फील हुआ होगा। आइए अगली बातचीत और चर्चा करते हैं Conjugation क्या है। वैसे इस पर बातचीत हो चुकी है, चलिए जी आगे आते हैं। क्या है Conjugation? एक नेसेसरी कंडीशन है फॉर रेजोनेंस। अगर Conjugation होगा तभी रेजोनेंस पॉसिबल है। तो पहली चीज देखते हैं पाई पाई Conjugation जो मैंने आपको बताया है। क्या है pi pi conjugation? Double bond, single bond, double bond. अब देखिए यहां पर open है, यहां रिंग की तरह तो है नहीं, बेंजीन की तरह, तो यहां कैसे मूवमेंट होगा आप समझना। कार्बन कार्बन में ये मान लीजिए जो पहला वाला ये मैंने बनाया, मान लो इसमें से ये जो है पाई बॉन्ड है, तो यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन्स को शो कर दीजिए, क्योंकि तब आसानी रहती है। अभी आप सीख रहे हैं तो इसलिए सीखना इस तरीके से जरूरी है। तो दोनों इलेक्ट्रॉन को उठा के क्या करिए, यहां पर अगले वाले के इन दोनों कार्बन के बीच में डाल दीजिए। ठीक है जी, आप चाहिए तो नंबरिंग कर लीजिए, नंबरिंग से चीजें थोड़ा आसान हो जाएं अगर आपके लिए तो कर लीजिए। देखिए ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये चार कार्बन हमने इस तरीके से कनेक्ट किए। देखना ध्यान से, समझना। अभी हमने क्या किया, वन और टू के बीच में जो पाई इलेक्ट्रॉन थे उसको उठा के टू थ्री के बीच में डाल दिए, थ्री फोर के बीच में जो थे उसको इलेक्ट्रॉन को उठा करके कार्बन नंबर फोर पर ले जाकर के रख दीजिए। करना क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन को उठाना है, यहां पे बनाना है, यहां तो पाई बॉन्ड बन जाएगा, लेकिन थ्री फोर के जो इलेक्ट्रॉन है वो उठकर कार्बन पर जाएंगे। एक बात बताइए, यहां जो फोर, फोर्थ नंबर का कार्बन है वहां पे आपको दिख रहा है कि दो बॉन्ड बने हैं, तो कितने हाइड्रोजन होंगे वहां पर? दो हाइड्रोजन होंगे। भैया ये बेसिक सी बात है, ये सब पढ़ाया जा चुका है। कहां पे? मैंने ही आपको आईयूपीएसी में पढ़ाया हुआ है।
ठीक है, ओके। यहां पे देखना भैया, ध्यान से देखना, मैंने कार्बन नंबर वन टू थ्री फोर बनाए हुए हैं। हो क्या रहा है, टू और थ्री के बीच में एक पाई बॉन्ड आएगा, देख लीजिए, देख लीजिए आएगा कि नहीं। अरे भैया जब दो इलेक्ट्रॉन उठेंगे टू और थ्री के बीच में आएंगे तो पहले से सिग्मा बना हुआ है, एक और बॉन्ड बनेगा तो पाई बॉन्ड ही तो बनेगा ना जी। हाँ, अब सुनो, जो कार्बन नंबर वन था उसका इलेक्ट्रॉन तुम लेकर के आगे चले गए, अगर वन का इलेक्ट्रॉन आगे चला गया तो इस कार्बन की खोपड़ी पर, यहां जो कार्बन है उस पर प्लस आएगा, यहां जो कार्बन उस पर प्लस आएगा। यह बात समझ में आई कि नहीं? अरे इसका इलेक्ट्रॉन चला गया। अब सुनिए, थ्री और फोर के बीच में जो इलेक्ट्रॉन उठ करके चार पर जाएंगे तो इस वाले पर क्या आएगा जी, इस वाले पर प्लस आएगा। अरे सॉरी, प्लस कैसे आएगा भाई, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है ना जी, दो इलेक्ट्रॉन अगर कहीं किसी कार्बन पर इकट्ठा होंगे तो इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। मैंने बताया था ना, अरे सुनो ना यार, ये दो इलेक्ट्रॉन थे, दो में से यहां जो कार्बन है उसका एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन इस थ्री वाले का, लेकिन अपना इलेक्ट्रॉन तो चौथा कार्बन ले जा रहा है, लेकिन तीसरे वाले का भी उठा ले गया, तो दूसरे का हड़प लिया इलेक्ट्रॉन, हड़पने पर नेगेटिव चार्ज आता है। तो इस तरीके से ये स्ट्रक्चर बनते हैं। अब अगर मैं इसमें ही रेजोनेंस करा दूं, ध्यान सुनना, ये नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या हुआ, वहां पर दो इलेक्ट्रॉन है, ध्यान सुनना, एक तो उसका खुद का, एक इन्होंने जो दिया था। तो जब ये दो इलेक्ट्रॉन उठ करके मान लीजिए ये यहां पर आए, इन दोनों के बीच में, हमेशा क्या करना, नेगेटिव चार्ज को दो कार्बन के बीच में लाना है। अच्छा जी, अब देखिए यहां पे पाई इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो दोनों इलेक्ट्रॉन को उठा लीजिए, इसको यहां डाल दीजिए, इसको यहां डाल दीजिए, करिए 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 तब समझ में आएगा। देखना यहां पे देखो भैया, अगर ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में रिसीव होगा तो यहां पाई बॉन्ड बन जाएगा, देखो ये वाला पाई बॉन्ड बन जाएगा। और अगर यहां का पाई इलेक्ट्रॉन उठ के आगे जाएगा तो यहां सिर्फ सिंगल बॉन्ड बनेगा, देखो ये उठ के आगे चला गया। अच्छा जी, अगर ये इलेक्ट्रॉन उठ के आगे जाएंगे, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इस कार्बन के जो प्लस चार्ज है उसको इलेक्ट्रॉन मिलेगा तो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, ये कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा और वहां पर एक पाई बॉन्ड भी बन जाएगा। तो इस तरीके से इससे ये और इससे ये बनाए जा सकते हैं। तो यहां पर रेजोनेंस फिनोमिना हो रही है, पाई इलेक्ट्रॉन मूवमेंट चल रहा है। आप सुन लीजिए, जो ये नेगेटिव चार्ज, इसको पाई इलेक्ट्रॉन्स कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज जब रेजोनेंस करता तो देखिए यहां पर पाई बॉन्ड बना रहा है। एट the end आपका नेगेटिव चार्ज भी पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन बन के निकल के आ रहा है, इसलिए इस समय ये जो नेगेटिव चार्ज है जो कि यहां रेजोनेंस में है, जो कि Conjugation में है, उसको हम पाई इलेक्ट्रॉन की तरह कंसीडर करेंगे। अगली चीज देख लेते हैं, ये बात तो मैंने पहले ही प्यार से समझा दी थी कि अगर पाई बॉन्ड के साथ कोई जेड हो, जैसे कि उस पर क्या हो, पॉजिटिव चार्ज हो, जैसे कि उस पर लोन पेयर हो मतलब दो इलेक्ट्रॉन हो, या एक नेगेटिव चार्ज हो, या उस पर एक इलेक्ट्रॉन हो मतलब रेडिकल हो, तो ये सब Conjugation में आते हैं, जिसमें से पहला हम पढ़ेंगे लोन पेयर। तो लोन पेयर का एग्जाम्पल है जेड, यहां पर एन एच टू है, आपको पता है एन एच टू में नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर आता है।
है ना जी, नाइट्रोजन पर लोन पेयर, तो यहां पर जेड कौन है, नाइट्रोजन। अब होगा क्या, नाइट्रोजन जो कि लोन पेयर, ध्यान से सुनिएगा, ये शब्द सीखना है, अभी सीखने की उम्र है आपकी। क्या करना है, कार्बन यहां है, नाइट्रोजन यहां, इन दोनों के बीच में क्या करिए, ये इलेक्ट्रॉन लेकर के आइए। अगर इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे तो यहां पाई बॉन्ड बनेगा और पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाइए, इसको उठा करके यहां रखिए। प्रोसेस फॉलो करिए जो कुछ बता रहा हूं उसको। अच्छा, ऐसा करने के बाद पहले क्या करिए, सिग्मा बॉन्ड बनाइए। सिग्मा बॉन्ड कैसे बनाएंगे जी, सिग्मा बॉन्ड इनमें से कौन सा है, तो आप देख लीजिए सिग्मा बॉन्ड क्या है, समझ लीजिए पहले सिग्मा बॉन्ड क्या है। ये देखिए, ये दोनों हाइड्रोजन जो है नाइट्रोजन के साथ सिग्मा बॉन्ड से ही जुड़े हैं, तो मैंने पहले सिग्मा बॉन्ड वाले सारे बना दिए। अब सीखिए क्या करना है, अब देखिए क्या करना है, ध्यान सुनिएगा। नाइट्रोजन ने दो इलेक्ट्रॉन इन दोनों के बीच में रिसीव कराया, इन दोनों के बीच में रिसीव कराया मतलब यहां पर पाई बॉन्ड बनेगा, इसमें कोई शक नहीं है, पाई बॉन्ड बनेगा। अब सुनिए एक बात और, जब भी कोई एटम अपना लोन पेयर देता है, जब भी कोई अपना एटम लोन पेयर देता है तो उसकी खोपड़ी पर हमेशा प्लस आता है, हमेशा प्लस आता है, ये ब्रह्म सत्य है, ये कहीं भी एक्सेप्शन नहीं मिलेगा। नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दे करके बॉन्ड बनवाया, इसलिए इस पर प्लस। वैसे मैं समझा दूं, अगर आपने फॉर्मल चार्ज पढ़ा होगा तो आप जानते होंगे कि नाइट्रोजन अगर चार बॉन्ड बना ले तो उसकी खोपड़ी पर प्लस लाना जरूरी है, तो इसको इस तरीके से भी कह लीजिए। लेकिन मैं जो तरीका बता रहा हूं वो जो लोन पेयर डोनेट करता है उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज। अब सुनिए, यहां जो कार्बन कार्बन के बीच में जो दो इलेक्ट्रॉन थे ये उठ करके इस वाले कार्बन पर आ गए, तो यहां जो कार्बन होगा उस कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज आएगा, इस कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज आएगा। इसमें कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं है। तो इससे हम ये बना ले जाएंगे। क्या मैं इससे ये बना सकता हूं? चलिए चेक करते हैं। अगर आप नहीं सीखेंगे तो दिक्कत होगी, मैं आपको कंफर्म बता रहा हूं। ये नेगेटिव चार्ज क्या करिए, उठाइए, यहां लेकर के आइए इन दोनों के बीच में। फिर क्या करिए, ये जो पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको उठाइए, उनको नाइट्रोजन को दे दीजिए। अब सुनना, जब ये नेगेटिव चार्ज यहां पर आएगा तो यहां पर पाई बॉन्ड बन जाएगा, और जब ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके नाइट्रोजन के प्लस को मिलेंगे तो नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन खाएगा, खाने के बाद न्यूट्रल हो जाएगा, तो वो NH2 बन जाएगा। देख लीजिए, ये इलेक्ट्रॉन चले गए ना वापस उसके ऊपर, तो देख लीजिए ऐसा NH2 बन जाएगा। इसका मतलब ये दोनों आपस में इंटर कन्वर्ट हो सकते हैं by delocalisation of pi electron. तो ये जो लोन पेयर है वो यहां पे पाई बॉन्ड बना रहा है, इसलिए इस लोन पेयर के इलेक्ट्रॉन को जो कि Conjugation में है किसके साथ, पाई बॉन्ड के साथ, उसको हम पाई इलेक्ट्रॉन्स कह सकते हैं। आइए अगला करते हैं बात। कैटायन में अगर मैं बात करूं तो कैटायन में देखिएगा, कैटायन में ये जो कार्बन है उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज है। आप निकाल के चेक करिए, कार्बन पर sp2 hybridisation आएगा तो यहां पर एक वैकेंट पी ऑर्बिटल होता है, और वही वैकेंट पी ऑर्बिटल यहां वाला जो पी ऑर्बिटल होता है जो कि पाई बॉन्ड बना रहा है उसके साथ ओवरलैप करता है। सिंपल समझाऊं तो क्या करना है सुनिएगा, यहां पर पॉजिटिव चार्ज, यहां इलेक्ट्रॉन की नीड है, तो होगा क्या, कार्बन कार्बन के बीच में जो पाई बॉन्ड है उनका दोनों इलेक्ट्रॉन उठेगा, अगले कार्बन कार्बन पर जाकर रिसीव होगा। अच्छा, रेजोनेंस की फिनोमिना में कभी भी सिग्मा बॉन्ड को नहीं छेड़ा करते, नहीं छेड़ेंगे भैया, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए सिग्मा बॉन्ड को एज इट इज बनाइए। अगली बात क्या है कि पाई इलेक्ट्रॉन उठे कहां से हैं, यहां से। जहां से पाई इलेक्ट्रॉन उठे हैं उसके इस वाले कार्बन पर, उसके इस वाले कार्बन पर प्लस बना दीजिए, प्लस बना दीजिए, क्योंकि आप पाई इलेक्ट्रॉन को आगे, जब जब पाई इलेक्ट्रॉन आगे जाता है, यहां से इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ा तो उस पर प्लस आएगा। देखो यहां से भी इलेक्ट्रॉन आगे गया तो वन पर क्या आया, प्लस आया। सेम कहानी यहां पर लगानी। अच्छा, लेकिन ये दोनों इलेक्ट्रॉन अगर इन दोनों के बीच में रिसीव होंगे, सोच कर देखो, इस प्लस को तुमने जाकर के इलेक्ट्रॉन दिया तो एक तो प्लस न्यूट्रलाइज हुआ और यहां पर एक बॉन्ड बन जाएगा, यहां पर एक पाई बॉन्ड बन जाएगा। ठीक, अब यही चीज ये भी है, ये दोनों आपस में इंटर कन्वर्ट हो जाएंगे। अच्छा जी, अगली बात करते हैं, एनायन की बात करते हैं। एनायन की बात चलिए कर लेते हैं। अगला एनायन पर क्या है, नाइट्रोजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है। अब नाइट्रोजन की खोपड़ी पर अगर नेगेटिव चार्ज है तो इस नेगेटिव चार्ज को आप कहां लाएंगे, यहां कार्बन नाइट्रोजन के बीच में, और यहां जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इलेक्ट्रॉन्स को उठा करके आप इस कार्बन पर रख दीजिए। ऐसा करते वक्त जब भी रेजोनेंस बनाना हो, Resonating Structure बनाना हो, तो कभी भी सिग्मा बॉन्ड को मत छेड़िए, मत छेड़िए। छिड़ गया क्या? नहीं छिड़ा, तो ये बन जाएगा। अच्छा, अब देखें कार्बन नाइट्रोजन के बीच में जो नेगेटिव चार्ज है उसको उठा करके यहां इनके बीच में डाला था तो ये बन जाएगा। एक बात बताइए, क्या मुझे इस पर प्लस बनाना चाहिए? नहीं, क्योंकि यहां पर नाइट्रोजन ने लूटा हुआ धन दिया है। नेगेटिव चार्ज का मतलब लूटा हुआ धन, लूटा हुआ धन लूटाओगे तो भैया न्यूट्रल हो जाओगे, लेकिन अगर अपना अपना धन, लोन पेयर मतलब अपना पैसा, अपना पैसा लूटाओगे तो कर्जे में आ जाओगे, पॉजिटिव चार्ज उस पर आ जाएगा। अच्छा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर कहां आ गए, ये किनारे वाले कार्बन पर, तो ये वाला कार्बन पर खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज आएगा। तो आप चाहें तो एक दूसरे को इंटर कन्वर्ट करके चेक कर सकते हैं, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। अब रेडिकल की बात करते हैं। रेडिकल में एक इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन का खेला कैसे चलता देखिएगा। ये जो एक इलेक्ट्रॉन है उसको लेकर के एक इधर आइएगा, एरो हाफ बनाइए। यहां पे पाई में दो इलेक्ट्रॉन है, अब दो में से एक ही इलेक्ट्रॉन आगे जा सकता है क्योंकि यहां पर तो एक इलेक्ट्रॉन आ चुका है। तो अब क्या होगा, यहां से एक इलेक्ट्रॉन यहां आएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहां से, एक यहां से। अब क्या होगा, ये जो अगला इलेक्ट्रॉन है ये उठ करके यहां पर आएगा, यहां पर आएगा। तो हमें क्या करना है, पहले तो हमें सिग्मा स्केलेटन को जैसा था वैसा बनाना है। सिग्मा स्केलेटन बन गया। सिग्मा स्केलेटन का मतलब है सिग्मा के जो बॉन्ड्स हैं वो बना दीजिए। अब सुनिएगा, ध्यान सुनिएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहां से आ रहा है, एक इलेक्ट्रॉन यहां से, तो यहां पर दो इलेक्ट्रॉन रिसीव होगा, तो दो इलेक्ट्रॉन की वजह से एक ये एक ये मिलके पाई बॉन्ड बन जाएगा। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन उठ करके तो यहां आ गया, इसका मतलब इस कार्बन पर एक, एक क्या आएगा, रेडिकल आएगा, एक इलेक्ट्रॉन आएगा। अच्छा, इससे ये और इससे ये आपस में कन्वर्ट हो सकते हैं। जिसको ये समझ में आ गया उसको आगे कठिनाई आ ही नहीं सकती, क्योंकि इनिशियली बस यही पॉइंट्स हमें सीखने होते हैं, समझने होते हैं। I hope आपको यहां तक में पूरा का पूरा आनंद आया होगा। देखो ये पढ़े ना उससे पहले मैं एक चीज यहां पे ऐड कर देता हूं। यहां पे देखो एक ये चीज हर जगह नजर आएगी। क्या नजर आएगी जहां कहीं पे डबल बॉन्ड है वो जो है Resonating Structure बनाते वक्त सिंगल बॉन्ड हो जाता है, और जहां कहीं पे सिंगल बॉन्ड होता है, देखो टू थ्री के बीच में, यहां पे देखो डबल बॉन्ड हो जाता है। इसका मतलब जब जब रेजोनेंस की फिनोमिना होगी तो जहां कहीं पर डबल बॉन्ड करेक्टर होगा, डबल बॉन्ड करेक्टर होगा, वो कन्वर्ट हो जाता है सिंगल बॉन्ड करेक्टर में, सिंगल बॉन्ड करेक्टर में। और जहां कहीं पे सिंगल बॉन्ड होता है, जैसे यहां पे सिंगल बॉन्ड है तो यहां डबल है ना, तो सिंगल बॉन्ड वाला क्या हो जाता है, डबल बॉन्ड में। तो ये चीज देखने को यहां पे मिलती है। इतनी बात समझ में आ रही है? हाँ, तो आप कहेंगे कि देखो जो डबल बॉन्ड होता है वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है, इसका मतलब जो कहीं पे डबल बॉन्ड है तो वो क्या हो रहा है, लेंथ में थोड़ा सा बढ़ रहा है, क्योंकि सिंगल बॉन्ड करेक्टर उसके अंदर आ रहा है। तो यही कहने का साफ मतलब है कि जहां डबल बॉन्ड है उसके अंदर सिंगल बॉन्ड करेक्टर आने का मतलब होता है कि हे मेरे बालक, यहां पे थोड़ी लेंथ जितनी दिख रही है उससे ज्यादा होगी, जैसा कि बेंजीन में मैंने बताया हुआ था। ये यहां पे भी देखिए, जहां डबल बॉन्ड है वहां सिंगल बॉन्ड करेक्टर है, जहां डबल बॉन्ड है वहां सिंगल बॉन्ड करेक्टर है, जहां डबल बॉन्ड है वहां सिंगल बॉन्ड करेक्टर है, जहां डबल बॉन्ड है वहां सिंगल बॉन्ड करेक्टर है। इसका उल्टा, यहां देखो सिंगल बॉन्ड है तो यहां अब डबल बॉन्ड है, यहां पहले सिंगल बॉन्ड है अब यहां डबल बॉन्ड है, पहले यहां सिंगल बॉन्ड है अब यहां डबल बॉन्ड है, अभी यहां सिंगल बॉन्ड है तो यहां पे डबल बॉन्ड है। तो ये चीज आपको देखने को मिलती है जब आप रेजोनेंस की फिनोमिना परफॉर्म करते हो किसी के ऊपर। आइए अगला देखते हैं, Rules For Writing. वैसे हमने सीख रखा है लेकिन एक बार देखते हैं। पहला क्या है, follow octet rule for second period element. Obvious सी बात है कि आप किसी की कोवैलेंसी से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकते। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बताऊं तो जैसे बोरोन है, कार्बन है, नाइट्रोजन है, फ्लोरीन है, ये सब सेकंड पीरियड एलिमेंट है। ऑक्सीजन भी है, ऑक्सीजन को बीच में डाल लेते हैं नहीं तो वो अपनी बेइज्जती समझेगा, है ना। अरे भैया जी यहाँ पे ऑक्सीजन बनाना था, हाँ ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन, इनमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन। ये तो हमने पढ़ा हुआ है, ऑक्टेट रूल करके पढ़ा है ना। अरे बालक, हे बालक, इसीलिए कहा जाता है सीक्वेंस में पढ़ना जरूरी होता है। तो ये लोग मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। तो आपको जब कभी भी ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी बोरॉन बनाना हो तो बोरॉन की कोवैलेंसी मैक्सिमम चार हो सकती है, वो भी नेगेटिव चार्ज के साथ, वो भी नेगेटिव चार्ज के साथ। चार बॉन्ड बनाएगा अगर बोरॉन तो नेगेटिव चार्ज के साथ बनाएगा। क्यों? क्योंकि बोरॉन के वैलेंस सेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन और लेगा तब जाके उसके पास चार बॉन्ड बनाने की क्षमता प्राप्त होगी। इसी तरीके से नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन जो है, जब मान लीजिए इस तरीके से चार बॉन्ड बनाता है तो उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आता है। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है, है ना। अच्छा जी, लेकिन कार्बन जो है चार बॉन्ड बनाता है तो आपको पता है कि इस पर कोई चार्ज नहीं आएगा, क्योंकि कार्बन के वैलेंस सेल में चार इलेक्ट्रॉन है, उसको चार इलेक्ट्रॉन और मिल जाएंगे बॉन्ड के थ्रू, तो उस तरीके से उसका भी ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। बट नाइट्रोजन के पास कभी दस इलेक्ट्रॉन गलती से मत कर दीजिए, कार्बन के पास कभी दस मत करिए, बोरॉन के पास कभी दस मत करिए, क्योंकि दस पॉसिबल ही नहीं है। अगर कहीं दस बन रहा है इसका मतलब आप गलत बना रहे हैं, तो ये सावधान करने का एक तरीका है आपको। अच्छा जी, अगला क्या है कि देख मेरे भाई, ये बात तो समझ में आती है कि सिग्मा स्केलेटन कभी भी नहीं बदलना है, सिग्मा बॉन्ड को एज it is छाप देना है और नचाना किसको है, पाई बॉन्ड को नचाना है। अच्छा, number of paired and unpaired electron should be same, ये चेक करना पीछे जितने भी पेयर्ड अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो सेम आएंगे। देखना चाहते हो आ जाओ दिखा देते हैं। यहां देखो, यहां देखो बालक, इसमें अन रेडिकल में देखो यही एक इलेक्ट्रॉन है जो कि अनपेयर्ड है, जो पेयर्ड नहीं है। यहां पे देखिए, यहां पे भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, मतलब इसके इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर और इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में दोनों में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं बालक, एक ही है, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी सेम आएगा। इनमें भी चेक कर लीजिए, पेयर्ड अनपेयर्ड सेम आएंगे। नेगेटिव का मतलब यहां दो इलेक्ट्रॉन है तो पेयर्ड है, यहां भी दो है पेयर्ड है, यहां देखिए दो इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है और बॉन्ड में भी सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं। ठीक है जी, तो इसका मतलब है जो लास्ट लाइन भी ठीक ठाक सही साबित होती है। आइए यहां पर थोड़ा सीखते हैं, तो समझिएगा यहां क्या है, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, उससे पहले देखिए डबल बॉन्ड है, मैं कह रहा हूं इनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर एक बार बनाकर देख लेते हैं। यहां पे दो इलेक्ट्रॉन जो हैं, पाई के जो दो इलेक्ट्रॉन हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाइए लेकर के कहां चले जाइए, इधर की तरफ, ठीक है, यहां की तरफ लाएंगे। कैसे सोचा हमने, क्योंकि यहां पर double bond single bond double bond character है। दोबारा सुनेंगे, क्या प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, मतलब रेजोनेंस होगा। अच्छा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे और बॉन्ड के अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर आ जाएंगे। अरे बोलना भैया बात ठीक है, हाँ, इसका मतलब इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इजिली बनाया जा सकता है अगर हम इनके सिर्फ सिग्मा स्केलेटन को इज्जत से छाप लें तो। अरे बोलो भैया, इसके सिग्मा स्केलेटन को इज्जत से छाप लें जिसको हमें बदलना नहीं है। यही बात समझाने के लिए मैंने ये लिखा हुआ है। अच्छा जी, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आगे गए तो जो ये वाला कार्बन है उसकी खोपड़ी पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन इन दोनों के बीच में रिसीव होगा, इसका मतलब यहां पाई बॉन्ड आएगा। अब यहां का पाई इलेक्ट्रॉन जो है उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर चला गया, मींस यहां नेगेटिव चार्ज आएगा। तो जब भी बॉन्ड के दो इलेक्ट्रॉन किसी एटम पर जाते हैं तो नेगेटिव चार्ज होते हैं, और जब पाई इलेक्ट्रॉन आगे शिफ्ट होता है तो ये जो पहला होता है कार्बन उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आता है। तो इस तरीके से ये एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे जहां पर ये सारे रूल्स फॉलो होते आप देख पाएंगे।
अगली चीज है यहां पे ये देखते हैं। अच्छा, यहां पे मैं आ रहा हूं, उससे पहले मैं एक चीज सिखाना चाहूंगा, बहुत जरूरी है कि देख मेरे बालक, अगर कहीं तुम्हें बेंजीन मिल जाए, क्या अगर तुम्हें कभी बेंजीन मिल जाए, बेंजीन ये सही बनाया ना मैंने, बीच में ही गोला बनाने का मतलब इलेक्ट्रॉन हर तरफ नाच रहा है, पाई इलेक्ट्रॉन। अच्छा, इस बेंजीन को अगर हम सब्स्टिट्यूटेड कर दें, एक ग्रुप इस पर जी लगा दें, कृपया ध्यान दें, अगर मैं इसमें एक ग्रुप जी लगा दूं तो बेंजीन से जिस कार्बन पर यह ग्रुप जी लगा है, इस कार्बन को हम कहते हैं इप्सो। क्या कहते हैं? I P S O. इस कार्बन को कहते हैं इप्सो कार्बन। देखना भैया, बेंजीन का वो कार्बन जिससे कोई ग्रुप जुड़ा है उसको इप्सो पोजीशन कहते हैं, और जिस ग्रुप से, ध्यान दें, ग्रुप से बगल वाला जो ये कार्बन है और ये कार्बन है, इनको हम ऑर्थो कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑर्थो कहते हैं। हम इस कार्बन को क्या कहते हैं बालक? ऑर्थो कहते हैं। मेरे साथ बोलिए जोर से, क्या बोलना है? ऑर्थो कहते हैं। ये कार्बन इप्सो जिस पर वो ग्रुप लगा है उसके बगल वाला क्या होगा बालक? ऑर्थो। लेकिन इस जी के रिस्पेक्ट में देखो, अगर ये वन है, अरे बालक देखना क्या बोला, अगर ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, तो ये जो थ्री वाला है, ये देखो इधर से भी वन टू थ्री वाला है, ये थ्री वाला मेटा कहलाता है। मेरे साथ बोलेंगे बेटा, क्या कहेंगे इसको? मेटा कहेंगे। हाँ, तो ये है इप्सो ऑर्थो मेटा। अब देखो जी का पैर कहां है? पैर इसका नीचे है, यहां पे पैर इसका यहां है, याद करने के लिए मैंने बताया। तो ये है पैरा पोजीशन। अगर तुमसे कोई कहे कि बेंजीन के खोपड़ी पर देखकर बताइए कि कोई ग्रुप जी लगा है और वहां पर पैरा पोजीशन कहां होगा, तो कहना उस ग्रुप से गिनते आइए चौथे नंबर पर, है ना। तीसरे और पांचवें को, तीसरे और पांचवें को मेटा कहते हैं, छठे और दूसरे को ऑर्थो कहते हैं, और जिस पर ग्रुप लगा है उसको इप्सो कहते हैं। आ बात तो मजेदार लगी सर। आइए यहां देखते हैं क्या है। यहां देखो डबल बॉन्ड दिख रहा है बेंजीन का, फिर सिंगल बॉन्ड, एक जेड एटम पीछे पढ़ाया था, उसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज। ऐसा होने की कंडीशन में ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा और पाई बॉन्ड के अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन घूम करके अगले पर आ जाएंगे। अरे बोलो आ जाएंगे क्या? इसके बजाय आप पहले एक एक करके बनाते हैं, एक साथ सिखाऊंगा तो दर्द शायद हो जाए, इसलिए पहले क्या करिए, नेगेटिव चार्ज को बॉन्ड के बीच में लाइए और बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को नेगेटिव चार्ज बनाइए। सिंपल, कठिन नहीं करना है, सिंपल। क्या बोला? अरे नेगेटिव चार्ज को बॉन्ड बनाइए, बॉन्ड को नेगेटिव चार्ज में कन्वर्ट कर दीजिए, कहानी बन जाएगी। लेकिन हमें बताया गया था कि हमें सिग्मा स्केलेटन चेंज नहीं करना है, तो भैया जी सिग्मा स्केलेटन तो फिक्स रखते हैं, ये है सिग्मा स्केलेटन। अच्छा, नाच क्या रहा है? Pi bond. ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आया तो पाई बॉन्ड यहां बनाएंगे। अच्छा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इस कार्बन पर आए तो नेगेटिव चार्ज यहां बनाएंगे, लेकिन बाकी को एज it is छाप दीजिए, हूबहू ऐसा लिख दीजिए, है ना, ऐसा छाप दिया। इन दोनों के बीच में रेजोनेंस की फिनोमिना है तो ऐसा बना दिया। अच्छा, अगली चीज सुनिए, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये इन दोनों कार्बन के बीच में लेकर के आइए, और यहां पे जो पाई के दो इलेक्ट्रॉन हैं इनको उठाइए, अगले कार्बन की खोपड़ियों पर इनको नचा दीजिए। बोलो भैया बात ठीक है? अरे बोलो ना, बात ठीक है क्या? शायद ये बात आपको ठीक लगे। हाँ, जिस पार्ट को आप छू नहीं रहे हैं उसको वैसे बनाइए। देखिए इसको हमने टच नहीं किया, इसको भी नहीं किया, इसको भी नहीं किया, इन पर कोई फर्क आया नहीं, क्योंकि इधर हमने कुछ किया ही नहीं उस पर। हाँ बात ठीक है सर आपकी। अब सुनिए, ये नेगेटिव चार्ज यहां रिसीव हो रहा है, मतलब ये यहां पाई बॉन्ड बनाएगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर इस कार्बन पर आएंगे, मतलब इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। I hope आपको आनंद आया हो सर, भरपूर आनंद आया। इनके बीच में क्या है? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहा है। अब सुनिए अगला शब्द, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये पहले बॉन्ड पर आएगा। हम हर हर बार क्या कर रहे हैं, नेगेटिव चार्ज को बॉन्ड के बीच में लाते हैं, पाई बॉन्ड को तोड़ करके नेगेटिव चार्ज बनाते हैं। अब पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाइए, कार्बन की खोपड़ी पर ले जाकर के रख दीजिए। ऐसा करते वक्त पहले सिग्मा स्केलेटन सेम रखिए। अरे बालक बोलो, क्या बोला मैंने? सिग्मा स्केलेटन सेम रखिए। जो पार्ट हमने टच नहीं किया उनको एज it is छाप लीजिए, इतना पार्ट एज it is छाप लीजिए, छाप लिया सर। फिर देखिए ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों कार्बन के बीच में आएगा, मतलब पाई बॉन्ड यहां आएगा, देखो, और ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज बनाएंगे। I hope आपको यहां पे आनंद आया हो। यस, ये दोनों आपस में इंटर कन्वर्ट हो रहे हैं। अच्छा जी, एक बात और समझिए, ये जब तक चलता जाए करते जाओ। हाँ यहां देखो, ये जो नेगेटिव चार्ज है उसको यहां इन दोनों के बीच में लाओ, यहां जो पाई के इलेक्ट्रॉन है इनको उठा करके यहां पे डाल दीजिए। अरे बोल रे बालक, अरे हे बालक, बात समझ में आई क्या? ये बात समझ में आई क्या? इस तरीके से हमने क्या बना दिया, ये बना दिया भैया, देख लीजिए, जिस पार्ट को हमने टच नहीं करना था हमने नहीं किया, देख लीजिए इतने पार्ट को, बोलो बोलो बोलो, सिग्मा स्केलेटन बनाया, इतने पार्ट को टच नहीं किया, बाकी को जिस पर थोड़ा सा व्यवहार में परिवर्तन आया उसको देखिए, ये नेगेटिव चार्ज इनके बीच में आएगा, मतलब यहां पाई बॉन्ड बनेगा, मतलब यहां पाई बॉन्ड बनेगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ियों पर नाचने आएंगे, इसलिए यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा। तो इस तरीके से इतने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गए, एक दो तीन चार पांच, ये फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं जब बेंजीन की खोपड़ी पर हम ओ नेगेटिव लगाते हैं। चलिए यहीं पर मैं एक मंत्र दे देता हूं जो कि आगे भी पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी सुनिए क्या है। अगर मैं पूछूं, अगर मैं पूछूं कि भैया जो ये ओ नेगेटिव है, इस ओ नेगेटिव के चक्कर में ये नेगेटिव चार्ज कहां कहां गए, किस पोजीशन पर गए? तो आप कहेंगे ओ नेगेटिव जिस कार्बन से लगा ये तो इप्सो है, कहीं इप्सो कार्बन पर नेगेटिव नहीं आया। कहां कहां आया? ऑर्थो पोजीशन पर आया। देखिए ऑर्थो पोजीशन पर आया, पैरा पोजीशन पर आया, ऑर्थो पोजीशन पर आया। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है on para and para and ortho position. जब कभी भी बेंजीन की, बेंजीन से जुड़ा हुआ कोई एक एटम हो जहां पर नेगेटिव चार्ज है, तो वो नेगेटिव चार्ज जब बेंजीन के अंदर एंट्री करता है तो वो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी, मतलब नेगेटिव चार्ज क्या है? अरे नेगेटिव चार्ज क्या होता है? इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ना जी। हाँ, तो नेगेटिव चार्ज कहां कहां आया? ऑर्थो, पैरा, ऑर्थो, तो वहीं दोनों पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाती है जब ऐसी सिचुएशन होती है। लेकिन क्या मेटा पर कोई प्रभाव आया? But there is no effect, no effect on meta position, no effect on meta position. ये काम की बात है, ध्यान रखिएगा। कोई भी इफेक्ट मेटा पोजीशन पर नहीं आया। मेटा कहां पर है? ये यहां पर कभी नेगेटिव चार्ज नहीं मिलेगा। देखो यहां भी नेगेटिव नहीं है, यहां भी नेगेटिव नहीं है, मेटा पर कभी भी नेगेटिव चार्ज नहीं आता। I hope इतनी बात आपको समझ में आ गई हो, इतनी बात आनी जरूरी है। चलिए अगली बात अब कंपेयर करेंगे, आनंद की अनुभूति होगी। चलिए क्या है, rules for stability of resonating structure. आपको एक स्ट्रक्चर दिया जाएगा, उसका आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना होगा और उन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में आपको कंपेयर करके बताना है कि उन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ज्यादा स्टेबल कौन होगा, उसके क्या तरीके होंगे, यही ढूंढना है जी। आइए देख लेते हैं क्या लिखा है, शब्द पकड़िएगा, शब्द पकड़िएगा क्या लिखा है। Resonating structures having more number of pi bonds with complete octet is more stable. वो कहना चाहते हैं एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें नंबर ऑफ पाई बॉन्ड ज्यादा हो, लेकिन सावधान ये रहिए कि हर कार्बन, हर नाइट्रोजन या हर एटम का ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, तो वो वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर ये देख लीजिए, हमारे सामने जो प्रस्तुत है वो ये है। यहां देखिए कार्बन पर आपको क्या दिखेगा, यहां पर एक प्लस है, यहां पर तीन बॉन्ड दिखेगा, एक ये और दो हाइड्रोजन के साथ। तो कार्बन पर अभी कितने इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं? छह इलेक्ट्रॉन, क्योंकि बॉन्ड कितने बनाया? तीन, तो तीन बॉन्ड में छह इलेक्ट्रॉन, मतलब ऑक्टेट पूरा नहीं है। किसका? इस कार्बन का ऑक्टेट पूरा नहीं है। लेकिन क्या नाइट्रोजन का ऑक्टेट पूरा है? जवाब है हां। नाइट्रोजन की खोपड़ी पर एक लोन पेयर है और वो कितने बॉन्ड बना रहा है? तीन, दो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा और एक बॉन्ड कार्बन के साथ। तो नाइट्रोजन ने तीन बॉन्ड बनाए तो छह इलेक्ट्रॉन वहां और उसकी खोपड़ी पर एक लोन पेयर, उसको जोड़ करके नाइट्रोजन का ऑक्टेट पूरा है। अच्छा, इनका ऑक्टेट पूरा है लेकिन इनका पूरा नहीं है। क्या यहां रेजोनेंस पॉसिबल है? यस जनाब, पॉसिबल है। रेजोनेंस का मतलब क्या है देख लीजिए, ये इलेक्ट्रॉन उठ करके आएगा यहां पाई बॉन्ड बनवाने। अरे बोल रे बालक, क्या बनवाने आएगा? Pi bond. हमें सिखाया यह गया था कि भैया हमें जो है ना सिग्मा बॉन्ड को बर्बाद नहीं करना है। चलिए सिग्मा बॉन्ड सारे लिख दिए गए, सारे सिग्मा बॉन्ड लिख दिए गए। अब देखिए होता क्या है, ये नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दिया और यहां पर एक पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन किया, एक पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन किया। ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अगर कार्बन को मिलती है, ध्यान से सुनिएगा बालक, ये दोनों इलेक्ट्रॉन अगर इन दोनों के बीच में उतरेंगे, किसके, नाइट्रोजन एंड कार्बन के बीच में, तो कार्बन को इलेक्ट्रॉन मिलेगा तो वो न्यूट्रल हो जाएगा। लेकिन नाइट्रोजन ने भैया अपना लोन पेयर दिया, इसलिए इसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। और मैंने पीछे बताया भी है कि जब ऐसी सिचुएशन आए कि नाइट्रोजन डबल बॉन्ड बनाए और दो उस पर हाइड्रोजन लगे हों तो उस पर प्लस जरूर आएगा, क्योंकि वैलेंसी फोर हो चुकी है। बात समझ में आ चुकी। अच्छा, अब प्रश्न यह है कि ये वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ए ज्यादा स्टेबल है या बी ज्यादा स्टेबल है? ए या बी में ज्यादा स्टेबल कौन है ये बताना है। तो आपको क्या देखना है कि भैया देखो, पहली बात तो कंप्लीट ऑक्टेट होना चाहिए, तो कंप्लीट ऑक्टेट आपको यहां मिलेगा। यहां नाइट्रोजन पे चेक करिए, आठ कार्बन हो, सॉरी आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, इस कार्बन पर भी आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, तो यहां दोनों के ऑक्टेट कंप्लीट हैं, नाइट्रोजन के भी कार्बन के भी, बट यहां ऑक्टेट भी कंप्लीट नहीं। दूसरी चीज, पाई बॉन्ड यहां देखिए एक भी नहीं है, यहां एक पाई बॉन्ड है, तो नंबर ऑफ पाई बॉन्ड इनका ज्यादा है, यहीं पर ऑक्टेट कंप्लीट है, इस वजह से this one is more stable. ये क्या होगा, ज्यादा स्टेबल होगा। सिंपल है ना, पहचानने का तरीका समझ में आया, ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। अगली चीज देखिएगा, यहां पर एक कार्बन है जिस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है। अच्छा जी, सी एस थ्री लगा, सी डबल बॉन्ड ओ लगा, क्या यहां रेजोनेंस पॉसिबल है? चलिए सर करके देखते हैं, इधर आइए बताता हूं। यहां देखो डायरेक्ट डोनेशन का रेजोनेंस होता है, कई तरीके के रेजोनेंस होते हैं, एक, एक समझना समझा देता हूं। यहां देखो जैसे ऑक्सीजन, आपको पता है कि ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर होता है, तो अगर यहां लोन पेयर है और कार्बन के पास प्लस है, आप ध्यान से सुनना, कार्बन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन गिनो, बॉन्ड गिनो पहले, एक दो तीन, टोटल तीन बॉन्ड है। अगर कार्बन के सराउंडिंग में तीन बॉन्ड है मतलब उस पर छह इलेक्ट्रॉन, अगर उस पर छह इलेक्ट्रॉन मतलब ऑक्टेट पूरा नहीं है। अगर ऑक्टेट पूरा नहीं है तो वहां पर इलेक्ट्रॉन कैसे डोनेशन होगा, यहां पर आएगा पाई बॉन्ड बनाने के लिए। अब देखिए अगर यहां पाई बॉन्ड बनाने के लिए आए तो मैं बना रहा हूं कार्बन, जिस पर प्लस बना था वो मैंने यहां बना दिया और उस पर मैंने जोड़ा है सी एस थ्री। ध्यान से सुनेंगे, शब्द समझ में आएगा। ये कार्बन जिस पर जुड़ा था सी एस थ्री। अब अगर दो बॉन्ड पहले से बने थे, दो बॉन्ड पहले से बने थे तो बना लीजिए, जितना पहले से बना होता है उसको एज it is छाप लीजिए। सर छाप लिया, फिर क्या करना है सर, ये दोनों इलेक्ट्रॉन आपने इनके बीच में विराजमान करवा दिए। अच्छा, वो जब आएगा तो इलेक्ट्रॉन प्लस को भी तो मिलेगा, इलेक्ट्रॉन प्लस को मिलेगा तो न्यूट्रलाइज, कार्बन न्यूट्रलाइज, लेकिन ऑक्सीजन ने अपने लोन पेयर दिए तो ऑक्सीजन पर इसमें प्लस चार्ज हो जाएगा।
यहां पर कार्बन ऐसा है जहां पे ऑक्टेट पूरा नहीं है, लेकिन इस कार्बन का ऑक्टेट पूरा है। गिनिए कैसे, एक दो तीन चार, चार बॉन्ड आठ इलेक्ट्रॉन, ऑक्टेट पूरा, इनका भी ऑक्टेट पूरा। कैसे, यहां पे ऑक्सीजन पे आपको पता है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं टोटल, दो लोन पेयर होते हैं, तो एक लोन पेयर तो है ही है, तो इस ऑक्टेट का भी काम बन गया भैया, इस ऑक्सीजन का भी। अच्छा जी, तो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। अब आपको ढूंढना है कि इस फर्स्ट और सेकंड में ज्यादा स्टेबल कौन है, फर्स्ट और सेकंड में ज्यादा स्टेबल कौन है। तो बताइए पेट किसका भरा है, ऑक्टेट किसका भरा, इसका। पाई बॉन्ड कितने हैं, एक दो, दो पाई बॉन्ड, यहां पर एक पाई बॉन्ड है, इसलिए ये ज्यादा स्टेबल होगा। तो ये आपको मैं बताना चाहता हूं, ये मोर स्टेबल लिख दिया जाएगा, मोर स्टेबल लिख दिया जाएगा। कहानी शायद आपको समझ में आ गई होगी, बहुत ही लॉजिकल है भैया जी। हाँ, अगली चीज क्या है, if pi bonds are same, मान लो अब पाई बॉन्ड सेम निकला तब then less ionized resonating structure is more stable. तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल माना जाता है जहां पे आयंस कम से कम दिखाई देते हों, ठीक है जी, क्योंकि जितने ज्यादा आयंस होंगे उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी होगी, है ना। मान लीजिए किसी के ऊपर खूब सारा नेगेटिव चार्ज है तो उसके ऊपर भाग करके कोई प्लस वाला आना चाहेगा, जुड़ना चाहेगा, मतलब वहां रिएक्शन होगा। अगर कहीं रिएक्शन हो रहा है तेजी से जल्दी से, इसका मतलब वहां स्टेबिलिटी नहीं है। स्टेबिलिटी का मतलब है कि भैया चत्तर तान के सो रहे, कोनो दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है जी, रिएक्शन वक्शन में पार्टिसिपेट ना करना पड़े। अच्छा ये बात है। अगला देखेंगे, यहां देखिए, यहां आपको पता है कि क्लोरीन की खोपड़ियों पर तीन लोन पेयर होंगे, इतनी बात तो पता होगी। अब इन लोन पेयर में देखिएगा क्या होगा, यहां लोन पेयर क्या होगा, यहां आएगा, कार्बन कार्बन का जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये उठ करके इधर आएगा। इतनी बात तो आपको समझ में आती होगी, इतना तो मैं मान के चल लूं भाई, अरे बोलो रे भाई, इतनी बात मान के चल लूं क्या? एक मिनट रुकिएगा, यहां बनाना है, पहले आपको सिग्मा स्केलेटन बनाना है, सिग्मा स्केलेटन बनाना है। हमने सिग्मा स्केलेटन बना दिया। अच्छा, अब देखो हुआ क्या, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ गए, तो इसका मतलब यहां नेगेटिव चार्ज है। दोनों उठ करके इस कार्बन पर आए, मतलब यहां नेगेटिव चार्ज है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इनके बीच में आ गए, और देखो क्लोरीन ने अपना लोन पेयर दिया, इसलिए क्लोरीन को प्लस झेलना पड़ रहा है। अब देखो ऑक्टेट भरा है क्या, यहां सबका ऑक्टेट भरा, चेक कर लीजिएगा। अगर आपको ये समझ में ना आता हो तो चलिए मैं यहां पर अभी बता देता हूं। देखिए होता क्या है, समझाता हूं। यहां पर हम लिखते ऐसा हैं, लेकिन इसका मतलब होता है देखो कार्बन और इस पर क्या है भैया, दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं। भैया ये लिख नहीं पा रहे हैं, ठीक है जी, हमने सोचा कि कुछ लिख विख के बताएंगे, लेकिन यहाँ तो नाटक करने लग गए जी। हाँ, यहाँ पे नाटक होने लग गया जी। यहाँ नीचे बना देता हूँ, हालांकि ऐसे नहीं बनाना होता, ये आप ऐसे बनाइएगा, ठीक है जी। अब देखिए यहां कार्बन पर दो बॉन्ड है, इसका मतलब यहां कार्बन पर दो हाइड्रोजन होंगे, तो ये बना दिया। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके कार्बन के इस खोपड़ी पर आए, मतलब यहां कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है। तो एक्चुअली ये ऐसा दिखता है, इनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसे दिखते हैं। तो वन और टू में स्टेबल कौन, अरे बोल रहे बालक, वन और टू में स्टेबल कौन, ए और बी में स्टेबल कौन, बताएगा कोई?
ए और बी में स्टेबल कौन? आप कहेंगे सर आपने कहा था less ionised resonating structure check करिए, जहां पे चार्जेस नहीं है, यहां कोई, यहां देखो कोई प्लस माइनस नहीं है, लेकिन यहां प्लस माइनस बन गया, यहां पे भी एक ही पाई बॉन्ड है, यहां पे भी एक ही पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड तो सेम है लेकिन यहां चार्ज है ही नहीं, यहां चार्ज है, तो जहां चार्ज नहीं है ये वाला मोर स्टेबल, समझे जी? हाँ, ये वाला ज्यादा स्टेबल। सिमिलरली यहां पर देख लीजिए, नाइट्रोजन की खोपड़ी पे लोन पेयर है, वो यहां आएगा, पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां पे आएंगे। ये तो बहुत पढ़ा दिया जी, बहुत मेहनत करके पढ़ा दिया, ये तो कई बार बता दिया है इस तरीके से। देखो जिन पर कोई फर्क नहीं पड़ता उनको एज इट इज बनाइए, जब तक आप ये शब्द अपनी खोपड़ियों में नहीं डालेंगे दिक्कत होगी। पहले ये बन गया, अब बनने के बाद सोचा करिए पाई इलेक्ट्रॉन कहां नाचने जाएगा। इन्होंने अपना लोन पेयर दे करके यहां पाई बॉन्ड बनवाया, देखो यहां पाई बॉन्ड बना, यहां का पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां पर ये पर नेगेटिव चार्ज आएगा। अब एक बात देखो, कुछ छूटा क्या? यस, ये देखो नाइट्रोजन का लोन पेयर गया था तो यहां पर आएगा प्लस। और एक बात तुम्हें बताता हूं, चेक करने का एक तरीका और सुनिए, ये मॉलिक्यूल कैसा? न्यूट्रल। अगर ये मॉलिक्यूल देखो न्यूट्रल तो नहीं है, यहाँ पे प्लस माइनस है, लेकिन न्यूट्रल लाइक तो है ना, क्यों? क्योंकि इसमें प्लस भी है और माइनस भी है। तो ओवरऑल चार्ज देखो तो जीरो चार्ज है, ओवरऑल चार्ज जीरो है, लेकिन चार्जेस हैं इसमें, समझ गए? तो जैसे यहां जीरो चार्ज दिख रहा है तो ओवरऑल मॉलिक्यूल पर जीरो चार्ज है, लेकिन ज्यादा चार्ज कहां है? यहां है, यहां तो चार्ज ही नहीं है। तो ज्यादा स्टेबल कौन है जी? ज्यादा स्टेबल कौन है? ये वाला ज्यादा स्टेबल है, इसको हम कहते हैं मोस्ट स्टेबल। सब लोग जोर लगा के बोलेंगे बात ठीक कह रहा हूं क्या? अरे बोलो भैया बात ठीक कह रहा हूं क्या? तो ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। ये कहानी आपको समझ में आ चुकी है। अगली चीज क्या है? इफ पाई बॉन्ड, ये देखिए पहले शब्द पकड़िए, if pi bonds are same then negative charge and and negative charge is present at same period elements. जैसे कि अगर मान लो कोई नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर प्रेजेंट है और नाइट्रोजन पर प्रेजेंट है, कार्बन पर प्रेजेंट है, तो वो नेगेटिव चार्ज कहां ज्यादा स्टेबल होता है? नेगेटिव चार्ज जहां पे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वहां ज्यादा स्टेबल होता है, उसको पकड़ के उसका न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को बैठा रहता है। अच्छा जी सुनिएगा, शब्द यहां पे समझ में आएगा। Then negative charge is more stable at more electronegative element. तो जब कभी भी बोला जाए कि आप बताइए ज्यादा स्टेबल कहां होगा, कार्बन की खोपड़ी पर, नाइट्रोजन की खोपड़ी पर, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर, इनमें ज्यादा स्टेबल कौन सा है? तो बता देता हूं मैं आपको, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ये है ऑक्सीजन। ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसकी खोपड़ी पर ऑक्सीजन रखोगे, अरे नेगेटिव चार्ज रखोगे वो प्रसन्न। अरे इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब होता है जो नेगेटिव खुद चाहता है, अगर खुद चाहता है तो ज्यादा स्टेबल कौन है जी? ये है।
समझे? अरे बोलो भैया समझे? हाँ, अब आइए इधर दिखाते हैं। अब ये एक आपके पास मॉलिक्यूल है जहां कार्बन की खोपड़ी पर एक नेगेटिव चार्ज है। अगर ये नेगेटिव चार्ज यहां रेजोनेंस करे, जो कि करेगा, क्यों करेगा देख लीजिए, पाई बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, एक कार्बन ऐसा जहां पर नेगेटिव चार्ज, एक जेड एटम ऐसा जहां पे नेगेटिव चार्ज, तो यहां का जो पाई इलेक्ट्रॉन होगा, ध्यान देना सिग्मा तोड़ना नहीं होता, पाई इलेक्ट्रॉन उठा करके यहां नचा के फेंक दीजिए इसकी खोपड़ी पर, बाकी चीज को एच एट एच छाप दीजिए, हु बहू छाप दीजिए। सर किसके बहू के बारे में बात कर रहे हैं? अरे नालायक, यहां कोई बहू उनकी बात नहीं हो रही है, यहां जैसा सिग्मा स्केलेटन है वैसा छाप दीजिए। छाप दिया सर, फिर क्या करना है? ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों कार्बन के बीच में आएगा था, तो यहां पे पाई बॉन्ड बना दीजिए, बना दिया सर। अब देखिए पाई इलेक्ट्रॉन टूट करके ऑक्सीजन पर चले गए, मींस यहां नेगेटिव चार्ज आएगा, इससे हम ये बना सकते हैं, और इसी को नचा करके लाइए तो इससे हम ये बना सकते हैं, मतलब ये दोनों आपस में resonating structure A and B है। अच्छा, इन दोनों में हमें देखना है कि ज्यादा स्टेबल कौन है, तो दोनों में पाई बॉन्ड कितने, एक पाई बॉन्ड यहां, एक पाई बॉन्ड यहां। अब बोला यह जाता है इन दोनों में ज्यादा स्टेबल वो होता है जहां पे नेगेटिव चार्ज जो है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर आता है, तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज वाला ज्यादा स्टेबल होगा, यहां कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव ये ज्यादा स्टेबल नहीं होगा। यहां क्योंकि नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन की खोपड़ी पर है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर, that's why this is more stable. इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है भैया? ये होगा। अगली बात देखते हैं, यहां पे कार्बन, यहां समझना, यहां देखिए, देखो लिखा कुछ नहीं है, अगर जहां लिखा नहीं होता अपने आप वहां पर परम ब्रह्म हाइड्रोजन प्रेजेंट होते हैं, सबसे छोटे एटम, मतलब एटॉमिक नंबर के हिसाब से, साइज वाइज मत सोच लेना। हाँ, अब देखिए यहां देखिए डबल बॉन्ड कार्बन, कार्बन पे नेगेटिव। अब ये देखो ये नेगेटिव चार्ज यहां आता है और दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नाचने चले जाते हैं, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नाचने चले जाते हैं। ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए हे बालक? हमें पहले सिग्मा स्केलेटन बनाना चाहिए, हमें सिग्मा स्केलेटन बनाना चाहिए। बोलो बोलो बोलो, सब लोग जोर लगा के बोलेंगे क्या बनेगा? सिग्मा स्केलेटन बनेगा। आप सुनिए, ये जो नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आया, अब तो पाई बॉन्ड यहां बनेगा। अच्छा, पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर आया, नेगेटिव चार्ज बनेगा। I hope आपको आनंद आया होगा। बताइए इन दोनों में स्टेबल कौन? इस ए और इस बी में ज्यादा स्टेबल कौन है? दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। इस सिचुएशन में यहां नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन की खोपड़ी पर है, इसलिए ये मोर स्टेबल है। अरे बोल रहे भैया ये ज्यादा स्टेबल है। अगली बातचीत कर लेते हैं। अगली बातचीत है if pi bonds are same negative charge is present. अरे देखो सेम पीरियड एलिमेंट, हमेशा एक चीज का ख्याल रखना, जब कभी भी सेम पीरियड एलिमेंट मिले, जैसे कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये लोग मिले तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फैक्टर लगेगा। लेकिन अगर कोई ऐसा एलिमेंट मिले जो कैसा हो भैया? अलग अलग पीरियड का हो। तो अलग अलग पीरियड के टाइम पे हमेशा आपको पढ़ाया गया होगा पीरियोडिक टेबल में, हमेशा साइज फैक्टर लगता है, यहां पे देखने को मिलेगा। If pi bonds are same and negative charge is present at different period elements, then आपको क्या करना है, then negative charge is more stable at larger size atom. जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं बताऊं तो ऑक्सीजन और सल्फर है, एक नेगेटिव चार्ज यहां है, एक नेगेटिव चार्ज यहां है। ज्यादा स्टेबल कौन है? लार्जर साइज वाला ज्यादा स्टेबल। अब कोई पूछे क्यों, तो उसका जवाब देंगे स्टेबिलिटी। कौन सा नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल है? अरे भैया यहां सल्फर जो है साइज में बहुत बड़ा है, ये ऑक्सीजन साइज में इतना छोटा है। अब जो साइज में बड़ा है उसकी खोपड़ी पर भी एक नेगेटिव चार्ज है, इसकी खोपड़ी पर भी एक नेगेटिव चार्ज है। अब एक बात सोच के देखो, जितना बड़ा सरफेस एरिया होगा और उस हिसाब से चार्ज तो एक ही है ना दोनों पे, इसका मतलब यहां चार्ज डेंसिटी क्या होगी? यहां पर चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी मतलब एक पर्टिकुलर जगह पे डेंस कितना है, चार्ज ज्यादा है या कम है, ठीक है, डेंसिटी। यहां पर चार्ज डेंसिटी कम होगी और किसी मॉलिक्यूल, किसी एटम, किसी भी जगह पर जहां चार्ज की डेंसिटी कम से कम होती है वो कम से कम रिएक्टिव होता है और ज्यादा से ज्यादा स्टेबल होता है, ठीक है जी। तो चार्ज डेंसिटी कम है, इसका मतलब रिएक्टिविटी, शब्द पकड़िएगा, रिएक्टिविटी क्या होगी? रिएक्टिविटी भी कम होगी। अगर रिएक्टिविटी कम होगी तो ब्रह्म सत्य है, स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। स्टेबिलिटी क्या होगी? ज्यादा होगी, इसीलिए ये ज्यादा स्टेबल है। शब्द पकड़ में आ गया जी? हाँ, आइए यहां देखते हैं। हमारे पास एक मॉलिक्यूल है जहां पर सल्फर की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज यहां आता है और पाई बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन है, कृपया ध्यान दें, वो दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां ऑक्सीजन पर नाचने आएंगे। तो भैया पहले हमें सिग्मा स्केलेटन बनाना पड़ता है। हमें क्या बनाना पड़ता है? सिग्मा स्केलेटन बनाना पड़ता है, समझे? तो यहां पर अगर इलेक्ट्रॉन आएगा तो यहां पर पाई बॉन्ड आएगा, यहां पे पाई इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की खोपड़ी पर इकट्ठा होंगे तो नेगेटिव चार्ज आएगा। अब देखिएगा ध्यान से, ध्यान से देखिएगा दोनों में, यहां सल्फर की खोपड़ी पर नेगेटिव है, यहां ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव है। कई बार हम यहां भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फैक्टर लगा देते हैं, नहीं, जब कभी भी ऐसा आए डिफरेंट पीरियड एलिमेंट्स, तब आपको हमेशा ध्यान रखना है साइज का फैक्टर। बड़े साइज वाला एनायन ज्यादा स्टेबल है, इसलिए ये मोर स्टेबल होगा, ये ज्यादा स्टेबल होगा, ये कम स्टेबल होगा। I hope आपको यहां तक की बात में कोई समस्या परेशानी ना हुई हो। अगला देखते हैं, if pi bonds are same then aromatic ring structures is more stable. Aromatic ring को आगे बहुत अच्छे से समझाऊंगा, फिलहाल आप यहां बेंजीन की तरह ट्रीट करके चल लीजिए, ठीक है जी। ये एक मॉलिक्यूल है जहां पर ये बेंजीन दिख रहा है और ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव है। ये नेगेटिव चार्ज जब चलेगा, देखना आप चाहो तो एक एक स्टेप करके बनाओ, लेकिन अब आपको इतना आ चुका है कि मैं डायरेक्ट बता सकता हूं। ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा। अब देखिए पाई का जी दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ सकते हैं। देखिए पाई का इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां, और यहां पे जो दो पाई के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उठ करके यहां आएंगे, और नाइट्रोजन नाइट्रोजन के जो पाई के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उठ करके यहां आएंगे। अब थोड़ा सा हमने बड़ा बनाया ताकि आपकी खोपड़ी को समझ आए कि भैया ऐसा भी खेल चलता है। यहां से चलता है, नाचते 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 ऐसा चलता है जी। अगर ऐसा है तो भैया क्या हम इनका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इजीली बना सकते हैं? अरे भैया आराम से बना सकते हैं। कैसे? पहले सिग्मा स्केलेटन बना दीजिए। क्या करना भैया? सिग्मा स्केलेटन, जिस पर कोई प्रभाव नहीं आया उसको एज इट इज रखिए। देखो भैया इन पर कोई प्रभाव नहीं आया, और देखो ये भाई साहब इन्वॉल्व नहीं हुए, ये ये इन्वॉल्व नहीं हुए तो इसको एज इट इज। अब देखिए जो लोग इन्वॉल्व हुए उन पर आइए। ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में है, नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में, अरे पकड़ो रे बालक, इन दोनों के बीच में है। ये पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आएंगे, अच्छा जी यहां आएंगे तो ला दिया भैया, क्या बात कर रहे हैं। ये उठा करके हमने इनके बीच में लाना है, मतलब इनके बीच में लाना है, ला दिया भैया जी, क्या बात कर रहे हैं आप। दोनों इलेक्ट्रॉन उठाकर ऑक्सीजन की खोपड़ी पर रखिए यहां पे, तो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। सॉल्यूशन दीजिए भैया, प्रॉब्लम तो दुनिया के पास है। ये आपका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये ए है और ये बी। आपसे पूछा गया ए और बी में ज्यादा स्टेबल कौन है बता दीजिए। तो हमने कहा देखो भैया यहां पे तो बेंजीन नजर नहीं आ रही है, इसका मतलब ये एरोमेटिक चीज नजर नहीं आ रही है, यहां बेंजीन नजर आ रही है, तो जहां कहीं एरोमेटिक रिंग है, बेंजीन की रिंग दिख रही है, उसको सिंपली ज्यादा स्टेबल घोषित कर दीजिए। सब में मिलाइए, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड आपको सेम मिलेगा, तो ये जो है मोर स्टेबल होगा। शब्द पकड़ ले गए कि नहीं, ये क्या होगा, मोर स्टेबल। अभी फिलहाल एरोमेटिक का इतना मतलब समझिए, आगे बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा। अच्छा अगली बात पढ़िए, अगला लिखा है in fused benzene ring system structure with more number of Kekule benzene will be more stable. Kekule साहब ने पहली बार कोशिश करी थी बेंजीन के स्ट्रक्चर को डिफाइन करने के लिए, ठीक है। कैकुले एक साइंटिस्ट का नाम है। अब कैकुले बेंजीन का मतलब क्या होता है? कैकुले बेंजीन का मतलब होता है एक ऐसा बेंजीन, एक ऐसा बेंजीन जिसके अंदर, जिसके अंदर तीनों पाई बॉन्ड्स प्रेजेंट हों, तीनों पाई बॉन्ड्स प्रेजेंट हों। सर क्या बात करते हैं, ऐसा तो हर जगह होगा, नहीं होता, कुछ जगह अभी समझ में आएगा। तो एक ऐसा भैया सिक्स मेंबर्ड रिंग जहां पे तीनों पाई बॉन्ड अंदर ही मौजूद हों, उनको कैकुले बेंजीन कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहां देखिए, ये है हमारा नेफ्थलीन। तो नेफ्थलीन में ये एक स्ट्रक्चर पॉसिबल है, एक मिनट भैया, एक ये स्ट्रक्चर पॉसिबल है, दूसरा इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना लीजिए, दूसरा इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखिए कैसे बनाएंगे। किसी भी तरफ से चल सकते हो, चलना चाहो तो पूरा घुमा लो, पूरा घुमा लो। नहीं चलना चाहो तो एक तरीका है, देखो ये जो बीच का पाई इलेक्ट्रॉन है इनको क्या करिए, इनको उठा करके लाइए इनके बीच में, क्योंकि देखो क्या है, double bond single bond double bond, तो ये डबल बॉन्ड यहां आ सकता है, ठीक है, ये जो डबल बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन है वो उठा करके यहां लाइए, फिर ये जो इलेक्ट्रॉन है उनको उठा करके यहां लाइए, ठीक है जी। चलिए नचा के देखते हैं, इन वाले पार्ट पर कोई फर्क आया? नहीं आया। जिस पर कोई फर्क नहीं आया उनको एज इट इज बनाइए। पहले तो सिग्मा स्केलेटन बना दीजिए, सिग्मा स्केलेटन बन गया, बनने के बाद इन पर इन पर कोई फर्क नहीं आया तो इसको एज इट इज छाप लीजिए, छाप लिया सर। फिर देखिए ये जो इलेक्ट्रॉन थे इनको उठा करके आप यहां लेकर के आए, मतलब क्या है, उसको दूसरे कलर से कर देते हैं। ये देखिए यहां पे आ गए, है ना, ये उठ के यहां, ये उठ के आगे, मतलब ये यहां पे आ गए, ये वाले भाई साहब यहां आ गए, तो देखिए ये आ गए। अब बताइए यहां पर कैकुले बेंजीन्स कितने बने, ये दोनों एक दूसरे में क्या हो रहे हैं, इंटर कन्वर्ट करके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। ज्यादा स्टेबल कौन है आप बताना है, यहां पे बना ले गए ना, ये वाली बात मैं हटाता हूं अब, ये तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे बनाया है, ठीक है, नोट डाउन तो कर ही लिया होगा। अब मुझे बताना है कि भैया यहां पे कैकुले बेंजीन किधर है, तो देखो ये एक, देखना ध्यान से, ये एक बेंजीन ऐसा है जिसमें तीनों पाई बॉन्ड आपको इसी रिंग के अंदर नजर आ रहे हैं, नजर आ रहे हैं, तो एक कैकुले बेंजीन हो गया। लेकिन देखो ये भी तो है, ये भी एक कैकुले बेंजीन सर, ये देखो इधर, अरे भैया चाहे पाई बॉन्ड इधर बनाओ चाहे इधर, एक ही बात है, इसमें दिक्कत नहीं है। तो एक कैकुले बेंजीन, यहां दो कैकुले बेंजीन, नेफ्थलीन में दो कैकुले बेंजीन है आ यहां वाले स्ट्रक्चर में। लेकिन इसमें देखो, इसमें तो यहां देखो मेरे बालक, यहां पर एक भी नहीं है, यहां पर कैकुले बेंजीन नहीं। देखो इस रिंग के अंदर क्या मिल रहा है, सिर्फ दो पाई बॉन्ड है, इसलिए यहां कैकुले नहीं है, यहां पर सिर्फ एक कैकुले बेंजीन है। और अगर एक कैकुले बेंजीन है तो वो कम स्टेबल है, तो ज्यादा स्टेबल कौन, ये है, ज्यादा स्टेबल कौन, ये है, मोर स्टेबल। ज्यादा स्टेबल कौन है मेरे भैया, आप कहेंगे ये वाला ज्यादा स्टेबल है। ये बातें अब आपको आती हैं। अच्छा जी, अब क्या पढ़ना है, stability of resonating structure of different molecules. अभी क्या था कि हमने एक ही मॉलिक्यूल के दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाए और उनको आपस में कंपेयर किया। अब ऐसा नहीं है, अब दो अलग-अलग स्वभाव की, अलग-अलग बिहेवियर वाले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आएंगे और उनको कंपेयर करना, तो उनके भी कुछ रूल्स हैं। चलिए देख लेते हैं वो क्या कहते हैं। वो रूल्स आपसे कुछ कहते हैं भैया, वो क्या कहते हैं वो सुन लो। Larger conjugation is more stable than smaller conjugation. Conjugation समझ रहे हो ना, डबल सिंगल डबल सिंगल, यही करना है। हाँ तो सुनिएगा, यहां पर देखें दोनों में कंपैरिजन, यहां देखो डबल सिंगल डबल, अगर आप चाहें तो यहां पे इस तरीके से एक और बना लीजिए ताकि number of carbon at least same दिख जाए। एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच, एक और बना देते हैं छह। नंबर ऑफ कार्बन मैं सेम रख दे रहा हूं ताकि कोई दिक्कत ना लगे। अब एक बात बताओ, यहां पे Conjugation लंबा है, कैसे? Conjugation का मतलब double single double single double, ये Conjugation है इतना बड़ा। यहां देखो डबल सिंगल डबल, इसके आगे Conjugation नहीं है Conjugation, तो लार्जर Conjugation यहां है। अगर लार्जर Conjugation होगा तो पाई इलेक्ट्रॉन्स यहां से यहां नाचेंगे, पाई इलेक्ट्रॉन्स यहां से यहां नाचेंगे और पाई इलेक्ट्रॉन्स यहां से नाचेंगे तो इस कार्बन पर आ जाएंगे। अच्छा, तो ये लार्जर Conjugation है। लेकिन अगर मैं यहां से चलूं तो हे बालक, एक मिनट, यहां कहां रख दिया भैया, पाई बॉन्ड को उठा के अगले पाई बॉन्ड में ले जाना है ना, यहां पे सिग्मा पे ले आना है। फिर इसको उठाइए, इसको अगली बार के कार्बन पे ले आइए, क्योंकि उसके आगे Conjugation ही नहीं है। तो जहां ज्यादा Conjugation वो ज्यादा स्टेबल होता है, that's it. एक बात मैं बता देता हूं, जितना ज्यादा नाचोगे उतना ज्यादा फिट रहोगे। क्या? जितना ज्यादा नाचोगे उतना ज्यादा फिट रहोगे, मतलब डीलोकलाइजेशन, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जितना ज्यादा होगा, जितना पाई इलेक्ट्रॉन्स नाचेंगे उतना वो एक जगह पर टिके नहीं रहेंगे। अगर एक जगह पर टिके नहीं रहेंगे तो उनसे कोई जल्दी रिएक्शन नहीं कर पाएगा। सिंपल बात है ना। अगर वो कोई घूमता रहे, टहलता रहे और किसी आदमी को उससे मिलना हो तो मिल पाएगा नहीं ना, और मिल गया तो रिएक्शन हो जाएगी। हाँ, तो यही बात है। डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जितना ज्यादा होगा, स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी उतना ज्यादा होगी, स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। चलिए मैं एक सवाल पूछता हूं, पोटेंशियल एनर्जी पर क्या फर्क पड़ेगा? पोटेंशियल एनर्जी अगर आप जानते हो, कोई मनुष्य जो सबसे ज्यादा शांत है उसकी पोटेंशियल एनर्जी बहुत कम होती है, शांत है वो, स्टेबल है। जो ज्यादा स्टेबल है उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम से कम होती है। तो इसका मतलब ऐसा मॉलिक्यूल अगर कोई पूछ ले कि भैया पोटेंशियल एनर्जी इन दोनों में किसका ज्यादा है, कुछ नहीं सोचना ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी इनमें देखिए भैया पोटेंशियल एनर्जी उनकी कम होती है जिनकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। अगर इसका उल्टा कर दें, स्टेबिलिटी कम तो पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा होती है। समझ में आया ना जी? हाँ, अगली चीज देखें, यहां पे कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, ये रेजोनेंस करते हुए आएंगे। देखो कैसे किया गया, लास्ट में कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव दे दिया करो, ये नेगेटिव चलेगा, ये यहां आएगा, बोलो भैया जी यस। तो यहां पे ज्यादा एकदम घूमता टहलता डीलोकलाइजेशन स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा होती है। आइए अगला सवाल पढ़ते हैं। Linear conjugation system is more stable than cross conjugation. Linear conjugation मतलब सीधा सीधा Conjugation, जैसे कि ये सीधा सीधा Conjugation, तो देख लीजिए ये जो सीधा सीधा Conjugation है ये आराम से स्मूथली हो सकता है, इसके लिए कोई रुकावट नहीं है बीच में। लेकिन क्रॉस Conjugation में देखना क्या होगा, क्रॉस Conjugation में अरे भैया यहां जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं वो यहां आएंगे, तो जो ये वाला पाई इलेक्ट्रॉन होगा इनमें से एक पाई इलेक्ट्रॉन इस कार्बन की खोपड़ी पर चला जाएगा। लेकिन उस समय ये भाई साहब रेजोनेंस का पार्ट नहीं है, ये भाई साहब डीलोकलाइज नहीं करेंगे, ये रुके रहेंगे। और रुकने का मतलब है पानी का सड़ जाना, और पानी के सड़ जाने का मतलब है कम स्टेबल होना। ज्यादा स्टेबल कौन? जहां पे पानी का फ्लो है, जहां पे नदी बह रही है, पानी साफ सुथरा है, इलेक्ट्रॉन भाग रहे हैं, डीलोकलाइज हो रहे हैं, स्टेबिलिटी ज्यादा है, इसलिए हे मनुष्य यहां पर ज्यादा होगा। This is linear conjugation and this is cross conjugation. क्यों? क्योंकि ये भी इधर जाना चाहते हैं और ये भी इधर जाना चाहते हैं, दोनों चाहते हैं रेजोनेंस करना इसी एक के साथ, लेकिन कर तो एक ही पाएगा, अगर ये करेगा तो ये रुका रहेगा, ये रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है। तो क्रॉस Conjugation के टाइम पे आप यहां पे लेस स्टेबल बताइए, आगे बढ़ जाइए। अगली चीज देखते हैं क्या है। If nature of bonding is different then negative charge is more stable at more electronegative element, पढ़ लिया है, and positive charge is more stable at less electronegative element. Simple बात है, नेगेटिव चार्ज ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव पर जाना चाहेगा, पॉजिटिव चार्ज लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर जाना चाहेगा। समझा दूंगा, यहां पे देखो, यहां पे देखो तो यहां ऑक्सीजन है, इसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, ये अगर रेजोनेंस करेगा तो इनके इलेक्ट्रॉन उठ करके कहां आएंगे, यहां आएंगे। अच्छा, इस तरीके से आप कहेंगे कि ये नेगेटिव चार्ज कहां कहां जाता है, ये नेगेटिव चार्ज कहां कहां नाचने जाता है, इस हिसाब से ये नेगेटिव चार्ज एक ऑक्सीजन पर जाता है। ये टेन नहीं लिखा मैंने, अरे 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 कहीं टेन तो नहीं समझ गए रे तुम भैया, एक एक जीरो जीरो नहीं रे, ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन पर यह नेगेटिव चार्ज रहेगा। और दूसरा देखिए यहां पे जब आएगा तो कार्बन पर रहेगा, तो एक कार्बन पर रहेगा, ठीक है जी। एक बार एक बार नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर, दूसरे इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पर कार्बन पर आएगा। अब डायरेक्ट समझने समझने में कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पर ऑक्सीजन पर है, लेकिन इसका दूसरा जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे तो उसमें नेगेटिव चार्ज कार्बन पर आएगा, बस उसको नोट डाउन करना है। अगली चीज देखिए, ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है, इसको इसके साथ कंपेयर करना है। देखो अलग अलग बिहेवियर के लोग हैं ना, हाँ, तो यहां जो नेगेटिव चार्ज है आपको पता है, जब ये यहां आते हैं, जब ये यहां आते हैं तो नेगेटिव चार्ज कहां जाता है, आपको बताया हुआ था, ऑर्थो पर जाता है, ऑर्थो पर जाता है और पैरा पर जाता है, ऑर्थो पर जाता और पैरा पर जाता, ये बना करके मैंने बताया था। तो हम कहेंगे कि ये जो नेगेटिव चार्ज है वो नाचने कहां कहां गया था, वो जो नेगेटिव चार्ज है वो नाचने कहां गया था, आपने कहा एक तो देखो भैया ऑक्सीजन पर है ही, एक तो इस वाले स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन पर है, बाकी तीन कार्बन पर नाचने गया था।
तीन कार्बन पर नाचने गया था, ठीक है जी। अच्छा अगली चीज देखें, यहां पे अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं तो ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा तो पाई के इलेक्ट्रॉन उठकर यहां जाएंगे। इसका मतलब, इसका मतलब यहां वाले में जो नेगेटिव चार्ज है वो कहां कहां नाचने जाएंगे, कहां कहां डीलोकलाइजेशन करते हुए किन एटम्स पर जाएंगे। आप कहेंगे दो बार ऑक्सीजन पर आएंगे, देखो इस पर भी नेगेटिव चार्ज, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए उस पर यहां आएंगे, इसका मतलब दो बार वो ऑक्सीजन पर आएंगे जब इनका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप बनाएंगे। अगली बात देखिए, यहां पे जो ये नेगेटिव चार्ज है, यहां तो देखो यहां पे इस तरीके से इधर भी जा सकता है, तो एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये बनेगा, दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में आप इधर करिए तो ये वाला पाई बॉन्ड तोड़ दीजिए। इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज तीन बार ऑक्सीजन पर नाचने जाता है। और आपको पता है, आपको एक बात पता हो चुकी है कि भैया नेगेटिव चार्ज जो है मोर स्टेबल तब होता है जब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर ज्यादा बार जाए। तो देखिए तीन ऑक्सीजन, तीन बार वो ऑक्सीजन पर गया, तीन बार ऑक्सीजन पर गया तो ये वाला ज्यादा स्टेबल है, तीन बार ऑक्सीजन पर गया तो वो ज्यादा स्टेबल है। ये नेगेटिव चार्ज दो बार ऑक्सीजन पर गया तो ये वाला ज्यादा स्टेबल है इससे, है ना जी, इससे, क्योंकि यहां वाले में तो एक ही बार ऑक्सीजन पे, यहां पे भी एक बार ऑक्सीजन। अब इनको कंपेयर कैसे करें, अब सुनो इनका कंपैरिजन कैसे। यहां, यहां देखो ऑक्सीजन ऑक्सीजन तो एक ही बार है ना, तो इसको छोड़ दो। अब देखो यहां नेगेटिव चार्ज तीन बार कार्बन पर गया और आपको पता है कि नेगेटिव चार्ज जितना घूमेगा, जितना अलग अलग एटम पर डिस्ट्रीब्यूट होगा, उसके एक पॉइंट पर चार्ज डेंसिटी कम होगी तो स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। तो यहां तीन कार्बन पर घूमा इसलिए ज्यादा स्टेबल है, यहां एक ही कार्बन पर है, तो ये रीजन है भैया जी। अब देखिए अगला, यहां पर नाइट्रोजन पर NH2+ लिख दिया गया, यहां पर OH2+ लिख दिया गया। अब पॉजिटिव चार्जेस को कैसे देखना है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इन दोनों में है ऑक्सीजन। और कहा जाए कोई स्टेबिलिटी पूछे तो ध्यान रखिएगा, अगर कोई स्टेबिलिटी पूछे तो ऐसा एटम जो कि, ध्यान से शब्द सुनिए, ऐसा एटम जो कि लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अगर उस पर प्लस है तो वो ज्यादा स्टेबल होता है, मींस ये ज्यादा स्टेबल है with respect to this one. तो स्टेबिलिटी का ये ऑर्डर आएगा। I hope आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। अगला देखते हैं, negative charge is more stable, ये बात तो हमने कर ली है, वैसे देख लेते हैं एक बार, है ना। यहां देखिएगा, यहां आप रेजोनेंस करा के देखिए, ये नेगेटिव चार्ज आप यहां कराएंगे तो ये नॉच करके यहां आ जाएंगे। सिमिलरली आप इनमें से किसी से नचा लीजिए, अगर आप सल्फर को नचाना चाहते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ जाएंगे। यहां पे अगर आप ऑक्सीजन से नचाना चाहते हैं तो आप यहां लेकर के यहां आ जाएंगे। चलिए बताइए, सब लोग बताइए, बुद्धि लगाइए जी, यहां पर नेगेटिव चार्ज कहां कहां गया था? तो आपने कहा कि दो बार तो सल्फर पर गया, दो बार सल्फर पर और एक बार ऑक्सीजन पर, दो बार सल्फर पर एक बार ऑक्सीजन पर। यहां देखिए एक ही सल्फर है तो एक बार सल्फर पर, दो बार ऑक्सीजन पर। अच्छा यहां देखिए, यहां तीनों बार ऑक्सीजन पर। तो एक बात बताइए, ऑक्सीजन और सल्फर को कंपैरिजन कैसे करेंगे? साइज से करेंगे। तो यहां पर दो बार सल्फर पर गया था, दो बार सल्फर पर नेगेटिव चार्ज गया, इसलिए सबसे ज्यादा स्टेबल ये है। यहां एक बार सल्फर पर गया, लेकिन यहां तो सल्फर है ही नहीं, तो सबसे पीछे स्टेबिलिटी में ये आएगा। This is the reason, ये आपको आना चाहिए। अगला देखते हैं, benzenoid system having more number of Kekule benzene is more stable. ये बात हमने कर ली है। देखिए बेंजोनाइड सिस्टम है, बेंजीन से बना हुआ सिस्टम, जोड़ जोड़ कर बना दिया हमने। एक सिस्टम मान लीजिए ये है, एक ये है। इसमें कैकुले बेंजीन देख लीजिए, कैकुले बेंजीन देखें तो हमें क्या समझ में आ रहा है कि भैया जी एक तो चलिए एक तो ये बन जाएगा, अदरवाइज एक यहां पे तो बना सकते थे। <coughs> ठीक है जी, यहां पर इस तरीके से चलिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर बेंजोनाइड सिस्टम देखें इसमें तो एक बेंजीन ऐसा है जहां पे तीनों पाई बॉन्ड आ रहे हैं, लेकिन यहां देखिए, यहां पे देखिए, इसको देखिए, इसको ए, इसको देख लीजिए, ये वाला क्या है, ये वाला क्या है मेरे भैया मेरे बंधु, ये वाला क्या है, ये ये एक क्या है भैया आपको पता है, ये एक आपका कैकुले बेंजीन है। बीच में देखिए, बीच में देखिए, ये भी एक कैकुले बेंजीन है, ये देखो, ये देखो एक कैकुले बेंजीन है, ये देखो ये भी एक कैकुले बेंजीन है। ओ भाई साहब, इसका मतलब यहां तीन कैकुले बेंजीन है, बना दूं क्या? ये एक कैकुले बेंजीन है भैया, हाँ, लेकिन यहां पे देखो ये वाला भी एक कैकुले बेंजीन है, ये एक कैकुले बेंजीन है और ये तो एक कैकुले बेंजीन है। यहां पर तीन कैकुले बेंजीन है और यहां पर हमें एक कैकुले बेंजीन नजर आ रहा है। इसका मतलब साफ साफ है कि जहां पर ज्यादा नंबर ऑफ कैकुले बेंजीन है वहां पर हम कह देंगे, वैसे तो इनके ना रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को देख करके भी बताया जा सकता है, इन सबके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे तो आपको समझ में आता है, है ना। यहाँ पे तो चलिए कैकुले मैंने दिखा दिया है, यहाँ पे तीन कैकुले, एक ये, एक ये, एक ये, ठीक है। तो जो ज्यादा स्टेबल है आपको समझ में आ गया। लेकिन इसको ना नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से भी बता सकते हैं। इसके आप, आप निकालते हैं तो आप देखेंगे कि इसके resonating structures, total number of resonating structures जो यहाँ पर निकलते हैं दैट विल बी फोर, और यहाँ पे जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स मिलते हैं दैट विल बी फाइव। एक बार चेक करके जरूर देखिएगा इनको, ठीक है। यहाँ पे चार और पांच, और जहां पे जितने ज्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगे, जितने बार इलेक्ट्रॉन घूमता टहलता रहेगा उतना ज्यादा स्टेबल मिलता है। I hope यहां तक में कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी। अब बात करते हैं ब्रेट्स रूल पर। ब्रेट्स रूल कहता है कि bridgehead carbon can not be planar. अब ब्रिजहेड होता क्या है वो समझा देता हूं। ये देखिए, ये कार्बन ऐसा है जिसको ब्रिज हेड कहते हैं, ठीक है जी। देखिए एक तो नॉर्मल रिंग की तरह था, लेकिन उसको इस कार्बन को इस कार्बन के बीच में ब्रिज करने के लिए देखिए एक कार्बन और बीच में आ गया। तो ये जो कार्बन है इस समय यहां प्रेजेंट या यहां प्रेजेंट, उसको ब्रिज हेड कार्बन कहते हैं। मतलब ब्रिज की खोपड़ी पर बैठा हुआ कार्बन कभी प्लेनर नहीं हो सकता, ऑब्वियस सी बात है। उसको देख के सोचो, उसको देख के सोचो, समझ में आएगा। यहां एक कार्बन है, ये देखो कैसा बनाया हुआ है, उसकी शकल देखो, उसकी शकल देखो कैसी है। ये भैया कभी प्लेनर कैसे हो सकता है? ये प्लेनर तो पॉसिबल ही नहीं है भाई, ये प्लेन में नहीं है, ये टेट्राहेड्रल फैशन में दिख रहे हैं। ठीक है जी, तो ध्यान रखिएगा ये कभी भी आपको जो है क्या नहीं मिलेंगे, प्लेनर नहीं मिलेंगे। ठीक है, ये देखिए कैसे रहते हैं, ये ऐसे, अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी, है ना, बट अभी एक शब्द सुनिएगा। प्लेनर कहने का मतलब होता है, अगर आपने हाइब्रिडाइजेशन सुना होगा तो sp2 hybridisation, इसका मतलब ब्रिजहेड कार्बन, मतलब ये जो कार्बन्स हैं इन पर कभी जीवन में आप इसको sp2 मत बनाइएगा, दैट्स इट, कहने के सिर्फ इतनी सी बात है। सुनिए, आपके सामने आपके लिए मैं एक चीज प्रस्तुत करता हूं, देखता हूं मेरे पास पेंसिल है शायद, हाँ देखते हैं ये है, ये देखिएगा। अब इन पेंसिल से मैं क्या नाटक और नौटंकी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, वो खेल देखिएगा। खेल सिर्फ इतना है कि ये जो कार्बन है उसके बारे में बात करना चाह रहा हूं कि जो नीचे रिंग बने हैं वो कैसे रहे होंगे। देखिएगा भैया, देखिएगा भैया, ये कुछ ऐसे हैं, ये देखो भैया, ये कुछ एक्चुअली ऐसे हैं, ये प्लेन में हो ही नहीं सकते। देखो कैसे हैं, देखना, ये वाला कुछ ऐसा है, देखो ये वाला कुछ ऐसा है, ये कुछ ऐसा, ये देखो थ्री डी स्ट्रक्चर में ये लाइन, ये वाली लाइन मान लीजिए ये है, ये वाली लाइन, तो जो इधर वाली है वो ये सामने की तरफ है, जो इधर वाली है वो ये वाली है। तो क्या ये कभी प्लेन में हो सकते हैं? ये कभी प्लेन में हो ही नहीं सकते भाई। ये देखो ऐसा लग रहा है ना कि किसी चीज के ऊपर रखेंगे तो ऐसे पिरामिड टाइप का बन जाएगा, ये पिरामिड टाइप का हमेशा बनेगा। तो ब्रिजहेड कार्बन कभी भी प्लेनर नहीं हो सकता। प्लेनर होगा तो भैया सोचो ना ये कितना स्ट्रेच हो जाएगा और मॉलिक्यूल ऐसा कभी नहीं करना चाहेगा। ठीक है जी, बात सिंपल सी है कि ये कार्बन कभी आपको sp2 नहीं बनाना है। अब शब्द सुनिए क्या कहना है। अगर मैं कहूं कि ये जो हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन हैं, इन दोनों इलेक्ट्रॉन में से मैं कह दूं ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन अगर उठ करके चले आए कार्बन के पास, कंडीशंस ले रहा हूं मैं, अगर यहां पर आ गए तो क्या बनेंगे बताइए, क्या बनेंगे बताइए? यहां पर नेगेटिव चार्ज बनेगा। ये तो मैं बता चुका हूं ऐसी चीजें, कार्बन बनाना तो नेगेटिव चार्ज बनेगा। तो बॉन्ड का दोनों इलेक्ट्रॉन अगर उठकर, देखिएगा शब्द पकड़िएगा आनंद आएगा, शब्द पकड़िएगा आनंद आएगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इस कार्बन पर आ जाए तो उस पर बोलते हैं नेगेटिव चार्ज है। और हाइड्रोजन ने अपना इलेक्ट्रॉन खो दिया इसलिए उस पर H plus आएगा, वो मैं यहां नहीं बना रहा हूं। लेकिन एक बात बताओ, क्या यहां पर नेगेटिव चार्ज बनाना पॉसिबल है? चलो चेक कर लेते हैं। तो आपको पता है, अगर आपने पढ़ा होगा हाइब्रिडाइजेशन, तो देखिए यहां कार्बन पर एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, तीन बॉन्ड है, एक नेगेटिव चार्ज है, मतलब यहां पर हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। तो हाँ जनाब ये पॉसिबल है क्योंकि यहां पर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री आ रही है।
टेट्राहीड्रल ज्योमेट्री आ रही है, ठीक है जी। sp3 possible है, वो कह रहा था कि sp2 possible नहीं है, तो sp3 आया तो पॉसिबल, मतलब ब्रिजहेड कार्बन पर एनायन बन सकता है, बस इतनी सी बात है, ब्रिजहेड कार्बन पर एनायन बन सकता है। अब अगली चीज सुनिएगा, अगले शब्द पकड़िएगा। अगर मैं ऐसा कहूं, कंडीशन कुछ ये है कि दोनों इलेक्ट्रॉन जो है उठ करके हाइड्रोजन के पास चले गए। अब बताइए क्या ये पॉसिबल है? देख लेते हैं। क्या ये रिएक्शन पॉसिबल है? देख लेते हैं। क्या ये चीज पॉसिबल है? देख लेते हैं भैया। अगर ऐसा होगा, अगर ऐसा होगा हे मेरे बंधु, हे मेरे बालक, तो यहां कार्बन पर ध्यान दीजिएगा, दोनों इलेक्ट्रॉन लेके कौन चला गया? अगर हाइड्रोजन लेके उड़ गया तो इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अगर इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इस कार्बन पर देखो तो, अरे कौन सा हाइब्रिडाइजेशन आया? अरे उस कार्बन पर सिर्फ तीन बॉन्ड है, एक दो तीन। अगर यहां तीन बॉन्ड सिर्फ आया, ध्यान से देखें तो इनकी वजह से हम बोलेंगे यहां पर sp2 hybridisation होगा, इस कार्बन पर sp2 hybridisation होगा, और sp2 hybridisation possible नहीं है, इसीलिए कभी भी ये बॉन्ड इस तरीके से टूटेगा ही नहीं कि ये इलेक्ट्रॉन उठ करके हाइड्रोजन की तरफ चले जाएं। जब भी होगा तो वो इलेक्ट्रॉन यहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर ऐसा करने पर इस कार्बन पर प्लस आएगा, और कार्बन पर प्लस आ गया तो भैया वहां तीन बॉन्ड हैं, तीन बॉन्ड हो गए तो sp2 आएगा, और sp2 जीवन में यहां पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि ब्रिजहेड पर कभी भी sp2 नहीं हो सकता, वो प्लेनर नहीं हो सकता। sp2 का मतलब प्लेनर होता है, प्लेनरिटी आ ही नहीं सकती, इसीलिए ये रिएक्शन कभी भी पॉसिबल नहीं है। देखो हमने कैसे बता दी ये बात। अच्छा जी, अगली बात देखते हैं। अगर मैं कहूं कि दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन मैं इस हाइड्रोजन को दूंगा, एक मैं इधर दूंगा, तो इसकी वजह से क्या बन सकता है? आप कहेंगे कि भैया वो जो ब्रिज हेड है ना, उस ब्रिज हेड पर एक रेडिकल आएगा, लेकिन आपको पता अगर आपने पढ़ा हो तो एक कार्बन पर अगर कार्बन से लोग जुड़े हों तो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन sp2 आएगा, और आपको पता है कभी sp2 possible ही नहीं है, रेडिकल भी नहीं बन सकता, ये चीज भी पॉसिबल नहीं, तो पॉसिबिलिटी सिर्फ इसकी है, है ना। तो ब्रेट्स रूल से हमें यह पता चला कि ये रिएक्शन तो पॉसिबल है, लेकिन बाकी रिएक्शंस तो पॉसिबल हैं ही नहीं। ये रिएक्शन इजीली पॉसिबल है, बस ये नहीं पॉसिबल है। चलिए इसका कहां और यूज होता है उसको दूसरे शब्दों में आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। ये देखिएगा, शब्द पकड़िएगा, ध्यान दीजिएगा, सब समझ में आएगा। यहां देखिए, अगर मैं कहूं कि यह ऐसा कुछ है और यहां पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है और यहां नेगेटिव चार्ज है, एक चीज ये है, दूसरी चीज क्या है, मैं आपसे स्टेबिलिटी पूछूंगा और आपको इतना तो आता होगा कि जहां पर रेजोनेंस की फिनोमिना इन्वॉल्व होगी वहां डीलोकलाइजेशन होगा, जहां पाई इलेक्ट्रॉन नाचना शुरू कर देंगे वहां स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। ये बात तो मुझे लगता है आप तक आ गई होगी आपको। बोल मेरे भाई, अरे बोल मेरे भाई, बात समझ में आई क्या? अब एक बात बताइए, इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन? स्टेबल कौन? स्टेबल कौन कैसे पता करेंगे? अरे भैया रेजोनेंस चेक करो, क्या रेजोनेंस पॉसिबल है, देखते हैं। अगर ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा।
एक लॉजिकल चीज सिखाने जा रहा हूं इसलिए कह रहा हूं, ये अगर यहां आएगा तो यहां के पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इस ऑक्सीजन पर नाचने चले जाएंगे। बात ठीक कह रहे हैं आप। यहां का नेगेटिव चार्ज अगर यहां कार्बन कार्बन के बीच में आएगा तो यहां पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन पर चले जाएंगे। बात ठीक कह रहा हूं मैं? हाँ। इसका अगर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं, अगर मैं इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं तो कैसा बनेगा जी? कौन बता पाएगा? कौन बता पाएगा कि इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बनेगा? सर यहां देखिए, पाई बॉन्ड जब आप तोड़ेंगे, पाई बॉन्ड आप तोड़ेंगे तो कुछ ऐसा बनेगा, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं, समझा देंगे। ये देखो, ये पाई बॉन्ड बनेगा और ये सिग्मा बॉन्ड रहेगा सिर्फ, और इस ऑक्सीजन पर आएगा नेगेटिव चार्ज। देखिए एक बार, अरे देख रहे बालक, एक बार ये बात समझ में आई क्या? ये बात समझ में आई क्या? ठीक है जी, इससे ये, लेकिन यहां पर बनाइए, यहां पर बनाइए भैया, ए बालक, यहां पर बनाएंगे तो ये पा जाएंगे, पाई बॉन्ड यहां पर पा जाएंगे। देखिए पाई बॉन्ड यहां पर पा जाएंगे, तो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से ये बनता है, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से ये बनता है, एस इससे ये बनता है। अब प्रश्न है रेजोनेंस पॉसिबल भी है कि नहीं? अरे भैया आप अगर इसमें रेजोनेंस करोगे तो इस कार्बन को तो चेक करो, ये कार्बन को देखो, यहां पर क्या दिख रहा है, एक सिग्मा बॉन्ड, दो सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड। तो इसका मतलब ये कार्बन जो है इस हिसाब से तो sp2 हो गया, ये कार्बन तो sp2 हो गया, जबकि sp2 तो हो ही नहीं सकता था ब्रिजहेड। अरे बाप रे, इसका मतलब ये वाला कभी पॉसिबल है ही नहीं, ये कभी रेजोनेंस हो ही नहीं सकता। इसका मतलब साफ है कि ब्रिजहेड पर बैठा हुआ नेगेटिव चार्ज यहां पे रख रहे हुए लोगों के साथ रेजोनेंस नहीं कर सकता, क्योंकि जब वो रेजोनेंस करता है तब वहां पर वो कार्बन sp2 हो जाता, प्लेनर हो जाता, और प्लेनर होना पॉसिबल है ही नहीं। लेकिन ये देखिए, ये कार्बन तो ब्रिजहेड है नहीं, यहां पर तो सिंपल सा कार्बन है जिससे दो कार्बन लगे। ब्रिजहेड कहां होगा? जहां तीन कार्बन ऐसे कनेक्टेड होंगे। तो अगर ब्रिजहेड नहीं है तो ये कार्बन sp2 है, कोई बात नहीं, ये तो नॉर्मल बात है। इसका मतलब ये तो पॉसिबल है, ये अगर पॉसिबल है तो यहां रेजोनेंस पॉसिबल है। अगर यहां रेजोनेंस पॉसिबल, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पॉसिबल है, इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज नाचता है और ऑक्सीजन पर चला जाता है, इसका मतलब रेजोनेंस इन्वॉल्व है, डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबल है। तो अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो ये ज्यादा स्टेबल होगा, ये खतरनाक स्टेबल, बढ़िया स्टेबिलिटी है, लेकिन इसकी स्टेबिलिटी अच्छी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये भाई साहब कभी रेजोनेंस कर ही नहीं सकते, क्योंकि जैसे रेजोनेंस कर रहे हैं वहां कार्बन पर sp2 आ रहा है, इसका मतलब वो बनना नहीं चाहेगा। तो ये काम पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये काम पॉसिबल है। ये है ब्रेट्स रूल का सही तरीके से यूज करना। I hope आपको आनंद आया हो। अब तो भैया ये बहुत ही काम की चीज है, है ना, मेसोमेरिक इफेक्ट। अभी तक हमने रेजोनेंस की फिनोमिना सीख ली, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने सीख लिए, उन्हीं का काम यहां पर आएगा।
लेकिन समझिए रेजोनेंस के फिनोमिना में हम इलेक्ट्रॉन का फ्लो किसी भी तरफ करा सकते थे। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहां भी देखिए, यहां जो पाई के ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, इन इलेक्ट्रॉन्स को आप इस साइड ला सकते हैं और यहां के जो पाई के इलेक्ट्रॉन हैं उनको आप इस साइड ले जा सकते हैं। मतलब आप इधर मूव करा लीजिए, है ना, लेफ्ट से राइट। या दूसरा तरीका यह भी है कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उन इलेक्ट्रॉन्स को आप उठाइए, आप उनको इधर लेके आ जाइए और उनको उठा करके इस कार्बन पर रख दीजिए। ये दोनों तरफ से अलाउड हैं, इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं। तो ये सिर्फ नॉर्मल सा रेजोनेंस की फिनोमिना है, इसको मेसोमेरिक नहीं बोलेंगे। इसमें फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों तरफ हो रहा है, तो ये नॉर्मल सा रेजोनेंस है। लेकिन अगर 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 इस जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, इस कॉन्जुगेटेड सिस्टम से कोई एनायन जोड़ दिया जाए तो कभी भी ध्यान दीजिएगा, पाई का इलेक्ट्रॉन कभी इधर आ ही नहीं सकता। कोई बताएगा क्यों? इसलिए क्योंकि नाइट्रोजन का ऑक्टेट पहले से भरा पड़ा है। अगर ऑक्टेट पहले से भरा पड़ा है तो उसमें ये दो इलेक्ट्रॉन ला करके कहां जोड़ोगे, क्योंकि नाइट्रोजन सेकंड पीरियड एलिमेंट है, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन ले ही नहीं सकता। इसलिए कभी भी इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो करेगा ही नहीं, बल्कि इलेक्ट्रॉन देने का काम कौन करेगा? ये नेगेटिव चार्ज वाला करेगा। और ये कहां लाएगा? यहां पर लाएगा इलेक्ट्रॉन्स को। यहां का पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आएगा और यहां का पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके इस लास्ट के कार्बन पर आएगा। तो कुल मिला के समझ में ये आया कि जो ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, ये जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दूं, चलो लिख देता हूं, कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेटेड सिस्टम, ठीक है जी, लिख लेना, लिख ही देता हूं भैया। मैं कहेंगे ये मास्टर बहुत बहुत शॉर्टकट मारता है, बहुत ही शॉर्टकट मार देता है, है ना। हाँ, सिस्टम। तो ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देने वाला जो ग्रुप आ गया, इसी पर्टिकुलर ग्रुप को हम + एम ग्रुप कहते हैं। शब्द पकड़िएगा, + एम ग्रुप कहते हैं, ठीक है जी। दोबारा सुन लीजिए, यहां पर कभी भी उल्टा नदी नहीं बहेगी बेटा, यहां तो दोनों तरफ नदी बहेगी इलेक्ट्रॉन की, कोई दिक्कत नहीं। यहां नाचना दोनों तरफ अलाउड है, अगर हाथ इधर गया तो हाथ भैया वापस भी आएगा। ये काम कहां होगा? यहां। लेकिन यहां ऐसा नहीं है, यहां का स्टेप क्या है भैया, हाथ हमेशा ऐसे ऐसे जाएगा भैया, लौट के वापस नहीं आएगा जी। हाँ, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां है, नाचने की जो यहां पे प्रक्रिया है वो इधर की तरफ ही हो सकती है। अब जो ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, कार्बन के द्वारा बनाया हुआ जो ये ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, उसको इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देने वाला जो ग्रुप है, जो लोग उसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं उनको हम + एम ग्रुप कहते हैं। मेरे साथ बोलिए, उसको क्या बोलते हैं? + एम ग्रुप कहते हैं। तो यहां पर जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो देखने को मिलता है वो कॉन्जुगेटेड सिस्टम को दिया जाता है। कॉन्जुगेटेड सिस्टम की तरफ + एम ग्रुप जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन देते हैं। दोबारा सुनेंगे, शब्द पकड़ेंगे, क्या बोला? + एम ग्रुप वो ग्रुप होते हैं जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम को रेजोनेंस की फिनोमिना के थ्रू इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है, ये इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो है, ध्यान दीजिएगा, इस इलेक्ट्रॉन के फ्लो में भाई साहब यहां पे जो इलेक्ट्रॉन जा रहा है वो ग्रुप से कॉन्जुगेटेड सिस्टम की तरफ जा रहा है। इतनी बात समझने में कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अगर मैं इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं, इसका मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं तो मैं कैसे बनाऊंगा? पहले मुझे क्या करना चाहिए बोलो बालक? पहले मुझे इनके कौन क्या करने चाहिए, सिग्मा स्केलेटन बना देने चाहिए, सिग्मा स्केलेटन बना देने चाहिए। यहां पर मैंने एनएच छाप दिया। अच्छा जी, सिग्मा स्केलेटन बनाने के बाद बालक क्या होगा, यहां समझिएगा, समझिएगा बालक, ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आएगा, अरे आएगा तो यहां पॉजिटिव चार्ज है ना, अरे भैया कैसी बात कर रहे हैं, ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आएगा तो पाई बॉन्ड बनाएगा, ये पाई बॉन्ड उठ करके इन दोनों के बीच में आएगा तो पाई बॉन्ड यहां पर आ जाएगा। अच्छा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर किनारे वाले कार्बन पर आएंगे, मतलब इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। अब एक बात समझना, इस ग्रुप के डोनेशन की वजह से, देने की वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मूव करती हुई कॉन्जुगेटेड सिस्टम के अंदर गई और कॉन्जुगेटेड सिस्टम पर नेगेटिव चार्ज लेकर आती। तो + एम ग्रुप जो है कॉन्जुगेटेड सिस्टम में नेगेटिव चार्ज क्रिएट करता है। हिंदी में लिख लो ये लाइन, + एम ग्रुप जो है कॉन्जुगेटेड सिस्टम के अंदर नेगेटिव चार्ज पैदा करते हैं। हाँ, बात तो सर समझ में आई। इसी तरीके से अगला देखिए, यहां कार्बन की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज, क्या यहां से कभी इलेक्ट्रॉन चलेगा? अरे जिसके पास प्लस है वो खुद कह रहा मैं तो भिखारी आदमी हूं, मुझे तो खुद इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो देखो इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट कैसे जाता है, पाई इलेक्ट्रॉन यहां से चलेंगे इनकी तरफ, ठीक है, जब उधर मूव करेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन आएंगे इनकी तरफ। तो देखें भैया, ऐसा होने पर इनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने होंगे, और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते वक्त सावधानी सिर्फ इतनी सी है कि भैया पहले सिग्मा स्केलेटन बनाना होगा। अगर सिग्मा स्केलेटन बनेगा तो कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा होगा। बालक देखिए क्या होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां बॉन्ड बनाने आए। अगर बॉन्ड बनाएंगे तो एक बात समझो, इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं तो प्लस को इलेक्ट्रॉन दिया, न्यूट्रलाइज हो जाएगा ये। अच्छा, अब देखिए ये बॉन्ड उठ करके इनके बीच में आया, यहां पे पाई बॉन्ड बनेगा, लेकिन जो किनारे वाला कार्बन है क्योंकि उससे इलेक्ट्रॉन दूर जा रहा है तो उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि ये वाला ग्रुप क्या कर रहा है, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से इलेक्ट्रॉन को चूस रहा है, खींच रहा है धड़ाधड़ अपनी तरफ। लेकिन कौन सा कौन सा इलेक्ट्रॉन? सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन, सिग्मा का कोई लेना देना इधर नहीं है जी मेसोमेरिक में, समझे? हाँ, क्या बात हुई कि ये जो ग्रुप है ये ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींचता है, मतलब माइनस करता है, घटाता है, तो इसको इसलिए माइनस एम ग्रुप। एम क्यों? मेसोमेरिक के लिए, ठीक है जी। और ये हमारा कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, ये हमारा कॉन्जुगेटेड सिस्टम है। तो यहां पर इलेक्ट्रॉन का फ्लो कॉन्जुगेटेड सिस्टम से ग्रुप की तरफ होता है, माइनस एम ग्रुप की तरफ होता है। अरे समझे, एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा गलत क्लिक हो गया है, कहाँ गया जी? हाँ ही हाँ सही है ना जी, एक बार देखें, हाँ ठीक है। अब यहां पे क्या हुआ, जो माइनस एम ग्रुप है वो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं। कौन सा? पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं। यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये कौन से इलेक्ट्रॉन है, कहीं तुम्हारी खोपड़ी में कुछ और बात चली जाए। ये पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कौन से हैं? पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक। अब बताइए, कॉन्जुगेटेड सिस्टम से अगर तुम इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो उस कॉन्जुगेटेड सिस्टम पर कौन सा चार्ज आएगा? अरे बोलना बाबा, पॉजिटिव। इसका मतलब जो ग्रुप माइनस एम है वो कॉन्जुगेटेड सिस्टम में प्लस क्रिएट करते हैं, जो ग्रुप प्लस एम ग्रुप होते हैं वो सिस्टम के अंदर इलेक्ट्रॉन देते हैं, इसलिए इस पर नेगेटिव चार्जेस आते हैं। ये बेसिक अंतर है, इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब प्रश्न ये है कि हम कैसे पहचानें? ये तो आपने गुणा गणित कुछ बताया था, घर से पढ़ वढ़ के आए थे, हम कैसे पहचानेंगे? अरे भैया तो ही देखो, काम की बात सिखाता हूं, तुम्हें रटना नहीं है जी, लॉजिकल लर्निंग करनी है, बुद्धि खोलनी है जी। आ जाइए खोल लेते हैं, देखिएगा प्लस एम ग्रुप में क्या लिखा है। If first atom of the group has negative charge on lone pair, अगर नेगेटिव चार्ज या लोन पेयर होगा तो गारंटी से प्लस एम होगा। जैसे कि एक बॉन्ड ये मतलब किसी कॉन्जुगेटेड सिस्टम से लगा होगा, अगर वहां पे जैसे मान लीजिए एन एच टू है तो नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर होगा। अगर लोन पेयर है तो अरे कह तो रहा हूं गारंटी है भाई, गारंटी है प्लस एम है। नेगेटिव चार्ज है तब भी वो क्या है भैया, प्लस एम ग्रुप होगा। ये फर्स्ट एटम पर चाहे लोन पेयर हो चाहे नेगेटिव चार्ज हो, वो प्लस एम के अंदर ही कंसीडर होगा। ऐसे बहुत सारे बनाए जा सकते हैं, ऐसा कोई एक दो नहीं है, अरे भैया ऐसे बहुत सारे बनाए जा सकते हैं। देखो लोन पेयर है, सिमिलरली ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज लगा दीजिए, ये सब प्लस एम ग्रुप के अंदर आते हैं और इसको पहचानना कतई जहर आसान है। पहला एटम ढूंढिए, उस पर नेगेटिव चार्ज या लोन पेयर है, धड़ल्ले से बोलिए मोहल्ले में कि भैया ये प्लस एम ग्रुप है। अरे बोल रे बालक, है ना। हाँ, लेकिन अगर आपको बाजार में माइनस एम ग्रुप घूमता हुआ दिख जाए तो भैया जी उनके लिए ख्याल रखना, if first atom of the group has vacant orbital. अब कौन से वैकेंट ऑर्बिटल है जो पाई बॉन्ड बनाते हैं?
ये क्या बात कर दी सर, ये तो हमें पढ़ाया नहीं गया, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ाया जाता है। वैकेंट ऑर्बिटल कौन कौन से हैं जो पाई बॉन्ड बनाते हैं? तो पी बनाता है और डी बनाता है। एस तो कभी भी पाई बॉन्ड नहीं बनाता, एस सिर्फ सिग्मा बना सकता है। तो पी और डी अगर वैकेंट ऑर्बिटल रहे तो निश्चित रूप से माइनस एम ग्रुप होंगे। अब समझिएगा, जैसे अगर मान लीजिए यहां कार्बन है और कार्बन पर जुड़े हुए हैं हाइड्रोजन, कार्बन पर जुड़े हुए हैं हाइड्रोजन, शब्द पकड़िएगा सब आनंद आएगा, अदरवाइज दुख तकलीफ समस्याएं खत्म नहीं होती। OrganicChemistry लोग रटते हैं, भैया रटने का सब्जेक्ट नहीं है, गलत धंधा करोगे प्रॉफिट कहां से होगा। हाँ, यहां पे देखें, अगर मैं कहूं कार्बन पर प्लस है तो आप जानिए ये जो कार्बन है उसने तीन बॉन्ड बनाए तो कार्बन sp2 hybridised है। अगर sp2 hybridised है तो इस पर एक वैकेंट पी ऑर्बिटल होगा, इस पर एक वैकेंट पी ऑर्बिटल होगा और इसी में प्लस चार्ज होगा। प्लस चार्ज का मतलब होता है, तो मैं बता दूं, प्लस का मतलब होता है उस ऑर्बिटल के अंदर कोनो इलेक्ट्रॉन नहीं है तो उसको कहते हैं प्लस। ठीक है जी, वैकेंट पी ऑर्बिटल इस तरीके से आपको मिल सकता है, इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोनो समस्या नहीं है। अगली चीज सुन लीजिए, मान लीजिए मेरे पास सिलिकॉन है, ठीक है, और सिलिकॉन ने क्या किया है, यहां पर इस तरीके से चार बॉन्ड बना रखे हैं और आपको पता है कि सिलिकॉन चार बॉन्ड बनाता है। तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि सिलिकॉन जो है, सिलिकॉन जो है वो थर्ड पीरियड एलिमेंट है और थर्ड पीरियड एलिमेंट कोई सा भी हो, ध्यान दीजिएगा, कोई भी थर्ड पीरियड एलिमेंट होगा ना, जैसे कि समझाता हूं कौन कौन, सिलिकॉन हुआ, फॉस्फोरस हुआ, क्लोरीन हुआ, सल्फर हुआ, ऐसे कोई से लोग थर्ड पीरियड या फोर्थ पीरियड, फिफ्थ पीरियड, इन सब के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं, तो सामने से दिए हुए इलेक्ट्रॉन को ये एक्सेप्ट कर सकते हैं। इसलिए सिलिकॉन यहां पर माइनस एम ग्रुप की तरह काम करेगा, वो सामने से आ रहे इलेक्ट्रॉन को खुद खा जाएगा, ले लेगा जी। हाँ, ये बात थोड़ी बुद्धि में गई, हाँ ये बात है, समझ में आया क्या? अरे बालक समझ में आया जी। अगला, इफ ग्रुप हैज, ये तो मेरा अपना एक तरीका है, तो इसको आप ओम्स रूल लिख दीजिए, ओम्स रूल, ठीक है, ओ एम आर, ठीक है, ओम्स रूल फॉलो करिएगा। If group has X Y relation, अब समझाता हूं क्या है एक्स वाई रिलेशन। पहले तो ग्रुप देख लो कैसा रहेगा, एक्स डबल बॉन्ड वाई या हो जाएगा X triple bond Y, X double bond Y या एक्स ट्रिपल बॉन्ड वाई। एक शब्द पकड़िएगा जो मैं बोलने वाला हूं, जो यहां पर एक्स और वाई है उसमें बस एक सिचुएशन, एक कंडीशन है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ जो वाई है ना वो एक्स से ज्यादा ही होना चाहिए। देख लीजिए शब्द पकड़िए क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ वाई हमेशा एक्स से ज्यादा अगर रहा तो चाहे जो ये ग्रुप को सेटिस्फाई करेगा उसको हम एक्स वाई रिलेशन बोलेंगे और उसको हम माइनस एम में कंसीडर करेंगे। और majority of the minus M group यहीं आकर के धराशाही होते हैं, इन्हीं के शरणों में आते हैं। कैसे समझाता हूं देखना। पहली कंडीशन, पहली कंडीशन, पहली कंडीशन।
पहली सिचुएशन क्या कहती है, एक्स को, एक्स लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना, तो मैं इसको कार्बन ले लेता हूं, वाई को मैं नाइट्रोजन ले लेता हूं। आ, ये बात तो समझ में आ रही है सर, ये तो बड़ा आसान था, है ना। अरे भैया nitrogen is more electronegative than carbon, तो एक्स हो गया नाइट्रोजन, ये बात ठीक लग रही है। अगला सुनिए, अगर मैं नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन लूं तो oxygen is more electronegative than nitrogen. अरे ये तो और आसान बात कर दिया आपने। चलो थर्ड ले लेता हूं। थर्ड में क्या है, आप ले लीजिए कार्बन और ऑक्सीजन। तो ये तीन सिचुएशन ज्यादातर देखने को मिलती हैं। आइए बना बना के पढ़ाते हैं और आपको आनंद दिलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप ये जैसे ए मान लीजिए और ये बी मान लीजिए। देखो + एम वाला तो बड़ा आसान है, है ना, इसको समझते हैं प्यार से, समझाता हूं। जैसे ए वाला देखो, ठीक है जी, तो ये इलाका थोड़ा किसका होने वाला है, माइनस एम का है, तो समझना ये इनका इलाका है और बाकी इनका है, ठीक है। एक्स वाई के रिलेशन को समझाता हूं। जैसे अगर यहां पे कहीं लिखा है कार्बन, तो आप लिख दीजिए double bond oxygen. X Y का रिलेशन सेटिस्फाई हुआ, एक्स क्या हो गया कार्बन ऑक्सीजन, और oxygen is more electronegative than carbon, means that बात सही है। और ये कहां मिलता है, यहां कोई ग्रुप जी लगा दीजिए। ये अगर जी ग्रुप बदलते जाइए, अगर जी को एच रख दीजिए तो ये एल्डिहाइड है, जी को सी एच थ्री कर दीजिए कीटोन है, ओ आर कर दीजिए ईस्टर है, है कि नहीं है, ओ सी ओ आर कर दीजिए तो क्या होगा बालक, अरे बोलना है एनहाइड्राइड होगा। तो ऐसे बहुत सारे, यहां क्लोरीन कर दीजिए एसिड क्लोराइड हो जाएगा। तो ये सिचुएशन मिलेगी। अच्छा ये तो सर सारा का सारा ग्रुप तो यहीं आ गया, हाँ यही तो बात कर रहा था। अगला सी ट्रिपल बॉन्ड एन ले लीजिए, सी ट्रिपल बॉन्ड एन ले लीजिए। एग्जाम्पल चाहिए तो भर भर के दे दूंगा, यहां पे आ जाओ भैया, एग्जाम्पल ले लीजिए C double bond O H. अगला लीजिए, यहां पर लिख सकता हूं एन डबल बॉन्ड ओ और यहां देखिए ओ, इस तरीके से ले लेता हूं ग्रुप जी, है ना। ये देखिए भैया, ये भी तो एक सिचुएशन है। अरे भैया तुमको कहीं कंफ्यूजन तो नहीं हो गया। ये देखिए nitrogen oxygen is more electronegative, तो भैया कंडीशन NO2 का भी सेटिस्फाई हो रहा है। अच्छा ये वाला अगर देखें तो डबल बॉन्ड ओ और यहां आर कर दो तो दे, ये दो कीटोन हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं, यहां ओ आर कर दो ईस्टर हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आप पूरा भर भर के लिख सकते हो भैया जी, कौनो इसमें संदेह मत करिएगा, ठीक है जी। ये थोड़ा सा गंदा हो गया तो आप इसको लिख लीजिएगा, एसिड भी है, है ना, एसिड भी लिख सकते हो, ठीक है जी। तो ऐसे बहुत सारे लोग यहां पे लिखे जा सकते हैं। I hope आप पहचानने में दिक्कत नहीं होगी। + एम का तो भैया एक ही कंडीशन है, या तो लोन पेयर लेके आओ, या तो तुम भैया लोन पेयर लेके आओ, या तो भैया नेगेटिव चार्ज लेके आओ, तुम्हें मैं + एम घोषित कर दूंगा। लेकिन माइनस एम में थोड़ी नौटंकी है, लेकिन नौटंकी बड़ी आसान है। एक्स वाई का रिलेशन रखने वाला माइनस एम घोषित है या वैकेंट ऑर्बिटल रख दो, कहानी संपूर्ण है। अब कभी आपको दिक्कत समस्या परेशानी जीवन में नहीं आएगी। ये मुझे लगता है सिंपलेस्ट तरीका था अब तक का। आइए + एम ऑर्डर में हमें पता करना है आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन देगा, ये बात हो चुकी है वैसे। आज अगर वहां जब हमने बात करी थी इंडक्टिव में तो सिग्मा के थ्रू वहां पे हम ढकेल रहे थे इलेक्ट्रॉन, लेकिन यहां पे ये नेगेटिव चार्जेस रेजोनेंस में इन्वॉल्व होंगे और बाकायदे नाचने लग जाएंगे। आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट कौन करेगा? कार्बन पर जो खोपड़ी पर नेगेटिव है ये आसानी से चला जाएगा। क्यों? क्योंकि कॉन्जुगेटेड जो सिस्टम होगा उसमें ये इलेक्ट्रॉन आसानी से इसलिए दे पाएगा क्योंकि कार्बन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर नेगेटिव चार्ज जो होता है वो भैया आराम से डोनेट हो सकता है। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो देना ही नहीं चाहता, अगर ये देना नहीं चाहता तो भैया जी, अगर ये देना नहीं चाहता तो भैया + एम, यहां तो हमें देने का ऑर्डर देखना है, आसानी से कौन देगा उसी का + एम ऑर्डर अच्छा होगा ना जी। अरे बोलो हाँ। अगला देखेंगे, यहां ऑक्सीजन के लोन पेयर का डोनेशन होगा, यहां ऑक्सीजन के लोन पेयर का डोनेशन होगा, यहां अरे भैया दो कहां से बनेगा, नाइट्रोजन के डोनेशन होगा। अब कई लोग इसको उल्टे समझते हैं, सर देखो ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर है, अरे नालायक, लेकिन डोनेट तो कोई एक ही करना है ना। अच्छा ये बात है क्या। अब सुनिए, नाइट्रोजन पर लोन पेयर, ऑक्सीजन पर लोन पेयर, ज्यादा स्टेबल कहां फील करेगा वो लोन पेयर, कहां पे? ऑक्सीजन की खोपड़ी पर खुद से कहता कि भैया मैं तो ऑक्सीजन कहता मैं तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हूं, मैं अपना ऑक्सीजन पकड़कर बैठा रहूंगा, मैं दूंगा नहीं किसी को। कौन देगा? फिर कहेगा नाइट्रोजन, भैया तुम ही दे दो, तुम तो आसानी से दे सकते हो क्योंकि नाइट्रोजन इज लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये इजिली डोनेट कर सकते हैं। यहां पे देखिए, यहां पे पहला एटम पहचानिए, सिर्फ पहला एटम, हमको ज्यादा नौटंकी नहीं करनी है + एम में, ज्यादा नौटंकी नहीं, आसानी से कौन डोनेट कर पाएगा? आप कहेंगे ये वाला डोनेशन इजीली नहीं होता, लेकिन नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लगा हुआ जो है ना वो आसानी से Conjugation में पार्टिसिपेट करेगा और ये इजीली डोनेट हो जाता है। बोलो बात ठीक है क्या? अरे बोलो भैया, अरे बोलो भैया बात ठीक है क्या? अरे ऐसे समझ जाओगे ना जी, कौन बुद्धि, अरे ऊपर वाली बात इधर ही लिख दी है, हमें फर्स्ट एटम देखना था इसलिए हमने ये बात देख ली है। अच्छा, इन दोनों के हिसाब से ये भाई साहब जीत जाएंगे। अच्छा अगला देखते हैं, यहां पे देखें OH और इसमें बता देता हूं, देखो जब ऑक्सीजन पर हाइड्रोजन लगा हो तो हाइड्रोजन छोटा होता है, हाइड्रोजन छोटा होता है तो जो जब ये लोन पेयर ना डोनेट होते हैं तो हाइड्रोजन डिस्टर्ब नहीं करते, ये इजीली डोनेट, इजीली डोनेट हो सकते हैं, इजीली डोनेट हो सकते हैं। लेकिन ये जो लोन पेयर हैं, ये लोन पेयर होते क्या हैं, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है। अच्छा, तो ये जो बड़ा सा ग्रुप है ना, वो बड़ा सा ग्रुप इजीली डोनेट नहीं होने देता, इसलिए याद क्या रखना कि मोर सब्स्टिट्यूटेड वाला, ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड, ज्यादा बड़े ग्रुप रखने वाला इजीली डोनेट नहीं करने देता, जबकि ये इजीली डोनेट करने देगा, इसलिए + एम ज्यादा होगा। तो जहां पर कम सब्स्टिट्यूशन होगा डोनेशन वहां ज्यादा होगा।
ये बात आपकी खोपड़ी में उतर जानी चाहिए। अब अगली बात देखें तो समझ में आ रहा है ज्यादा सब्स्टिट्यूशन यहां है। देखो सब में नाइट्रोजन और नाइट्रोजन की खोपड़ियों पर लोन पेयर है, ये बात हमें खुले तौर पर समझ में आ रही है। लेकिन जहां ज्यादा सब्स्टिट्यूशन है वहां इजीली ये डोनेट नहीं हो पाते, जहां लेस सब्स्टिट्यूशन है ज्यादा अच्छे से डोनेट होंगे। तो + एम का ये ऑर्डर आएगा, प्यारा खूबसूरत सा। अच्छा जी, अगर मैं + एम के ऑर्डर को, आपको एक चीज जो याद कराई जाती है, आपको पहली बार लगेगा कि अरे ये तो याद ही नहीं करना था, इसके ट्रिक की तो कोनो जरूरत नहीं थी। ट्रिक कितना याद करोगे, पागल हो जाओगे। समझो यहां पे क्या लिखा है, इनके ऑर्डर को हम जानते हैं सर, आपने ही पढ़ाया अभी कि ये ऑर्डर होता है, है ना, ये ऑर्डर होता है। इनके ऑर्डर को हमने अभी पढ़ाया कि भैया देखो ये ऑर्डर होता है। अब प्रश्न ये आता है कि क्या ये इसके बाद आएगा या ये आगे आएगा। तो समझिए जहां पे नेगेटिव चार्जेस हैं, नेगेटिव चार्जेस का मतलब क्या होता है, छीना हुआ इलेक्ट्रॉन। अब भैया इनके पास खूब सारा इलेक्ट्रॉन है, लूट करके इलेक्ट्रॉन लाए हैं, लेकिन यहां यहां इन सब में नाइट्रोजन पर खुद का अपना लोन पेयर जो देना है, तो लोन पेयर डोनेट करना आसान है कि छीन करके ला करके डोनेट करना आसान है? तो छीना हुआ इलेक्ट्रॉन आसानी से डोनेट होगा। लॉजिकली बताता हूं, जब नेगेटिव चार्ज कहीं होता है तो वहां पर चार्ज डेंसिटी ज्यादा है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन जो है ना लोन पेयर, लोन पेयर पर सेंट्रल एटम का बहुत अच्छे से कमांड रहता है, इस वजह से इससे डोनेशन टफ है। इस वजह से + एम के ऑर्डर में नेगेटिव चार्ज वाला आगे आएगा। एकदम लॉजिकल है भैया, कोनो चीज रटवाई नहीं, अभी तक बात समझाई है। अगली चीज देखें, अब OH और OR में हमने बताया जहां लेस सब्स्टिट्यूशन है उसका मामला ठीक चलेगा। इन दोनों में मैंने बताया कि जहां नाइट्रोजन है उसके थ्रू डोनेशन इजीली हो जाता है, तो ये देख लीजिए। अच्छा जी, अब एक बात समझना, पहले हम ये समझते हैं कि ये वाले भाई साहब क्या इनसे आगे हैं, तो इसको समझ लीजिए। यहां ऑक्सीजन के थ्रू डोनेशन है, यहां नाइट्रोजन के थ्रू डोनेशन है। तो एक बात बता दीजिए, हे बालक, अरे बालक हो, क्या बोला मैंने, यहां ऑक्सीजन के थ्रू डोनेशन, यहां नाइट्रोजन के थ्रू डोनेशन। डोनेशन आसानी से कौन करता है सर? ये नाइट्रोजन वाला करता है, इसलिए ये वाले तीनों लोग इन दोनों से आगे आएंगे। तो ये भी एक बड़ा सा लगा दीजिए, ये समझ में आ गया। अब इनको देख लीजिए सर, यहां तो नाइट्रोजन आपको यहां लिखना चाहिए था। आ, ना ना ना, समझदारी समझदारी, इधर आइए, इधर आइए, इधर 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 देखो, अपनी खोपड़ी यहीं बगल में लगा के रखना, नहीं तो गिर जाएगा तो हम कुछ कह नहीं सकते। इधर देखना, यहां पे नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम की तरफ भी डोनेट होगा, क्योंकि तभी तो + एम शो कर पाएगा। लेकिन देखो इस पर भैया इधर भी रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है, इधर भी रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है। ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कुछ इधर भी आएगा, किधर कॉन्जुगेटेड सिस्टम की तरफ, और कुछ जो है इंटरनली अंदर ही घूमेगा। ये कहानी यहां भी होगी।
ये आगे भी जाएगा और यही इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अंदर भी रेजोनेंस करेगी। और आपको पता है जहां जहां क्रॉस Conjugation आता है वो पीछे की तरफ रखा जाता है। ये सब के सब लोग इससे पहले इससे पहले जितने लोग लिखे गए हैं वहां पे ये सब के लोग सिर्फ आगे डोनेट कर रहे हैं कॉन्जुगेटेड सिस्टम को, लेकिन ये अंदर भी दे रहे हैं बाहर भी दे रहे हैं, इसीलिए ये पीछे लिखे गए हैं। लॉजिकल है कि नहीं है? अरे बोल रहे बालक, लॉजिकल है कि नहीं है? I hope आपको ये लॉजिकल लगा हो। ठीक है जी, आनंद की अनुभूति हुई क्या? आनंद की अनुभूति हुई क्या? हाँ, अब सुनिए, इतनी बात निपटाने के बाद अब यहां आते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में। फ्लोरीन जो होता है वो साइज में छोटा है, और कितना छोटा है? कार्बन के आसपास साइज में है, क्योंकि कार्बन एंड फ्लोरीन दोनों सेम पीरियड एलिमेंट है। लेकिन कार्बन और आयोडीन, अरे बाप रे, आयोडीन फिफ्थ पीरियड एलिमेंट है। अगर आयोडीन फिफ्थ पीरियड एलिमेंट है तो वहां पर तो डोनेशन बड़ा टफ है, क्योंकि फिफ्थ पीरियड में साइज बहुत बड़ी होगी तो वो इजीली डोनेट नहीं कर पाएगा। बराबर साइज के लोगों में अच्छा रेजोनेंस होगा, इसलिए फ्लोरीन के जो लोन पेयर्स होते हैं वो इजीली डोनेटेबल हैं भैया, इजीली डोनेट हो सकते हैं। लेकिन ये बड़े साइज वाले डोनेट नहीं होंगे। अरे कार्बन और फ्लोरीन कॉन्जुगेटेड सिस्टम कार्बन का ही है ना, तो उसको डोनेट कौन कर पाएगा इजीली? फ्लोरीन, समझे? तो जब भी साइज का फैक्टर लगाना है तो देख लें भैया, यहां पे लगा दीजिएगा, तो ये भी समझ में आया। लेकिन ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी, बेंजीन यहां पर इस तरीके से इलेक्ट्रॉन डोनेट करके + एम करता है और ये आगे आता है और इसके जस्ट पीछे ये आता है। बस बेंजीन वाली बात आपको खोपड़ी में रखनी पड़ेगी। देख लीजिए, अरे कभी समझे हो इस चीजों को? हाँ चलिए आगे देखते हैं, आगे समझाते हैं, इनको छोड़िएगा। यहां देखिए माइनस एम ऑर्डर में देखते हैं भैया। पहले बात तो ये समझो कि ये जो सीओ और सीओ है ये क्या एक्स वाई रिलेशन को फुलफिल कर रहे हैं? यस, ये देखिए एक्स है और ये Y, Y is more electronegative than X, yes, इसका मतलब ये भैया एक्स वाई रिलेशन वाले हैं। अच्छा अब एक बात समझना, ये जो नाइट्रोजन है यहां पर लोन पेयर है, ये जो ऑक्सीजन है यहां पर लोन पेयर है, इनमें दोनों में + एम इफेक्ट किसका अच्छा है? + एम इफेक्ट इन दोनों में किसका अच्छा है? तो आप कहेंगे NH2 का + एम इफेक्ट अच्छा है विद रिस्पेक्ट टू OH, अभी समझाया, क्योंकि नाइट्रोजन से डोनेशन इजीली हो पाता है। समझना, अरे बालक क्या किया गया पता है? अरे ये NH2 ने अच्छे से इलेक्ट्रॉन डोनेट किया यहां, और यहां पर हुआ बहुत बढ़िया रेजोनेंस की फिनोमिना। लेकिन ये ज्यादा अच्छे से डोनेट नहीं करता, डोनेट ये भी करता है लेकिन उतने अच्छे से डोनेट नहीं करता जितना अच्छा ये करता। अच्छा, अगर ये NH2 group अच्छे से डोनेट करेगा तो ये कार्बन पर भरपूर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी आएगी, तो क्या सामने से जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है उससे ये CO जो है इलेक्ट्रॉन ले पाएगा? नहीं ले पाएगा। क्यों? क्योंकि इस CO को इधर से NH2 group बहुत इलेक्ट्रॉन दे दे रहा है, तो सामने से वो कम खींचेगा। अगर सामने से कम खींचेगा, कम खून चूसेगा, तो माइनस एम में पीछे हो जाएगा। माइनस एम ऑर्डर मतलब खून चूसने का काम करना है भैया। यहां इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी मूव करा के खुद अपने ऊपर लानी है, यही है ना माइनस एम जी। यहां पे देखो, यहां पर ऑक्सीजन ज्यादा दे ही नहीं रहा इलेक्ट्रॉन, अगर ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे ही नहीं रहा है, इसके हिसाब से देखो + एम किसका ज्यादा है, इसका, तो जिसका जो आसानी से आगे नहीं दे रहा है तो भैया जो यहाँ कॉन्जुगेटेड सिस्टम लगा होगा उससे ये भरपूर इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, तो जब जो भरपूर इलेक्ट्रॉन खींचेंगे वो माइनस एम, ठीक है। या सिंपली यहां से देख लो, + एम इफेक्ट जिसका ज्यादा होगा वो सामने वाले से इलेक्ट्रॉन को खींचने नहीं देगा, इसलिए माइनस एम इसका खराब हो जाता है। लॉजिकल है भैया, रटना नहीं है, प्लीज रटना नहीं। यहां पे देखना, यहां पे ऑक्सीजन जो है एक तरफ यहां दे रहा है और ये देखो ये यहां हो रहा है, तो यहां पे ऑक्सीजन केवल इधर इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ये सामने से, सामने से इनको कहेंगे इलेक्ट्रॉन की ज्यादा जरूरत नहीं, ले तो लूंगा मैं, पाई इलेक्ट्रॉन खींच लूंगा क्योंकि मैं तो माइनस एम हूं, मैं तो एक्स वाई का रिलेशन सेटिस्फाई करता हूं, तो ऐसा नहीं कि मैं माइनस एम का बिहेवियर छोड़ दूंगा, रखूंगा, बट इसके रिस्पेक्ट में कम। कैसे? ऑक्सीजन की खोपड़ी पर जो लोन पेयर है, यही लोन पेयर यहां भी डोनेट होगा, यही लोन पेयर यहां भी डोनेट होगा। अब समझिएगा, यहां पर तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इधर ही जा रही थी, सिर्फ इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इधर जा रही थी, अगर इधर जाएगी तो सीओ को इलेक्ट्रॉन भरपूर मिलेंगे, तो सामने से वो ज्यादा नहीं खींचेंगे। लेकिन यहां आइए, यहां ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन इधर भी डिवाइड हो रहे हैं, देखो इधर जाएंगे तो इधर भी रेजोनेंस होगा, होगा कि नहीं होगा, इधर भी रेजोनेंस होगा। अब इसका इलेक्ट्रॉन आधे, मान लो आधा इलेक्ट्रॉन इधर चला गया तो आधा ही तो इधर आया, अगर आधा ही इधर आया तो ये पाई कॉन्जुगेटेड सिस्टम से इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, ज्यादा से ज्यादा खींचेंगे, इसलिए माइनस एम में ये आएगा। या इसको पहले क्या करिए, + एम ऑर्डर लिख लीजिए। + एम ऑर्डर में आप देखेंगे तो जो OH है वो आगे आएगा with respect to O C O, O C O R से। एक बार जाके चेक कर लीजिए पीछे, ठीक है। अगर इसका + एम इफेक्ट अच्छा है तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन इधर देगा, अगर ज्यादा इधर देगा तो ये पूरा सिस्टम सामने से इलेक्ट्रॉन कम से कम खींचेगा, माइनस एम में ये ऑर्डर लगाएंगे। और यही चीज यहां हर जगह करनी है, चेक कर लेना। OH और OR में भी चेक कर लेना, ठीक है जी। OH और OR में OH जो होगा खूब इलेक्ट्रॉन सामने की तरफ भेजेगा, खूब इलेक्ट्रॉन अगर सामने की तरफ भेजेगा तो सामने से वो कम इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो माइनस एम में पीछे आएगा। सिंपल बात, OH का जो है ज्यादा होता है + एम, है ना। ये बात तो समझ में आ गई कि ये भी समझ में नहीं आया, ठीक है जी। इधर देखिए एल्डिहाइड और सी एच थ्री में, सी एच थ्री क्या करता है, इलेक्ट्रॉन देगा, है ना। बाकी चीजें तो कॉमन है, बाकी चीजें कॉमन है। अब देखो अगर ये इलेक्ट्रॉन देगा तो इस कार्बन को सिग्मा बॉन्ड के थ्रू इलेक्ट्रॉन मिलेगा, प्लस आई से इलेक्ट्रॉन मिलेगा। अगर यहां इलेक्ट्रॉन मिलेगा तो इसका पेट थोड़ा भरेगा, तो सामने से वो कम खींचेगा। अगर वो कम खींचेगा तो आप ऐसे समझ लीजिए कि ये भैया माइनस एम ऑर्डर में एल्डिहाइड आ गया है, माइनस एम ऑर्डर में एल्डिहाइड। NO2 और CN ये याद करना पड़ता है कि NO2 में ज्यादा होता है with respect to C triple bond N, याद करना पड़ता है। मैं बहुत खुले विचार का टीचर हूं भैया, जहां याद करना याद कराऊंगा, लॉजिकली बाकी सिखा चुका हूं, ठीक है, क्योंकि आप सब एक्चुअली रट्टा मार रहे थे। आइए देखते हैं। पहले मैंने बोला कि NO2 और CN में झंझट ही नहीं है, ये याद करना पड़ेगा। NO2 ऐसे याद रख लो, NO2 खतरनाक आदमी है, वो भैया पूरा विषैला आदमी है, पूरा पाई इलेक्ट्रॉन को एकदम खून चूसना चाहता है। कौन? NO2। इसके बाद CN। अब देखिए एल्डिहाइड और कीटोन में आपको पता था एल्डिहाइड जो होगा उसका माइनस एम जो होगा वो क्या होता है, ज्यादा होता है, ये इलेक्ट्रॉन ज्यादा खींचते हैं। और इसके जस्ट बाद देखिए ये आता है, ठीक, इतनी बात में कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। और यहां से देखना कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो इलॉजिकल होगा, देखना भी, देखो सब कुछ लॉजिकल है। पीछे वाले ऑर्डर में जाके चेक करो, पीछे वाले ऑर्डर में जाके चेक करो। देखो यहां पे, यहां पे देखो, ये कंपेयर कर रहा हूं मैं उससे लास्ट वाले से, वो कीटोन वाले में। यहां तो एटलीस्ट कम से कम यहां पे पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर मूव कर रही है, यहां तो सिर्फ सिग्मा के थ्रू इलेक्ट्रॉन ढकेला जा रहा है। यहां पे इलेक्ट्रॉन अगर ज्यादा ढकेला जाएगा, मतलब ज्यादा दिया जाएगा + एम के थ्रू, तो यहां पर जो CO है उसको थोड़ा सा पेट भर जाएगा, वो कहेगा मैं सामने से कम लूंगा with respect to this one, इसीलिए ये आगे है और ये पीछे है, तो ये इस तरीके से लिखा गया। बाकी इनके इनके बीच का कंपैरिजन मैंने पढ़ा दिया है, इनके इनके बीच का कंपैरिजन मैंने पढ़ा दिया है, और इन दोनों का कंपैरिजन आप करके देख लीजिए, वो भी मैंने समझा दिया। इन दोनों का कंपैरिजन करना चाहें तो आपको ये भी हमने कंपैरिजन करा दिया है। आइए, आपको शायद आनंद आया होगा, आपको दुख तकलीफ समस्या कुछ नहीं नजर आएगी। बहुत आसान है, एक्चुअली बहुत आसान है। सुनो, माइनस एम का जस्ट उल्टा ऑर्डर है, बट अगर सीओ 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 लगा दो, देखो इधर नालायक कहीं के इधर देखो तो मैं सब सिखाना पड़ता है। C H two negative, N H negative, O negative, N H two, O H, O R, O C O R, C H three, ये सभी तो था। अरे वहां भी यही था, बस इसको उल्टा लिख दिया, सामने सीओ लगा दिया। मैंने कोई गुणा गणित लगाई है क्या? नहीं ना जी। हाँ, तो देखिए जे ऑर्डर बनेगा, जे ऑर्डर बनेगा। अब प्रश्न ये आता है कि आखिरकार ये नेगेटिव चार्जेस वालों को सबसे पीछे क्यों रखा गया माइनस एम में? अब वो सुन लीजिए, जहां नेगेटिव चार्ज होगा वो नेगेटिव चार्ज बहुत आसानी से, बहुत आसानी से बहुत अच्छा रेजोनेंस करेंगे। अगर बहुत अच्छा रेजोनेंस करेंगे तो इस सीओ का पेट भर देंगे, तो सामने से वो इलेक्ट्रॉन लेना ही नहीं चाहेगा, इसलिए घटिया माइनस एम के ऑर्डर में ये नजर आता है। I hope आपको यहां तक में कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं होगी। + एम और माइनस एम को सीखने के बाद अब हम चलिए सीखते हैं कि इनका इफेक्ट क्या पड़ता है बेंजीन पर, क्योंकि बेंजीन हमारे पूरी Chemistry का बहुत मेजर पार्ट कवर करता है, बहुत सारे क्वेश्चंस दिखाई देते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी हो जाते हैं। तो + एम ग्रुप और माइनस एम ग्रुप का हम बेंजीन पर इफेक्ट देखेंगे। देखिए मैंने यहां पर बेंजीन की खोपड़ी पर NH2 लगाया और NH2 में हमें पता है कि नाइट्रोजन पर लोन पेयर होता है। अब देखिए यहां पर क्या है, एक एटम जहां पर लोन पेयर है, सिंगल बॉन्ड है, फिर क्या है, डबल बॉन्ड, मतलब यहां Conjugation है। अगर यहां Conjugation है तो ये चीज यहां आती है, वैसे ऐसी चीज मैंने पढ़ाई है अभी, ठीक है, तो यहां पर आ जाएगी और ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके पाई वाले अगले कार्बन की खोपड़ी पर नाचने लग जाएंगे। बोलो भाई बात ठीक कह रहा हूं क्या मैं? यस। बनाते वक्त हमें क्या करना है, सिग्मा स्केलेटन को नहीं छेड़ना है, सिग्मा स्केलेटन को एज इट इज बनाइए। इसके बाद देखिए बालक, जिनको हमने परेशान नहीं किया उनको एज इट इज बनाइए, इनको हमने परेशान नहीं किया तो इनको एज इट इज बना दिया। यस। अब देखो जिनको परेशान किया बस अब उनके पर बात होगी। अरे एक बात बता रहे बालक, ये जब लोन पेयर यहां दोनों के बीच में आएगा, नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में, तो यहां पर क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड बनाएगा। अरे बनाएगा ना जी। और अगर नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दिया तो उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज नचाना हक बनता है हमारा। दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर अगले कार्बन पर गए, मींस दैट यहां नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या है, वहां पे दो इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं। तो इसका ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, इसको उल्टा कर दीजिए तो ये मिल जाएगा। इसका मतलब ऐसा सिंबल बनाना सर्वसत्य साबित होगा। अगली बात सुनिए, ये नेगेटिव चार्ज अगर मैं यहां बॉन्ड पर ले आऊं कार्बन कार्बन के, तो यहां कार्बन कार्बन पर जो पाई के इलेक्ट्रॉन थे वो दोनों उठ करके कार्बन की इस खोपड़ी पर आ जाएंगे। बोले यहां तक बात ठीक है क्या? यस। पहले हमें क्या करना होता है सर, आपने सिखाया था कि सिग्मा स्केलेटन को छेड़ना नहीं है, तो दुनिया में किसी को छेड़ना नहीं है, लेकिन यहां पर सिग्मा स्केलेटन को छेड़ना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन को छेड़ने का हक मिला हुआ। सुनिएगा, जिस पार्ट को आप टच नहीं करते उसको एज इट इज छाप लीजिए, हूबहू छाप लीजिए। छाप दिया इतना, अच्छा इनको तो हमने परेशान नहीं किया, ये देखिए अब जिनको परेशान किया उनको देख लेते हैं कौन से लोग थे। ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों कार्बन के बीच में आएगा, मतलब ये पाई बॉन्ड यहां बनाएगा और ये पाई के इलेक्ट्रॉन उठकर अगले कार्बन पर आएंगे, मींस नेगेटिव चार्ज यहां आएगा। और भी रेजोनेंस कर सकते हैं, देखिए ये नेगेटिव चार्ज यहां पर आएगा, ये पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां ऑर्थो पोजीशन पर आ जाएंगे। होगा क्या, तो इससे ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो इसका एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप बना ले जाएंगे, इतना भरोसा करता हूं मैं आप पे कि आप बना देंगे। अब ठीक, एक बन जाए, उसके बाद जो नेगेटिव चार्ज है उसको यहां लेकर के आइएगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ जाएंगे। कुल मिला के आपको एक बात समझ में आई कि अगर मैं बेंजीन पर + एम ग्रुप लगाता हूं, अगर मैं बेंजीन पर + एम ग्रुप लगाता हूं तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीजेस। क्या? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीजेस एट, देखो कहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां पर नेगेटिव चार्ज के तौर पर है, तो नेगेटिव चार्ज कहां पर आ रहा है, ऑर्थो पोजीशन पर और पैरा पोजीशन पर, तो लिखोगे ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन। ठीक है जी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां बढ़ रही है ये शब्द आपसे पूछा जाता है और ये आपको आना जरूरी है। इसके दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कृपया आप बना लीजिएगा, इतना अब आप कर ले जाएंगे, क्योंकि ऐसा ही मैंने इसके पहले ओ नेगेटिव वाले में बताया था, मैंने यहां ओ नेगेटिव करके बताया था। अच्छा जी, आइए अब आपके सामने प्रस्तुत करते हैं बेंजीन की खोपड़ी पर लगा हुआ माइनस एम ग्रुप। सर आपको कैसे हक है ये कहने का कि ये माइनस एम है, कैसे पता चलता है? घर से रट के आते हैं? नहीं बालक, यहां देखेंगे एक्स वाई का रिलेशन है, carbon is less electronegative, oxygen is more electronegative. यहां पर इस तरीके का Conjugation कहां पर है? Double bond single bond double bond. तो बेंजीन के अंदर का जो दोनों इलेक्ट्रॉन है वो दोनों इलेक्ट्रॉन निकल उछल कूद करके यहां आएंगे और कार्बन और ऑक्सीजन के पाई इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो उछल करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर आ जाएंगे। शायद इसमें कोई समस्या आपको नहीं हुई होगी, तो इससे हम आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को तुरंत बना देते हैं। देखिए भैया हमें क्या करना है, हमें सिग्मा बॉन्ड के स्केलेटन को नहीं छेड़ना है, सिग्मा बॉन्ड के स्केलेटन को नहीं छेड़ना है। पहले वो बनाया मैंने सिग्मा बॉन्ड वाला, फिर जिन पाई बॉन्ड्स को हमने टच नहीं किया उनको एज इट इज छाप दीजिए। सर छप गया। अच्छा एक बात देखिए, इलेक्ट्रॉन जो है यहां से इस कार्बन को ध्यान से देखिए, इस कार्बन के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो उठकर आगे जा रहे हैं, तो इसका वाला इलेक्ट्रॉन आगे जा रहा है। अरे भैया इस वाले कार्बन का जो इलेक्ट्रॉन है वो तो यहीं आ रहा है ना, तो उसके टच में है, लेकिन ये वाले का इलेक्ट्रॉन तो आगे चला गया। जहां से इलेक्ट्रॉन आगे गया उस पर पॉजिटिव चार्ज बना दीजिए। मेरे साथ बोलिए क्या बनाना है, वहां पर पॉजिटिव चार्ज बनाना है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर कार्बन कार्बन के बीच में आएंगे तो यहां पर पाई बॉन्ड बनेगा। अरे बोलो रे बालक क्या बनेगा? पाई बॉन्ड बनेगा। और ये दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की खोपड़ी पर आएंगे, इसलिए ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज बनेगा। आई होप आपको आनंद आया हो। तो पहले अगर ये बना ले गए, विश्वास मानो कुछ नहीं होता। अब प्लस बन गया, अब रेजोनेंस अंदर कराना है। देखो कैसे, देखो यहां पर एक एटम जहां पर प्लस है, सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड। अब पाई बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो उठकर कहां आएंगे, अगले वाले बॉन्ड पर आ जाएंगे। देख लीजिए अगले वाले बॉन्ड पर आ जाएंगे, यही होगा ना? यस। हमें क्या करना है, हमें पहले सिग्मा स्केलेटन को एज इट इज छाप लेना है। मैं बार बार ये लाइनें इसलिए दोहराता हूं ताकि आपकी खोपड़ियों में बातें बस जाएं। अब देखो जिनको हमने परेशान नहीं किया वो ऐसे ही रहेंगे। देखो इन पर हमने कोई जोर जबरदस्ती नहीं की, इन पर भी नहीं की, तो इनको यहां लगा दीजिए। बोलो रे बालक बात ठीक कह रहा हूं? यस। दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर यहां आएंगे तो देखो जब इलेक्ट्रॉन जाएंगे और इस कार्बन को भी मिलेंगे तो यहां पर न्यूट्रलाइज हो जाएंगे और पाई बॉन्ड बनेगा। पाई इलेक्ट्रॉन के शिफ्ट होने से कार्बन जो प्लस में था वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अब जो ये वाला कार्बन है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ठीक, आगे भी रेजोनेंस कर सकते हैं। जो यहां पर पाई के इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहां पर जो पाई के इलेक्ट्रॉन्स, उन पाई के इलेक्ट्रॉन्स को आप यहां आगे लेकर के आइए तो आपकी बार प्लस यहां बन जाएगा। मतलब कुल मिला के आप एक चीज देखेंगे कि कभी मेटा पोजीशन पर पॉजिटिव नहीं आता, कभी मेटा पोजीशन पर नेगेटिव नहीं आता। मतलब + एम और माइनस एम ग्रुप मेटा पोजीशन पर कोई बातचीत नहीं करते, उन पर कोई चार्जेस नहीं लाते। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, जब भी आप बेंजीन की खोपड़ी पर + एम लगाएंगे तो वो नेगेटिव चार्ज बेंजीन पर लाएंगे और वो negative charge ortho and para position पर होगा, क्योंकि नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है। लेकिन यहां की बात करें तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां पे सबसे कम होगी बताइए?
इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम से कम कहां होगी? क्यों? क्योंकि भैया माइनस एम ग्रुप है तो वो बेंजीन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ शिफ्ट कर रहा है। तो आपने देखा ऑर्थो और पैरा ये दोनों ऐसे पोजीशंस मिले जहां पर पॉजिटिव चार्ज है, और पॉजिटिव चार्ज का मतलब ही होता है इलेक्ट्रॉन की कमी होना इस कंडीशन में कार्बन के केस में। अच्छा जी, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है, कृपया ध्यान दें, उसका जवाब होगा ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर। एक्चुअली माइनस एम ग्रुप का इफेक्ट ऑर्थो और पैरा पर आता है, + एम का भी इफेक्ट ऑर्थो एंड पैरा पर आता है, मेटा पर इन दोनों का कोई इफेक्ट नहीं आता। तो लाइन लिखा है there is no effect at meta position इन दोनों ही सिचुएशन और कंडीशन पर। मतलब अगर माइनस एम और + एम ग्रुप लगे हुए हैं तो वो मेटा पोजीशन पर कभी भी ना तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं ना तो घटाते हैं। अरे सुनना रे बालक, क्या बोला मैंने? मान लो ये कोई ग्रुप है, चाहे ये ग्रुप + एम हो चाहे ये ग्रुप माइनस एम हो, कभी भी यहां जो मेटा पोजीशन है, मेटा पोजीशन कौन होता है? ये थर्ड वाला, वन टू थ्री, इस पोजीशन पर कोई भी इफेक्ट कभी भी नहीं आएगा। ना तो यहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ती है ना तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटती है इन ग्रुप के आने की वजह से। ये बातें आपको पता होंगी तभी आपको आनंद आगे आएगा। आइए जी आगे देखते हैं, अगली बातचीत करनी है, select the position of maximum electron density. थोड़ा सा चाहता हूं आप समझदार बालक बन जाएं तो देख लेते हैं। बेंजीन की खोपड़ी पर OH लगाया और आपको पता है कि ऑक्सीजन पर लोन पेयर होता है, अगर लोन पेयर है तो वो इलेक्ट्रॉन बेंजीन के अंदर डाल देगा भैया जी, मतलब + एम ग्रुप है। और + एम ग्रुप आपको पता है कहां कहां पर इलेक्ट्रॉन बढ़ाते हैं, ऑर्थो पोजीशन पर बढ़ा देते हैं और पैरा पोजीशन पर बढ़ा देते हैं। तो ortho slash para, ortho slash para पर आपको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती हुई नजर आएगी। यहां देखिए ये NO2 भाई साहब, आपको पता है XY का रिलेशन, देखो XY का रिलेशन है, अरे है ना भैया जी, हाँ XY relation means that minus M group है। तो माइनस एम ग्रुप तो ऑर्थो और पैरा पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करते हैं, तो ज्यादा कहां रहेगा? ये तो कुछ नहीं करते, कहां पे? मेटा पोजीशन पर। तो एक्चुअली ज्यादा कहां मिलेगा? मेटा पोजीशन पर। ध्यान दीजिएगा, इनकी वजह से यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी ऐसा नहीं है, एक्चुअली माइनस एम ग्रुप की वजह से ऑर्थो और पैरा की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई, तो ज्यादा कहां पर है वो हमें मेटा मिल गया अपने आप। समझ गए? इन्होंने छेड़छाड़ कहां पर करी? ऑर्थो और पैरा पर। मेटा को तो उन्होंने छुआ भी नहीं, उन्होंने ऑर्थो और पैरा से इलेक्ट्रॉन खींचकर अपनी तरफ ले लिया, लेकिन मेटा के इलेक्ट्रॉन को नहीं खींच सकते। इसलिए हम कहेंगे कि भैया यहां पर मेटा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी, मेटा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। अगला देख लेते हैं भैया, अगली बातचीत और चर्चा का विषय है कि यहाँ नाइट्रोजन और नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर, जैसे ऐसा मिले ये + एम ग्रुप घोषित हो जाएगा, और जैसे ही + एम ग्रुप घोषित होगा ये ऑर्थो और पैरा की कहानी यहाँ पर चलेगी, तो ऑर्थो स्लैश पैरा ये आएगा। I hope आपको आनंद आया हो। अगला देखिएगा, बेंजीन से जुड़ा हुआ है एक डबल बॉन्ड और उस पर लगा हुआ एक ग्रुप। ध्यान रखिएगा, गलती से भी गलती मत करिएगा, ये ग्रुप चाहे कुछ भी हो, यहां लिख दो, मैं हिंदी में लिख देता हूं, ये ग्रुप चाहे कुछ भी हो हमें फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी हो, कुछ भी हो, ये ग्रुप चाहे कुछ भी हो, आप जो है हमेशा यहां पर इस इन इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज को इधर इस तरीके से आगे बढ़ाते हुए देखेंगे, और यहां पर इनको आप जब इस तरीके से बढ़ाएंगे तो आपको ऑर्थो पर मिलेगा, बाद में पैरा पर मिलेगा। तो अगर ऐसा हो कि बेंजीन से जुड़ा हुआ कोई डबल बॉन्ड है तो वो गारंटी है। देन ध्यान से सुन लीजिए, बेंजीन है, अगर मैं डायरेक्ट सिर्फ इतना लगा दूं तब भी ये कैसा होता है, ortho and ortho slash para पर जो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है, पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा होती है, ठीक है जी, चाहे ऐसा रहे। लेकिन अगर मान लो मैं इस पर क्या लगा दूं, aldehyde C double bond OH, हमें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। जी ग्रुप चाहे कुछ भी हो, और हमें लगेगा कि ये इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा तो सारे इलेक्ट्रॉन इधर मूव करेंगे, ऐसा नहीं होता, ठीक है जी। तो हमेशा याद रखिए जी, जी ग्रुप चाहे जो ले लो, चाहे तुम + एम लो चाहे - एम लो, चाहे जो ले लो, ये पूरा ओवरऑल जो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेगा ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर। आइए हाइपर Conjugation पढ़ते हैं, एक नया कॉन्सेप्ट, शब्द देखो कितना खूबसूरत है, हाइपर Conjugation, मतलब Conjugation की जो कंडीशन तुमने पढ़ी है उससे भी बहुत आगे की बात करने वाले हैं हाइपर Conjugation. यहां पर एक्चुअली हम सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को डीलोकलाइज कराते हैं। सर आप तो कह रहे थे कि सिग्मा बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन तो डीलोकलाइज नहीं करता, अरे बालक वो रेजोनेंस में नहीं करता, रेजोनेंस की फिनोमिना में सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन नाचता और घूमता है, लेकिन यहां भी कुछ सिचुएशन है, कुछ कंडीशन है, अगर वो सेटिस्फाई होती है तभी सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को नचाना अलाउड है, और इसको हम हाइपर Conjugation कहते हैं। उसको तो Conjugation कहते थे ना, सिंपल रेजोनेंस कहते थे। अच्छा, डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इस इलेक्ट्रॉन विथ पी ऑर्बिटल, समझाता हूं कहां और कैसे, समझेंगे तभी आनंद आएगा। देखिए कंडीशन होती है कि हमारे पास एक कार्बन होना चाहिए और उस कार्बन पर एक हाइड्रोजन या यहां पर एक ड्यूटीरियम होना चाहिए, ठीक है जी। तो एक हाइड्रोजन होना चाहिए और ये कार्बन जो है sp3 हाइब्रिडाइज्ड होना चाहिए। sp3 हाइब्रिडाइज्ड का मतलब होता है वहां पे चार सिग्मा बॉन्ड होने चाहिए, तो चार सिग्मा बॉन्ड है। अच्छा, और अगला एक सिस्टम बनाते हैं, जो सिस्टम शब्द का मतलब समझेंगे यहाँ पे, वो सिस्टम नहीं जो यूट्यूब पे चल रहा है, यहाँ पर थोड़ा Chemistry का सिस्टम लगाएंगे। यहाँ पर जो कार्बन है, कृपया ध्यान दें, यहाँ पर कार्बन इस पर पॉजिटिव चार्ज कर दें तो ये कैसा होता है, कार्बोकैटायन बन जाएगा। ध्यान दीजिएगा भैया जी, ये देखिए पहला कार्बन कैसा होना चाहिए, sp3 hybridised, उसके बगल वाला कार्बन कैसा होना चाहिए, sp2 hybridised, और वहां पर प्लस चार्ज। अच्छा एक बात बताओ, प्लस चार्ज का मतलब क्या होता है? कितने लोग ने पढ़ा लिखा है और देखा है केमिकल बॉन्डिंग में कि सर अगर ऐसा है यहाँ पे प्लस चार्ज होगा ना तो ये कार्बन sp2 hybridised, अगर कार्बन sp2 hybridised है तो इसका मतलब अभी कार्बन के पास एक पी ऑर्बिटल बचा है, क्योंकि पी ऑर्बिटल कितने होते हैं, तीन, तीन में से दो ही तो हाइब्रिडाइजेशन में गए, इसका मतलब एक पी ऑर्बिटल बचा है। तो यहां पर एक वैकेंट पी ऑर्बिटल, और वैकेंट पी ऑर्बिटल को यहां पर इनमें प्लस लगा करके बताया गया है, ठीक है जी, वैकेंट पी ऑर्बिटल है जिस पर प्लस लगा करके बताया गया है। तो ये कहा जा रहा है कि सिग्मा इलेक्ट्रॉन जो है इस पी ऑर्बिटल के साथ इंटरैक्ट करता है। सर किसका सिग्मा इलेक्ट्रॉन, वो सुनिएगा, कार्बन और हाइड्रोजन का जो ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, कार्बन और हाइड्रोजन में क्या होगा? अरे सिग्मा इलेक्ट्रॉन होंगे कि नहीं होंगे भाई? अरे बोलो रे बालक, होंगे कि नहीं होंगे? तो जो यहां पर ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन है कार्बन और हाइड्रोजन के, ये इलेक्ट्रॉन एक्चुअली इसमें शिफ्ट होना चाहते हैं, इस तरीके से शिफ्ट होना चाहते हैं। हम इंटरेक्शन दिखाते इस तरीके से, बनाते कैसे, आगे बातचीत होगी। फिलहाल इंट्रोडक्टरी पार्ट में इतना समझ में आना बहुत ज्यादा जरूरी है। अच्छा समझ में आया सर, कुछ कुछ तो खोपड़ी खुली। ऐसा ही आप एक बना सकते हैं रेडिकल के लिए। तो देखिए सेम तरीके से छाप लीजिए, क्या करिए, एक कार्बन ऐसा बनाइए जहां पे मिनिमम एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हो, ध्यान से सुनिएगा, मिनिमम एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हो और वो sp3 hybridised हो। अगला कार्बन कैसा होना चाहिए, sp2 hybridised होना चाहिए। अगर sp2 hybridised तो यहां पर वैकेंट पी ऑर्बिटल होना चाहिए, और ये वैकेंट सॉरी ये यहां पर पी ऑर्बिटल होना चाहिए। अगर आप रेडिकल बनाने जा रहे हैं तो रेडिकल का मतलब होता है कार्बन की खोपड़ी पर एक इलेक्ट्रॉन, कार्बन की खोपड़ी पर एक इलेक्ट्रॉन, इसको रेडिकल कहते हैं। या अगर आपको आदत है डॉट बनाने की तो आप डॉट ही बना लीजिए, नहीं तो आपको लगेगा कि ये मास्टर कभी-कभी डॉट बनाता है, कभी-कभी ऐसे बना देता है। इतनी बात ठीक है। तो रेडिकल और इस कार्बोकैटायन में देखने को क्या मिलता है, जो कार्बन हाइड्रोजन के ये बॉन्ड्स होते हैं, ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जो है यहां पे इंटरैक्ट करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन इनके साथ इंटरैक्ट करते हैं। लेकिन यहां पे क्या दो इलेक्ट्रॉन देना पॉसिबल है? इस तरीके से नहीं पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि कार्बन पर एक इलेक्ट्रॉन पहले से है। सुनना ध्यान से, यहां कार्बन पे देखो एक दो तीन, तीन बॉन्ड बन गए, छह इलेक्ट्रॉन, एक ये सात, सात इलेक्ट्रॉन हो गए, और कार्बन मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकता है। इसीलिए आप गलती से भी ये मत बनाइएगा, मैंने जानबूझ के ऐसा बनाया था ताकि आपको समझ में आ पाए। तो यहां से एक इलेक्ट्रॉन को आप आगे बढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा, एक इलेक्ट्रॉन को आप आगे बढ़ाते हैं और एक इलेक्ट्रॉन को हाइड्रोजन के ऊपर कर देते हैं। लिखने के तरीके हैं, पहले आप समझेंगे, धीरे धीरे आदत में डालेंगे, तब आनंद आएगा, ठीक है। फिलहाल इस इंटरेक्शन को हाइपर Conjugation कहते हैं। आइए अगला देखते हैं, delocalisation of sigma electron with pi star, pi star orbital. अब एक शब्द है पाई स्टार, इस पाई स्टार का मतलब उन बच्चों को समझ में आएगा जिन्होंने केमिकल बॉन्डिंग में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी पढ़ी होगी। वहां पर पाई और पाई स्टार की बात होती है।
तो जब कभी भी कहीं पाई बॉन्ड होगा तभी वहां पर पाई स्टार बनने का चांस है। तो बस सिंपल कर देता हूं मैं आपको, कैसे कहना है कि देख भाई एक कार्बन है जो कि sp3 hybridised होना चाहिए, एक कार्बन है जो sp3 hybridised होना चाहिए, और इस कार्बन से कोई भैया क्या लगा होना चाहिए, डबल बॉन्ड लगा होना चाहिए। इस कार्बन से कोई डबल बॉन्ड लगा होना चाहिए। अगर ऐसी सिचुएशन और कंडीशन आती है तो यहां पर हाइपर Conjugation पॉसिबल है। सर कैसे पॉसिबल है? एक्चुअली यहां पर डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर मैं दिखा नहीं पाऊंगा, क्योंकि पाई स्टार मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, आप अगर एमओटी पढ़ोगे तो आपको समझ में आता है, बाकायदे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाना पड़ता है, फिर उसके अंदर इनपुट करते हैं। यहां सिंपली कैसे लिखा जाता है वो समझाता हूं। कार्बन हाइड्रोजन के बीच में जो ये इलेक्ट्रॉन्स है ना, इनमें जो ये इलेक्ट्रॉन्स है, इन इलेक्ट्रॉन्स को हम ऐसे दिखाते हैं। देखो ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आते हैं, देखना ध्यान से, पहले समझो ये कार्बन कैसा sp3 hybridised, ये कार्बन कैसा sp2 hybridised. तो क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है जैसे ऊपर था? यस, तो एकदम बात सही है। ये यहां आएगा, कार्बन कार्बन के बीच में जो इलेक्ट्रॉन होंगे पाई वाले, वो दोनों उठ करके कहां आ जाएंगे, इस कार्बन की खोपड़ी पर आ जाएंगे। ठीक है जी, ये सिंपली रेजोनेंस की तरह लग रहा है, रेजोनेंस की तरह लग रहा है, लेकिन यहां पर बस कार्बन हाइड्रोजन का सिग्मा इलेक्ट्रॉन यूज किया गया है, बस ये बात ख्याल रखना पड़ता है। अच्छा जी, ये बात समझ में आ गई। तो ये इस तरीके का जो रेजोनेंस टाइप का बिहेवियर दिखता है, इसको हम हाइपर Conjugation के नाम से जानते हैं। अब देखिए, जैसे आपने यहां पर यह कार्यक्रम किया, क्या मैं यही कार्यक्रम बेंजीन के साथ नहीं कर सकता? कर सकते हैं सर। देखिए यहां पर क्या होगा, समझना भैया, ये कार्बन कैसा है, sp2 hybridised है, यहां पर डबल बॉन्ड, कार्बन जहां पर एक हाइड्रोजन है और इस कार्बन पर क्या लगा हुआ है, दो यहां पर इस तरीके से लगा दिया। ध्यान सुनिएगा, ये जो कार्बन है ये कार्बन sp3 hybridised है, ये कार्बन कैसा है, sp3 hybridised, ये कार्बन sp2 hybridised है। इसका मतलब सर यहां हाइपर Conjugation पॉसिबल है। तो कार्बन हाइड्रोजन के दो इलेक्ट्रॉन को लीजिए, दोनों को आप यहां लाने की कोशिश करिए, इन दोनों इलेक्ट्रॉन को यहां लाने की कोशिश करिए। कार्बन कार्बन के बीच में जो पाई इलेक्ट्रॉन है वो दोनों इलेक्ट्रॉन उठाइए और अगले कार्बन की खोपड़ी पर ले जाइए। जैसा मैंने यहां बनाया ऐसा ही मैंने यहां बनाया। तो यहां जितने भी टाइप दिख रहे हैं यही हाइपर Conjugation के टाइप हैं। अगर आपको समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो चलिए प्रैक्टिस कराता हूं दोबारा। चलो भैया देखते हैं, पहला तो कार्बोकैटायन ही ले लेते हैं, ये वाला ऐसा ही करना है यहां पर, ठीक है। अभी देखिए जैसा मैंने यहां सिखाया ना, वो जैसे मैं यहाँ डायरेक्ट दिखा रहा हूं उस तरीके से हम यहाँ भी कार्बन कार्बन के बीच में एक्चुअली दोनों इलेक्ट्रॉन लाते हैं, ठीक है। बस ये समझाने के लिए ये लाइनें आपको आनी चाहिए कि delocalisation of sigma electron with p orbital. तो यहाँ पे एक्चुअली इंटरेक्शन ऐसे होता है, है ना, लेकिन दिखाने का तरीका क्या होता है, हम यहाँ दिखाते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं, समझ में आ जाएगा, डरने की जरूरत नहीं है, बहुत आसान होता है एक्चुअली। ये देखिए ये कार्बन कैसा है भैया, जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, ये भैया हमारा कार्बोकैटायन हो गया, कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज कार्बोकैटायन। अच्छा, ये कार्बन sp3 hybridised है, ये कार्बन sp2 hybridised है, बात एकदम सही है। क्या यहां पर हो पाएगा वो कार्यक्रम जो आप वहां कह रहे थे hyper conjugation? Yes, carbon hydrogen के जो ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन कार्बन के बॉन्ड में रिसीव होंगे। देखिएगा डायरेक्ट यहां पर रिसीव कराइए। कराने पर क्या होगा, आपको पता है कि जब इलेक्ट्रॉन्स यहां आते हैं तो कार्बन के प्लस को इलेक्ट्रॉन मिलने का मतलब होता है कि वहां पर क्या हो जाएगा, न्यूट्रल कार्बन होगा। कार्बन कार्बन के बीच में पहले सिग्मा बॉन्ड था, यस सर पहले से था, एक और बॉन्ड बनेगा क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन आने से पाई बॉन्ड बन जाएगा। ये बात तो ठीक है सर। अब ये वाले कार्बन पर दो हाइड्रोजन थे तो वो दोनों हाइड्रोजन आप यहां पर प्रस्तुत कर दीजिए। देखिए इतनी बात समझने में कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन चला गया आगे, तो यहां हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन चले जाने पर क्या होता है, उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आता है, तो यहां पर H plus आ जाएगा। लेकिन ये दोनों हाइड्रोजन पर तो कोई अभी फर्क तो नहीं आया, तो वो अभी यहीं इसी तरीके से लगे रहेंगे। तो देखिए कहा जाता है कि ये इसमें कन्वर्ट किया जा सकता है, और ऐसे ही जब पाई इलेक्ट्रॉन को इधर लेकर के आओगे तो ये इसमें कन्वर्ट किया जा सकता है। तो रेजोनेंस जैसा एक यहां पर साइन बना देना है, बल्कि वही साइन यहां पे बनता है। ठीक है जी, हाँ, इसको ना नो बॉन्ड रेजोनेंस भी कहते हैं। देखो जब भी इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में कोई बॉन्ड नहीं होगा, इसीलिए इसको कभी-कभी नो बॉन्ड रेजोनेंस भी कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, हाइपर Conjugation को नो बॉन्ड रेजोनेंस क्यों कहते हैं, ये शब्द समझ में आना चाहिए, क्योंकि इसका जब हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनता है, वहां कहते थे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, यहां हाइपर कॉन्जुगेटिव जब स्ट्रक्चर बनता है तो कार्बन हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड नहीं आते। अच्छा, ये कितनी बार बनाया जा सकता है? अरे सर, इस कार्बन पर जितने हाइड्रोजन मौजूद होंगे उन्हीं हाइड्रोजन को गिन लीजिए, उतने ही स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं। तो पहले मैंने इससे बनाया, अभी आगे चाहूं तो मैं यहां से बना सकता हूं, यहां से भी बना सकता हूं, यहां से भी बना सकता हूं। ठीक है, समझ रहे हो बात को? तो यहां से बनाओगे तब भी वही काम होगा। ठीक, चलिए यहां से बना के देखते हैं। ये वाला इलेक्ट्रॉन मैं यहां ले आया तो कैसे बनेगा, देखना ध्यान से। जब ये बनाओगे तब ऊपर वाला तो रोकना पड़ेगा ना जी, ऊपर वाला थोड़ी ना कराइएगा। ठीक, इसको बना करके मैंने समझा दिया, अब मैं ये वाला समझा रहा हूं, ध्यान सुनिएगा। ये जब इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो क्या होगा, कार्बन होगा। देखिए सिंगल बॉन्ड कार्बन, पहले क्या करिए, सारे इस तरीके से सिग्मा स्केलेटन बना लीजिए जो डिस्टर्ब नहीं हो रहे हैं। देखो इन पर कोई फर्क नहीं आता, इन पर नहीं आता ना, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन यहां रिसीव होंगे तो पाई बॉन्ड बन जाएगा, ये दोनों यहां गए तो यहां पाई बॉन्ड बन जाएगा, लेकिन यहां पर कोई बॉन्ड नहीं होगा क्योंकि बॉन्ड टूट गया और यहां पर प्लस आएगा। तो ये दोनों भी आपस में क्या है, हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं। ठीक, इसी तरीके से ये वाला बचा है उसको भी बना सकते हो। तो अगर मैं आपसे पूछूं तो इसके कितने हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर और बनाए जा सकते हैं, तो आप कहेंगे यहां पर जितने हाइड्रोजन होंगे और यहां पर जो sp3 hybridisation जहां पर है उस पर प्रेजेंट, उस पर प्रेजेंट जो हाइड्रोजन उनको अल्फा हाइड्रोजन कहते हैं। क्यों अल्फा हाइड्रोजन कहते हैं? क्योंकि ये जो कार्बोकैटायन है, देखना कार्बोकैटायन तो इतने को कहते हैं, कार्बोकैटायन को एक सिस्टम की तरह, एक ग्रुप की तरह ट्रीट करिए।
इस ग्रुप के बगल में जो पहला कार्बन होता है उसको कहते हैं अल्फा कार्बन, उसके बाद दूसरे कार्बन को बीटा, फिर गामा, अल्फा बीटा गामा ऐसे चलता है। तो ये जो है कार्बोकैटायन उसके बगल वाला अल्फा कार्बन है, और इस अल्फा कार्बन पर जितने हाइड्रोजन लगे होंगे उतने इसके और स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हैं। अच्छा जी, और एक तो ये है ही है, इसका मतलब अगर मैं कहूं कि number of number of hyper conjugative structures HS कितने होंगे, नंबर ऑफ अल यहां पर क्या होगा, number of hyper conjugative structures कितने होंगे, तो आप कहेंगे अल्फा प्लस वन, क्योंकि ये वाला तो है ही है, ये भी कंसीडर होगा ना। हाँ, तो ये एक है, इससे बना हुआ ये स्ट्रक्चर, इससे बना हुआ ये स्ट्रक्चर, और जब ये हाइड्रोजन के दोनों इलेक्ट्रॉन इधर जाएंगे तो एक और, है ना जी। तो यहां पर बताइए अल्फा हाइड्रोजन कितने थे? अल्फा हाइड्रोजन कौन होता है भैया? इस कार्बोकैटायन के बगल वाला कार्बन जिस पर कि तीन हाइड्रोजन दिख रहा है जी, यही अल्फा कार्बन है, तो ये तीन अल्फा हाइड्रोजन हो गए, तो तीन रख दीजिए, थ्री प्लस वन, तो टोटल यहां पर चार जो है क्या आ जाएंगे, number of hyper conjugative structures आ जाएंगे। तो इस तरीके से देखने का नजरिया है भैया, ठीक है, इसको प्रैक्टिस करेंगे आगे और आनंद आएगा। अच्छा देखिए, अच्छा हुआ क्या आखिरकार, ये इलेक्ट्रॉन्स आगे क्यों आए भाई, क्यों आए, उसका रीजन क्या है? ये इलेक्ट्रॉन्स आगे इसलिए आ रहे हैं कि यहां पर जो कार्बन है उस पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। तो जो कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है वहां पे क्या है, प्लस को वो कम करने आ रहे हैं, थोड़ा सा वहां पे पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी को कम करना चाहते हैं अपना इलेक्ट्रॉन यहां ला करके। देख लो यहां पे जब वो इलेक्ट्रॉन देते हैं तो ये कार्बन देखो न्यूट्रलाइज हो गया, जब इलेक्ट्रॉन देते हैं तो ये कार्बन न्यूट्रलाइज हो गया। जो यहां डायरेक्टली पॉजिटिव दिख रहा है, कंप्लीट पॉजिटिव दिख रहा है, उसका पेट थोड़ी देर के लिए भर जाता है। देखिए यहां पर न्यूट्रल है और ये वाला यहां पे भी न्यूट्रल है। हाँ, उसका झटका सहने को हाइड्रोजन को मिल रहा है, लेकिन कम से कम कार्बन का पेट तो भरने आ रहा है। कौन? हाइड्रोजन और कार्बन के बीच के वो दोनों इलेक्ट्रॉन। I hope आपको ये बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से हम क्या देखते हैं कि जो कार्बोकैटायन होता है उसके ये पॉजिटिव चार्ज को कम करने की कोशिश करते हैं। और मैं यही एक चीज यहां पर स्पष्ट करना चाहता हूं, अगर किसी एटम पर अगर किसी एटम पर बहुत ज्यादा चार्ज होता है तो वो बहुत रिएक्टिव होता है। किसी पर जितना ज्यादा चार्ज होगा वो उतना ज्यादा रिएक्टिव होगा। शब्द सुनिएगा, वो उतना ज्यादा रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहेगा, क्योंकि उस पर खूब ज्यादा पॉजिटिव चार्ज है तो वो नेगेटिव चार्ज वालों को बहुत जल्दी जल्दी बुलाएगा, भैया आ जाओ मुझसे रिएक्शन कर लो, ठीक है। इसी पे हम कहेंगे कि इसका उल्टा जो है स्टेबिलिटी होती है। क्या आप ये बात मानेंगे? ऑब्वियसली सर, ज्यादा स्टेबल वो होगा जिन पर कम से कम चार्जेस होंगे। तो ध्यान क्या रखना है कि भैया यहां कार्बोकैटायन पर ये हाइपर Conjugation शो करने वाले हाइड्रोजन जो हैं क्या कर रहे हैं, तो आप कहिए इनको स्टेबल कर रहे हैं, क्योंकि वो इनको इलेक्ट्रॉन की सप्लाई कर रहे हैं। जब इलेक्ट्रॉन की सप्लाई कर रहे हैं तो ये प्लस चार्ज कम हो रहा है, प्लस चार्ज कम हो रहा है, कहीं पर चार्ज डेंसिटी कम होती है तो स्टेबिलिटी बढ़ती है। ध्यान दीजिएगा, क्या बोला मैंने, चार्ज डेंसिटी।
चार्ज डेंसिटी अगर कहीं कम होती है तो वो चीज स्टेबल होती है, स्टेबिलिटी वहां पर ज्यादा होती है। तो चार्ज डेंसिटी हमें कम करना, चाहे वो नेगेटिव चार्ज हो चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो, चार्ज चाहे जैसा हो, अगर वो ज्यादा हुआ तो वो ज्यादा रिएक्टिव हो जाएगा, कम स्टेबल होगा। अगर वो बहुत कम हुआ तो बहुत स्टेबल हो जाएगा, वो रिएक्शन करना नहीं चाहेगा। ये बहुत बेसिक बात है, आगे बहुत ज्यादा काम आएगा, ठीक है जी। तो आप कहेंगे कार्बोकैटायन के साथ ये कार्यक्रम हो क्यों रहा है? क्योंकि कार्बोकैटायन को कार्बन हाइड्रोजन के बीच के ये इलेक्ट्रॉन स्टेबल करना चाहते हैं। आइए अगली बातचीत करते हैं। अगली बातचीत है रेडिकल पर। रेडिकल पर आपको अभी बता भी दिया गया है, चलिए देख लेते हैं। कार्बन हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूं तो दो इलेक्ट्रॉन, दो में से एक इलेक्ट्रॉन यहां पर लाइए बॉन्ड में, और ये जो एक इलेक्ट्रॉन है उसको यहां पर लाइए। देखिएगा पाई बॉन्ड कैसे बनेगा, देखना भैया पाई बॉन्ड कैसे बनेगा। थोड़ा सा अजीब दिख रहा होगा ये आपको, मैं कलर थोड़ा चेंज करता हूं, अच्छे से देखना जरूरी है। यहां देखिए भैया, यहां कार्बन और हाइड्रोजन में दो इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन तो हाइड्रोजन ले जाएगा, ठीक है जी, क्योंकि रेडिकल है, रेडिकल में ऐसे ही चलाना होता है, ठीक है। और ये देखिए एक इलेक्ट्रॉन ये वाला बॉन्ड बनाने आएगा, कौन सा बॉन्ड? पाई बॉन्ड, और एक ये वाला इलेक्ट्रॉन ये भी आएगा पाई बॉन्ड बनाने, ठीक है जी। इतनी बात दिख रही है क्या? यस दिख रही है। अब देखिए कैसे बनाएंगे। जो कार्बन है, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ठीक है। कार्बन और कार्बन पहले क्या करिए, जिन पर हमने डिस्टर्बेंस नहीं किया कम से कम वो तो बना लो भाई, वो तो बना लो। ये बना दिया, यस। हाइड्रोजन जो यहां था, कृपया ध्यान से सुनिएगा, हाइड्रोजन जो यहां था उसको आपने एक इलेक्ट्रॉन दिया, तो इसका मतलब ये हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, मतलब हाइड्रोजन एटम के फॉर्म में यहां पे रहता है, ठीक। ये वाला इलेक्ट्रॉन कहां होगा? यहां आएगा पाई बॉन्ड बनाने। तो देखिए ये पाई बॉन्ड कैसे बना पाई बॉन्ड? अरे रेडिकल का एक इलेक्ट्रॉन, यहां बॉन्ड का एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन मिलकर के एक पाई बॉन्ड बना देते हैं। तो रेडिकल के टाइम पर आप इस तरीके से बनाएंगे। ये स्ट्रक्चर कितने बनेंगे? अरे जितने यहां पर अल्फा हाइड्रोजन होंगे। तो सर अल्फा हाइड्रोजन आप कैसे गेस कर लेते हो? ये देखो, ये आप इनको रेडिकल बोलोगे। कार्बन जहां पर एक इलेक्ट्रॉन, इसको रेडिकल, रेडिकल के जस्ट बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन है, और अल्फा कार्बन पर जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन प्रेजेंट होंगे उतने हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर तो तुरंत बन जाएंगे, लेकिन इसको कंसीडर करो तो टोटल चार यहां पर हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनते हुए नजर आएंगे। इसी तरीके से बनाना है, ठीक है। क्या सिर्फ यही एक हाइड्रोजन करेगा? नहीं, ऐसा ही इनके साथ, ऐसा ही इसके साथ आप कर लीजिएगा। आइए एल्कीन पे बात करें। एल्कीन पे सुनिएगा, हमने एल्कीन वाली बात में बताया कि कार्बन हाइड्रोजन को टारगेट करिए। देखो ये कार्बन कैसा, sp3 hybridised, ये कार्बन कैसा, sp2 hybridised. इसका मतलब हम इसको एज ए सिस्टम ट्रीट कर सकते हैं, है ना, जो एज ए सिस्टम ट्रीट कर सकते हैं। तो ये कार्बन कैसा है, ये वाला कार्बन अल्फा कार्बन है, तो अल्फा कार्बन पर कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है। तीनों हाइड्रोजन हाइपर Conjugation करेंगे क्या? यस जनाब करेंगे। क्या करेंगे? हाइपर Conjugation करेंगे। तो सुनिएगा क्या होगा यहां पे, किस तरीके से होगा। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके कार्बन कार्बन के बीच में आएंगे।
दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन कार्बन के बीच में आएंगे और कार्बन और कार्बन के बीच में जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है, क्योंकि वही लूजली बाउंड होते हैं, अच्छा बॉन्ड नहीं होता पाई बॉन्ड सिग्मा के रिस्पेक्ट में, इसलिए पाई बॉन्ड टूट कर कर इस कार्बन की खोपड़ी पर जाकर सवार हो जाता है। तो इस तरीके से देखिए कैसे बनाते हैं। सभी लोग ध्यान देंगे बालक, क्या बोला मैंने, जिन लोगों को छेड़ा नहीं गया कृपया उन लोगों को एज it is बना दीजिए। जिन लोगों को छेड़ा नहीं गया है उन लोगों को एज it is बना दीजिए। इनको छेड़ा नहीं गया था इतने लोगों को, मैंने छाप लिया उनको। अच्छा, यहां दोनों इलेक्ट्रॉन अगर आगे गए तो आपको पता है कि हाइड्रोजन की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहां पर एक पाई बॉन्ड बनेगा। कोनो शक समस्या संदेह तो नहीं है? नहीं है। पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके कार्बन की खोपड़ी पर आ गए तो नेगेटिव चार्ज यहां पर आएगा। बात ठीक है? अरे बोलो रे बालक, इससे ये बन जाएगा। ऐसे ही ये वाला बॉन्ड टूटेगा तब भी बना दोगे, ऐसे ही इससे टूटेगा, मतलब यहां पर भी चार हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे, क्योंकि यहां पर तीन अल्फा हाइड्रोजन है तो उनके थ्रू तीन बन जाएंगे और ये खुद स्ट्रक्चर, तो टोटल चार हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बोले जाएंगे। सेम कहानी बेंजीन को भी सुनानी है ना। आइए बेंजीन में देखते हैं, बेंजीन में करना क्या है, कार्बन हाइड्रोजन के बीच में जो दो इलेक्ट्रॉन है, इन दो इलेक्ट्रॉन्स को आप यहां लेकर के आइए और कार्बन कार्बन के बीच का यहां बेंजीन वाले के अंदर जो पाई इलेक्ट्रॉन है उनको उठा करके यहां रख दीजिए। अच्छा, ऐसा करने की स्थिति में पहले हमें सारे सिग्मा स्केलेटन बनाने हैं और जिन पार्ट को टच नहीं किया, छुआ नहीं, परेशान नहीं किया, उनको एज it is छाप लीजिए। देखिए हमने इस पाई बॉन्ड को नहीं तोड़ा, इस पाई बॉन्ड को नहीं तोड़ा, तो इसको पहले बना लीजिए। निस्संदेह ये बात समझ में आ रही होगी, मल्टीपल कलर मैं इसलिए यूज कर रहा हूं ताकि कोई हल्का सा भी दिमाग लगाए तो समझ में आ जाएगा। देखना बालक, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन आगे चला गया तो हाइड्रोजन यहां तो प्लस के फॉर्म में ऐसा रहेगा। अच्छा, लेकिन ये यहां पर आ जाएगा पाई बॉन्ड का करेक्टर। देखने में लग रहा था कि यहां सिर्फ सिंगल बॉन्ड है, लेकिन रियलिटी ये है कि यहां पर थोड़ा सा पाई बॉन्ड का करेक्टर भी आता है। यहां पर देखने पर लग रहा था कि पूरा का पूरा पाई बॉन्ड है, लेकिन ये देखने में आया कि ये इलेक्ट्रॉन उठ करके आगे आ गए, तो इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। क्या आपको इसके आगे रेजोनेंस की फिनोमिना दिख रही है? क्या इसके आगे आपको रेजोनेंस की फिनोमिना दिख रही है? अगर हाँ, इसका मतलब है आप सही पढ़ रहे थे। सुनिएगा बालक, यहां पर देखिए, यहां कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा और पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके इस वाले कार्बन की खोपड़ी पर नाचने लग जाएंगे। ऐसा होने की स्थिति में हमें पहले सिखाया गया था कि हमें वो काम करना है जहां पर हमने कोई छेड़खानी नहीं करी है। हमने जहां कोई छेड़खानी नहीं करी है, पीछे वाले से देख करके छाप लीजिए, जैसा था वैसा बना लीजिए। देखिए इतने पर कोई छेड़खानी नहीं है, शायद यहां पर भी आ जाए तब छेड़खानी नहीं है। हाँ, इतना तो पहले बना दीजिए। अब देखिए छेड़खानी कहां कर रहे हैं आप, छेड़खानी का मतलब जिसको हम परेशान कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। सुनिएगा, अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में आएगा तो यहाँ पर ये हो जाएगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके कार्बन की खोपड़ी पे यहाँ आ जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। वैसे रियल जिंदगी में छेड़खानी बहुत ही बड़ा घनघोर पाप है, जीवन में कभी गलती से इसके बारे में सोचिएगा मत, ऐसे ऐसे कानून बने हैं कि जीवन बर्बाद हो जाएगा। ठीक है जी, तो एक बात समझिए, ये बन जाएगा। अच्छा, इसके बाद सर मुझे आता है, सर पढ़े लिखे लोग हैं, रेजोनेंस समझ में आता है, नेगेटिव चार्ज को उठा के ये यहाँ बॉन्ड पर लाइए, बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन उठा लीजिए, इसको यहाँ ला करके रख दीजिए। तो इस हिसाब से आप कहेंगे देखो बेंजीन का जो ये कार्बन हाइड्रोजन का बॉन्ड है, जब दोनों इलेक्ट्रॉन बेंजीन के अंदर भेजे गए तो वो कहां कहां रिसीव हुए, ऑर्थो और पैरा, और फिर यहां पे ऑर्थो। इसका मतलब हुआ कि बेंजीन की खोपड़ी पर अगर कोई कार, कार्बन लगा है, ध्यान सुनिएगा, बेंजीन की खोपड़ी पर अगर कोई कार्बन लगा है और उस कार्बन पर एक भी हाइड्रोजन, बाकी मान लो कोई और सब्स्टिट्यूशन हो, चलिए मान लेता हूं मैं यहां पर ब्रोमीन है और यहां पर मैं मान लेता हूं क्लोरीन है, इस तरीके से है, ब्रोमीन एंड क्लोरीन है। चलो ब्रोमीन क्लोरीन को छोड़ सी एस थ्री कर देते हैं, जहां एकदम तोड़ने का चांस ही खत्म हो जाएगा, इसको सी एस थ्री कर देते हैं क्योंकि कार्बन कार्बन बॉन्ड इजली से कभी नहीं टूटते। ठीक है, तो देखिएगा ये है, तो कार्बन हाइड्रोजन का अगर एक भी बॉन्ड मौजूद है तो बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां पर आएंगे, और जब जब ये इलेक्ट्रॉन एंट्री करेंगे तब तब आपको ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा मिलेगी। इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा कहां मिलेगी, ऑर्थो स्लैश पैरा पोजीशन पर मिलेगी। अरे बोलो रे बालक, एकदम सर्वसत्य सही साबित हुआ क्या? हाँ सर एकदम समझ में आया है। अगली बात देखते हैं, चलिए ये पढ़िए क्या लिखा है। लिखा है find number of alpha hydrogen present in following molecule for hyper conjugation. चलिए बताइएगा पहले स्ट्रक्चर में यहां पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, यही हमारा सिस्टम है, यही एल्कीन। अब देखिए इस एल्कीन के बगल में जो ये कार्बन है, दिस इज अल्फा कार्बन, इससे जुड़ा हुआ ये अल्फा कार्बन। तो यहां पर total alpha carbon, alpha hydrogen कितने हुए? अल्फा कार्बन दो हुए, हाइड्रोजन कितने हुए? अल्फा हाइड्रोजन यहां पर जो देखने को मिलते हैं वो छह अल्फा हाइड्रोजन है। अगर छह अल्फा हाइड्रोजन है तो हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स कितने होंगे? अल्फा प्लस वन मतलब सिक्स प्लस वन सेवन होंगे। तो यहां टोटल सात यहां पर आपको हाइपर Conjugation मिल जाए, मतलब हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स मिल जाएंगे। लेकिन क्वेश्चन सिर्फ शायद हाइड्रोजन को ही बताना था तो छह हो जाएगा। अगला देखते हैं, यहां की अगर मैं बात करूं तो देखो ये अल्फा कार्बन, अल्फा मतलब कुछ नहीं होता यार, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के जस्ट बगल वाला कार्बन, बस नाम है ये तो, है ना। टोटल अल्फा कार्बन कितने होंगे, सॉरी अल्फा हाइड्रोजन कितने होंगे, तो तीन तीन छह तीन नौ बारह हो गए भैया जी, बारह अल्फा हाइड्रोजन यहां पर प्रेजेंट है। अगर कोई तुमसे पूछे हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर्स इसके कितने होंगे तो कहना ट्वेल्व प्लस वन, क्योंकि ये स्ट्रक्चर भी गिना जाता है तो इसलिए टोटल थर्टीन होंगे। ऐसा थोड़ी ना यार, इसी से तो बाकियों को बनाया है, जिसको बनाया है उसको तो ध्यान में रखना पड़ेगा ना जी। हाँ, इतनी बात समझ में आई। अब एक बात पूछी जाती है, that is stability of alkene. ये भी एल्कीन है और ये भी एल्कीन है। प्रश्न ये है कि ज्यादा स्टेबल ये है, ज्यादा स्टेबल ये है। स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन का मतलब क्या होता है, सुनिएगा ध्यान से। स्टेबिलिटी शब्द का मतलब होता है जो लेस रिएक्टिव हो।
स्टेबिलिटी का मतलब होता है जो लेस रिएक्टिव हो, क्योंकि अगर वो रिएक्शन ज्यादा करने लग गया इसका मतलब तो भैया वो स्टेबल ही नहीं रहा, क्योंकि वो तो रिएक्शन कर रहा है, वो तो धड़ाधड़ एक दूसरे से मेल मिलाप गठबंधन कर रहा है, है ना जी। तो लेस रिएक्टिव देखना है कौन सा एल्कीन होगा, तो ज्यादा स्टेबल बोला जाए या लेस रिएक्टिव बोला जाए, वो कहां मिलेगा, जहां पर ज्यादा नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन होंगे। नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जहां पर ज्यादा होंगे, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन वहां पर ज्यादा होगी, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन वहां पर ज्यादा होगी। समझा देता हूं क्यों और कैसे, देखना यहां पर क्या होगा, ये तीन हाइड्रोजन, ये तीन हाइड्रोजन, ये तीन, ये तीन, मतलब ये बारह हाइड्रोजन बार बार इस कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन को तोड़ते रहेंगे। क्या करेंगे, तोड़ते रहेंगे। भैया जब तुम बनाते हो तो आपको पता है कि ये यहां आता है और ये जो कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड है उसका पाई इलेक्ट्रॉन टूटकर यहां आता है, ऐसा होता है। तो जब एक बार करते हो तो ये पाई बॉन्ड टूटता है, और ये कितनी बार टूटेगा, बारह बार टूटेगा। इसका मतलब यहां पर पाई बॉन्ड बहुत टाइम तक टिकेगा नहीं, बार बार टूटता रहेगा, टूटता रहेगा। बात समझ में आ गई है? हाँ, तो इसका मतलब ये एल्कीन के फॉर्म में सही से रहे ही नहीं, समझ गए ना जी? हाँ, तो इसलिए ये भाई साहब एल्कीन जो होता है वो रिएक्टिव होता है, तो जब वो एल्कीन के फॉर्म में ज्यादा टाइम तक नहीं रह पाए, इसका मतलब अब वो ज्यादा रिएक्टिव नहीं रहेगा। सिंपली बोल देता हूं, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन वहीं ज्यादा होगा जहां पर नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे। ये क्या करते हैं, स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं, जितने भी अल्फा हाइड्रोजन होंगे, जितना ज्यादा हाइपर Conjugation कहीं पर होगा। तो कोई इन दोनों में पूछे ज्यादा स्टेबल कौन है, तो शायद अब आप बता ले जाएंगे कि second one is more stable than first one, second one is more stable than first one. I hope आपको यहां पे आनंद की अनुभूति हुई हो। अगला लाइन पढ़िएगा भैया, बहुत इंपॉर्टेंट line. Hyper conjugation generate double bond character in single bond and single bond character in double bond. जैसा कि रेजोनेंस में पढ़ाया था, सेम कहानी यहां पर भी होती है। देखिए, ये देखिएगा ध्यान से, अगर मैं कहूं कि ये जो कार्बन कार्बन की लेंथ है, ध्यान सुनिएगा, ये ऐसे नहीं समझ में आएगा, अभी लेंथ से कंपेयर कराऊंगा तब मजा आता है। ये मान लो कार्बन कार्बन की लेंथ L1 है, ये वाली कार्बन कार्बन की लेंथ L1 है, और मैं कहूं ये बताइए ये जो कार्बन कार्बन की लेंथ है, अगर मैं कहूं ये L2 है, ये वाली लेंथ कार्बन कार्बन की L1 है और ये वाली L2 है, तो बताइए L1 बड़ा या L2? Sir हम कैसे बताएंगे, हम कैसे बताएंगे? अरे बालक यहां पर देखो, क्या यहां पर, क्या यहां पर हाइपर Conjugation लग रहा है? चलिए चेक करते हैं। ये देखो, ये बेंजीन है, ये भैया बेंजीन है, पहचानने में कोई गलती तो नहीं हुई? सर नहीं हुई। बेंजीन, बेंजीन के जस्ट बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन, अच्छा बेंजीन से जस्ट बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन, ये कार्बन भी sp3 hybridised है, ये कार्बन भी sp3 hybridised है, और बेंजीन में तो sp2 है ही है। अच्छा जी, एक बात समझना रे बालक, यहां पर तो आप जो है तीनों अल्फा हाइड्रोजन को यूज करके पाई बॉन्ड यहां पर ला सकते हैं, यहां पर तो आप पाई बॉन्ड ला सकते हैं इस तरीके से। देखिएगा, देखिएगा बालक, यहां पर इस तरीके से जैसा है पहले वैसा बना देता हूं, देखना ऐसा होगा। फिर देखिए इनको और इनको डिस्टर्ब नहीं किया, पाई के जो दो इलेक्ट्रॉन होंगे वो उठ करके यहां आ जाएंगे, तो नेगेटिव चार्ज यहां आएगा। इसका मतलब हुआ ये इसमें और ये इसमें कन्वर्ट होता रहेगा। लेकिन क्या ऐसा कोई स्ट्रक्चर यहां बन सकता है? अरे नहीं बन सकता, इस अल्फा कार्बन पर कोई हाइड्रोजन ही नहीं है। If there is no alpha hydrogen, क्या भैया जी हाइपर Conjugation पॉसिबल है? तो कोनो हाइपर Conjugation नहीं है। अगर हाइपर Conjugation नहीं है तो ये सिर्फ सिंगल बॉन्ड रहेगा, इसके अंदर सिर्फ सिंगल बॉन्ड करेक्टर रहेगा। क्या? Only only single bond character. इनके अंदर सिर्फ सिंगल बॉन्ड का करेक्टर रहेगा, क्योंकि यहां पर पाई बॉन्ड बन ही नहीं सकता, यहां कभी डबल बॉन्ड बन ही नहीं सकता। डबल बॉन्ड बनेगा कहां पे? जहां हाइड्रोजन होगा। लेकिन यहां वाले में आप क्या देखते हो कि पहले तो सिंगल दिख रहा था, लेकिन अब आप यहां पे डबल बॉन्ड करेक्टर देख रहे हैं इन सिंगल बॉन्ड। पहले था सिंगल बॉन्ड, सुनिएगा नहीं तो कईयों की खोपड़ी में बात ही नहीं जाती। ये देखो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड का करेक्टर डालने वाला कौन है? ये हाइपर Conjugation के तीन अल्फा हाइड्रोजन। इसलिए यहां पर क्या होगा, कुछ टाइम के लिए यहां पर डबल बॉन्ड रहेंगे। अगर डबल बॉन्ड रहेगा तो डबल बॉन्ड तो साइज में छोटा होता है, लेकिन ये single bond double double sorry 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 single bond जो होगा वो साइज में बड़ा होगा, लेकिन ये भाई साहब छोटे होंगे। इस हिसाब से L1 और L2 को कंपेयर करें तो L1 और L2 में L2 is greater than L1 होगा, है ना। तो जहां कहीं भी सिंगल बॉन्ड करेक्टर होगा वो साइज में बड़ा होगा, जहां कहीं पे डबल बॉन्ड करेक्टर होगा वो साइज में छोटा होगा, क्योंकि डबल बॉन्ड साइज में छोटे होते हैं। I hope आपको आनंद आया हो, है ना। आइए अगली चीज क्या पढ़नी है, Order Of Effectiveness. अब हमें ये जानना है कि हमने तीन चीजें सीख ली हैं। हमने सीखा रेजोनेंस, हमने सीखा सीख लिया रेजोनेंस, हमने फिर सीखा हाइपर Conjugation, फिर हमने सीखा भैया Inductive Effect. प्रश्न ये है इन तीनों में ज्यादा इफेक्टिव कौन है, रटना नहीं समझना होता है। कैसे वो देखते हैं। देखना भैया यहां पे कार्बन है, सारे कार्बन भूखे पड़े। क्यों? सारे कार्बन जो हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हैं, यहां पे सब पे छह इलेक्ट्रॉन है, होने कितने चाहिए आठ, लेकिन कार्बन की खोपड़ियों पर पॉजिटिव चार्ज आते ही क्या हो जाते हैं, वो भूखे हो जाते हैं छह इलेक्ट्रॉन होने की वजह से। अब इनकी भूख मिटानी है तो देखना भूख ज्यादा कौन मिटाता है, जो ज्यादा भूख मिटाएगा, जो ज्यादा दानी होगा, वही तो इफेक्टिवनेस ज्यादा रखता है, वो ज्यादा इफेक्टिव होगा, वही ज्यादा पावरफुल माना जाएगा। यस जनाब। तो देखते हैं यहां पर रेजोनेंस की फिनोमिना में तो हम पाई बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन को उठाते हैं और उठा करके आगे दे देते हैं। ऐसा करने पर हम एक क्या बना रहे होते हैं, Resonating Structure बनाते हैं। अरे बोलो रे बालक, यहां पर इस तरीके से आएगा और यहां पर प्लस आएगा, ठीक है जी, यस। लेकिन हाइपर Conjugation में हम क्या करेंगे, ये देखो ये हमारा सिस्टम है, सिस्टम पहचानिए, कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन के जस्ट बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन, इस अल्फा कार्बन पर दो हाइड्रोजन। सर आपको कैसे पता? अरे दो ही बॉन्ड बने हैं तो बाकी क्या होंगे, हाइड्रोजन होंगे।
ठीक है जी। तो यहां पर क्या होगा, हाइपर Conjugation की फिनोमिना होगी। कैसे होगी वो देख लीजिए। यहां पर जो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां सिग्मा बॉन्ड के थ्रू डोनेट होंगे, मतलब सिग्मा बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन आगे इस तरीके से हाइपर Conjugation करेंगे। अगर इस तरीके से हाइपर Conjugation करेंगे तो यहां पर डबल बॉन्ड करेक्टर आएगा। देखो यहां पर डबल बॉन्ड करेक्टर आएगा, यहां पर एक हाइड्रोजन, ये जो H plus है वो H plus यहां ऐसे प्लस के फॉर्म में रहेगा, और एक H यहां पर बना लीजिए। हालांकि ये ऊपर बनाने में ही अच्छा लगता, ऊपर बना दे रहा हूं ना, अरे इतनी बुद्धि तो है कि समझ जाओगे कि कहां से बनाया, क्यों बनाया। हम्म, अब देखने में ठीक लग रहा है ना जी, यस। यहां पे ये वाला देखो, ये कार्बन और हाइड्रोजन का जो सिग्मा बॉन्ड उनका इलेक्ट्रॉन आगे चला गया, तो यहां पर देखो कोई बॉन्ड नहीं इनके बीच में, तो यहां H plus है, लेकिन ये वाला बॉन्ड मैंने इधर बना दिया, that's it. तो अच्छा जी, ये हाइपर Conjugation के थ्रू सपोर्ट किया। लेकिन इंडक्टिव में तो सिर्फ सिग्मा इलेक्ट्रॉन ढकेले जाते हैं, सिर्फ ढकेल करके सपोर्ट मिलता। आप बताइए कि कौन ऐसा जो ज्यादा डोनेशन करे? सर ये तो सबसे घटिया तो यही लग रहा है, क्योंकि यहां तो सिर्फ पुश हो रहा है, यहां पे क्या हो रहा है, ढकेला जा रहा है, इलेक्ट्रॉन को ढकेल करके सिग्मा के थ्रू इनके पास पहुंचाया जा रहा है, तो थोड़ा मोड़ा सपोर्ट यहां पर मिलेगा। और यहां पर अगर इलेक्ट्रॉन का थोड़ा सपोर्ट मिलेगा, यहां पर प्लस आई इफेक्ट लगेगा, तो यहां जो कार्बन है वहां पे चार्ज डेंसिटी थोड़ी सी घटेगी। क्या चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी थोड़ी सी घटेगी। सुनिएगा, चार्ज डेंसिटी क्यों घटी? क्योंकि यहां से इलेक्ट्रॉन का हल्का हल्का सपोर्ट गया, तो इस कार्बन को जिस पर कि खूब पॉजिटिव चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रॉन मिलने से क्या होता है, न्यूट्रलाइज होता है, तो इसका मतलब प्लस चार्ज कम होगा। तो वही लिखा है कि charge density, positive charge density on this carbon क्या हो रहा है, कम हो रहा है। पॉजिटिव चार्ज की जो डेंसिटी है वो कम हो रही है, इसलिए ये स्टेबल हो रहा है, स्टेबल हो रहा है। लेकिन प्रश्न है सबसे ज्यादा स्टेबल कहां होगा वो देखिएगा। आप कहेंगे सर यहां पे क्यों? क्योंकि पाई इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से उखड़ करके, मतलब दिल का कितना बड़ा आदमी है, पाई इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से उखड़ करके यहां पर आकर के पाई बॉन्ड बनाता है। और इस कार्बन को देखिए अब ये न्यूट्रल हो गया, इस वाले में देखिए अब ये न्यूट्रल हो गया, पहले वो चार्ज दिखता था, अब वो न्यूट्रल हो गया। मतलब ये जो डोनेशन करने वाला ना, उसने यह पॉजिटिव अपने ऊपर ले लिया, इसका मतलब दिल खोल के समर्थन किया, इसका मतलब भैया जी रेजोनेंस वाला सबसे ऊपर आएगा। इसके बाद हाइपर Conjugation हमने बीच में क्यों डाला पता है? क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का सिग्मा बॉन्ड टूट रहा है, और सिग्मा बॉन्ड का तोड़ना कठिन काम है क्योंकि वो मजबूत बॉन्ड है। अरे भैया ये पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड इजिली टूटकर आगे चले जाएंगे, लेकिन ये इजिली नहीं टूटते, तो ये धीरे धीरे सपोर्ट करेंगे, ये एकदम दिल खोल कर सपोर्ट करेंगे। यहां पर तो इलेक्ट्रॉन का धीरे धीरे सिर्फ समर्थन चल रहा था, अगर समर्थन धीरे धीरे चलेगा तो यहां चार्ज डेंसिटी क्या होगी, थोड़ी सी कम होगी। लेकिन यहां पर चार्ज की डेंसिटी देखो करीब करीब न्यूट्रल ही कर दिया इनको, अप्रोक्सीमेट न्यूट्रल कर दिया। तो न्यूट्रल के बजाय हम यहां पर लिख देते हैं कि यहां पर जो पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी है, जो पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी है वो बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। यहां पर देखेंगे पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी क्या होगी, वो भी चार्ज की डेंसिटी थोड़ी कम होगी। यहां पर थोड़ा कम, यहां बहुत कम, यहां पर तो एकदम ही कम। तो जहां पे चार्ज डेंसिटी सबसे कम होती है वही ज्यादा स्टेबल होता है, स्टेबिलिटी वहीं पर ज्यादा होती। अब जिस फैक्टर की वजह से ये ज्यादा स्टेबल हुए हैं वो फैक्टर बॉस माना जाएगा। तो कहीं भी रेजोनेंस मिले, कहीं भी + एम मिले, या अभी तो + एम की बात हो रही है, कभी आगे - एम मिले, तो ये इनको आप बॉस समझेंगे with respect to hyper conjugation के, और plus I and minus I के। कभी मान लीजिए टक्कर आ जाए माइनस आई और माइनस एम में, तो कौन जीतेगा? माइनस एम जीतेगा। + एम और प्लस आई में तो + एम जीतेगा। बस इतनी सी बात बतानी थी। इस तरीके से हमें समझ में आ जाता है कि भैया जी अगर हम लिखें ऑर्डर के हिसाब से तो मेसोमेरिक या रेजोनेंस को आगे लिखिए, फिर हाइपर Conjugation और इसके बाद Inductive Effect. अब ये बात शायद आपकी खोपड़ियों तक गई हो, रटना ना पड़ा हो, ऐसा मैं मानकर चल रहा हूं। आइए क्वेश्चन करते हैं, electron density in benzene ring. हमें ये देखना है कि कहां पर इलेक्ट्रॉन जो है बेंजीन रिंग के अंदर ज्यादा होंगे। वैसे आप ये बात पढ़ चुके हैं, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म में देख लेते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा देते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक बेंजीन है, मेरे पास एक बेंजीन है और इस बेंजीन पर मैंने इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा दिए हैं। कृपया ध्यान से सुनेंगे, हमने इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा दिए हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करेंगे? बेंजीन को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देंगे, बेंजीन को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देंगे। जब ये बेंजीन को इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट देंगे तो इस पर इस बेंजीन के अंदर क्या होगा? इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ेगी। क्या होगा? इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ेगी। लेकिन अगर मैं एक ऐसी सिचुएशन ले लूं जहां पर मैं ले रहा हूं भैया बेंजीन, बेंजीन से किसी ऐसे को लगा दिया जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, जो इलेक्ट्रॉन खुद खून चूसने का काम करता है। देख रहे हो भैया, अरे हे बालक क्या बोला मैंने, कोई ऐसा लग गया जो इलेक्ट्रॉन खींचता हो। अब जो इलेक्ट्रॉन खींचता हो अपनी तरफ, वो इस बेंजीन के अंदर, वो इस बेंजीन के अंदर क्या इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहने देगा? वो कहेगा भैया हम खुद उठा ले जाएंगे। तो इस तरीके से बेंजीन में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। तब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग लगा तो, तो सिंपल बात है ना सर, इतना काहे जोर दे रहे हैं। अच्छा सुनिएगा, जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है वो कौन कौन से हो सकते हैं? या तो + एम हो सकता है, या तो प्लस हाइपर Conjugation मतलब हाइपर Conjugation हो सकता है, या तो आयोडीन, सॉरी आयोडीन बोल दिया, <laughs> Inductive Effect हो सकता है, है ना। बहुत लंबा टाइम पढ़ाते पढ़ाते एक साथ में यही होता है, ठीक है। मेसोमेरिक इफेक्ट, हाइपर Conjugation और Inductive Effect अगर पॉजिटिव हो तो वो इलेक्ट्रॉन डालते हैं इस हमारे बेंजीन में, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है। लेकिन हे बालक अगर माइनस एम और माइनस आई ग्रुप लगे हों, negative mesomeric and negative inductive लगा हो, तो इलेक्ट्रॉन खींच कर ले जाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम करते हैं। कंपैरिजन करा देता हूं, वैसे तुम जानते हो, तुम्हें पढ़ाया है मैंने, अरे मैंने ही तो बताया था नालायक प्राणियों, क्या बताया था मैंने कि बेंजीन से जुड़ा हुआ अगर एल्डिहाइड है तो एक्स वाई रिलेशन सेटिस्फाई कर रहा है, ये + एम ग्रुप है, है ना। ये क्या है, + एम ग्रुप है। सर आप गलत क्यों पढ़ा रहे हैं, ये तो मुझे माइनस एम लगता था। वेरी गुड, अगर आप ये अपने आप से समझ पा रहे हैं मेरे बिना बताए तो इसका मतलब आप समझदार बालक हैं। यहां पर ये माइनस एम ग्रुप है, है ना जी, X Y relation minus M में था, ठीक है। इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ऊपर की तरफ खींचते हैं। इतनी बात तो समझ में आती होगी, यस। एक बात और देखो, ये जो कार्बन है इस कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा है, और आपको मैंने बताया था जब कार्बन से ऑक्सीजन मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़ा हो तो सिग्मा के थ्रू इलेक्ट्रॉन खींचेगा, और अगर ये सिग्मा के थ्रू खींचेंगे तो ये कार्बन भी इनसे सिग्मा के थ्रू खींचेगा। तो ओवरऑल ये जो ग्रुप है वो माइनस आई ग्रुप भी होता है। तो माइनस एम माइनस आई दोनों एल्डिहाइड, मतलब एल्डिहाइड ये दोनों इफेक्ट शो करता है, इसकी वजह से बेंजीन से इलेक्ट्रॉन निकल करके ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब बेंजीन के अंदर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अब कम होगी। लेकिन अब आते हैं ब्रोमीन पे। ब्रोमीन में हमें देखने को मिलता है इफेक्टिवली ब्रोमीन का जो माइनस आई पावर है वो उसके + एम से ज्यादा होता है। ये याद रखना पड़ता है आपको, क्या करना पड़ता है, याद करना पड़ता है कि माइनस आई पावर जो है इसके + एम से ज्यादा होता है। सर मुझे तो + एम नहीं समझ में आ रहा है। अरे माइनस आई समझ में आ रहा है कि ये सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को खींचते हैं क्योंकि ब्रोमीन क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। अच्छा अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट तो माइनस आई, लेकिन एक बात समझो ब्रोमीन के ऊपर तो लोन पेयर भी तो होते हैं, तो लोन पेयर अगर किसी के पास है तो वो डोनेट भी करता है। सर आप पीछे तो ये कह रहे थे कि मेसोमेरिक वाला ज्यादा इंपैक्टफुल होता है, लेकिन यहां के केस में ऐसा नहीं होता। ये बात आपको ख्याल रखनी पड़ती है। मैं बहुत ही जबरदस्ती ये लाइन आपकी खोपड़ी में डालना चाहता हूं। सिंपल बात है, ये बात आपको खोपड़ी में डालनी पड़ेगी कि इसका माइनस आई पावर जो है उसके + एम से ज्यादा होता है, तो ओवरऑल जो इफेक्ट आता है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन खींचने का ही आता है। लेकिन यहां पर देखिए दो इफेक्ट है, माइनस एम से भी, माइनस एम से पाई इलेक्ट्रॉन खींचा जा रहा है, माइनस आई से सिग्मा खींचा जा रहा है, मतलब सब कुछ इस बेंजीन को एकदम खून चूस ले रहे हो भैया तुम, इसका पाई भी खींच रहे हो, इसका सिग्मा भी खींच रहे हो, तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऊपर जाएगी। बेंजीन तो भैया जितना है उतना है इसमें। लेकिन यहां पर देखिए सी एच थ्री के पास कितना है, तीन अल्फा हाइड्रोजन है, और तीन अल्फा हाइड्रोजन से वो इलेक्ट्रॉन का डोनेशन करता है, इलेक्ट्रॉन का डोनेशन करता है। तो इसका मतलब यहां पर हाइपर Conjugation है। और सी एच थ्री कैसा रहता है भैया, C H three plus I group की तरह भी है, प्लस आई ग्रुप की तरह। तो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ाएगा, तो इसका मतलब पाई इलेक्ट्रॉन भी यहां पर आएंगे अंदर, और क्या साथ साथ आएंगे, सिग्मा वाले भी आते रहेंगे। तो इस तरीके से ये दो इफेक्ट यहां पर लगता है। लेकिन OH में देखो, OH में क्या है, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर, ये लोन पेयर डोनेट होता है, तो इसके पास + एम ग्रुप भी है। लेकिन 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 इंडक्टिव में देखो, इस कार्बन से लगा हुआ कौन है, ऑक्सीजन। कार्बन और ऑक्सीजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन सिग्मा के थ्रू खींचेगा। तो देखो माइनस एम और minus I, sorry plus M और माइनस आई दो इफेक्ट होते हैं। लेकिन लेकिन जैसा कि हमने आज तक पढ़ा है कि जो मेसोमेरिक है वही इंपैक्टफुल है, तो इसलिए कौन सा यहां पे कंसीडर होगा, + एम। यहां पे देखो कौन कंसीडर होगा, माइनस आई। क्यों? क्योंकि माइनस आई का इंपैक्ट ज्यादा होता है + एम से। बात समझाई जा चुकी है, I hope आपको समझ में आ गया हो। तो इस हिसाब से आपको समझ में आ रहा है कि ये तो इलेक्ट्रॉन इसके अंदर डाल रहे हैं भैया, इसके अंदर ये इलेक्ट्रॉन भेज रहे हैं इनके अंदर। ये भाई साहब ओवरऑल, ओवरऑल क्या है, माइनस आई बहुत कमजोर है, + एम बहुत ज्यादा है, ओवरऑल ये अंदर इलेक्ट्रॉन डाल रहे हैं। तो देखिए यहां बेंजीन को इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, यहां भी मिल रहा है, लेकिन यहां पे निकाला जा रहा है। तो शायद आपको समझ में आया हो, ये ऑर्डर आएगा, ये ऑर्डर आएगा ना भैया। अरे बालक, यहां + एम है और वही इंपैक्टफुल है, तो माइनस आई को छोड़ सकते हो अभी तुम, क्योंकि जो इंपैक्टफुल है उसी को पकड़ना है। तो ठीक है, इलेक्ट्रॉन इसके अंदर ज्यादा जाएगा। हाइपर Conjugation तो पीछे रहता ना, + एम के पीछे रहता, ऑर्डर ऑफ इफेक्टिवनेस में हमने पढ़ा था, तो इसलिए ये ऑर्डर देखने को मिलता है। इस बेंजीन के रिस्पेक्ट में इस वाले बेंजीन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, इस बेंजीन के रिस्पेक्ट में यहाँ ज्यादा इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी, क्योंकि + एम से ज्यादा डोनेशन हो रहा होगा। लेकिन यहाँ माइनस आई से इस वाले बेंजीन में जितना इलेक्ट्रॉन होगा उससे थोड़ा कम इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इस बेंजीन में होगी, क्योंकि थोड़ा सा इन्होंने खींच लिया है। यहां पर तो एकदम खून चूस लिया, इसका सिग्मा और पाई सब निकाल के ले गए, तो यहां पर इस वाले बेंजीन में सबसे कम इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी। इतना ही समझना होता है, कॉन्सेप्ट इतने ही होते हैं। आइए अब अगली बातचीत है बॉन्ड लेंथ पर। देखिए भैया यहां पर समझ लीजिए, यहां पर क्या होगा, कार्बन, वैसे तो यहां पर सी एच थ्री लिख सकते हैं, सी एच थ्री लिख सकते हैं, सी एच थ्री लिख सकते हैं, है ना। जहां पे कुछ नहीं होता वहां पे इस तरीके से भैया जी सी एच थ्री लिख दीजिए, है ना, C H three, C H three. अब आप बताइए, पीछे मैंने कुछ ऐसा बात पढ़ाया आपको, बताइए बताइए बताइए। यहां पर देखिए, यहां पर कितने अल्फा हाइड्रोजन है सर? देखिए तीन, ये तीन अल्फा, अल्फा कार्बन दो, और दोनों पर कितने हैं, तीन तीन, इसका मतलब टोटल यहां पर सिक्स अल्फा हाइड्रोजन हैं। यहां पे सिक्स अल्फा हाइड्रोजन हैं, और यहां की बात करें तो यहां नाइन अल्फा हाइड्रोजन हैं। अरे भैया हमको जोड़ना भी नहीं आया, हाँ बारह अल्फा हाइड्रोजन है। अब एक बात बताइए, जहां ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स होंगे वहां उतनी बार हाइपर Conjugation होगा, और वहां इतनी बार हाइपर Conjugation होगा कि ये देखना, अब एक हाइपर Conjugation करके दिखा देता हूं तभी समझ में आएगा। देखो सी एच टू कर देता हूं, एक हाइड्रोजन यहां, देखना ध्यान से सब लोग, सब लोग ध्यान देना। यहां की जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, वो इलेक्ट्रॉन्स उठ करके कहां आते हैं, ये यहां आते हैं। अच्छा, फिर पाई का जो इलेक्ट्रॉन होता है वो दोनों उठ करके इस कार्बन पर आते हैं। तो इसका मतलब जितनी बार हाइपर Conjugation होता रहेगा उतनी बार ये पाई बॉन्ड टूटता रहेगा। इसका मतलब डबल बॉन्ड के अंदर उतनी बार सिंगल बॉन्ड करेक्टर आएगा। तो यहां पर डबल बॉन्ड के अंदर 12 बार सिंगल बॉन्ड करेक्टर आएगा। सिंगल बॉन्ड करेक्टर का मतलब है बॉन्ड लेंथ का बड़ा हो जाना। लेकिन यहां पर केवल 6 बार इस कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन में सिंगल बॉन्ड करेक्टर इंसर्ट होगा, इसलिए बॉन्ड लेंथ के लिहाज से बड़ा कौन है जी? ये बड़ा, ये वाली बॉन्ड लेंथ बड़ी आती, कार्बन कार्बन की ये बॉन्ड लेंथ बड़ी आएगी, कार्बन कार्बन की ये बॉन्ड लेंथ छोटी आएगी। रीजन, यहां इस पाई बॉन्ड को 12 बार डिस्टर्ब किया जा रहा है, 12 बार टूटेगा तो उसके अंदर सिंगल बॉन्ड करेक्टर आएगा, थोड़ा बड़ा हो जाएगा। ये लॉजिक समझ में आना चाहिए। तो यहां पे ध्यान रखेंगे, जितने ज्यादा नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे, बॉन्ड लेंथ वहां पर उतनी ही ज्यादा होगी। फिर जितना ज्यादा कहीं पे रेजोनेंस होगा, कहीं पे जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा, बॉन्ड लेंथ वहां पर उतना ज्यादा होगा। ये बातें हम पढ़ चुके हैं बॉन्ड लेंथ वाली, है ना। अरे भैया बेंजीन में ये सब बात समझाई थी मैंने। आइए देखते हैं, एग्जांपल कराऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। यहां देखो, यहां पर ये कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, इसके बगल में ये अल्फा कार्बन है, ये भी अल्फा कार्बन है। इस पर कितने हाइड्रोजन होंगे? ऑब्वियसली दो हाइड्रोजन होंगे, वैलेंसी के हिसाब से देखेंगे ना जी, दो बॉन्ड पहले से बना था तो बाकी कितने होंगे? तो यहां पर चार अल्फा हाइड्रोजन हैं। यहां पर आइए, यहां पर और यहां पर मिला के चार हो गए, लेकिन यहां पर तो तीन है, तो चार तीन सात अल्फा हाइड्रोजन यहां पर हो जाएंगे। अच्छा यहां पर गिनिए, यहां और यहां दो दो चार हो जाएंगे, और यहां तीन और तीन, ये कितने हो गए? छह चार दस, दस अल्फा हाइड्रोजन हो जाएंगे। I hope आपको ये बात समझ में आ रही हो कि यहां पर ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है तो इस डबल बॉन्ड को बार बार टूटना पड़ेगा, सिंगल बॉन्ड करेक्टर में आना पड़ेगा, तो ये बॉन्ड लेंथ बड़ी हो जाएगी। तो बॉन्ड लेंथ का ये ऑर्डर निकल करके आता है। सिमिलरली यहां देखिए, बेंजीन में तो झमाझम क्या चलता है, रेजोनेंस। बेंजीन में बहुत खतरनाक रेजोनेंस है लगातार, क्योंकि ना रिंग है तो रिंग में लगातार ऐसे एकदम समझ लो इलेक्ट्रॉन का करंट बह रहा होता है, बहुत तेजी से यहां पर इलेक्ट्रॉन का फ्लो चलता है, मतलब रेजोनेंस कई गुना ज्यादा है यहां पर, क्योंकि इस तरीके से हो रहा है। रेजोनेंस जितना ज्यादा होगा, कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ वहां पर उतनी ज्यादा होगी, एक लाइन में यहां ज्यादा है, ये बात समझ में आ गई। यहां देखो, यहां पर तो सिंपल है, यहां पर ज्यादा रेजोनेंस पॉसिबल ही नहीं था, इतना ही रेजोनेंस पॉसिबल है, कम से कम कुछ तो पॉसिबल है, लेकिन यहां तो रेजोनेंस ही पॉसिबल नहीं है, सिर्फ हाइपर Conjugation लगेगा, इसका मतलब है। और आप जानते हैं जहां रेजोनेंस होता है वहीं पर सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ आएगी, क्योंकि रेजोनेंस इंपैक्टफुल है with respect to hyper conjugation, यहां कोई रेजोनेंस तो हो नहीं रहा है, तो इस तरीके से बॉन्ड लेंथ निकाली जाती है। I hope समझ में आया हो। अब बात करते हैं हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन पर। शब्द में ही मतलब छुपा दिया इन्होंने। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, हाइड्रोजनेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। कहीं पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है या कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन है, जहां कहीं पर दो कार्बन के बीच में एक पाई बॉन्ड है, हमें वहां एक पाई बॉन्ड को तोड़ देना है और दो हाइड्रोजन को ले जाकर ऐड करना है। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ये काम जब हम करते हैं तो उस काम में, उस प्रोसेस में, उस रिएक्शन में एनर्जी निकलती है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, और जितनी एनर्जी निकलती है उसी को हम हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कहते हैं। सर जब ये आसमान में आप पढ़ाते हो ना कुछ समझ में नहीं आता, लिख के पढ़ाया करिए। अच्छा जी, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होगा, ऐसे लिखते हैं, देखो डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन। क्लियर है भाई? चलो पिक्चर थोड़ा और क्लियर करेंगे, यहां पर देखते हैं।
रुकिएगा, ये ग्राफ बना के समझाऊंगा, मैं ही समझाऊंगा, कोई और नहीं आने वाला, मैं ही समझाऊंगा, लेकिन यहाँ पे छोड़िएगा। पहले ये देखिए, क्या आप इनको पहचानते हैं कि ये एल्कीन है? क्या बात कर रहे हैं सर, ये तो बेसिक सी बात है ना। यस, तो ये एक एल्कीन है जहां पर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, समझना यहां पर H2 with palladium होता क्या है, हाइड्रोजन डायरेक्ट इससे कनेक्ट नहीं होता, उसके साथ हमें कैटलिस्ट चाहिए। चाहे आप पैलेडियम ले लीजिए, चाहे आप प्लैटिनम ले लीजिए, चाहे आप निकल ले लीजिए, यही तीन चीजें आपको देखने को मिलती हैं, निकल, प्लैटिनम एंड पैलेडियम। इनके प्रेजेंस में H2 को हम कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन पर ऐड कराते हैं। कैसे कराते हैं सुनिएगा। यहां पर हमें क्या करना है, पहले सारे सिग्मा बॉन्ड लिख लेने हैं, सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड लिख लेने। सिग्मा बॉन्ड को लिखने के बाद प्रश्न ये आता है अब क्या करना है। सिग्मा बॉन्ड को लिखने के बाद यहां का जो पाई बॉन्ड था, सुनना, यहां पे जो दो बॉन्ड है ना, दो बॉन्ड में एक तो सिग्मा होगा तो दूसरा क्या होगा, पाई। यहां एक सिग्मा होगा एक पाई, तो एक सिग्मा मैंने बना दिया। अब जो पाई होगा, पाई बॉन्ड को तोड़ दीजिए, एक वैलेंसी इधर लगाइए, एक वैलेंसी इधर लगाइए, बीच में जो बॉन्ड था उसको तोड़कर हमने इधर और इधर लगा दिया। अब दोनों की जो वैलेंसीज खाली हुई हैं उन पर ये जो H2 था ना, उसके एक एक हाइड्रोजन को ऐड करिए, एक हाइड्रोजन यहां, एक हाइड्रोजन यहां ऐड करिए। ये जो प्रोसेस आप देख रहे हैं, this process is known as hydrogenation, क्योंकि यहां पर एल्कीन के अंदर हाइड्रोजन जोड़ करके हम लोग एल्केन बना रहे हैं। क्या आप इनको पहचानते हैं? क्या ये एल्केन है? सर ये तो पहचान में आ गया, इसको तो हम इथेन कहते हैं। अरे ये इथीन था, ये इथेन बन जाता है। तो इथीन से इथेन का कन्वर्जन हाइड्रोजनेशन कहलाता है। क्या आपको इतनी बात समझ में आता है? अरे बोलो रे, समझ में आता है। वैसे ये एल्कीन थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा एल्केन तो समझते हैं कि एल्केन है, यहाँ पे लिख भी देता हूँ भैया, नहीं तो नाराज हो जाओ, नाराजगी तुम्हारी झेलना ठीक नहीं है। एल्केन है, अच्छा जी सुनिएगा, ये प्रोसेस जब होता है ना तो यहां से कुछ एनर्जी निकलती है। इस प्रोसेस के होने में कुछ एनर्जी निकलती है, जो एनर्जी निकल रही है उसी एनर्जी को हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कहते हैं। मैंने थोड़ा फैशन में एनर्जी लिखा है, उसको ठीक कर देता हूं। क्या बोला मैंने? इस प्रोसेस के होने में जो एनर्जी निकलती है उस एनर्जी को heat of hydrogenation, delta H hydrogenation कहते हैं। अब प्रश्न आता है, ये सर हीट आप क्यों कह रहे हो यहां से एनर्जी निकलती है? आपने कहा हम मानेंगे क्यों? हाँ क्यों मानेंगे? आप तो कहते हो, समझाते हो। आओ आओ इधर देखो, हे नालायक प्राणी, यहां पर एक पाई बॉन्ड था, क्या था? यहां पर हमने एक पाई बॉन्ड को क्या किया, तोड़ दिया। एक पाई बॉन्ड को तोड़ा, लेकिन यहां देखो दो नए सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन किया। एक मिनट है ना, यहां पे क्या होगा, एक सिग्मा बॉन्ड, एक sigma bond, sigma bond, sigma bond. तो यहां पर हमने दो न्यू सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन, इस प्रोसेस में हमने एक्चुअली तोड़ा है एक pi bond, one pi bond breaking हो रहा है। यहां से यार लिखना है ब्रेकिंग ऑफ Breaking of one pi bond, ठीक है जी। एक पाई बॉन्ड तोड़ रहे हैं लेकिन दो नए सिग्मा बना रहे हैं। शब्द पकड़िएगा, एक पाई बॉन्ड तोड़ रहे हैं, दो सिग्मा बॉन्ड बना रहे हैं। इसका मतलब हुआ कि भैया एक तो ये बात जान लो कि पाई बॉन्ड बहुत कमजोर होता है, उसको तोड़ना बड़ा आसान है, आसानी से टूट गया, और तोड़ने के लिए एनर्जी चाहिए तो कम एनर्जी में टूट गया, अच्छी बात है। लेकिन ये जो सिग्मा बॉन्ड्स बने ना, सिग्मा बॉन्ड मजबूत बॉन्ड्स होते हैं। जब सिग्मा बॉन्ड मजबूत बॉन्ड है, इसका मतलब क्या, कार्बन हाइड्रोजन के बीच में अच्छा रिश्ता है। मजबूत बॉन्ड का मतलब अच्छा रिश्ता, अच्छा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इनके बीच में अच्छा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। और इस सृष्टि का नियम है, कहीं भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा तो वहां बहुत एनर्जी निकलती है। तो लगने वाली एनर्जी तो तोड़ने में लगी वो बहुत कम थी, लेकिन निकलने वाली एनर्जी बहुत ज्यादा थी, तो ओवरऑल क्या हुआ, एनर्जी निकली। अरे समझे, धंधा कौन सा चलेगा? अरे धंधा वही चलेगा जिसमें इन्वेस्टमेंट बहुत रच्ची भर का हो और यहां पे जब मिले प्रॉफिट तो बहुत प्रॉफिट मिले, समझे। तो ये धंधा इसलिए चल रहा है। ये प्रोसेस कैसा है, हाइड्रोजनेशन प्रोसेस कैसा है, कोई पूछे तो बताना, एक्सोथर्मिक है। और एक्सोथर्मिक को हम नेगेटिव में लिखते हैं। समझना ऐसा मैंने क्यों कहा, क्योंकि यहां पर ओवरऑल एनर्जी निकलती ही है। अरे बोलो रे बालक, बात समझ में आई क्या? यस सर समझ में आ गई। एक चीज समझनी है और देखना, एल्कीन जो है, मान लीजिए एल्कीन को मैं यहां पर, ये मैं पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम बनाने जा रहा हूं, इसको कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम। तो यहां पर मैं पोटेंशियल एनर्जी ले रहा हूं। अब आपको एक चीज पता होगी, जो चीज रिएक्टिव होती है, जो चीज रिएक्टिव होती है उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, ज्यादा होती है। जो चीज रिएक्टिव है उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है, जो चीज स्टेबल होती है उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम होती है। केमिकल बॉन्डिंग में लाइन पढ़ाई जाती है, ठीक है। दोबारा सुनना चाहें तो बोल देता हूं मैं, मैंने क्या बोला, जो चीज रिएक्टिव ज्यादा है उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है। सर हम भूल जाएंगे, हमारे पास इतना दिमाग नहीं है। ज्यादा रिएक्टिविटी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, दैट्स इट, ठीक है। इतनी बात समझ जाओगे ना। हाँ, तो एल्कीन जो होता है वो ज्यादा रिएक्टिव होता है क्योंकि वहां पर पाई बॉन्ड है with respect to alkane. Alkane का देखो यहाँ पे कहीं एक्चुअली हम बनाएंगे यहाँ, लेकिन दिखाएंगे यहाँ, बताऊंगा क्यों। एक्चुअली रिएक्शन का एक तरीका होता है, वो हमें अभी पढ़ाना नहीं है, सिर्फ एक चीज बतानी है कि जो ये एल्कीन है वो मैं यहाँ लिख देता हूं। ये भैया एल्कीन की एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी में एल्कीन यहां आता है और एल्केन यहां आता है। ध्यान दीजिएगा, एल्केन कहां आता है, यहां आता है, क्योंकि एल्केन जो है सिग्मा बॉन्ड के थ्रू बने और सिग्मा बॉन्ड से बने हुए मॉलिक्यूल बहुत स्टेबल हैं, और जो लोग स्टेबल होते हैं उनकी पोटेंशियल एनर्जी कम से कम होती है। यहीं पर वो लाइन भी लिख देते हैं, अगर कोई चीज स्टेबल है तो इसका मतलब है वहां पे पोटेंशियल एनर्जी कम से कम होती है। तो एल्केन बहुत स्टेबल है तो पोटेंशियल एनर्जी कम है, एल्कीन रिएक्टिव है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है। एक्चुअली क्या होता है, आप आगे चल के पढ़ेंगे कि रिएक्शन ना ऐसे चलती है, है ना, एक पर्टिकुलर एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए होती है तब जाकर के रिएक्शन होता है। लेकिन अभी फिलहाल आपको केवल हिंट के तौर पर यह जानना है कि ये इसकी एनर्जी ज्यादा और इसकी कम होती है। अच्छा, इन दोनों का जो एनर्जी गैप है, इन दोनों का जो एनर्जी गैप है, रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट, रिएक्टेंट क्या होता है, ये रिएक्टेंट होता है, ये प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट के बीच में जो गैप आता है, इसी गैप को हम डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन कहते हैं। हम क्या कहते हैं बालक? डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन कहते हैं। इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन को ऐसे लिखा जाता है। लिखने का तरीका समझ में आया? एल्कीन ज्यादा रिएक्टिव तो ऊपर बनाया, एल्केन कम रिएक्टिव तो नीचे बनाया। इन दोनों के बीच में जो एनर्जी गैप है उसको delta H hydrogenation for this reaction बोलेंगे। I hope आपको समझ में समझ में आ गया होगा। थम्स अप बोलेंगे भाई, यस। अगला देखेंगे बालक, इधर देखना, ये लिखा है एल्काइन। एल्काइन, एल्काइन में क्या होता भैया, एक नहीं दो दो पाई बॉन्ड है। यहां पे दो पाई बॉन्ड को हम तोड़ेंगे। H2 palladium ले लीजिए, ये हमारे पास एक्सेस में रहता है, तो वो क्या करेगा, कार्बन हाइड्रोजन जो बॉन्ड पहले बने थे उनको बनाया, पाई बॉन्ड को हमने पूरी तरह से तोड़ दिया। दो पाई बॉन्ड को तोड़ा तो हर कार्बन की दो दो वैलेंसीज खाली हो गई और हर जगह पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लग गए। हर जगह पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन लग गए। तो दो पाई बॉन्ड की ब्रेकिंग हुई, लेकिन यहां पर देखें चार न्यू सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ, चार न्यू सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ। आप बताइए यहां एनर्जी कम निकलेगी पहले वाले से या ज्यादा निकलेगी? अरे कोई भी बौद्धिक रूप से सक्षम होगा वो ये कहेगा कि सर यहां तो बहुत एनर्जी निकलेगी, क्योंकि यहां पर एक नहीं दो दो बॉन्ड टूट रहे हैं, तो यहां से ज्यादा एनर्जी निकलेगी, यहां पर कम एनर्जी निकलेगी। I hope आपको ये बात समझ में आ रही हो। इसी चीज को ग्राफ में कैसे देखते हैं देखना। अब एल्काइन में क्या है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड ज्यादा है, जितने ज्यादा पाई बॉन्ड उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी मानी जाती है। तो अगर ज्यादा रिएक्टिविटी है तो ज्यादा रिएक्टिविटी वाले को हम कहां रखते हैं, जो ज्यादा रिएक्टिव उसकी पोटेंशियल एनर्जी यहां ऊपर लिख दीजिए, तो यहां पर लिख दीजिए एल्काइन को। मैंने क्या कहा, यहां लिख दीजिए एल्काइन को। देखिए ये भी क्या है, ये जो हमारा एल्केन बना वो भी क्या है, इथेन, और ये भी रहा इथेन, दोनों में इथेन। इसका मतलब हमें एट the end जाना प्रोडक्ट कहां पर है, यहीं पर ही जाना है। दोनों का प्रोडक्ट सेम है तो दोनों को यहीं पर आना है। अच्छा अब देखो यहां पर जो पहला वाला है ये वन लिख देता हूं, इसको मैं वन मान रहा हूं, इसको मैं वन मान रहा हूं और इसको मैं टू मान रहा हूं, तभी तो समझा पाऊंगा वहां पे, ठीक है। ये वाली एनर्जी जो निकली वो वन वाली थी। अब देखो एल्काइन और एल्केन में एनर्जी गैप देखो, एल्काइन और एल्कीन, एल्काइन और एल्काइन और एल्केन में एनर्जी गैप इतना आएगा। अगर एनर्जी गैप ये ज्यादा आएगा तो इसको हम डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन टू बोल रहे हैं, एल हाइड्रोजनेशन टू बोल रहे हैं। अरे बोलो रे बालक, और हमें पता है कि टू वाला क्या आएगा, ज्यादा आएगा। देखिए थ्योरेटिकली भी समझा दिया, ग्राफ में भी समझा दिया कि भैया कौन, कभी भूलना मत। तो क्या समझ में आया कि जितने ज्यादा pi bond, number of pi bonds के ज्यादा होने से, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स के ज्यादा होने से डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन की वैल्यू भी ज्यादा आती है, मतलब खूब एनर्जी निकलती है। यहां पे समझना, यहां खूब एनर्जी निकलती है, इसका मतलब साइन के साथ नहीं है, इसका मतलब होता है कि यहां से खूब एनर्जी निकलती है। तो जितना ज्यादा पाई बॉन्ड, जितना ज्यादा पाई बॉन्ड वहां पे उतनी ज्यादा एनर्जी निकलती है। देख लीजिए इतनी एनर्जी निकलती है। पहले एल्काइन यहां था पोटेंशियल एनर्जी में, जब उसने रिएक्शन करी तो देखिए उसकी एनर्जी, उसका जो स्टेटस है पोटेंशियल एनर्जी ग्राफ पे वो यहां आ जाता है, तो ये गैप बड़ा है, इसका मतलब यहां बहुत एनर्जी निकलती है। दोनों तरफ से समझा दिया है भाई, अब तो कहिएगा कि सब समझ में आया है, ठीक है जी, बाकी तो समझ गए हैं। आइए अगला देखते हैं, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन और डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन का क्या रिलेशन है वो समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन देखते, रटना नहीं है, रटवाना होता तो मैं एक लाइन में बोल देता कि नंबर ऑफ पाई बॉन्ड जहां ज्यादा होगा वहीं पे कह देना कि ज्यादा होगा, कहानी खत्म हो जाती। लेकिन मैं नहीं चाहता कि अरे नहीं NEET के बच्चे हैं रटवा दो काम बन जाता। नहीं भाई साहब, तुम्हारे पास भी तो बुद्धि है, तुम भी तो सोच सकते हो। ऐसा थोड़ी होता कि डायरेक्ट हम कहें और आप मान लें। क्यों मान लें भाई, साइंस पढ़ने आए तो साइंस पढ़ के जाइए। आइए देखते हैं स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन और इसमें रिलेशन, समझेंगे तभी आनंद आएगा। ये भाई साहब को नाम दे रहा हूं ए, ये भाई साहब को नाम दे रहा हूं ए, और अगले वाले भाई साहब को नाम दे रहा हूं बी। अब हमें पहले ये बता दीजिए ए और बी में ज्यादा स्टेबल कौन है? ए और बी में ज्यादा स्टेबल कौन है? पढ़ा चुका हूं इसलिए पूछ रहा हूं। स्टेबिलिटी ज्यादा किसकी है, ए या बी की? अरे बालक यहां पर देखो, यहां पे 12 अल्फा हाइड्रोजन है, यहां पे सिर्फ 6 अल्फा हाइड्रोजन है। तो 12 अल्फा हाइड्रोजन का डबल बॉन्ड ज्यादा स्टेबल है, मतलब डबल बॉन्ड नहीं, एल्कीन ज्यादा स्टेबल है। तो हम कहेंगे A is more stable than B. इतनी बात समझ में आती है। Stability of A is greater than B, ये पहले ही हम पढ़ चुके हैं। अब इनको एच टू पैलेडियम से रिएक्शन करवाया। जब हमने रिएक्शन करवाया तो हमने एक चीज सीखा हुआ था कि जब भी रिएक्शन करवाइए तो वहां पर पहले सिग्मा स्केलेटन बना दीजिए और फिर पाई बॉन्ड को open कर दीजिए और वहां पर क्या लगाइए, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लगाइए। अरे बोल रहे बालक, बात समझ में आई क्या? यस, एकदम से बात समझ में आई है। क्या यहां से एनर्जी निकलेगी? यस, एकदम निकलेगी भाई, क्यों नहीं निकलेगी। Delta H hydrogenation number one, number one के बजाय ए लिखना होगा ना, इनका नाम तो मैंने ए रख दिया है। अरे बोल रहे भैया, तो यहां ए, इतनी एनर्जी यहां पे निकलेगी। ओए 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 ओए, यहां पर क्या होगा जी, यहां पे कार्बन ये बना लीजिए, यहां हाइड्रोजन है, यहां हाइड्रोजन है, ये देखिएगा जो नए बॉन्ड बने वो ये हैं, जो नए बॉन्ड बने वो भैया ये हैं, और इन पर हमने क्या लगाए, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन। जहां मैंने open किया वहां सी एच थ्री भाई, ये क्या है सी एच थ्री, ऊपर भी ऐसा ही है सी एच थ्री, ठीक है। ये लिख देता हूं किसी को कंफ्यूजन ना हो, सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री है, ये सी। अब एक चीज आपको बताता हूं, जो एल्केन होता है ना उनकी पोटेंशियल एनर्जी में बहुत बड़ा गैप नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहां ये सब सिग्मा बॉन्ड होते हैं, यहां पे भी सिग्मा बॉन्ड होते हैं। जब पाई बॉन्ड कहीं आता है तो पोटेंशियल एनर्जी में डिफरेंस ज्यादा आता है। इन दोनों के पोटेंशियल एनर्जी करीब करीब बराबर होते हैं और कोई ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकता थ्योरेटिकली कि किसका ज्यादा किसका कम होता है, ठीक है। तो खाली बार हम ये मान लेते हैं कि भैया जी इन दोनों की जो पोटेंशियल एनर्जी है वो करीब करीब सेम आती है, किसकी, इसकी और इसकी। ये जो एल्केन्स बने मैं उनकी बात कर रहा था। डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन, यहां से जो एनर्जी निकलेगी उसका नाम मैं बी रख देता हूं। अब सुनिए, ए और बी में ज्यादा स्टेबल कौन था, वहां देख के बताओ। जो ज्यादा स्टेबल होता है उसको हम पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम में नीचे बनाते हैं, तो मतलब हम ए को यहां बनाएंगे, पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम वाले में ए को हम यहां बनाएंगे, ठीक। बी वाला ज्यादा रिएक्टिव होगा क्योंकि बी वाला कम स्टेबल है, बी वाला कम स्टेबल है तो बी वाला यहां पे आ जाएगा, देख लीजिए, ठीक है। तो स्टेबिलिटी के हिसाब से जो ज्यादा स्टेबल उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होती, कम होती। ये लिख के बताई थी ना पिछली में, हाँ, तो ये बात समझ में आई। अब जो ये एल्केन बना, ये भी एक एल्केन है, ये भी एक एल्केन, लेकिन ये दोनों डिफरेंट एल्केन है। लेकिन मैं आपको बता दूं दो डिफरेंट एल्केन्स के पोटेंशियल एनर्जी में भी बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, इसलिए हम उसको एक ही जगह मान लेते हैं, एक ही जगह मान लेंगे। आप चाहें तो ऐसे हल्का सा एक दूसरे के आप ऊपर बना दीजिए, लेकिन एक्चुअली क्योंकि कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता थ्योरेटिकली कौन ऊपर है कौन नीचे, तो करीब करीब बराबर होते हैं, तो इसलिए मेरी बात मानिए उनको एक ही जगह पर बना दिया करिए। ये किताबी बातें या सच्चाई बातें, ये एक्सपेरिमेंटल डेटा है, इसलिए ऐसा शब्द यूज कर रहा हूं, अदरवाइज मैं तुम्हें जरूर बताता, ठीक है। अभी इतना समझ में आया कि एल्केन इधर है, बस इतना समझ में आया, इतनी बुद्धि में बात गई। आपने कहा कि दोनों एल्केन की एनर्जी करीब करीब सेम मान लीजिए, हो सकता है कोई हल्का सा नीचे कोई हल्का सा ऊपर होगा, लेकिन यहां देखो एनर्जी का गैप अच्छा खासा है। आइए देखते हैं, अब ए वाले में ए क्या था भैया, ए एक एल्कीन है, ए एल्कीन है, एल्कीन ज्यादा छोटा लिख दिया क्या जी, आपको दिखेगा ही नहीं, तो यहां पर लिखेंगे एल्कीन। ये वाला क्या भैया, एल्कीन, दो एल्कीन है। अच्छा जी, अब एक बात देखो हे बालक, ए और एल्केन के बीच में गैप कितना बड़ा है, सिर्फ इतना। यहां पे देखो गैप कितना है, ए भाई साहब भाई साहब भाई साहब, यहां पे गैप बहुत ज्यादा है, यहां पे गैप क्या है, बहुत ज्यादा है। देखिए यहां पे गैप क्या होगा, क्या होगा, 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 यहां पर गैप इतना ज्यादा और यहां पर गैप इतना कम। इसका मतलब क्या हुआ कि अरे भैया यहां से जो एनर्जी निकली that is delta H hydrogenation B, delta H hydrogenation B, और यहां पर जो है वो है डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन ए। इसका मतलब हुआ डेटा वाइज अगर हम देखें तो भैया जी डेल्टा एच हाइड्रोजनेशन में ए और बी में ज्यादा कौन है, B is greater than A. आप देखो बी वाला कम स्टेबल एल्कीन था तो उसके लिए हाइड्रोजनेशन ज्यादा हो गई। इसका मतलब हुआ कि भैया जी जो कम स्टेबल, वो जो कम स्टेबल उसका डेल्टा एच सबसे ज्यादा। इसका मतलब इसका उल्टा कर देते हैं, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन जितना ज्यादा उसका हाइड्रोजनेशन में वैल्यू उतनी कम। उल्टा रिलेशन होता है। मुझे पता है कि आप में से कम से कम 95% लोगों ने इसको रट्टा मारा है, किसी ने नहीं समझा है, किसी ने नहीं समझा है, सबने ये लाइन रट्टा मारी है। एक्चुअली लॉजिकली यहां से निकलता है, दिस इज द रीजन जहां से हम पता कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं प्यारे एरोमेटिसिटी के फैक्टर पर। एरोमेटिक कैरेक्टर, जैसे हम सुनते हैं बेंजीन एक एरोमेटिक क्यों है, तो उसके लिए कुछ कंडीशंस बताई गई हैं क्योंकि वो कंडीशन सेटिस्फाई करता है। देखिए जिस किसी को आप एरोमेटिक घोषित करना चाहते हैं वो साइक्लिक होना चाहिए, और हाँ बेंजीन एक साइकिल में आता है, वो साइक्लिक होता है। अब दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज कहां भैया जी, प्लेनर होना चाहिए। एरोमेटिक कंपाउंड्स प्लेनर होना चाहिए। प्लेनर होने का मतलब है कि भैया जी कार्बन जो है वो sp2 हाइब्रिडाइज्ड होना चाहिए, क्योंकि अगर sp2 हाइब्रिडाइज्ड होगा तो आपको पता है कि कैसा आता है, ट्राइगोनल प्लेनर आता है। तो प्लेनर मॉलिक्यूल के लिए sp2 होना चाहिए कार्बन जो वहां पे प्रेजेंट है। Conjugation होना चाहिए, डबल बॉन्ड आपने पढ़ा था ना, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड का Conjugation हो, या डबल बॉन्ड लोन पेयर का Conjugation हो, या डबल बॉन्ड नेगेटिव चार्ज का, ये सब कंसीडर होता है। अच्छा जी, और चौथी सबसे बड़ी चीज है दैट इज हकल रूल। क्या बोलते हैं, हकल रूल। हकल रूल में इनके नाम में कुछ ऐसे होता है, देखो सी, देखो सी के जस्ट पहले जो यू है इनको इस तरीके से बनाया जाता है। इनका नाम किसी अब फॉरेन लैंग्वेज में है ऑब्वियसली, तो इसलिए लिखा जा रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। हकल रूल क्या कहता है, हकल रूल कहता है आप एरोमेटिक तभी किसी को घोषित कर सकते हैं कि जब वो साइक्लिक हो, जब वो प्लेनर हो, जब वहां पर Conjugation हो और साथ साथ वहां पर four n plus two pi electrons मौजूद हो। क्या, four n plus two pi electrons मौजूद हो, four n plus two pi electrons मौजूद हो। सर इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब बता देता हूं बालक। यहां पर अगर n is equal to zero put करो, n is equal to zero put करो तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स। सर ये क्या होता है, सर n है क्या, अरे n कुछ नहीं है, जीरो वन टू थ्री ऐसे कुछ नंबर्स लिखने हैं। जीरो रखोगे तो कितना आएगा, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर n की वैल्यू वन है तो वन पुट करके देखिए सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। डरिएगा मत, सब कुछ बताऊंगा, विश्वास मानिएगा। N is equal to अगर टू है तो यहां पर पुट करिएगा आठ दो दस हो जाएंगे, दस पाई इलेक्ट्रॉन्स।
ठीक है जी। तो अगर किसी, कृपया ध्यान से सुने, अगर किसी कंपाउंड को देखा आपने कि वो साइक्लिक है, वहां हर कार्बन प्लेनर है, sp2 hybridised है, वहां पर Conjugation है, डबल सिंगल डबल सिंगल ऐसा कुछ दिख रहा है, और वहां पर या तो दो पाई इलेक्ट्रॉन है, या तो छह पाई इलेक्ट्रॉन है, या तो दस पाई इलेक्ट्रॉन है, या आप इसमें एन की वैल्यू थ्री पुट करके देखिए उतने पाई इलेक्ट्रॉन्स आते गए तो गारंटी है वो एरोमेटिक होगा। और कहा जाता है कि एरोमेटिक कंपाउंड बहुत स्टेबल होते हैं, वो रूम टेम्परेचर पर अच्छे तरीके से स्टेबलाइज्ड के स्टेबलाइज्ड रहते हैं, मतलब एग्जिस्ट करते हैं। इतनी बात समझ में आई? हाँ समझ में आई। चलिए चलिए बेंजीन को घोषित करते हैं कि ये कैसे कहा जाता है कि एरोमेटिक है। चल भैया बताओ, क्या यहां पर पहली कंडीशन साइक्लिक वाली फुलफिल होती है? क्या ये साइक्लिक है? अरे भैया कैसी बात कर रहे हो, साइक्लिक है, एकदम बात सही है। सेकंड बात करते हैं, सेकंड कह रहे हैं प्लेनर है, सर हम तो नहीं मानते। अरे भैया यहां कार्बन पर एक छुपा हुआ हाइड्रोजन है, है ना जी, छुपा हुआ हाइड्रोजन है, हर कार्बन पर एक एक हाइड्रोजन है। यहां कार्बन पर चेक करें तो एक दो तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड अगर आ गए तो ये कार्बन sp2 hybridised है। अगर ये कार्बन sp2 hybridised है इसका मतलब मामला सही जा रहा है। साइक्लिक भी है sp2, sp2 का मतलब हो गया कि प्लेनर भी है। आइए तीसरी बात देख लेते हैं। तीसरी बात क्या कहते हैं, ये Conjugation है। अरे भैया है ना, देखिए double single double single double, अगर ये ना होते तो रेजोनेंस ही नहीं होता, क्योंकि conjugation is the primary condition for the resonance, है ना जी। हाँ, इसका मतलब ये भी होगा। चौथा देखें यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, कौन से, सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन, सिग्मा नहीं गिनना क्योंकि रेजोनेंस कहां होता है, सिर्फ और सिर्फ पाई के अंदर होता है। चलिए पाई इलेक्ट्रॉन्स गिनते हैं। यहां पाई बॉन्ड के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो, यहां पाई बॉन्ड के अंदर दो और दो। पहले मैंने इस तरीके से गिन के बताया कि टोटल सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स नजर आ रहे हैं। आप सिंपली समझ लीजिए कितने पाई बॉन्ड है, एक दो तीन, तीन पाई बॉन्ड और हर बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, तो छह पाई इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। इसका मतलब है कि ये देखो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन वाली कंडीशन हकल रूल भी फॉलो करता है, मींस that benzene एक एरोमेटिक कंपाउंड है। अब घोषित हुआ ये बात। अगली बात नेफ्थलीन की है। ये एक नेफ्थलीन बोला जाता है, इसका नाम है नेफ्थलीन। बताइए क्या यहां पे साइक्लिक दिख रहा है? हाँ सर, संपूर्ण साइक्लिक है, साइकिल साइकिल ही दिख रहा है यहां पर। अच्छा दूसरी बात करिए, क्या यहां पर सारे कार्बन sp2 hybridization check कर लीजिए, कोई कार्बन पकड़िए, ये ले लेते हैं, ये कार्बन देखिए एक दो तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड sp2 hybridised है। तीन सिग्मा बॉन्ड कहीं भी होगा तो sp2 hybridised होता है, इतना तो जानते हो। हाँ तो ये भी बात हो गई है ना, sp2 मतलब प्लेनर, Conjugation है, यस देखना, double single double single double single double single, हाँ ये बात अगर हुई तो Conjugation भी ठीक है। अगला, क्या ये हकल रूल को फॉलो करता है? तो हमें क्या करना है, पाई इलेक्ट्रॉन गिनने। तो हम क्या करेंगे, पाई बॉन्ड गिनेंगे। देखो एक दो तीन चार पांच, पांच पाई बॉन्ड्स हैं, तो पांच पाई बॉन्ड हैं अगर, तो पांच से दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टोटल टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। अगर टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स जाइए हकल रूल में चेक करिए क्या टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स लिखा है। हाँ, जब एन की वैल्यू टू पुट करेंगे तो टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स है। अगर इस कैटेगरी में टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स आता है तो हाँ गारंटी है कि ये हकल रूल को फॉलो करता है, तो ये भी एक एरोमेटिक कंपाउंड है। अब बात करनी है एंटी एरोमेटिक की। एंटी एरोमेटिक नाम में, शब्द में कुछ लिखा हुआ है, ये शब्द उन्होंने सुना होगा जिन्होंने एमओटी पढ़ा होगा। पढ़ते हैं ना बॉन्डिंग, एंटी बॉन्डिंग। तो जो एंटी बॉन्डिंग होता है वो मॉलिक्यूल को डिस्टेबलाइज करता है, अगर वहां पे आपने सुना हो, वही कहानी यहां पर है। एंटी एरोमेटिक का मतलब एरोमेटिक का बहुत ही घनिष्ठ विरोधी है ना, बहुत ऐसे छुरा चुभाने वाला विरोधी है ये। इसका मतलब होता है जो मॉलिक्यूल एंटी, एंटी एरोमेटिक में आ गए वो नेचर में एग्जिस्ट कर नहीं पाएंगे। ठीक है जी, आइए देखते हैं उनकी कंडीशन क्या है। उनकी कंडीशन कुछ कुछ कैसी होती है भैया, नॉन एरोमेटिक पे आऊंगा, फिलहाल देखिएगा। साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, Conjugation. सर ये तो आपने उधर भी बताया था, कहां पे, एरोमेटिक में, लेकिन एक चीज अलग है, that is यहां पर फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे, और अगर फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स की बात करें तो एन की वैल्यू वन रखिए तो क्या हो जाएगा, फोर पाई इलेक्ट्रॉन, टू रख दीजिए तो एट पाई इलेक्ट्रॉन, इस तरीके के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वहां पर होंगे, तो वो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं कर पाता है। का हो गया जी, तो गड़बड़ हो गया है एनिमेशन में, कुछ तो गड़बड़ हो गई, थोड़ा लेट आना चाहिए था, कोनो बात ना है, बहुत मेहनत से बनाया था, हाँ कोनो बात, डरिएगा नहीं। इधर देखिए, इधर देखिए, इधर कुछ लिखा ही नहीं है, हाँ यहाँ लिखा है, यहाँ क्या लिखा है, यहाँ जो कुछ भी लिखा है यहाँ पे पहले पता करिए क्या ये साइक्लिक है। अरे बोल रहे भैया हाँ एक साइकिल है, साइक्लिक है। आप बताइए क्या ये प्लेनर है? हाँ प्लेनर है, क्योंकि कार्बन पर डबल बॉन्ड जब भी आता है इस तरीके से तो हम कहते हैं वो प्लेनर है। ये कार्बन देखना भैया, ध्यान से देखना, अगर आप देखना चाहो तो इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन लगा, चेक कर लीजिए, sp2 आएगा, प्लेनर आएगा। क्या Conjugation है? यस Conjugation है, Conjugation है, double single double single double conjugation है। तीसरी चीज आती है, तीसरी नहीं भैया चौथी चीज है, कितने पाई बॉन्ड है सर? एक दो, दो पाई बॉन्ड है और एक पाई बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है, तो टोटल फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स है। अगर फोर पाई इलेक्ट्रॉन है तो ये कंपाउंड एंटी एरोमेटिक घोषित होगा। एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स की एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए वो नेचर में एग्जिस्ट नहीं कर पाते। एनर्जी जिसकी बहुत कम होगी वही स्टेबल होगा, जिसकी एनर्जी ज्यादा होगी वो तो स्टेबल नहीं होगा। ये बात देखो यहां पर मैंने पढ़ा दी है कि ये भाई साहब को मैंने कहा तुम एंटी एरोमेटिक हो, तुम एंटी एरोमेटिक हो, तो पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम पर देखिए ये एंटी एरोमेटिक की एनर्जी देखिए सबसे हाईएस्ट है, एंटी एरोमेटिक की एनर्जी सबसे हाईएस्ट है। देखिए सबसे कम किसकी है, सबसे कम किसकी है? एरोमेटिक की। अरे समझे, बेंजीन को मैंने यहां सबसे नीचे क्यों रखा है? क्योंकि बेंजीन बहुत स्टेबल है, एरोमेटिक है, तो इसलिए पोटेंशियल एनर्जी में सबसे नीचे है। अब ये जो है नॉन एरोमेटिक है। अभी बात करते हैं कि नॉन एरोमेटिक क्या होता है। जो नॉन एरोमेटिक है वो बीच में आता है, ठीक है जी। तो एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक, फिर आता है एंटी एरोमेटिक। नॉन एरोमेटिक कुछ और नहीं है, जो लोग एरोमेटिक नहीं है, जो लोग एंटी एरोमेटिक नहीं है, वो सब कहानी इनके साथ जोड़ दीजिए। बस एक ही बात, ऐसे लोग जो एरोमेटिक भी नहीं है, ऐसे लोग जो एंटी एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक भी नहीं है, वो लोग नॉन एरोमेटिक हैं, वो लोग नॉन एरोमेटिक हैं। That's it. कहानियों से अभी समझा दूंगा, समझ में आएगा। जैसे यहां देखना, यहां पर डबल सिंगल सिंगल सिंगल, कोई Conjugation नहीं है, कोई Conjugation नहीं। ये कार्बन देखो, ये कार्बन sp3 hybridised है, और आपको पता है कि अगर उस साइकिल में sp3 होना ही नहीं चाहिए, सब कुछ sp2 होना चाहिए। देख रहे हो यहां कुछ भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा, तो ना तो ये एरोमेटिक ना तो ये एंटी एरोमेटिक, इसलिए ये नॉन एरोमेटिक होगा, ठीक है। और नॉन एरोमेटिक की एनर्जी दोनों के बीच में आती है। इतनी बात बस आपको पता होनी जरूरी है। आइए अगली बात करते हैं बेंजोनॉइड सिस्टम। बेंजोनॉइड सिस्टम मतलब बेंजीन से बना हुआ सिस्टम। चलिए देख लेते हैं यहां पर कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, ये भी एरोमेटिक है। यहां पर कितने भैया, दस पाई इलेक्ट्रॉन है, ये भी एरोमेटिक है। यहां पर कितने भैया जी, चौदह पाई इलेक्ट्रॉन है। गिन के एक बार देख लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो चौदह पाई इलेक्ट्रॉन है। यहां पर भी चौदह पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है जी। अरे बोलो रे भैया, हाँ। तो ये जो है सब के सब बेंजीन से बने हुए सिस्टम, इसलिए इसको हम कह रहे हैं भैया बेंजोनाइड सिस्टम। और ये सारे के सारे जितने दिख रहे हैं वो आपको क्या मिल रहे हैं भैया, एरोमेटिक। अब चलिए कुछ एनायनिक स्पीसीज की बात करते हैं जो एरोमेटिक बिहेवियर रखते हैं, प्रैक्टिस शुरू करते हैं। आइए देखते हैं, यहां पर आपको ये ट्रायंगल दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है। इसका मतलब ये तो साइक्लिक है, ये साइक्लिक है, ये बात की गारंटी हम दे सकते हैं कि यस साइक्लिक है। याद है ना, पहले वाले पर साइक्लिक था, दूसरे पर था प्लेनर। तो देखिए आप कहेंगे कि सर अगर हम यहां पर देखें तो ये पहली बात तो ये, पहली बात तो ये टिक टक टिक टक चलती है, माना कि पता नहीं किसकी गलती है, हम क्यों बताएं किसकी गलती है। चलिए यहां पर आइए, यहां पर अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाएं तो कैसे बनेगा, समझा रहा हूं, बेसिक बात है, समझ लीजिए क्या कहना चाह रहा हूं। ये जो नेगेटिव चार्ज है वो यहां पर पाई बॉन्ड बनाने आ जाएगा, और ये जो पाई बॉन्ड है वो यहां पर नेगेटिव चार्ज बनाने आ जाएगा। ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। मैं आपको बस एक शब्द सिखाने के लिए बता रहा हूं कि जब कभी भी किसी कार्बन पर नेगेटिव चार्ज हो और वो नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो तो हाइब्रिडाइजेशन गिनते वक्त कृपया उस नेगेटिव चार्ज को स्टेरिक नंबर में काउंट ना करें। अब जिनको केमिकल बॉन्डिंग आती होगी वो ये लाइन तुरंत समझ जाएंगे, ठीक है जी। तो ये एक्चुअली जो कार्बन है उस कार्बन पर भी हाइड्रोजन है।
इस तरीके से है। यहां हर कार्बन, देखना ध्यान से, यहां हर कार्बन sp2 hybridised है, यहां पर भी हर कार्बन sp2 hybridised. हम गलती क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि देखो, हम पहले गलती क्या करते हैं वो समझा देता हूं। चलो गलती ये करते हैं, देखो हम सोचते हैं कि देखो यहां कार्बन पर एक हाइड्रोजन है और यहां नेगेटिव चार्ज। सुनना ध्यान से, मैं कहूं अगर, अरे बालक सुन लो, नोट करो इसको, नोट पॉइंट ऐसे किनारे की तरफ लिखो, नोट पॉइंट वन। क्या कह रहा हूं मैं, मैं कहना चाह रहा हूं अगर एक कार्बन है उस पर तीन सिग्मा एक नेगेटिव चार्ज है, तो भैया कहिए स्टेरिक नंबर लिखते वक्त हम क्या लिखते हैं, number of lone pair plus number of side atom, या, या लिख दीजिए सिग्मा बॉन्ड। लोन पेयर नहीं है तो हम क्या करेंगे, नेगेटिव चार्ज है तो नेगेटिव चार्ज में भी दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इन, इनको लिख दीजिए एक negative charge plus side atom कितने हैं, इस कार्बन से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन है, यहां पर एक कार्बन एक कार्बन है, तो यहां पर एक दो तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड कह लीजिए चाहे तीन साइड एटम कह लीजिए। तो यहां इस कार्बन का स्टेरिक नंबर फोर है और स्टेरिक नंबर फोर पर हम कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन sp3 आता है, ये बात एकदम सही है, और इस कार्बन पर हाइब्रिडाइजेशन sp3 आएगा। सर तब तो यहां भी आना चाहिए था, नहीं, क्यों? क्योंकि यहां पर अगर आपने पाई बॉन्ड कर दिया तो ये पाई बॉन्ड होने की वजह से अब ये नेगेटिव चार्ज यहां रहेगा ही नहीं, ये जाएगा रेजोनेंस करने। जब वो वहां रहेगा ही नहीं तो आप लोन पेयर की जगह पर वन कैसे लिख सकते हैं? बस इतनी ही बात बता रहा था कि जब रेजोनेंस इन्वॉल्व हो जाएगा तो नेगेटिव चार्ज उस जगह पर नहीं रहता, वो नाचता रहता है। अगर वो नाचता रहता है स्टेरिक नंबर में काउंट नहीं होगा। दैट्स इट, इतनी सी बात है। नोट डाउन कर लीजिए भैया, काम की बात पढ़ाई है, आगे भी बातें समझ में आएंगी इससे, ठीक है। ओके ओके, कुल मिला के एक ही चीज समझ में आई। एक मिनट रुकिएगा, शायद बीच में आ गया ये। हम्म हम्म आइए आइए, देखिए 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 बालक देखिए। तो यहां पर हम पहला क्या करते हैं, साइक्लिक है, यस साइक्लिक है, लिख दूं क्या, क्योंकि ना कई बालकों को याद नहीं होगा कि पहला क्या था। साइक्लिक है, यस साइक्लिक है। क्या ये प्लेनर है? यस जनाब, क्योंकि हर जगह sp2 hybridised है, हर जगह sp2 hybridised है। अगर आप तीसरे की बात करें, क्या यहां Conjugation है? क्या यहां पर Conjugation है? यस जनाब Conjugation है। कैसे देख लो, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड एक एटम जहां पर नेगेटिव चार्ज है, यस Conjugation है। अब आती है चौथी बात, that is number of pi electron. कितनी? ये दो इलेक्ट्रॉन जो यहां मौजूद है वो अगले Resonating Structure में पाई बॉन्ड बना रहे हैं, इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज को पाई इलेक्ट्रॉन की तरह गिनना है। तो दो इलेक्ट्रॉन ये, दो ये, टोटल मिलके चार, तो यहां पर हम कह देंगे फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे। कितने? फोर पाई इलेक्ट्रॉन। तो सर इस हिसाब से फोर पाई इलेक्ट्रॉन है तो ये एंटी एरोमेटिक होगा। मेरे साथ दोहराइए, शब्द क्या है? ये भाई साहब एंटी एरोमेटिक है, ये भाई साहब एंटी एरोमेटिक है। शायद आपको समझ में आया हो। सिमिलरली अगला देख लेते हैं, यहां पर देख के बताइए, यहां पे देख के बताइए, ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये देखो नेगेटिव चार्ज यहां पे रेजोनेंस कर सकता है, ये नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस कर सकता है, हाँ सर रेजोनेंस कर सकता है। अगला बताइए, ये भी कर सकता है, यस ये भी कर सकता है। देखिए ये भी कर सकता है। इसका मतलब है कि सारे नेगेटिव चार्ज यहां क्या कर सकते हैं, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करते हैं। तो सिंपली साइक्लिक है, यस साइक्लिक है। प्लेनर है, हाँ, क्यों? क्योंकि ये जो नेगेटिव चार्ज अगर वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व है तो वो नेगेटिव चार्ज रखने वाला कार्बन कैसा होगा, sp2 hybridised होगा, अभी यहां बताया था, ठीक है। तो साइक्लिक हो गया, प्लेनर, Conjugation है, यस, देखिए डबल सिंगल कार्बन पर नेगेटिव, डबल सिंगल कार्बन पर नेगेटिव, तो इसलिए Conjugation भी है। पाई इलेक्ट्रॉन गिन लीजिए तो आप कहेंगे पहला भी डन है, दूसरा भी डन है, तीसरा भी डन है। नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन गिनिए तो देखिए यहां पर इसके नेगेटिव चार्ज में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, नेगेटिव चार्ज में दो इलेक्ट्रॉन, तो दो दो चार और पाई के अंदर दो, तो कितने हो गए, दो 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 छह, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। कितने, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। अगर यहां सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है तो मैं इसको एरोमेटिक घोषित कर रहा हूं। मैं इसको क्या घोषित करूंगा, एरोमेटिक। मैं इसको क्या घोषित करूंगा बालक, मैं इसको एरोमेटिक घोषित करूंगा। ध्यान दीजिएगा, ये भैया एरोमेटिक निकलेगा। इस तरीके से देखते हैं, प्रैक्टिस बढ़ाइए, आनंद आएगा। यहां पर और चेक करते हैं, देखो बालक यहां क्या होगा, ये जो नेगेटिव चार्ज है, अब देखो तुम्हें समझ में आता है कि साइक्लिक है, तो वो देखने की अब खास जरूरत नहीं रही। ये देखो क्या रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, यस, ये अगर यहां आएगा तो ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा। सिमिलरली इधर से भी करके देख लीजिए। अब हर कार्बन आपको यहां पर प्लेनर नजर आएगा। अगर आपका नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में चला गया तो नेगेटिव चार्ज रखने वाला कार्बन अपने आप प्लेनर हो गया। ये बात यहां से समझ में आ गई थी। अच्छा जी, तो यहां इसका मतलब हुआ कि पहली कंडीशन सेटिस्फाई है। पहली कंडीशन मतलब क्या होता है भैया, साइक्लिक है, प्लेनर है, क्योंकि हर कार्बन यहां पर कैसा है, प्लेनर। कैसे, कार्बन पर नेगेटिव चार्ज था वो डीलोकलाइजेशन कर रहा है, वो रेजोनेंस कर रहा है, तो ये भी प्लेनर है। और जहां डबल बॉन्ड था वो तो प्लेनर होता ही है, तो ये भी बात निपट गई। Conjugation है, यस Conjugation है, Conjugation है तभी तो रेजोनेंस पॉसिबल हो रहा है। चौथी चीज आती है नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो सिग्मा सॉरी पाई कितने हैं, एक दो, दो पाई बॉन्ड के अंदर चार पाई इलेक्ट्रॉन्स हो गए, दो पाई बॉन्ड में चार पाई इलेक्ट्रॉन्स और दो यहां हो गए, तो total six pi electrons, six pi electrons. इसका मतलब ये भाई साहब एरोमेटिक है, ये भाई साहब एरोमेटिक है, ये भाई साहब एरोमेटिक है, ठीक है जी। आइए अब अगला देखते हैं, I hope समझ में आया हो। सिमिलरली यहां पर भी है, यहां पे भी नेगेटिव चार्ज है। आप रेजोनेंस चाहे इधर करना चाहे चाहे इधर, हर तरफ रेजोनेंस पॉसिबल है, हर तरफ इस तरीके से रेजोनेंस पॉसिबल है, ठीक है जी। इसका मतलब कुल मिला के पाई इलेक्ट्रॉन्स को गिनते वक्त नेगेटिव चार्ज में प्रेजेंट ये दोनों इलेक्ट्रॉन गिनने हैं, इससे ये तो कंफर्म करते हैं हम। अच्छा तो देखना, एक दो तीन चार, चार पाई बॉन्ड के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, चार के अंदर आठ, और ये दो मिला दीजिए दस, तो इसका मतलब यहाँ पे टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं। और हाँ, अगर टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स की कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, इसको हम एरोमेटिक घोषित करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि ये साइक्लिक भी है, यहां पर प्लेनर भी आ रहा है, sp2 आएगा, हर कार्बन को चेक कर लीजिए, Conjugation भी आएगा, रेजोनेंस करके देख लीजिए, ठीक है जी। और 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स है, एरोमेटिक होना गारंटी है। अब कैटायंस पर चर्चा कर लेते हैं। कैटायंस में हम यहां देखेंगे, यहां पर देखो भैया, यहां कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज, इसका मतलब समझिए क्या होता है, समझिएगा मतलब क्या होता है, क्योंकि जब तक आप चार्जेस का मतलब नहीं समझते तब तक आप रटते हो। यहां कार्बन पर क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है, यहां कार्बन पर हाइड्रोजन प्रेजेंट है और यही कार्बन पर एक प्लस प्रेजेंट है, इस तरीके से, ठीक है जी। अब देखिए क्या यहां रेजोनेंस हो रहा है, यस, देखिए रेजोनेंस कैसे पॉसिबल है। दो इलेक्ट्रॉन, ये जो पाई के दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ जाएंगे तो अगला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है, है ना। यहां से उठा करके यहां ला दी तो बन जाएगा ना, बना लोगे सर? हमें नहीं आता, आप बनाया करो। अच्छा जी, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मैं बना के दिखा देता हूँ, देखना ये पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आएंगे। यहां पे एक बात देखो, अगर यहां पाई इलेक्ट्रॉन गए तो इस वाले कार्बन का इलेक्ट्रॉन तो आगे चला गया, तो इस कार्बन पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक। तो ये इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। कुल मिला के हमें समझ में आता कि जिस कार्बन पर प्लस हो, देखना ध्यान से, जिस कार्बन पे प्लस होगा वहां पर तीन ही सिग्मा बॉन्ड होंगे, तो ये कार्बन अपने आप प्लेनर होगा क्योंकि sp2 hybridised होगा, ठीक है जी। तो कार्बन पर अगर कार्बन पे अगर प्लस चार्ज होता है तो वो तो sp2 hybridised होता ही है, लेकिन अगर कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है, कंडीशन ये है कि अगर वो रेजोनेंस में है नेगेटिव चार्ज, तभी वो कार्बन sp2 होगा, अदरवाइज sp3 हो जाता है, ठीक है जी। तो बताइए क्या मैं इसको एरोमेटिक घोषित कर दूं? अरे सर घोषित कर दो, हमें पता चल गया। पाई इलेक्ट्रॉन कितने हैं? सिर्फ दो। अगर यहां पे सिर्फ टू पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये साइक्लिक भी है, ये Conjugation भी है, रेजोनेंस भी कर रहा है, इसका मतलब ये एरोमेटिक है। सिंपल लाइन में एक शब्द में निपटाते हैं, ये एरोमेटिक। अगला देखिए, यहां पर बताइए ये कार्बन पे प्लस है। अब देखिए ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर लेगा क्योंकि एक कार्बन पे प्लस का मतलब होता है कि वो sp2 hybridised है। अच्छा, दो पाई बॉन्ड है, अच्छा दो पाई बॉन्ड के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे। फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स इसलिए एंटी एरोमेटिक होगा। अरे बोल रहे बालक क्या होगा, एंटी एरोमेटिक की कंडीशन होगी ना, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स। बाकी कंडीशन आप उसी तरीके से वन टू थ्री फोर करके जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। अगला क्या है, थर्ड में देखिए यहां पर पॉजिटिव चार्ज है, तो साइक्लिक है, Conjugation है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन गिनिए, पाई बॉन्ड कितने, एक दो तीन, यहां पर मेरे बालक तीन पाई बॉन्ड है। अच्छा तीन पाई बॉन्ड का मतलब six pi electrons, six pi electrons का मतलब एरोमेटिक, एरोमेटिक। अब होता क्या है, यहाँ पे बहुत अच्छा रेजोनेंस होता है, देखना यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स होगा वो उठ करके यहाँ आएंगे, तो एक बार प्लस यहाँ आएगा, फिर ये यहाँ आएंगे, प्लस यहाँ आएगा, फिर ये यहाँ आएंगे, फिर प्लस यहाँ आएगा, नाचता रहेगा। और देखने को ये मिलता है कि इसके सात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन जाएंगे, हर कार्बन पर प्लस डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और जब कभी भी चार्जेस पूरे मॉलिक्यूल पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है तो एक पॉइंट पर चार्ज डेंसिटी कम हो जाती है, तो रिएक्टिविटी कम हो जाती है, स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। जिसको समझना में आए थोड़ा पीछे करके सुन लेना, बहुत स्पष्ट लाइनें बोलता हूं मैं, ठीक है जी। यहां पर आइए, ये देखिए नाइट्रोजन पर प्लस, इसे कोई दिक्कत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पर देखिए इंटरनली रेजोनेंस की फिनोमिना होगी। कैसे? ये जो पाई के इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये पाई के इलेक्ट्रॉन्स ये मान लीजिए यहां आ गए बेंजीन की तरह, एग्जैक्टली बेंजीन ही है भाई ये। देखो ये इस तरीके से बेंजीन का फिनोमिना चलेगा, यहां पर आएगा ये वाला पाई बॉन्ड, ठीक है जी। बल्कि इसको इस तरीके से बनाएंगे तो गंदा लगेगा देखने में। देख लो एकदम रेजोनेंस जो है कैसा दिख रहा है, जैसा बेंजीन में दिखाते हैं, यहां पर पाई पर आएगा, ठीक है जी। बस अब एक चीज तुम्हें समझाता हूं, अभी एक लॉजिक और सीखोगे तुम। यहां कार्बन और हाइड्रोजन, ध्यान से सुनिएगा। आपसे मैं पूछूं क्या ये, आपसे मैं पूछूं कि क्या ये भाई साहब एरोमेटिक हैं, कहोगे आप ये तो बेंजीन ही तो है सर। हाँ, अगर ये बेंजीन एरोमेटिक है तो और मैं एक काम करूं, ये जो कार्बन है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कार्बन में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? छह। तो नाइट्रोजन में कितने होते हैं? सात। तो अगर मैं कार्बन की जगह पर नाइट्रोजन लाना चाहता हूं तो नाइट्रोजन पर मुझे क्या करना चाहिए, एक प्लस लगा देना चाहिए ताकि एक इलेक्ट्रॉन घट जाए और यहां भी छह इलेक्ट्रॉन आ जाए। तो देख लो कार्बन की जगह पर एन प्लस लिखा हुआ है तो लिखा जा सकता है। बस मैं इतनी ही बात बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। इसी तरीके से एक चीज और होती है, कार्बन के पास ध्यान देना, जैसे कार्बन उसके पर प्लस लगा दीजिए तो यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन हो, कार्बन के पास छह, प्लस का मतलब एक घटा दिया तो टोटल कितने हैं, पांच। क्या मैं बोरॉन को कार्बन प्लस की तरह ट्रीट कर सकता हूं? यस, आप कर सकते हैं, क्योंकि बोरॉन में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये चीजें बड़ी काम आती हैं आपकी। अरे ये ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, ये इक्विवेलेंट का साइन है, ट्रिपल बॉन्ड मत समझ लेना, ठीक है जी। हाँ, तो ये भी कैसे है भैया, एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है बेंजीन की तरह। यहां पे देखिए, यहां पे नहीं होगा क्योंकि देखो नाइट्रोजन पर क्या है, कितने बॉन्ड दिख रहे हैं हमें, चार बॉन्ड। क्या मैं इस इलेक्ट्रॉन को यहां ला सकता हूं? इसका जवाब है नहीं, ये कभी इधर आ ही नहीं सकता, क्योंकि अगर इधर आएगा तो यहां पांच बॉन्ड बन जाएंगे और नाइट्रोजन कभी पांच बॉन्ड बनाता ही नहीं, सिर्फ चार बॉन्ड बनाता है, क्योंकि नाइट्रोजन सेकंड पीरियड एलिमेंट और सेकंड पीरियड एलिमेंट मैक्सिमम अपनी खोपड़ी पर आठ इलेक्ट्रॉन इकट्ठा कर सकते हैं और आठ कर लिया इसने, क्योंकि इसने देखो चार बॉन्ड बनाए, एक दो तीन चार, चार बॉन्ड बनाकर ऑक्टेट पूरा हो रखा है, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन कभी इधर आएंगे ही नहीं। बोल रहे बालक, अरे बोल रहे भैया, यहां पर रेजोनेंस पॉसिबल है ही नहीं। अब बताइए अगर रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है, पहली लाइन, चलिए बताइए साइक्लिक है? यस साइक्लिक है। क्या ये साइक्लिक है? है। क्या ये प्लेनर है? जवाब है नहीं। ये जो नाइट्रोजन है वो प्लेनर नहीं। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन पर आपको चार बॉन्ड दिख रहे हैं, चार बॉन्ड का मतलब sp3 hybridisation, tetrahedral geometry, TD, tetrahedral geometry, तो यहां पर प्लेनर नहीं मिल रहा है, इसलिए ये नॉन एरोमेटिक है।
ये भाई साहब नॉन एरोमेटिक है। सुनते चलिएगा लाइन, है ना। बेंजीन के, सॉरी बेंजीन कह रहा हूं, रिंग में जो लोग प्रेजेंट है, जैसे यहाँ कार्बन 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 है, लेकिन यहाँ नाइट्रोजन, तो इस नाइट्रोजन का sp2 होना जरूरी है अगर वो एरोमेटिक बनना चाहता है। ठीक है जी, आइए अगला देखते हैं, अगला यहाँ पे देख लेते हैं। ये बड़ी शानदार चीज है, यहाँ पे तो हमसे गलती होती ही है, मैं कह रहा हूं होती ही है, समझाता हूं तब भी तुम्हारा दिमाग कमजोर रहता है। ये देखिए यहां पे कार्बन पे प्लस है, तो आप सोचते क्या हो कि यार देखो यहां दो इलेक्ट्रॉन है, यहां दो, आप ऑक्सीजन नहीं सोचते, लेकिन मैंने अभी बताया पूरे रिंग में जितने लोग इन्वॉल्व हैं सबको सोचना होता है। आपको पता है ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, अगर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है तो ये इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इलेक्ट्रॉन उठकर यहां आएंगे, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए, ध्यान दीजिएगा, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने जा रहे हैं तो हमें पता है कि सिग्मा स्केलेटन को तो टच भी नहीं करना, सिग्मा स्केलेटन को एज इट इज छाप दीजिए, जिनको हम नहीं छू रहे उनको हम एज इट इज रख देंगे। अब देखिए क्या करने वाले हैं हम, कृपया ध्यान देना। ये दोनों इलेक्ट्रॉन अगर यहां आएंगे तो ये देखिए यहां पे आएंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे तो ये यहां पर आएंगे, और ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर दिया, ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर दिया, इसलिए ऑक्सीजन पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। अरे बोलो ना मेरे साथ, ऑक्सीजन पे क्या आएगा भैया, पॉजिटिव चार्ज आएगा। और ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर अगर यहां आ गए तो ये पाई बॉन्ड आएगा, और यहां का जो कार्बन था जहां पे प्लस था उसको इलेक्ट्रॉन मिल गया, तो ये कार्बन अब न्यूट्रल हो जाएगा, तो ये ऐसा दिखेगा। अब ये ऐसा दिखेगा तो इसमें एरोमेटिसिटी चेक करना है, उसमें नहीं। गलती आप वो करते हैं उसी में चेक करके गलती कर देते हैं, लेकिन यहां चेक करेंगे तो आपको सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स नजर आएंगे, क्योंकि तीन पाई बॉन्ड हैं, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स नजर आएंगे, तो ये भी एरोमेटिक है। मैं एक काम की और बात बताऊं, एक काम की और बात बताऊं, सुनना सुनना, इधर आ जाओ आ जाओ। यहां देखो कार्बन और हाइड्रोजन एक साथ लिखो, कार्बन और हाइड्रोजन इक्विवेलेंट होता है। कितने लोग, कितने के, तो सुनना, कार्बन के पास होते हैं छह इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास एक, तो टोटल सात इलेक्ट्रॉन। कार्बन हाइड्रोजन मिलकर के सात इलेक्ट्रॉन क्रिएट करते हैं। ऑक्सीजन के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, आठ। लेकिन अगर मैं ऑक्सीजन पे प्लस लगा दूं तो आठ में से एक घट के यहां पे कितना होगा, सात। तो देखो कार्बन हाइड्रोजन की जगह पर ही तो ऑक्सीजन पे प्लस लगा है। अरे समझे, हाँ हाँ लॉजिक कहते हैं इसको, समझे। हाँ अगला हेट्रोसाइक्लिक। हेट्रो, हेट्रो का मतलब होता है कार्बन के अलावा कोई एलिमेंट, जैसे नाइट्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, अगर ये रिंग के अंदर प्रेजेंट है, देखते हैं क्या वो एरोमेटिक बना पाते हैं। हालांकि पीछे मैंने कुछ पढ़ा दिया है, है ना। आइए इसको कहते हैं पायरोल, ठीक है। नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर है, ये लोन पेयर यहां डीलोकलाइजेशन करता है, ये लोन पेयर यहां डीलोकलाइजेशन करता है। चाहो तो आप एक एक करके स्टेप में बनाओ, मैंने एक साथ बना दिया। मैंने ये बताने की कोशिश करी, यहां पे छह पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, अगर सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं तो आप इनको एरोमेटिक घोषित करने से नहीं रोक पाएंगे।
एरोमेटिक होगा जी, है ना जी। और हर, हर चीज यहां पर sp2 hybridised है। ये नाइट्रोजन भी sp2 hybridised है, क्योंकि नाइट्रोजन का लोन पेयर नाचने चला गया, रेजोनेंस करने चला गया, तो इसलिए नाइट्रोजन पर सिर्फ देखो एक दो तीन, तीन बॉन्ड्स होंगे। अगर तीन बॉन्ड्स होंगे तो ये नाइट्रोजन sp2 hybridised होगा। ध्यान रखिएगा, ये नाइट्रोजन कैसा है, sp2 hybridised. आप लोन पेयर को हाइब्रिडाइजेशन में मत गिनिए क्योंकि ये लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा है। सिंपल, सीधी, सटीक बात समझ में आनी जरूरी है। ऐसा अच्छा लग रहा है? नहीं, ये गंदा लग रहा है, बल्कि पहले वाला ही ठीक था। ठीक है, समझ में बात आ गई है क्या? सबको समझ में आया? यस, समझ में आना चाहिए। देखो ये दो इलेक्ट्रॉन गिनिएगा, ये दो इलेक्ट्रॉन पाई के अंदर कितने हैं भैया? देखो पाई के अंदर भी ये दो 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 चार दो छह, टोटल सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स इस रिंग के अंदर प्रेजेंट हैं। और वो हर एटम जो कि रिंग में इन्वॉल्व है वो sp2 hybridised है, गारंटी देते हैं, एरोमेटिक से कोई रोक नहीं सकता। सेम कहानी यहां बतानी, यहां देखो कैसे सोचते हैं, यहां क्या नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन क्या ये ऑक्सीजन के इक्विवेलेंट नहीं है? हैं? ऑक्सीजन के इक्विवेलेंट है तो, तो ठीक है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन को हटाइए, वहां ऑक्सीजन लगा दीजिए। या समझने के लिए और अच्छा समझाता हूं, यहां पर ऑक्सीजन पर क्या है, लोन पेयर, दो लोन पेयर होते हैं, दो में से सिर्फ एक ही इन्वॉल्व होता है, ये बात आपको बहुत पहले ही बताई गई है, ठीक है जी। अब देखिए एक को क्या करिए, यहां पर लाइए, क्या ये रेजोनेंस करवा पा रहे हैं? यस। अगर इस तरीके से रेजोनेंस हो रहा है तो देखिए कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं, दो दो चार दो छह, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स, इसका मतलब ये भी एरोमेटिक है। कहानी खत्म करते हैं भाई। सेम सल्फर के साथ भी कोई डर नहीं, कोई समस्या नहीं, सल्फर वाला भी कैसा होगा, एरोमेटिक होगा। सल्फर वाला कैसा होगा भैया, एरोमेटिक होगा। सल्फर वाला कैसा होगा भैया, ये भी एरोमेटिक होगा, ध्यान रखिएगा। सल्फर भी किसकी बिरादरी का है भैया, ऑक्सीजन की बिरादरी का, इसलिए ऑक्सीजन की जगह पे सल्फर रखा जा सकता है। इसको कहते हैं पिरिडीन, इनको थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, इनको कहते हैं पिरिडीन, ठीक है जी। पिरिडीन पे ध्यान सुनिएगा, ये जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर, क्या ये लोन पेयर कभी इसके अंदर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा? जीवन में नहीं करेगा। उसका लॉजिक क्या है वो जान लीजिए, आपको बता दिया जाता है कि ये नहीं करेगा और आप रट लेते हैं। सुनिए क्या कहते हैं, नाइट्रोजन पर जब आप निकालते हैं हाइब्रिडाइजेशन, तो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन एक्चुअली निकल के आएगा sp2, और उसी sp2 hybrid orbital के अंदर ये लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं। sp2 क्या है? हाइब्रिड ऑर्बिटल है, कृपया ध्यान देना, अगर आपने जीवन में कभी सुना हो तभी आपको ये समझ में भी आएगा, नहीं तो फिर लगेगा कि पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं। सुनिए सुनिए, ऐसा ही तो है, ये sp2 hybrid orbital है, हाइब्रिड ऑर्बिटल सिर्फ सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं या तो डोनेशन के काम आते हैं, मतलब किसी को इलेक्ट्रॉन देने के काम आते हैं, ठीक है, लेकिन कभी भी ये पाई बॉन्ड नहीं बनाते। अगर ये पाई बॉन्ड नहीं बनाते तो आखिरकार वो रेजोनेंस कैसे करेंगे? और रेजोनेंस पॉसिबल भी इसलिए नहीं है क्योंकि देखो जिस प्लेन में, जिस प्लेन में ये पूरा का पूरा आपका रिंग प्रेजेंट है उसी में आपका लोन पेयर है, लेकिन आपको बताया गया था कि जो पाई बॉन्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं, रिंग से बाहर ऐसे ऐसे लगे होते हैं। बेंजीन याद करो, बेंजीन याद करो, बेंजीन याद करो, ऐसे लगे होते हैं ना जी, इस तरीके से जुड़ते हैं तो पाई बॉन्ड बनते हैं। और नाइट्रोजन समझो यहां पे है, नाइट्रोजन का लोन पेयर यहां है और पाई बॉन्ड ऐसे, तो ये और ये आपस में ओवरलैप कैसे करेंगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो सिंपली बस इतना जानना है कि हे बालक, ये लोन पेयर कभी भी अंदर मत चला लेके चले जाना, ये बाहर ही प्रेजेंट रहते हैं, ये लोकलाइज्ड रहते हैं। इसके लिए शब्द है लोकलाइज्ड, ये लोकलाइज्ड लोन पेयर हैं, ये घूमा नहीं करते, ये बालक घूमा नहीं करते। तो अच्छा जी ये घूमते नहीं तो इनको छोड़ दो, जो घूम रहे हैं उनको देखो, ये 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 तो आपस में घूमेंगे भैया, ये तो आपस में घूमेंगे। अगर ये आपस में घूमेंगे तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स रिंग के अंदर दिख रहा है जिसमें इस लोन पेयर का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो गारंटी है पिरिडीन भी एरोमेटिक है। तो यहां पर जो कुछ भी मैंने लिखा है सब कुछ एरोमेटिक लिखा है, six pi electron. Aromaticity cot पर पूछी जाती है, वो देख लेते हैं। कॉट क्या, साइक्लो लिख लीजिए, cyclo octa tetra tetraene, cyclo octa tetraene मतलब क्या है, साइक्लिक रिंग बनाना है, उसमें आठ कार्बन होने चाहिए, उसमें आठ कार्बन होने चाहिए। तो देखिए आठ कार्बन की एक साइक्लिक रिंग मैंने बना दी, ऐसे बनेगी ना जी, आठ कार्बन की एक साइक्लिक रिंग बना दी है और उसमें टेट्राइन मतलब चार डबल बॉन्ड होने चाहिए, तो एक डबल बॉन्ड, दो डबल बॉन्ड, तीन डबल बॉन्ड और ये रहे चार डबल बॉन्ड। तो साइक्लो ऑक्टा टेट्राइन ऐसा दिखाई देता है और हमें लगता है कि यहां पर हर कार्बन sp2 hybridised है, लेकिन एक्चुअली ये जैसा दिख रहा है वैसा नहीं होता, ये टब शेप्ड होता है, tub tub shaped, tub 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 नहीं, टब शेप्ड होता है। पता नहीं इस किसके घर में ऐसा टब होता है, लेकिन कुछ ऐसा हो जाता है। एक्चुअली इन रियल लाइफ देखने में वो ऐसा दिखता है, बट इन रियल लाइफ वो एक्चुअली ऐसा रहता है। तो ऐसा रहेगा डबल बॉन्ड, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। एक्चुअली ये ऐसे टेढ़ा मेढ़ा एग्जिस्ट करता है, और जब टेढ़ा मेढ़ा रहेगा, टब, टब समझते हो ना, ऐसे, ये ऐसे है और बीच में ऐसे ऐसे, नहाने वाला टब होता है ना, उसमें ऐसे लेट रहे हो, मुंडे इधर पैर उधर, बीच में जगह है, तो आप इस पे लेटे हुए, तो इसको कहते हैं टब शेप्ड। और टब कभी टब शेप्ड टब कभी प्लेनर नहीं हो सकता ना, अगर प्लेनर होगा पानी बह के निकल जाएगा ना जी। तो टब शेप मतलब नॉन प्लेनर, प्लेनर नहीं है। और आपको पता है प्लेनर होना कंडीशन है एरोमेटिक के लिए भी, एंटी एरोमेटिक के लिए भी। देखने में लगेगा कि आठ इलेक्ट्रॉन मौजूद है, एट पाई इलेक्ट्रॉन मौजूद है, कितनी? एट पाई इलेक्ट्रॉन मौजूद है। हमें देखने पे ये लगेगा कि ये एंटी एरोमेटिक है, लेकिन अगर हमें ये फैक्ट याद होगा कि ये भाई साहब ऐसा रहते ही नहीं, ऐसा टेढ़े मेढ़े रहते हैं, नॉन प्लेनर रहते हैं, तो हम कहेंगे ये तो एंटी एरोमेटिक नहीं, ये नॉन एरोमेटिक होगा। क्या होगा? नॉन एरोमेटिक होगा। अब बात आती है इसके नॉन एरोमेटिक करेक्टर को हम एरोमेटिक करेक्टर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि कॉट में से दो इलेक्ट्रॉन निकाल लो या तो इनको दो इलेक्ट्रॉन दे दो। जैसे इनके पास आठ इलेक्ट्रॉन है, आठ को दो इलेक्ट्रॉन दे दोगे तो कितने हो गए? दस पाई इलेक्ट्रॉन। और जब ये दस पाई इलेक्ट्रॉन हो जाता अपने आप ये ठीक हो जाता, प्लेनर हो जाता, अपने आप ये एरोमेटिक हो जाता है। अच्छा जी, दूसरा ये फैक्ट याद करा रहा हूं। दूसरी बात क्या है, आठ में से दो निकाल लो तो कितने हो गए? छह। और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स होने के बाद फिर से ये प्लेनर हो जाता है, फिर ये एरोमेटिक हो जाता है। तो आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूं कॉट टू प्लस। तो कॉट के अंदर तो एट पाई इलेक्ट्रॉन्स थे, उसमें से टू प्लस का मतलब दो हटा लिए गए, दो हटा लिए गए तो टोटल कितने बचे? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। और याद करते वक्त मैं समझा रहा हूं, ये फिर एरोमेटिक हो जाता है, ये फिर एरोमेटिक हो जाता है, फिर ये टेढ़ा नहीं रहता, ये सीधा हो जाता है। ठीक है जी, लिखने के तरीके कैसे होते हैं, आपको पहले साइक्लो ऑक्टाटेट्राइन बनाना है, तो पहले ऐसे बना लीजिए, ठीक, साइक्लो ऑक्टाटेट्राइन। तो हम कर क्या रहे हैं, हमें दो पाई इलेक्ट्रॉन हटाने हैं, तो इसको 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 रख लेता हूं, इसको उड़ा देता हूं। ठीक है जी, देखो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स मैंने अंदर रख लिए। अच्छा, कॉट टू प्लस का मतलब है इस कार्बन पर मैं एक प्लस बना दूं, इस कार्बन पर भी मैं एक प्लस बना दूं, ठीक है, ये है कॉट टू प्लस। और ये जो कॉट टू प्लस बना उसमें होता क्या है, देखो क्या रेजोनेंस की फिनोमिना होगी, भरपूर होगी। ये इधर आ सकता है, ऐसे ही ये इधर जा सकता है, मतलब पूरा बाकायदे हर तरफ मूवमेंट इलेक्ट्रॉन का पूरा ओवरफ्लो होता रहेगा। ठीक है जी, अभी इतना बात समझ में आती है ना कि हाँ इलेक्ट्रॉन का फ्लो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसी को कभी कभी ऐसे लिखा जाता है। अब मैं आपके सामने वो लाइन प्रस्तुत कर रहा हूं जो पेपर में दिखेगा जी। ये देखो आठ दिख रहा है कि नहीं, पहले ये देखो, कहीं पता चला टेढ़ा मेढ़ा हो गया ज्यादा। आठ दिख रहा है, थोड़ा सा थोड़ा सा टेढ़ा है, बर्दाश्त कर लेना, ठीक है। मैं आठ आपको इलेक्ट्रॉन दिखा दे रहा हूं। अरे वो आठ कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ इलेक्ट्रॉन है। हम करते क्या है, ऐसे बनाते हैं गोला, इसमें लिख देते हैं टू प्लस। इसका मतलब यही होता है, इसका मतलब यही होता है, ध्यान रखिएगा दोनों एक ही बात है। अगर कोई ऐसा बना के पूछे तब भी कहना ये कॉट टू प्लस और वो एरोमेटिक होता है। सिमिलरली कॉट टू नेगेटिव में देखना, कॉट के अंदर एट इलेक्ट्रॉन है, टू नेगेटिव का मतलब है दो और डाल दिया तो टोटल कितने हो जाएंगे, टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स, और टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स होते ही ये एरोमेटिक हो जाते हैं।
ये एरोमेटिक हो जाते हैं। आप इसका ऐसा भी स्ट्रक्चर बनाइए, यहां नेगेटिव नेगेटिव करिए या उस तरीके से बना लीजिए। चलिए जी बना के देख लेते हैं। ठीक, आप चाहिए नेगेटिव यहां, नेगेटिव यहां, इस तरीके से कर लीजिए, इस तरीके से कर लीजिए, तब भी ये लिख लीजिए, या ऐसा बना करके टू प्लस की जगह टू नेगेटिव लिख दीजिए, तब वो एरोमेटिक हो जाएगा। तो ये ख्याल रखना कि कॉट नॉन एरोमेटिक है, बाकी दोनों एरोमेटिक करेक्टर के होते हैं, ये ख्याल रखना पड़ेगा और कोई तरीका है नहीं। ठीक है जी, आइए बाकी बातचीत करते हैं। ये जो भाई साहब आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ना, इनको देखिए कैसे सोचते हैं, क्या है ये, ये समझाता हूं मैं, है ना। पहले समझना कोशिश करना, सब समझ में आता है। देखो होता क्या है, इतना पहले ऐसे बना लीजिए, मैं समझाता हूँ। देखो ये जो ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में जो पाई इलेक्ट्रॉन है ना, वो हमेशा ऐसा होता है कि कार्बन, देखो यहाँ पे कार्बन है और वहां ऑक्सीजन है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, ऑक्सीजन। तो वो पाई इलेक्ट्रॉन जब भी कूदेगा तो कहाँ जाएगा, ऑक्सीजन के ऊपर। ऐसा कभी नहीं होगा कि वो इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाए, कूद करके कार्बन की तरफ आ जाए, क्योंकि ये तो कार्बन है और वो ऑक्सीजन है, तो हमेशा कैसा होगा, ये ऐसा होगा। तो चलिए देखते हैं कि क्या ये इलेक्ट्रॉन ऊपर कूदना चाहता है। अगर मैं कहता हूं चलो अगर कूदना चाहता है तो नेगेटिव चार्ज यहां बनेगा, इलेक्ट्रॉन दोनों चले गए ऑक्सीजन के पास तो यहां बनेगा, इनका इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन चला गया ऊपर तो इस कार्बन पे प्लस बनेगा। तो देखो अगर ऐसा होता है तो ये वाला पार्ट देखो एरोमेटिक है, इसका मतलब ये काम आसानी से हो सकता है, ये काम आसानी से हो सकता है, डुएबल है, ये कर सकते हो, क्योंकि ये पाई बॉन्ड तोड़ने के बाद यहां एरोमेटिक बन रहा है और एरोमेटिक चीजें स्टेबल होती हैं, इसलिए ये पाई बॉन्ड तोड़ करके आप ऐसा बना सकते हैं। बल्कि मैं कहूं मॉलिक्यूल ऐसा ही ये आयनिक फॉर्म में रहना पसंद करता है with respect to this one. इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा, अब प्रश्न आता है क्या ये चीज यहां चलेगी? चलिए देखते हैं। बस यही पहचानना है कि क्या वो बॉन्ड टूटेगा या नहीं टूटेगा, बस इतनी सी बात पहचाननी है, बाकी कुछ और नहीं। ठीक है, देखिए मैंने क्या बताया था, हमें क्या करना, दोनों पाई इलेक्ट्रॉन को उठा करके ऑक्सीजन पर डालना है, फिर चेक करना है। दोनों इलेक्ट्रॉन यहां चले गए, लेकिन इस कार्बन को तो प्लस मिला। अगर इस कार्बन को प्लस मिला तो हे बालक इतने को देखो, रिंग को देखो, रिंग तो भैया एंटी एरोमेटिक है, और आपको पता है एंटी एरोमेटिक तो भैया एग्जिस्ट ही नहीं करते रूम टेम्परेचर पर, मतलब बनना ही नहीं चाहते, जीवन में एग्जिस्ट ही नहीं करना चाहते। अगर ये एग्जिस्ट नहीं करना चाहते तो क्या ये काम होगा? जवाब है नहीं। इसका मतलब कभी भी ये वाला पाई बॉन्ड इस तरीके से जीवन में नहीं टूटना चाहेगा, हमेशा वो डबल बॉन्ड करेक्टर में ही रहेगा, कभी वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा ही नहीं। अच्छा, अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, ये वाली जो बॉन्ड लेंथ है, ये अगर ये बॉन्ड लेंथ, अगर ये बॉन्ड लेंथ L1 है और यहां वाली ये वाली बॉन्ड लेंथ L2 है, तो L1 और L2 में बड़ा कौन, L1 और L2 में बड़ा कौन? तो आप कहेंगे देखो ये तो इसमें कभी जाएंगे नहीं, मतलब ये हमेशा डबल बॉन्ड रहेंगे, लेकिन ये हमेशा डबल बॉन्ड नहीं रहेंगे, ये भाई साहब ऐसा बनना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि ये एरोमेटिक है और एरोमेटिक है तो यहां पर खूब रेजोनेंस चलता रहेगा, तो ये प्लस चार्ज यहां थोड़े कम टाइम के लिए आएगा। पता है क्यों? क्योंकि रेजोनेंस होगा प्लस यहां आ जाएगा, फिर रेजोनेंस होगा प्लस यहां आ जाएगा, मतलब वो नाचता कूदता रहेगा प्लस इसी के अंदर। तो इसका मतलब दोबारा पाई बॉन्ड कम टाइम के लिए बनेगा। दोबारा सुन लीजिए, यहां पाई बॉन्ड आपको तोड़ना ही नहीं है, ये पाई बॉन्ड आप तोड़ करके डबल बॉन्ड करेक्टर में सिंगल बॉन्ड डाल दे रहे हो, इसलिए जहां कहीं भी सिंगल बॉन्ड बनाना आसान हो, आसानी से बन सकता हो, सिंगल बॉन्ड लाया जा सकता हो, वो हमेशा लेंथ में बड़ा होगा, वो हमेशा लेंथ में बड़ा होगा। तो L2 is greater than L1, और इसी से निकलता है डाइपोल मोमेंट। क्या? Dipole moment. Dipole moment is equal to होता है चार्ज मल्टीप्लिकेशन लेंथ। लेंथ किसकी ज्यादा है? इसके वाले की ज्यादा है, इसीलिए बोला जाएगा कि डाइपोल मोमेंट का अगर आप ऑर्डर देखेंगे तो फर्स्ट वन वाले का ज्यादा आएगा with respect to second. Sir ये फर्स्ट सेकंड कौन है? फर्स्ट मतलब ये, सेकंड मतलब ये। यहां पर तो डाइपोल मोमेंट जीरो के बराबर ही आएगा, बहुत ज्यादा डाइपोल मोमेंट आ ही नहीं सकता। डाइपोल मोमेंट क्या होता है? चार्ज इनटू लेंथ, ये केमिकल बॉन्डिंग में आप पढ़ते हो। अब कभी-कभी ऐसा दिया जाता है, चलो ये समझ में आता है कि ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज ले जाना चेक करना है, यहां तो कार्बन कार्बन है, अब क्या करें सर? तो आप क्या करिए, सोचिए कि अगर मैं पाई इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट कर दूं, देखो किधर शिफ्ट करने से फायदा होगा, सोच के देखो किधर शिफ्ट करने से फायदा होगा, सोचिए। तब तक मैं बनाता हूं, तब तक मैं सिग्मा स्केलेटन को बना करके एक बार देखता हूं। ये सिग्मा स्केलेटन है, ठीक है जी। सोचो सोचो, अरे नालायको सोच ले रे बालक। यहां पे देखो हमें क्या देखना है कि ये इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा। अगर मैं ये इलेक्ट्रॉन इस पांच वाले की तरफ दूंगा तो इस कार्बन पर नेगेटिव आएगा और इस कार्बन पर पॉजिटिव आएगा। अब एक बात देखो, अरे हे बालक अगर ऐसा होगा तो ये कौन है भैया? ये एरोमेटिक है, देख लो ये एरोमेटिक है ना, ये एरोमेटिक है ना, बोलो बोलो बोलो, ये एरोमेटिक है ना? यस एरोमेटिक है बॉस। अरे कैसी बात करते हैं, देखिए दो इलेक्ट्रॉन ही यहां, दो ही यहां, दो ही यहां, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, इसलिए एरोमेटिक है। लेकिन यहां देखिए, यहां देखिए भैया, यहां सिर्फ दो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू पाई इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब ये भी एरोमेटिक है, दोनों ही एरोमेटिक है। जब तक दोनों एरोमेटिक नहीं मिलेंगे तब तक ये पाई बॉन्ड इधर उधर शिफ्ट नहीं करेगा। इसका मतलब ये पाई बॉन्ड एक्चुअली ऐसे नहीं ऐसे रहता है, वो आराम से ये चीज बनना पसंद करेगा, क्योंकि जब वो टूटता है पाई बॉन्ड तो एरोमेटिक रिंग बना देता है। तो ध्यान रखिएगा, ये बात आपकी खोपड़ियों तक आनी चाहिए। और क्या रखना याद कि दोनों का एरोमेटिक होना जरूरी है। लॉजिकली लगा होगा कुछ।
अब तक का जो आपने पढ़ा ना वो सब कुछ आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ही पढ़ाया गया। अब उसको हम यूज करेंगे और उसको और मजबूत करेंगे, थोड़ा एक अपर लेवल पे ले जाएंगे। अब इनका यूज होगा। ये जो कॉन्सेप्ट्स हमने सीखे, aromaticity, hyper conjugation, resonance, mesomeric effect, inductive effect, इन सब का अब हम यूज करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। रिएक्शन इंटरमीडिएट्स हमारा टॉपिक है। आपको मैं बता दूं, जब कोई रिएक्शन होती है, जैसे मान लीजिए रिएक्टेंट ए जो है ये प्रोडक्ट बी में कन्वर्ट हो रहा होता है, तो इसके बीच में, रिएक्शन के बीच में वो कई स्पीसीज में कन्वर्ट होता है। तो ए जो है कई स्पीसीज में कन्वर्ट होता है और जिन स्पीसीज में कन्वर्ट होता है उन्हीं को रिएक्शन इंटरमीडिएट कहते हैं। मतलब एक ऐसी चीज जो रिएक्शन के बीच में बन रही है उसको रिएक्शन इंटरमीडिएट कहते हैं। इसको बहुत डिटेल में हम लोग आगे मैकेनिज्म में पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल क्या-क्या है, उनके बिहेवियर क्या है, उनके पैटर्न्स क्या हैं, उनको समझना है। और कोई नई बात नहीं, आप ये सब पढ़ चुके हैं। Carbocation, carbanion and free radical, इनको कहते हैं रिएक्शन इंटरमीडिएट। कार्बोकैटायन की बात करें तो कार्बन की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज होगा, कार्बेनायन की बात करें तो कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज होगा, फ्री रेडिकल की बात करें तो यहां पर कार्बन की खोपड़ी पर एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से मौजूद होगा। ये सब के बारे में आपको पता होगा। अरे प्लस का मतलब होता है इनका इलेक्ट्रॉन कोई लूट ले गया कार्बन का, नेगेटिव का मतलब होता है ये कार्बन किसी का इलेक्ट्रॉन लूट करके खुद अपने ऊपर रख लिया, इसके पास अपना इलेक्ट्रॉन तो है ही, दूसरे का भी लूट ले आया एक। इनका रेडिकल का मतलब होता है इनका ना किसी ने लूटा ना इन्होंने किसी से लूटा, अपना इलेक्ट्रॉन अपने पास रख करके खुश हैं, वो एक इलेक्ट्रॉन। ठीक है जी, तो ये इस तरीके से बताया जाता है। अच्छा जी, समझिएगा। अगली चीज क्या आती है, नेचर। ये जो कार्बन की खोपड़ी पर आप पॉजिटिव चार्ज देख रहे हैं और कार्बन पर बने हुए ये तीन बॉन्ड देख रहे हैं, इससे आपको अंदाजा लग चुका होगा कि अगर तीन बॉन्ड्स हैं तो यहां पर टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अच्छा, अगर छह इलेक्ट्रॉन मतलब कार्बन का ऑक्टेट पूरा नहीं है, मतलब उसका पेट भरा नहीं है। अगर पेट भरा नहीं है तो कहा जाता है कि वो electron, electron deficient, deficient, electron deficient species है। क्या है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है, कि मतलब इसको इलेक्ट्रॉन की कमी है, इसको भूख है अभी इलेक्ट्रॉन की। अच्छा जी, और ऐसे लोग जिनको इलेक्ट्रॉन के पेयर की जरूरत है, अगर कोई सामने से इलेक्ट्रॉन लेकर के इनको देने आ जाए एक पेयर, तो क्या ये लेंगे? हाँ, क्योंकि इनके पास छह इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन पाकर वो आठ हो जाएंगे। तो ऐसे लोग जो इलेक्ट्रॉन पेयर या लोन पेयर को एक्सेप्ट करते हैं, आगे भी हम इनको पढ़ाएंगे, उनको हम लुईस लुईस एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? लुईस एसिड कहते हैं। तो हमारा जो कार्बोकैटायन है वो लुईस एसिड है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है। आइए कार्बेनायन पे बात करें। कार्बेनायन में देखो कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज का मतलब होता है, आपको पीछे बताया गया था, नेगेटिव चार्ज का मतलब होता है एक इलेक्ट्रॉन इनका खुद का है, एक इलेक्ट्रॉन इन्होंने किसी का लूट लिया है, तभी नेगेटिव चार्ज यहां पे बन रहा होता है। इतनी बात समझ में आती है जी। अब सुनिएगा, यहां कार्बन पे चेक करिए कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन बॉन्ड बने तो छह इलेक्ट्रॉन तो यहां से आ गए, दो ये आठ, मतलब यहां पे पेट इनका भरा हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन रिच हैं, इनके पास इलेक्ट्रॉन की कोई कमी नहीं है। ठीक है जी, तो आप लिख सकते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन रिच हैं। ठीक है, यहां पर आप लिख लीजिए, वैसे तो सफिशियंट इलेक्ट्रॉन है लेकिन इलेक्ट्रॉन रिच इसलिए कह देते हैं, रिच है भैया, rich, R I C H, electron rich species है। ठीक है जी, ओके। लेकिन इनको देखिए, यहां पर तीन बॉन्ड मतलब छह इलेक्ट्रॉन, एक ये मिला लीजिए तो सात इलेक्ट्रॉन, तो सात क्या सफिशियंट है ऑक्टेट के लिए? नहीं, ऑक्टेट के लिए आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। हाँ, तो इसका मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है, ये एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है, ये शब्द हम वहां पर चिपकाएंगे। इतनी बात समझ में आ गया? Yes, okay. अगर एक बात मैं तुमसे पूछूं, बता ले जाओगे क्या ये लुईस एसिड है? नहीं। क्यों? क्योंकि केवल इसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, जबकि लुईस एसिड उनको बोलते हैं जो दो इलेक्ट्रॉन के पेयर को एक्सेप्ट करते हैं, इसलिए हम इनके लिए लुईस एसिड जैसा शब्द यूज नहीं करते हैं। ठीक है जी, आइए आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्या है? हाइब्रिडाइजेशन। यहां पर देखिए कार्बन ने तीन बॉन्ड बनाया है, तो स्टेरिक नंबर निकालना अगर आपको आता हो हाइब्रिडाइजेशन में, तो स्टेरिक नंबर क्या होगा? तीन बॉन्ड बना रखी तो यही तीन हो जाएगा, और स्टेरिक नंबर थ्री होने पर sp2 hybridisation होगा। अच्छा जी, तो यहां पर तो sp2 है, क्या कभी sp possible है? चलिए चेक करके देख लेते हैं। एक स्पीसीज मैं लिखता हूं, देखना, यहां जो कार्बन है इस पर कोई पूछ ले हाइब्रिडाइजेशन, तो देखिए यहां तो एक ही बॉन्ड है, एक यहां पर क्या होता है वैकेंट ऑर्बिटल होता है, तो यहां पर एक्चुअली sp hybridisation आता है। इसी तरीके से आप अगला भी लिख सकते हैं कि कार्बन है, इस तरीके से मान लीजिए हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, डबल बॉन्ड है, हाइड्रोजन है, और यहां पर पॉजिटिव चार्ज है। इस तरीके से देखें, कृपया ध्यान दें, अगर इस तरीके से बनाया जाए तो हम कहते हैं कि यहां पर जो हाइब्रिडाइजेशन है वो भी sp hybridisation है। एक सिग्मा इधर है, एक सिग्मा इधर है, तो दो सिग्मा के लिए हम sp hybridisation लिखेंगे, यहां पर भी sp hybridisation लिखेंगे। इतनी बात समझ में आती है? यस। तो यहां पर sp2 भी पॉसिबल है और sp भी पॉसिबल है। कैसे, वो मैंने बनाकर दिखा दिया है। यहां पर बात करिए, यहां आप कहेंगे स्टेरिक नंबर पर देखो एक जो है ये इलेक्ट्रॉन का पेयर है, एक इलेक्ट्रॉन का पेयर, और यहां पर देखो तीन बॉन्ड्स हैं, तो यहां पर टोटल कितने हो जाएंगे? फोर। इसका मतलब यहां पर sp3 hybridisation आया है। जिन बच्चों ने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ी होगी उनको मजा आ रहा होगा कि तो बड़ा आसान सी चीज है, sp3 होगा। सिमिलरली यहां पर आ जाइए, यहां पे स्टेरिक नंबर में जब लिखते हैं तो क्योंकि यहां पर इकलौता अकेला इलेक्ट्रॉन है तो इसको नहीं गिनते हैं स्टेरिक नंबर में, सिर्फ इनको गिनेंगे एक दो तीन, तीन sigma bond steric number three. Steric number three का मतलब sp2 टू हो जाएगा। I hope यहां तक की बातों में कोई दिक्कत, परेशानी और समस्या आपके तक नहीं पहुंच रही होगी। अगली बात है स्टेबिलिटी की, कि इनको स्टेबल कौन करेगा। एक बात बताओ, जिसको भूख लगी है, जिसके पेट में चूहे कूद रहे हैं, उसको रोटी खिलाना पड़ेगा, इनको इलेक्ट्रॉन खिलाना पड़ेगा। चलो भैया, इलेक्ट्रॉन खिलाने वाले लोग कौन होंगे? Electron donating group. Electron donating group, ऐसे ग्रुप, ध्यान दीजिएगा, ये इलेक्ट्रॉन मैं हटा रहा हूं, आप तो समझ ही गए हो कि छह इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। एक बात समझिएगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन इनको डोनेट करेंगे। जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, यही समझ लीजिए, जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो भैया इस कार्बन जिस पर कि प्लस चार्ज है उसको इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी मिलेगी। प्लस को इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी मिल रही है, मतलब प्लस चार्ज कम होता जाएगा। अरे भैया इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्जेस अगर आएंगे प्लस की तरफ तो ये प्लस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो लिखा जाएगा कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग स्पीसीज की वजह से यहां पर चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी कम हो जाती है। क्या? चार्ज डेंसिटी कम हो जाती है, और कहीं पर चार्ज डेंसिटी कम होती है तो उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। ये बात पहले भी हो चुकी है, एक बार दोबारा यहां पे बता दिया गया है, ठीक है जी। चार्ज डेंसिटी बात समझते हो? चार्ज डेंसिटी का मतलब जैसे मान लो कि इसके ऊपर ऐसे मान लो, मैं कहता हूं इसके ऊपर मान लो कि 10 के बराबर का प्लस चार्ज है। मैंने क्या किया, सामने से इलेक्ट्रॉन खिलाया और इसने 4 इलेक्ट्रॉन खा लिए, मान लो 4 इलेक्ट्रॉन खा लिए, तो 10 प्लस में से 4 इलेक्ट्रॉन मतलब 4 नेगेटिव चार्जेस आएंगे, तो सिर्फ कितने बचेंगे, 6 प्लस बचेंगे। तो उस तरीके से मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी आने से चार्ज जो है, ये जो पॉजिटिव चार्ज की डेंसिटी वो कम हो जाती है, और चार्जेस मॉलिक्यूल में जितने कम होंगे वो उतनी ज्यादा स्टेबल होते हैं। वो चार्जेस कौन से भी हों, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव, मैटर नहीं करता, ठीक। अब प्रश्न ये है कि कौन से वो लोग हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में गिने जाएंगे। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में या तो वो + एम होंगे, या तो वो क्या होंगे, + एम से स्टेबल कर रहे होंगे, या तो प्लस आई से कर रहे होंगे, या तो हाइपर Conjugation से कर रहे होंगे। और पीछे मैंने एरोमेटिसिटी भी बताया, एरोमेटिसिटी भी बताया, या तो एरोमेटिक करेक्टर से कैटायन को क्या कर रहे होंगे, स्टेबल। पीछे बताया ना कैटायन वाले क्या होते हैं, क्या किस तरीके से एरोमेटिक होता है। जब कोई भी चीज एरोमेटिक हो जाती है तो वो स्टेबल हो जाती है, क्योंकि उसमें एक smooth delocalisation of pi electron हो पाता है, तो इसकी वजह से ये चार्जेस कम हो जाते हैं और स्टेबल हो जाती है। ये कहानी आप तक पहुंच गई होगी। अब सुनिएगा, यहां कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है। एक बात बताओ, एक शख्स ने दूसरे का धन लूटा है, तो अगर आपको सिस्टम स्टेबल करना है तो नेचर कहेगा भैया इनका इलेक्ट्रॉन खींच लो, नेचर कहेगा भैया इनका ही इलेक्ट्रॉन खींच लो। तो ऐसे लोग लगाओ जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या करेंगे, कार्बन से इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को खींचेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इधर शिफ्ट होगी तो इस कार्बन पर जो नेगेटिव नेगेटिव चार्ज डेंसिटी है, शब्द पकड़िएगा, क्या बोला मैंने, नेगेटिव चार्ज डेंसिटी है। जो नेगेटिव चार्ज डेंसिटी है उसका क्या होगा, सुनिएगा ध्यान से, नेगेटिव चार्ज डेंसिटी कम हो जाएगी। क्या बात करते हैं, अरे भैया जब नेगेटिव चार्ज को हर तरफ से खींचा जाएगा तो इलेक्ट्रॉन या नेगेटिव चार्ज जो है डिस्ट्रीब्यूट होंगे पूरे मॉलिक्यूल पर, तो ओवरऑल स्टेबिलिटी आ जाएगी। तो ओवरऑल क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी आ जाएगी। कहीं पर भी चार्ज कम होंगे तो स्टेबिलिटी आएगी, यही ब्रह्म सत्य है, ये बात आपको आनी चाहिए। अब प्रश्न ये है कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन कौन से हैं, कौन कौन से लोग ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन खींचते हैं, तो ये है माइनस आई और माइनस एम, माइनस आई और माइनस एम। हाँ नो डाउट यहां पर एरोमेटिक भी लिखा जा सकता है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि कहीं कहीं एनायन वाले भी स्टेबल हो जाते हैं एरोमेटिक के चक्कर में, तो ये बात शायद आपको समझ में आई हो। रेडिकल के केस में सिर्फ इनको इलेक्ट्रॉन देने वाला चाहिए, इलेक्ट्रॉन डोनेट करवा दीजिए। तो यहां पर मान लीजिए मैंने प्लस आई ग्रुप लगा दिया तो इसको इलेक्ट्रॉन देगा। अगर मैंने मान लीजिए हाइपर Conjugation के लिए कोई ग्रुप लगा दिया तब भी यहां पर इलेक्ट्रॉन को मिलेगा ही। ये बात हमने पढ़ाई है, हाइपर Conjugation होता है फ्री रेडिकल में। बात एकदम पिक्चर क्लियर है। ओके आइए, इतनी बेसिक सी बात हो गई। अब मैं इसको थोड़ा और डिटेल में समझा देता हूं। देखो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन की बात की जाए, जैसे मान लीजिए मैं ले लेता हूं सी एच टू प्लस, कृपया ध्यान दीजिएगा, सी एच टू प्लस को अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से कनेक्ट किया जाए और दूसरे कंडीशन में सी एच टू प्लस को अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से कनेक्ट किया जाए तो क्या असर आता है। डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं, विड्रॉइंग ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींचने का काम करते हैं। एक बात बताओ बालक, कार्बोकैटायन पे कार्बन की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज है, तुम इलेक्ट्रॉन दोगे तो इनका पॉजिटिव चार्ज कम होगा और कहीं चार्ज कम होगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी, तो ऊपर वाले की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी विद रिस्पेक्ट टू नीचे के। नीचे वाले में देखो, एक तो बेचारा वैसे दुबला पतला आदमी, इसके पास छह ही इलेक्ट्रॉन, उसके इलेक्ट्रॉन भी तुम खींच लोगे तो ये चार्ज बढ़ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन कहीं से दूर जाता है, इस कार्बन के सेंटर से इलेक्ट्रॉन दूर जाएगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा और जितना ज्यादा चार्ज बढ़ेगा स्टेबिलिटी उसकी उतनी कम होगी। तो अगर मैं ए और बी की स्टेबिलिटी की बात करूं तो ए वाला जो है ज्यादा स्टेबल होगा। I hope यहां तक की बात समझने में कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं होगी। चलिए अब आपको एग्जाम्पल के थ्रू आपकी खोपड़ियों में ये बात डालते हैं। यहां देखो, यहां कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज। एक बात देखो, सिस्टम याद करो, कार्बोकैटायन के बगल में ये क्या है, अल्फा कार्बन है, ये अल्फा कार्बन है, ये अल्फा कार्बन है। क्या आपको नाइन अल्फा हाइड्रोजन्स दिख रहे हैं? Yes sir, nine alpha hydrogens के थ्रू हाइपर Conjugation होगा। क्या होगा? हाइपर Conjugation होगा। इतनी बात समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बोलो बोलो बोलो, सब के सब लोग बोलो क्या होगा? हाइपर Conjugation होगा। एक बात और बताओ, कुछ और है क्या? यस, यहां देखो सी एच थ्री क्या करेगा, सी एच थ्री आपको पता है प्लस आई इफेक्ट शो करता है, तो इस तरीके से सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट भी लगेगा और ये दोनों ही इफेक्ट इस कार्बोकैटायन को इलेक्ट्रॉन देने का काम करेंगे। तो यहां पर प्लस चार्ज थोड़ा कम होता जाएगा, स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। यहां पर देखिए, यहां पर तो सिर्फ थ्री अल्फा हाइड्रोजन है, ये अल्फा कार्बन है, इस पर तीन अल्फा हाइड्रोजन है, और सी एच थ्री क्या कर रहा है, प्लस आई के थ्रू इस सी एच टू प्लस को इलेक्ट्रॉन दे रहा है। I hope यहां तक की बात समझ में आई हो। यहां पर कोई भी सपोर्टिंग फैक्टर नहीं है, तो स्टेबिलिटी के हिसाब से ये ऑर्डर आएगा, क्योंकि यहां नाइन अल्फा हाइड्रोजन है, इसके जो है दस हाइपर कॉन्जुगेटिव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, यहां पर चार बनेंगे। तो जहां पे जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर वो उतना ज्यादा स्टेबल होता है। सिमिलरली जैसा कि रेजोनेंस में कहा करते थे, जिसके जितने ज्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे वो मॉलिक्यूल उतना ज्यादा स्टेबल होता है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई हो। चलिए ये सवाल कर लीजिए, ये ब्रह्म सत्य है, यहीं से कहानी खत्म हो जाएगी। देखना यहां पर सी एच टू प्लस है, देखना क्या होगा। सी एच टू प्लस में कार्बन पर क्या है, वैकेंट पी ऑर्बिटल, तो वो क्या करता है, ये खुद यहां से इलेक्ट्रॉन खींचने का काम करता है, तो पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां आगे जाएगा। क्यों जाएगा बताइए, ये इलेक्ट्रॉन क्यों जाएंगे? अरे सर यहां पर Conjugation है, देखिए ना, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, एक एटम ऐसा जहां पर पॉजिटिव चार्ज, यस जनाब, तो ये इलेक्ट्रॉन इस तरीके से ऊपर शिफ्ट होता है। यहां पर भी इलेक्ट्रॉन ऊपर की तरफ ऐसे शिफ्ट होगा, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा, शिफ्ट होगा, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन ऊपर की तरफ ही शिफ्ट होना चाहेगा। सब अब ये देखना है कि सब लोग तो शिफ्ट करा रहे हैं, लेकिन जो ये लोग लगे हैं ये कौन सा फैक्टर क्रिएट करेंगे, तो इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स। मतलब जो वो प्लस एम माइनस एम, इनको इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स कहते हैं। तो सुनना, तो यहां पर ऑक्सीजन की खोपड़ी पे क्या है, लोन पेयर, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर लोन पेयर, जो लोन पेयर रखता है वो क्या है, प्लस एम ग्रुप है, तो इसका प्लस एम इंपैक्टफुल है, है ना, प्लस एम इंपैक्टफुल तो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन इनको देगा, ये वाले भाई साहब जो है ऊपर इलेक्ट्रॉन देंगे। और देखो तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो किधर जा रहा है, टुवर्ड्स दिस पॉजिटिव चार्ज, तो इस पॉजिटिव चार्ज को खूब सारा इलेक्ट्रॉन मिल रहा है इस ग्रुप की वजह से भी, नीचे से एक ग्रुप भी सपोर्ट कर रहा है, पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को ऊपर भेज रहा है ताकि इस प्लस को मिल सके। तो अगर ये प्लस को खूब सारा नेगेटिव चार्ज मिलेगा तो इसका प्लस कम हो जाएगा, मतलब यहां पर चार्ज डेंसिटी कम होगी, तो ये सबसे ज्यादा स्टेबल दिखाई पड़ता है। लेकिन अगला देख लेते हैं, ये क्या है भैया, ये सी एच थ्री है, तो सी एच थ्री को ऐसे लिख देता हूं C H two and H, क्या C H two and H लिख देता हूं, समझना। सी एच टू एच में यहां पर कार्बन हाइड्रोजन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां पर इस तरीके से हाइपर Conjugation करेंगे। अरे सर बात समझ में आ गई, इसलिए देखो ये जो इलेक्ट्रॉन ऊपर जा रहे थे उसको सपोर्ट मिल रहा है, नीचे से पुश मिल रहा है, लेकिन ये पुश कैसा है, हाइपर Conjugation का पुश। दोबारा सुन लीजिए ये बात, क्या बोला मैंने, हाइपर Conjugation का पुश है भैया, और सी एच थ्री है तो प्लस आई भी होगा, सी एच थ्री का प्लस आई भी तो लगेगा, इस तरीके से भी भेजेगा और सिग्मा के थ्रू भी इलेक्ट्रॉन भेजता है, सिग्मा के थ्रू भी भेजता है। तो कुल मिला के इलेक्ट्रॉन यहां पर इकट्ठा होंगे, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी यहां पहुंचेगी तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज कम होगा तो ये भी स्टेबल होगा, लेकिन ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। पता है क्यों? क्योंकि यहां पर + एम है और यहां पर हाइपर Conjugation, और आपको पता है मेसोमेरिक ज्यादा इंपैक्टफुल होता है, उसकी इफेक्टिवनेस ज्यादा होती है। अच्छा, ये तो नॉर्मल बेंजीन, नॉर्मल बेंजीन के रिस्पेक्ट में कम से कम यहां कोई ऐसा तो है जो सपोर्ट करता है बेंजीन को कि भैया जाकर के इस सी एच टू प्लस को इलेक्ट्रॉन दो, इसलिए ये वाला आगे आएगा। यस, बात सही है। अगली चीज सुनिए, क्लोरीन का तो माइनस आई है भैया, ये इंपैक्टफुल होता है, है ना, तो क्लोरीन क्या करेगा, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन खींचेगा। अब देखो यहां पर इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, अरे बाप रे, ये इनका ही खून चूसने में लगे हैं, इसका मतलब ये तो स्टेबल नहीं होंगे। इनके रिस्पेक्ट में ये जो सी एच टू प्लस है यहां पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा पहुंच ही नहीं पाएगा, जबकि पहुंचाना है, क्यों पहुंचाना, ताकि प्लस चार्ज कम हो जाए, लेकिन ये तो उल्टा नीचे खींच रहा है, इसका मतलब ये लेस स्टेबल होगा, ये ठीक ठाक स्टेबल है। ये सी एन में देखिए, सी एन में आपने देखा होगा माइनस आई और माइनस एम दोनों दिखता है, तो मतलब पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो यहां है उस पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को ये उल्टा नीचे खींच रहा है, और सीएन का माइनस आई भी है, मतलब सिग्मा के थ्रू भी इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, पाई वाला इलेक्ट्रॉन भी खींच रहा है ये ग्रुप, तो इसका मतलब ये तो भरपूर खून चूस लेगा इस बेंजीन का, तो बेंजीन पूरा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नीचे की तरफ सपोर्ट करेगा तो ऊपर भेज ही नहीं पाएगा, अगर ऊपर नहीं भेज पाएगा तो इस सी एच टू प्लस में प्लस को इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेंगे तो यहाँ भरपूर चार्जेस बढ़ते जाएंगे, और जितना ज्यादा चार्ज होगा वो लेस स्टेबल होता जाएगा। यही ब्रह्मसत्य है, इतना ही जानना होता है। कार्बोकैटायन में यूजुअली ये चीज आपको देखने को मिलती है। बाकी ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। कॉन्सेप्ट सिर्फ इतना ही है। एक चीज होती है that is CPM, cyclopropyl methyl carbocation. तो पहले साइक्लोप्रोपाइल बनाते हैं, देखना साइक्लोप्रोपाइल, ये है साइक्लोप्रोपाइल, मतलब ये तो साइक्लोप्रोपेन है। यहां पर हम क्या कर रहे हैं देखना ध्यान से, cyclopropyl methyl carbocation, cyclopropyl methyl carbocation को ध्यान से समझ लीजिएगा। ये जो पॉइंट है यहां पर पॉजिटिव चार्ज है, यहां पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज, ये है साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकैटायन, ठीक है। क्या है साइक्लो, मतलब ये साइक्लोप्रोपेन है, उस पर सी एच टू प्लस ऐसा ग्रुप लगा हुआ है। अरे मैंने थोड़ा इज्जत से लिख दिया यार, बाड़ी बाकी ऐसे छोटा सा बना लो, देखो यही है सी एच टू प्लस, ये है साइक्लोप्रोपाइल, ये है methyl carbocation, simple cyclopropyl methyl carbocation. मैंने थोड़ा इज्जत से लिख दिया। होता क्या है यहाँ पे थोड़ा एक्सेप्शनल बिहेवियर देखने को मिलता है कि कार्बन, देखना ध्यान से, ये कार्बन और इस कार्बन के जो बीच के सिग्मा इलेक्ट्रॉन है ना, वो एक्चुअली इनको सपोर्ट करते हैं। सिमिलरली यहाँ वाला जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है वो भी इनको सपोर्ट करते हैं। तो फिलहाल आपको बस इतना जानना होता है कि यहाँ पे अगर मैं नंबरिंग कर दूं, नंबरिंग कर दूं वन टू three, one two three. तो वन और टू के बीच के जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है वो भी यहां शिफ्ट होकर के इस प्लस को इलेक्ट्रॉन देने आ जाते हैं, ये भी देने आ जाते हैं। ये सिर्फ यहीं पे होता है और किसी रिंग में देखने को नहीं मिलता। उसका रीजन ये है कि मेरे बालक ये जो ग्रुप है, देखना सॉरी ग्रुप नहीं, ये जो एंगल है, ये एंगल अगर ट्रायंगल में आप ये थीटा देखें तो कितना आएगा, इंटरनल एंगल 60 आएगा। लेकिन आपको पता है कि ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है या यहां जो कार्बन है वो कार्बन कैसा है, आप कहेंगे sp3 hybridised है। अरे बोलो रे बालक, ये कार्बन sp3 hybridised है, लेकिन अगर ये कार्बन sp3 hybridised है तब तो थीटा होना चाहिए था 109 डिग्री 28 मिनट होना चाहिए था इतना, लेकिन एक्चुअली है इतना। इसका मतलब क्या है कि यहां जबरदस्ती दो बॉन्ड को ऐसे पकड़ करके चिपकाया हुआ है। अगर आप इसको खोल दो, इसको खोल दो, दो बॉन्ड को यहां से मत पकड़ो, तो ये एक्चुअली इतने एंगल पर आना चाहेगा। इसका मतलब आपने जबरदस्ती उसको पकड़ रखा है। अगर आप जबरदस्ती दो बॉन्ड्स को एक दूसरे के साथ ऐसे कनेक्ट करेंगे तो वो अपने आप को थोड़ा तोड़ना चाहते हैं, तो उसी तोड़ने के चक्कर में वो क्या करते हैं, अपना इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट करते हैं, कहीं एक बार ये शिफ्ट करते हैं, एक बार ये शिफ्ट करते हैं। ये कोटा में डांसिंग रेजोनेंस करके पढ़ाया जाता है, बट डांसिंग रेजोनेंस कोई शब्द होता नहीं है एक्चुअली किसी भी बुक में, ठीक है। इसके लिए कोई और लैंग्वेज यूज होता है। सिंपली हमें ये जानना है कि जो सीपीएम होता है वहां पर ये जो इलेक्ट्रॉन है ये शिफ्ट होते हैं, ये शिफ्ट होते हैं, इनकी वजह से ये बहुत ही ज्यादा स्टेबल हो जाता है। तो इसको लिखा जाता है दिस इज एक्सेप्शनली स्टेबल. क्या बोलते हैं, दिस इज एक्सेप्शनली स्टेबल. जैसे कि मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूं कुछ लोग, आप पहचानेंगे, आपको आनंद आएगा, किससे ज्यादा बता रहा हूं मैं, ठीक है जी। देखना भैया ध्यान से, इसको कहते हैं ट्रोपीलियम कार्बोकैटायन, इसका नाम है ट्रोपीलियम कार्बोकैटायन, ठीक है। कंपैरिजन एक करवा देता हूं, छोटा सा हिंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहां पर देखिए डबल बॉन्ड है, इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, ये दोनों एरोमेटिक है, ये पहले बताया जा चुका है। लेकिन यहां पर देखो, यहां पर तो केवल यही दो इलेक्ट्रॉन्स है, कृपया ध्यान देना, ये जो दो इलेक्ट्रॉन है, यही दो इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे इस तरीके से और इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक। लेकिन यहां पर खूब सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, ये यहां आएगा तो फिर पॉजिटिव चार्ज यहां आएगा, फिर ये यहां आएगा, तो मतलब यहां बहुत सारे क्या होंगे, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। इसके सात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनते हैं, बना करके चेक कर लीजिएगा, सेवन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, ये खुद ही बहुत ज्यादा स्टेबल है। तो अगर ये स्टेबल है तो ये उससे भी ज्यादा स्टेबल है, इसीलिए कहा जाता है ये एक्सेप्शनली थोड़ा सा ज्यादा ही स्टेबल निकल जाता है। बस ये बात आपकी खोपड़ी तक जानी चाहिए। ये तो एरोमेटिक है, लेकिन इस एरोमेटिसिटी में भी देखो इलेक्ट्रॉन कितना ज्यादा मूवमेंट कर रहा है। इलेक्ट्रॉन जितना ज्यादा मूवमेंट करेगा, जितना ज्यादा डीलोकलाइज होगा, वो उतना ज्यादा स्टेबल होगा। इसलिए इन दोनों में ये ज्यादा स्टेबल है, लेकिन इससे भी ज्यादा स्टेबल ये निकल के आता है। ये बात आपको खोपड़ी में रखनी है एज इट इज जैसा बताया गया है, ठीक है। वैसे बहुत सारा कुछ एक्सप्लेनेशन इसका है, लेकिन वो अभी आपके इतना काम की बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, that is rearrangement of carbocation. अब होता क्या है, आपको भी पता है कि जैसे जैसे इंसान बढ़ता है उसको क्या चाहिए होता है, स्टेबिलिटी चाहिए होती है। अब स्टेबल होने के लिए वो अपनी एक जगह को छोड़कर एक दूसरी जगह पर जा सकता है ताकि वो अपने आप को स्टेबल महसूस कर सके। लेकिन अगर स्टेबल महसूस नहीं करेगा वहां तो वहां जाना ही नहीं चाहेगा। सिंपल बात क्या कहना चाह रहा हूं, यहां पर लिखा रीअरेंजमेंट, रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन। आपको दिया गया एक कार्बोकैटायन जहां पर कार्बन पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। ध्यान देना, एक ऐसा कार्बन जिससे सिर्फ एक कार्बन लगा हो, तो आपने आईयूपीएसी में पढ़ा था ये कार्बन कैसा होगा, वन डिग्री कार्बन है। इसको क्या कहेंगे, one degree carbocation, one degree carbocation, ये वन डिग्री कार्बोकैटायन है, ठीक है जी, जिससे सिर्फ एक कार्बन जुड़ा हुआ है। क्या वन डिग्री कार्बोकैटायन अपने आप को किसी ऐसे तरीके से रीअरेंज कर दे कि वो ज्यादा स्टेबल हो जाए? चलिए चेक करते हैं। अगर इस वन डिग्री कार्बोकैटायन की बात की जाए तो यहां पर क्या होगा, ये जो ये जो सी एच टू ग्रुप है उससे प्लस आई इफेक्ट के थ्रू, प्लस आई इफेक्ट के थ्रू इसको स्टेबिलिटी मिलेगी। देखो इसको वन डिग्री को यहां पर प्लस आई के थ्रू स्टेबिलिटी मिलेगी, और इस कार्बन पर जो दो हाइड्रोजन हैं उनकी वजह से, दो अल्फा हाइड्रोजन की वजह से हाइपर Conjugation लगेगा। देखो दो अल्फा हाइड्रोजन, एक ये एक ये, अरे बालक ये अगर सी एच टू प्लस है, ये कार्बोकैटायन है, तो उसके बगल वाला carbon alpha carbon, alpha carbon पर दो हाइड्रोजन, अगर अल्फा कार्बन पर दो हाइड्रोजन तो ये दोनों क्या करेंगे, इधर की तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करके इस प्लस चार्ज को कम करेंगे तो स्टेबल करेंगे। तो दो फैक्टर यहां पर दिख रहा है मुझे वन डिग्री कार्बोकैटायन में। क्या यहां पर कुछ ऐसा किया जा सकता है कि ये टू डिग्री कार्बोकैटायन हो जाए? चलो देखते हैं। तो होता क्या कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो ये बॉन्ड है, कृपया ध्यान देना, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो ये बॉन्ड है वहां पर ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के हाइड्रोजन इसके ऊपर शिफ्ट हो जाता है। शिफ्ट क्यों होता है अभी समझ में आ जाएगा, फिलहाल जानिए शिफ्ट होता है, ठीक है। अभी क्या हुआ, हमने क्या किया, देखो जो चीज हमने नहीं छेड़ी उसको एज एज इट इज छाप लीजिए। तो ये क्या है, C H two C H. अब देखिए क्या हो रहा है, ये जो सी एच टू है, ये जो सी एच टू है उसको हमने यहां से एक्चुअली हाइड्राइड निकलवा दिया। हाइड्रोजन को बोला भैया देखो एक तुम्हारा इलेक्ट्रॉन है वो तुम अपना ले ही लो, कार्बन वाला इलेक्ट्रॉन लेकर के भी तुम इधर शिफ्ट हो जाओ, मतलब H नेगेटिव बन जाएगा। अरे भाई हाइड्रोजन के पास अपना इलेक्ट्रॉन था, कार्बन वाला ले लेगा तो क्या बोलेंगे, H नेगेटिव, है ना। तो H नेगेटिव लेकर के वो इधर शिफ्ट हो गया, तो वो जो नया शिफ्ट हुआ हाइड्रोजन है वो देखिए मैंने यहां लगा दिया। अच्छा, अगर इलेक्ट्रॉन कार्बन का चला गया तो इस कार्बन की खोपड़ी पर प्लस चार्ज आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? यस सर आएगा। इसको कहते हैं, इसको कहते हैं कि देखो एक कार्बन बगल वाले कार्बन पर चला गया, मतलब इसको कहते हैं one two hydride shift, one two hydride shift. क्या? वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, एक जगह से दूसरे जगह पर हाइड्राइड लेकर के जा रहे हैं, क्यों? ताकि हम टू डिग्री कार्बोकैटायन बना सकें। इसको हम क्या कहते हैं, ये हमारा टू डिग्री कार्बोकैटायन है। और टू डिग्री कार्बोकैटायन क्यों? क्योंकि इस कार्बन से दो कार्बन कनेक्टेड हैं। और एक बात देखिए, इसको कौन कौन लोग स्टेबल कर रहे हैं, तो आप कहेंगे इसको दो तरफ से प्लस आई मिल रहा है, इसको देखिए दो तरफ से प्लस आई मिल रहा है, जबकि यहां सिर्फ एक तरफ से प्लस आई मिल रहा था। तो एक फायदा यह हुआ कि दो तरफ से प्लस आई मिलेगा। दूसरा देखो C H three C H three मतलब सिक्स अल्फा हाइड्रोजन का हाइपर Conjugation भी मिल रहा है, इसका मतलब ये वाला ज्यादा स्टेबल है। तो एक अनस्टेबल चीज अपने आप को हर बार एक स्टेबल चीज में कन्वर्ट करना चाहती है। तो इस रीअरेंजमेंट का ड्राइविंग फोर्स क्या है, इसको कौन करवाना चाहता है? तो भैया उसको करवाना चाहता है स्टेबिलिटी। इस पूरी सृष्टि में लोग स्टेबिलिटी के लिए ही काम कर रहे हैं। पहले पेट भर लेते हैं, जब पेट भरा रहता है फिर स्टेबिलिटी देखते हैं। स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा है? टू डिग्री कार्बोकैटायन की ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू वन डिग्री, इसीलिए ये रिएक्शन एक तरीके समझिए इधर की तरफ शिफ्ट हो जाती है। इसको कहते हैं रीअरेंज करना। कार्बोकैटायन पहले वन डिग्री पर था लेकिन अब टू डिग्री पर है, तो वो रीअरेंज हुआ। लेकिन देखिए क्या मॉलिक्यूल में कोई और बदलाव हुआ? जितने कार्बन यहां है उतने कार्बन यहां है, जितने हाइड्रोजन यहां है उतने हाइड्रोजन यहां है, मतलब मॉलिक्यूल में बहुत बदलाव नहीं हुआ, सिर्फ रीअरेंजमेंट हुआ है। तो रीअरेंजमेंट हुआ है भैया। अच्छा, ये बात समझ में आ गई। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स आपने क्लासेस में करे होंगे, उनको एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए। आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए कि क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। अगर ये आपको आ गया तो फिर कुछ भी नहीं बचता। ठीक है जी। अगली चीज क्या है? Ring expansion. रिंग एक्सपेंशन देखते हैं भैया, देखना यहां पे एक फोर मेंबर्ड रिंग है और ये रहा प्लस। अब आपको मैं बता दूं क्या होता है रिंग की स्टेबिलिटी की अगर बात की जाए तो six membered is more stable, six membered ring is more stable than five membered and five membered is more stable than four membered. ठीक है जी, ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर है, है ना, रिंग के स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। रिंग ज्यादा स्टेबल तब माना जाता है जब उसमें सिक्स कार्बन हो, मतलब इस तरीके से सिक्स कार्बन। अभी दिखा देता हूं बना करके, फाइव वाला, इसके बाद फोर वाला, देखते हैं। देखना यहां पर मैं अपनी नंबरिंग कर देता हूं, अदरवाइज होगी दिक्कत। ठीक है, यहां पे यहां पे मैं रख देता हूं वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर। जानबूझ के मैंने इधर नंबरिंग करी है। होता क्या, समझना ध्यान से, ये बड़े काम की बात है। होता क्या है कि यहां जो सी एच टू प्लस है, जब सी एच टू प्लस किसी रिंग के बाहर प्रेजेंट हो इस तरीके से, तो ये सोचता कि देखो मैं तो फोर मेंबर्ड हूं, क्या मैं अपने आप को फाइव मेंबर्ड बना सकता हूं? क्योंकि अगर मैं फाइव मेंबर्ड हो गया तो मैं ज्यादा स्टेबल हो जाऊंगा। यहां कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू के बीच में जो एक आपको बॉन्ड दिख रहा है उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे। होता क्या है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आ जाते हैं इस वाले कार्बन की तरफ। देखिए यहां का इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां पर जाएगा, तो होगा क्या, एक एक स्टेप बता के आपको समझाया जाएगा, निश्चिंत रहिए। जिस पार्ट को तोड़ रहे हैं, इस बॉन्ड को मैं तोड़ रहा हूं और इसका इलेक्ट्रॉन मैं यहां लगाऊंगा, तो यहां पर बनाने की तो जरूरत है नहीं, बाकी चीज को एज इट इज बना लीजिए।
बाकी चीज को एज इट इज बना लीजिए। देखिएगा ध्यान से, देखिएगा भैया ध्यान से, ये चीज यहां हो गई, यहां के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आ गए, इसका मतलब हमने क्या किया, इसको आपस में कनेक्ट कर दिया। देख लीजिए यहां के दोनों इलेक्ट्रॉन मैंने उठाए और कार्बन नंबर टू को इस वाले कार्बन से कनेक्ट कर दिया, कार्बन नंबर टू को इस वाले कार्बन से। देखिए दो को मैंने यहां कनेक्ट कर दिया, लेकिन वन को हमने अभी कुछ नहीं किया, ये फोर है और ये थ्री है। देखिएगा समझ में बात आई, यहां का इलेक्ट्रॉन उठा के हमने यहां कनेक्ट कर दिया। अब एक बात देखो, कार्बन नंबर वन का तो इलेक्ट्रॉन लेकर के आप चले गए यहां पर बॉन्ड बनाने, इसका मतलब कार्बन वन का इलेक्ट्रॉन कहीं चला गया तो इस पर प्लस चार्ज आएगा। क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा। इसको थोड़ा ठीक से लिखें तो ये एक फाइव मेंबर्ड रिंग है, ये एक फाइव मेंबर्ड रिंग है, देख लीजिए फाइव मेंबर्ड रिंग है, है ना। फोर, चार कार्बन यही है, एक और आ गया रिंग के अंदर ही आ गया ये, तो पांच कार्बन हो गए, और उसमें से किसी एक कार्बन पर प्लस बना हुआ, तो उसमें कहीं भी एक प्लस बना दीजिए बस। ये दोनों एक ही बात है भाई, ये दोनों एक ही स्ट्रक्चर है। तो ये जो फोर मेंबर्ड रिंग है वो अपने आप को फाइव मेंबर्ड रिंग में कन्वर्ट करती है ताकि वो स्टेबल हो सके। इसी तरीके से आप अगला प्रैक्टिस करके देखेंगे कि ये जो फाइव मेंबर्ड रिंग है उसमें क्या होगा, देखना ध्यान से। जैसे कार्बन नंबर वन है, टू थ्री फोर फाइव, होगा क्या यहां पर, यहां पे कार्बन नंबर वन टू के बीच का जो दो इलेक्ट्रॉन होगा वो उठ करके यहां पर बॉन्ड बनाने आ जाएगा। जब बॉन्ड बनाएगा, देखिए हमेशा ऐसा किया करिए इनिशियल डेज में कि भैया हमेशा ऐसा बनाइए जो बॉन्ड तोड़ रहे हो उनको छोड़ दीजिए, बाकी को एज इट इज छाप लीजिए। तो यहां पर सी एच टू, यहां पर क्या किया हमने, कनेक्ट कर दिया। देख लीजिएगा भैया यहां पर एक कार्बन है, इसलिए बना दे रहा हूं ताकि पता रहे, नहीं तो लगेगा कार्बन ही नहीं है। ठीक है जी, यहां पर एक कार्बन है, ये वाला कार्बन नंबर टू है। कृपया ध्यान दें, यहां जो कार्बन नंबर वन था ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। देख लीजिए यहीं से नंबरिंग गई थी ना, तो ये आ गया। और बताइए कार्बन नंबर वन का इलेक्ट्रॉन तो उठ करके चला गया यहां बॉन्ड बनाने, मतलब वन पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा। इसको थोड़ा इज्जत से बनाओगे तो आपको एक सिक्स मेंबर्ड रिंग दिखेगा और इस सिक्स मेंबर्ड रिंग पे एक कार्बन पर कहीं पर प्लस बना दीजिए। अभी तो बना ही सकते हैं इस तरीके से, तो ये दोनों एक ही बात है। तो इसको कहते हैं रिंग एक्सपेंशन। ठीक है, ये भी एक रीअरेंजमेंट हुआ कि भैया हमने देखा कि फोर मेंबर था उसको फाइव मेंबर बनाना पॉसिबल था तो बना दिया, एक फाइव मेंबर था उसको सिक्स मेंबर बनाना पॉसिबल था तो बना दिया। अच्छा जी, आइए देखते हैं क्या रिंग का कॉन्ट्रैक्शन पॉसिबल है, क्या रिंग कॉन्ट्रैक्शन पॉसिबल है? यस, एक ही जगह पर स्पेशली देखने को मिलेगा, या सेवन मेंबर रिंग हो और उसको सिक्स मिलाना चाहें तो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। यहां पर देखिएगा ये स्पेशल कंडीशन है, पढ़ा भी चुका हूं मैं। यहां कार्बन पर क्या है, प्लस चार्ज है, ध्यान से सुनिएगा, यहां पर प्लस चार्ज है, यहां पे मैं वन दे देता हूं, यहां पर टू, यहां पर थ्री, यहां पर फोर। अब होगा क्या, कृपया ध्यान से सुनिएगा। कार्बन नंबर टू और थ्री, देखिए फोर मेंबर था ना, अभी सुनिएगा, टू और थ्री के बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इन इलेक्ट्रॉन्स को उठाइए, वन से कनेक्ट कर दीजिए। अभी जो बना रहा हूं सुनते जाएंगे तो आनंद आएगा, अदरवाइज दुख तकलीफ समस्याएं जीवन में आना शुरू हो जाएंगी।
देखिए कौन सा बॉन्ड मैंने तोड़ा, टू थ्री तोड़ दिया, तो ये मैंने तोड़ दिया, ठीक। और अब मैंने क्या किया, जो दोनों इलेक्ट्रॉन थे उसमें कार्बन नंबर थ्री को वन से कनेक्ट कर दिया, वन को थ्री से कनेक्ट कर दिया। देखिए क्या किया मैंने, वन को थ्री से कनेक्ट कर दिया, तो यहां पर फोर, यहां पे वन, यहां पे थ्री और यहां पे टू। देखिए ये दिख रहा है, हमने क्या किया, यहां का दोनों इलेक्ट्रॉन उठाया, यहां पर बॉन्ड बना दिया, तो यहां का बॉन्ड खत्म हो गया। अच्छा, लेकिन सोचो ये जो कार्बन है, यहां पे कार्बन नंबर टू है, वहां का इलेक्ट्रॉन ऊपर चला गया, मींस वहां पर इलेक्ट्रॉन नहीं है। अगर इलेक्ट्रॉन नहीं है तो हे बालक मेरे साथ बोलिए, यहां पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा। इसको थोड़ा इज्जत से बना लीजिए, इज्जत से बनाएंगे तो एक ट्रायंगल है, देखिए एक ट्रायंगल है और उसके एक कार्बन पर एक कार्बन होगा जहां पर पॉजिटिव चार्ज है। क्या मैं इसको साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकैटायन कह सकता हूं? यस कह सकते हैं। और आपको पता है ये तो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, इसलिए ये प्रोसेस अपने आप हो जाएगा। यूजुअली हमें देखने को मिलता है कि रिंग का एक्सपेंशन होता है ताकि सिक्स मेंबर रिंग बनाया जा सके फाइव से, फाइव बनाया जा सके फोर से, लेकिन यहां पर फोर मेंबर थ्री मेंबर में चला गया, रिंग कॉन्ट्रैक्ट हो गई, छोटी हो गई, क्योंकि वो ज्यादा स्टेबल चीज बना पा रही है। तो एकलौता फैक्टर है पूरे रीअरेंजमेंट का स्टेबिलिटी, जो जहां ज्यादा स्टेबल है वो उसमें जाना चाहता है। कृपया इसको और प्रैक्टिस करके स्ट्रॉन्ग कर लिए कॉन्सेप्ट को। आइए कार्बेनायन की स्टेबिलिटी देखते हैं। ये तो बड़ा आसान है, हमें क्या देखना है, कौन इलेक्ट्रॉन ज्यादा खींच रहा है। ये तो देखो इलेक्ट्रॉन देने वाले लोग लगे, ये इलेक्ट्रॉन देंगे, ये इलेक्ट्रॉन देंगे, हमारा कार्बेनायन यहां है, तो यहां नेगेटिव चार्ज पर क्या होगा, चार्ज डेंसिटी खूब ज्यादा होगी। अगर चार्ज नेगेटिव चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी, क्योंकि सब लोग दे रहे हैं, तो ये सबसे कम स्टेबल होगा। सिंपल बात है। नेगेटिव चार्ज कहां पर ज्यादा है कहां पर कम है, ये देखिए थोड़ा ज्यादा क्यों होगी, क्योंकि ये सपोर्ट करेंगे, इनके रिस्पेक्ट में यहां ज्यादा होगी, मींस यही सबसे ज्यादा स्टेबल है। आपको पता ही है कि हमें क्या करना है, कार्बेनायन से इलेक्ट्रॉन खींचना है, इलेक्ट्रॉन देना नहीं है। अगर आपने इलेक्ट्रॉन दिया तो यहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ेगी, चार्ज की डेंसिटी बढ़ने पर स्टेबिलिटी कम हो जाती है। अगली चीज देख लेते हैं। अगली चीज में आपको क्लोरीन्स दिखेंगे। क्लोरीन्स क्या करेंगे भैया, देखो क्लोरीन सिग्मा से इलेक्ट्रॉन यहां से खींचेंगे इस कार्बन से, और ये कार्बन इससे इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, तो इस कार्बन पर जो चार्ज की डेंसिटी है वो क्या होने लग जाएगी, कम होने लग जाएगी। ये चार्ज की डेंसिटी बता रहा हूं, नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी कम होने लग जाएगी। क्यों? क्योंकि इनके इलेक्ट्रॉन सिग्मा के थ्रू क्लोरीन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अच्छा जी, चार्ज डेंसिटी के कम होने से ये चीज ज्यादा स्टेबल फील होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक ही क्लोरीन है और एक क्लोरीन उतना इंपैक्ट नहीं ला सकता ना जितना कि ये ला सकते हैं। यहाँ पे भी नेगेटिव चार्ज जो होगा वो थोड़ा कम होगा, लेकिन उतना कम नहीं होगा जितना यहाँ पे कम होगा। यहाँ तो उल्टा काम है भैया, सी एस थ्री तो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, उल्टा यहाँ चार्ज बढ़ा रहा है। जहां पे चार्ज ज्यादा होगा वो लेस स्टेबल, इस यहाँ पर इससे तो थोड़ा सा क्या है कम चार्ज है, लेकिन यहाँ पर एकदम ही कम चार्ज है तो सबसे ज्यादा स्टेबल है। तो नेगेटिव चार्ज जहां पे सबसे कम वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। अगली चीज क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट, ये उल्टा समझ जाते हैं बच्चे, है ना। यहाँ पर एक्चुअली, यहाँ पर एक्चुअली आप लगाते हैं minus I effect. Minus I लगेगा, लेकिन एक खास बात, यहां पर क्या होता है, क्लोरीन के अंदर वैकेंट डी ऑर्बिटल है, तो ये नेगेटिव चार्ज ना डायरेक्ट वैकेंट डी ऑर्बिटल में कूद सकता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल में कूद सकता है, इनके वैकेंट डी ऑर्बिटल में कूद सकता है। सिग्मा के थ्रू तो इनके चार्ज डेंसिटी खींचे ही जाएंगे, लेकिन यहां पर वैकेंट डी ऑर्बिटल आपको पढ़ाया गया था ना कि अगर सामने वैकेंट डी ऑर्बिटल आ गया तो वो क्या करता है, माइनस एम का काम करता है। क्लोरीन, क्लोरीन के पास क्या होता है, डी ऑर्बिटल, क्योंकि, क्योंकि बोलो कौन बता पाएगा, अरे भैया क्लोरीन थर्ड पीरियड एलिमेंट में है और थर्ड पीरियड एलिमेंट के बाद एस पी डी होता है। क्लोरीन ने सिर्फ एक बॉन्ड बनाया है, ठीक है, आठ इलेक्ट्रॉन रखे हैं, तो यहाँ पर वैकेंट डी ऑर्बिटल है। वैकेंट डी ऑर्बिटल तो ये इलेक्ट्रॉन इनमें शिफ्ट होंगे। अगर इलेक्ट्रॉन इनमें शिफ्ट होंगे तो हम कहेंगे यहाँ पर एक तरीके का माइनस एम ग्रुप है। क्लोरीन एक तरीके का माइनस एम ग्रुप की तरह बिहेव करने लग जाता है, इसलिए ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। यहां पर आप कभी भी इसमें मत डालिएगा, फ्लोरीन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, फ्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल ही नहीं होता कभी भी। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन सेकंड पीरियड एलिमेंट है, उसके पास या तो एस ऑर्बिटल है या तो पी ऑर्बिटल है, डी ऑर्बिटल होता ही नहीं है किसी सेकंड पीरियड एलिमेंट के पास। तो यहां पर ये माइनस एम वाला फैक्टर नहीं है, केवल माइनस आई का फैक्टर है, लेकिन केवल माइनस आई का फैक्टर तो लगाना नहीं है, माइनस एम भी लगाना है और माइनस आई भी लगाना है। तो ये दो फैक्टर यहां पर पॉसिबल है, लेकिन यहां पर सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ यहां पर इलेक्ट्रॉन ऐसे खींचे जाएंगे माइनस आई से। तो माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट होने की वजह से ये ज्यादा स्टेबल होता है। आइए एक बार देख लेते हैं इसको। यहां पर क्या है, यहां कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज दिख रहा है। आपको पता है कि कार्बन की खोपड़ी पर जो नेगेटिव चार्ज ये हमें कम करना है। कम कैसे होगा? जब जो बेंजीन से लोग लगे हैं वो इलेक्ट्रॉन नीचे की तरफ खींचे, तो ये NO2 क्या करेगा, ये पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ नीचे खींचेगा। देखो पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऐसे नीचे आती है, देखना ये नीचे आएगी, देखना ये नीचे आएगी, देखो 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 पूरा रेजोनेंस बनता हुआ दिखेगा। ये नेगेटिव चार्ज यहां आएगा, तो पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी सीधा NO2 की तरफ जा रही है और NO2 यहां पर माइनस एम ग्रुप की तरह काम कर रहा है, माइनस एम ग्रुप की तरह काम कर रहा है और ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को नीचे की तरफ खींचते हुए लेके जाएंगे, तो यहां पर चार्जेस क्या होंगे, कम होंगे। यहां पर चार्ज डेंसिटी, यहां पर क्या होगा, चार्ज डेंसिटी, यहां पर चार्ज डेंसिटी क्या होगी, कम होगी। अगर चार्जेस कम होंगे, नेगेटिव चार्जेस कम होंगे, तो हम ये कहेंगे कि हे बालक चार्ज डेंसिटी कम तो स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा होने वाली है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि हमें माइनस एम भी दिख रहा है और माइनस आई भी। NO2 का माइनस एम माइनस आई दोनों लगता है, वो पाई इलेक्ट्रॉन भी खींचता है और सिग्मा के थ्रू भी खींचता है। तो सबसे ज्यादा इंपैक्टफुली इलेक्ट्रॉन नीचे की तरफ शिफ्ट होंगे, कार्बन पर चार्ज डेंसिटी कम होगी तो यही ज्यादा स्टेबल होगा। लेकिन यहां देखिए क्लोरीन सिर्फ माइनस आई से खींचेगा, तो ये भैया पाई इलेक्ट्रॉन को नहीं खींच रहे हैं, सिर्फ सिग्मा इलेक्ट्रॉन के थ्रू यहां पर आप क्या करेंगे, नीचे की तरफ बुलाएंगे। देखो यहां से सिग्मा के थ्रू जाएंगे तो सिग्मा के थ्रू उतना इलेक्ट्रॉन नहीं खींचा जा सकता, इसलिए पीछे आएंगे। लेकिन यहां देखो वहां तो कोई फैक्टर ही नहीं है, है ना। यहां पर आप क्या कहेंगे कि भैया जी ये इसके पीछे आएंगे। क्यों? क्योंकि कम से कम यहाँ माइनस आई तो है, यहाँ कोई ग्रुप ही नहीं है। यहाँ देखो बवाल, यहाँ ओ सी एस थ्री में क्या है, ये तो भैया उल्टा इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है। ये देखो यहाँ इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हो जाएगा, ये देखो यहाँ पे, और एक जगह पर यहाँ ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इकट्ठा हो रही है। नीचे से इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर की तरफ ढकेला जाएगा किसके द्वारा, + एम ग्रुप के द्वारा, तो यहाँ पर चार्ज की डेंसिटी बढ़ेगी। अगर चार्ज की डेंसिटी बढ़ेगी तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। तो यही लॉजिक लगाना है। अगली बात है स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल पर। तो रेडिकल में भी वही कहानी है कि आपको क्या देखना है, hyper conjugation and inductive effect primarily, resonance भी देखना है। देखना यहां पर कहा जाएगा तीन ये तीन ये, कितने अल्फा हाइड्रोजन हो गए, कितने हो गए भैया, छह अल्फा हाइड्रोजन है, छह अल्फा हाइड्रोजन है। और, और देखिएगा यहां पर बेंजीन के अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन आप आगे करेंगे, एक इधर करेंगे, इस तरीके से फिर इसमें रेजोनेंस चलता है। यह बात आपको पढ़ाई जा चुकी है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, बेंजीन का भी क्या सपोर्ट मिल रहा है, बेंजीन के, बेंजीन के इलेक्ट्रॉन का भी सपोर्ट मिल रहा है। देखो एक इलेक्ट्रॉन आगे आ रहा है, तो जो एक इलेक्ट्रॉन था वो क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी खत्म होने लग जाएगी। तो कुल मिला के ये ज्यादा स्टेबल फील कर रहा है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप कहोगे कि तीन अल्फा हाइड्रोजन है, बेंजीन तो है ही है, बेंजीन वाला फैक्टर यहाँ कॉमन है, यहाँ भी कॉमन है, लेकिन यहाँ छह अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ तीन अल्फा हाइड्रोजन है। इसमें आइए, यहाँ देखो बेंजीन का फैक्टर ही गायब कर दिया। बाकी देखिए क्या है, यहाँ पर तीन अल्फा हाइड्रोजन है, बाकी इस पर देखिए कितने अल्फा हाइड्रोजन है, दो। तो इस कार्बन पर दो और इस पर तीन, मतलब यहाँ पर टोटल कितने, पांच अल्फा हाइड्रोजन है, लेकिन बगल में बेंजीन नहीं है, है ना। पांच के बजाय भैया एक और भी तो है, ये देखो एक हाइड्रोजन। तो यहाँ पे छह अल्फा हाइड्रोजन है, लेकिन बेंजीन के थ्रू जो स्टेबिलिटी मिलती है वो स्टेबिलिटी इसको नहीं मिलेगी। कम से कम जहां बेंजीन प्रेजेंट है वो ज्यादा स्टेबल होता है। तो ये ऑर्डर बन जाएगा। समझ में बात आ गई? देखो अगर कंपैरिजन करोगे तो लगेगा अरे सर यहाँ तो तीन अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ तो छह है, तो आप सोचना कि कम से कम तीन अल्फा हाइड्रोजन साथ साथ बेंजीन के रेजोनेंस की भी तो स्टेबिलिटी है, बेंजीन के रेजोनेंस की स्टेबिलिटी और रेजोनेंस का इंपैक्ट ज्यादा होता है with respect to hyper conjugation के। अच्छा जी, यहां पर और यहां पर कंपैरिजन बड़ा आसान है। यहां पे आप क्या करोगे, इलेक्ट्रॉन को पूरा देख रहे हो, मूवमेंट कराओगे। यहां देख लो, एक इलेक्ट्रॉन आगे जाएगा, फिर एक इलेक्ट्रॉन यहां आएगा, फिर ये इलेक्ट्रॉन्स पूरे बेंजीन रिंग में बहुत अच्छा रेजोनेंस करेंगे। ठीक हो, कितने पाई बॉन्ड में रेजोनेंस करेंगे, तीन। यहां पर तो सिर्फ दो, मतलब एक ही पाई बॉन्ड पर रेजोनेंस करेंगे, एक ही पाई बॉन्ड पर रेजोनेंस करेंगे। ठीक है जी, इसलिए ये वाला ज्यादा स्टेबल होगा। सिंपल है, जहां पे ज्यादा रेजोनेंस वहीं पर हो जाएगा काम। अच्छा जी, यहां कंफ्यूजन होता है, कई बार हम सोचते हैं कि ये जो है माइनस एम ग्रुप है तो ये हमें बर्बाद कर देगा। नहीं, यहां रेडिकल के केस में माइनस एम माइनस आई को इस तरीके से नहीं लेते, यहां सिर्फ रेजोनेंस की तरह ट्रीट करना है, यहां मेसोमेरिक की तरह ट्रीट नहीं करना होता। किसमें, रेडिकल के फैक्टर में। क्यों समझा देता हूं। देखो होता क्या, एट the end आप करते क्या हो, पाई का एक ही इलेक्ट्रॉन आगे ले जाते हो, एक ही इलेक्ट्रॉन यहां लाते हो और यही वाला इलेक्ट्रॉन यहां लाते हो। एट the end तुम कर क्या रहे हो पता है, यहां पर पाई बॉन्ड बनाते हो, यहां पर पाई बॉन्ड बनाते हो, ये तो हाइड्रोजन रहा, ये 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 यहाँ पर ऑक्सीजन रहा, इस पर एक इलेक्ट्रॉन रहेगा, इस पर एक इलेक्ट्रॉन रहेगा। देखो यहाँ का एक इलेक्ट्रॉन तो टूट के यहाँ चला गया, पाई बॉन्ड यहाँ बन गया, ठीक। एट the end तुम्हें एक इलेक्ट्रॉन ही शिफ्ट करना है इधर उधर, तो ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है, लेकिन यहाँ रेजोनेंस नहीं हो रहा। यहाँ सिंपल सा दो हाइड्रोजन है और दोनों अल्फा हाइड्रोजन है, तो यहाँ पर हाइपर Conjugation लग रहा है, सिंपल हाइपर Conjugation. यहाँ पर रेजोनेंस की फिनोमिना है, रेजोनेंस वाला ज्यादा स्टेबल होगा with respect to hyper conjugation. तो इस तरीके से आपको इनकी स्टेबिलिटी निकालना आ चुका होगा, इतना मैं मान लेता हूं। आइए अब बात करते हैं बेसिसिटी एंड एसिडिटी पर, कंपैरिजन करेंगे। चलिए देखते हैं। आर्हेनियस कहते हैं कि देखो भैया तुम कोई एक सॉल्वेंट ना फिक्स कर लो, और इन्होंने कहा मैं सॉल्वेंट फिक्स करता हूं वाटर। इन्होंने कहा देखो भाई झंझट नहीं, मैं कह रहा हूं कि मेरे थियरी के अंदर तुम सॉल्वेंट सिर्फ वाटर लेकर के बातचीत करोगे डेफिनेशन बताते वक्त, ठीक है। आप देखिए ये कह रहे हैं आर्हेनियस साहब कहते हैं कि वाटर को जो लोग H plus देते हैं, वाटर को जो लोग H plus देते हैं मैं उनको एसिड कहूंगा, H plus डोनर को एसिड कहूंगा। और जो लोग OH नेगेटिव, जो लोग OH नेगेटिव देते हैं, यहां पर थोड़ा गड़बड़ हो गया है, यहां पर लिखना पड़ेगा OH नेगेटिव, ठीक है जी। जो लोग OH नेगेटिव डोनेट करते हैं उनको मैं आर्हीनियस बेस कहूंगा। क्या कहूंगा? मेरे साथ दोहराइए, आर्हीनियस बेस। आपने पढ़ा होगा, अरे इसको पढ़ा ही है आपने, कहां पे पढ़ा? NaOH पढ़ा है सर जीवन में मैंने। NaOH पानी में जाए तो कैसे टूटता है? Na plus and OH negative में। किसमें? मेरे साथ बोलिए। अरे बोल रहे बाबा, क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि जो लोग OH नेगेटिव डोनर्स होते हैं, डोनर होते हैं, वो बेस कहलाते हैं। अच्छा जी देख लेते हैं, एग्जांपल दूंगा तब समझ में आएगा। जैसे अगर मैं HCl जो है पानी के अंदर डालता हूं, पानी मतलब सॉल्वेंट, यहां सॉल्वेंट वाटर के अंदर डालता हूं तो होता क्या है, HCl टूट जाता है H plus and Cl negative में, और वो H plus मिलता है वाटर को। तो वो टूटता कैसे है? H plus और Cl negative में, ठीक है, और वाटर कनेक्ट होता है इस H plus से, ठीक है जी। लेकिन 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 अगर मैं NaOH लेता हूं, NaOH लेता हूं, उसको पानी में डालता हूं तो वो टूट जाता है Na plus OH negative में। पानी में OH नेगेटिव जो देगा उसको हम आर्हीनियस बेस कहते हैं, पानी में जो H plus देगा उसको हम आर्हीनियस एसिड कहते हैं। I hope आपको समझ में आया हो। अब दूसरा पढ़िए, तीन थियरीज दी गई हैं। एक है Bronsted Lowry theory. Bronsted Lowry concept ये कहता है, सुनिएगा लाइन ध्यान से, कि जो लोग H plus एक्सेप्ट करते हैं वो लोग बेस कहलाते हैं, और जो लोग H plus देते हैं वो एसिड कहलाते हैं। जैसे यहां पर ले लीजिए HCl को भी आप यहां पे कह सकते हैं, लेकिन यहां ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी के केस में जो सॉल्वेंट है वो सॉल्वेंट आप कुछ भी चुन सकते हैं, वो कोई स्पेसिफिक सॉल्वेंट नहीं है, you are free to choose any solvent, ठीक है जी। ये कोई जरूरी नहीं है वाटर, बस इनमें इनमें यही अंतर है। आर्हेनियस ने सॉल्वेंट वाटर लेकर के बात करा और इन्होंने कहा आप किसी भी सॉल्वेंट में जो लोग किसी भी सॉल्वेंट में जो लोग H plus देते हैं मैं उनको एसिड कहता हूं, और किसी भी सॉल्वेंट में जो लोग H plus accept कर रहे होते हैं उनको मैं बेस कहता हूं। इतनी बात समझ में आई? जैसे आप समझना चाहें तो इस तरीके से भी ले सकते हैं। जैसे आप ले लीजिए NH3 है, NH3 पर लोन पेयर है। अगर लोन पेयर है तो वो क्या करता है, सामने से H plus आया तो वो लोन पेयर को डोनेट करके, ठीक है जी, लोन पेयर को डोनेट करके वो क्या करेगा, अपने आप को NH4 plus बना देगा, NH4 plus बना देगा, ठीक है जी। तो कुल मिला के NH3 क्या कर रहा है, यहाँ बेस का काम कर रहा है, वो H plus को एक्सेप्ट करने का काम कर रहा है, इसलिए NH3 जो है एक बेस कहलाएगा। मेरे साथ दोहराइए, H क्या कहलाएगा, NH3 एक बेस कहलाएगा। NH3 का एग्जांपल लिया तो चलिए अगली बात करते हैं लुईस थ्योरी के। लुईस थ्योरी कहता है कि जो लोग लोन पेयर डोनेट करते हैं उनको बेस कहते हैं। देखो यहां पर NH3 क्या कर रहा है, NH3 क्या कर रहा है भैया, लोन पेयर डोनेट कर रहा है। तो एक्चुअली NH3 जो है ब्रॉन्स्टेड लॉरी के हिसाब से भी बेस है और लुईस थ्योरी के हिसाब से भी बेस है, क्योंकि जो लोग लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं हम उनको लुईस बेस कह सकते हैं। देखो ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी के हिसाब से भी बेस है एंड लुईस के हिसाब से भी ये बेस है। क्यों? अच्छा, ब्रॉन्स्टेड के हिसाब से क्यों बेस है? क्योंकि ये H plus accept कर रहा है। लेकिन लुईस थियरी के हिसाब से ये बेस इसलिए है क्योंकि ये लोन पेयर डोनेट कर रहा है। तो ये लॉजिक आपके खोपड़ी में होना चाहिए। और जो लोग लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं उनको एसिड कहते हैं, ठीक है जी। जैसे आप H plus को ही ले सकते हैं या आप ले लीजिए जैसे B F three, B F three जीवन में सुना होगा। BF3 में बोरॉन के पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है, ठीक है जी, वैकेंट ऑर्बिटल होता है। सामने अगर मैं इसके NH3 रखूं, ध्यान दीजिएगा, सामने मैं अगर इसके NH3 रखूं तो होगा क्या कि NH3 अपना लोन पेयर इसके वैकेंट ऑर्बिटल में डालेगा, इसके वैकेंट ऑर्बिटल में डालेगा। बात समझ रहे हो, ये लोन पेयर डोनेट कर रहे हैं इसके वैकेंट ऑर्बिटल में। अच्छा जी, लोन पेयर जो डोनेट करता है उसको हम कहते हैं लुईस बेस, लोन पेयर जो एक्सेप्ट करता है उसको कहते हैं लुईस एसिड। तो B F three is a Lewis acid, लेकिन N H three is a Lewis base. I hope यहां तक की बात में कोई समस्या, कोई दर्द, कोई परेशानी नहीं होगी। बेसिक बात है, ये बातें आपको आनी चाहिए, ठीक है जी। अगला टॉपिक देखो भैया है बेसिसिटी एंड केबी। आपने इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के का नाम सुना होगा और आपने केमिकल इक्विलिब्रियम CHAPTER पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो कुछ कुछ हम यहाँ पे हिंट देते हुए आपको चलेंगे। देखिए यहाँ पर बेसिसिटी, यहाँ पर बेसिक स्ट्रेंथ से रिलेटेड बातें होंगी। बेसिक स्ट्रेंथ, चलिए मान लिया मैं उसको बेस कह दूंगा जो लोग H plus लेंगे, मान लिया ये बात, लेकिन अगर मुझे कंपेयर करने के लिए सात आठ लोग दे दिए जाएं कि इनमें से बेस्ट बेस कौन सा है, तो मैं कैसे पता करूंगा उनके क्या फैक्टर्स होंगे, उनमें से कौन सा ज्यादा स्ट्रेंथफुल होगा। मतलब बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होने का मतलब क्या होता है, कौन बहुत आसानी से H plus को रिसीव करा पाएगा, कौन, उसको पता करने का तरीका ये इस रास्ते से गुजरता है, तो समझना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए एक बेस को मैं बी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं और इसके ऊपर मान रहा हूं कि नेगेटिव चार्ज है, ये हमारा एक बेस है।
अब अगर बेस है तो निश्चित रूप से उसको H plus के साथ क्या करना होगा, गठबंधन करना होगा, मेल मिलाप और वार्तालाप करना पड़ेगा। अच्छा जी सुनिएगा बाबा ध्यान से, यहां पे होगा क्या, एक इक्विलिब्रियम सेट हो जाएगा, ये नेगेटिव चार्ज इस H plus charge को अपने पास बुलाएगा, और जब बुलाएगा बालक तो होगा क्या, ये जो बेस का एटम है वो हाइड्रोजन एटम के साथ कनेक्ट करेगा, बॉन्ड बनाएगा। इन्होंने इलेक्ट्रॉन दिए हैं H plus को बॉन्ड बनाने के लिए, तो H plus को इलेक्ट्रॉन मिला तो H plus हो गया न्यूट्रल, प्लस को इलेक्ट्रॉन दोगे न्यूट्रल, और इन्होंने शेयर कर दिया तो देख लीजिए बीच में इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। अच्छा जी, तो इस तरीके से एक यहां पर बॉन्ड बन जाएगा। अच्छा, यहां पर जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है उस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को हम केबी कहते हैं। ये इन दोनों के बीच में एक इक्विलिब्रियम शिफ्ट, इक्विलिब्रियम क्या हो जाता है, मेंटेन हो जाता है। इक्विलिब्रियम समझते होंगे, है ना। ये चीज इसमें कन्वर्ट हो सकती है, ये चीज इसमें कन्वर्ट हो सकती है। अच्छा जी, तो हम पढ़ते थे कि भैया केबी जो होता है, केबी वो डायरेक्टली या इज इक्वल टू होता है concentration of B H divide by concentration of B negative and concentration of H plus. ये केमिकल इक्विलिब्रियम में ये चीज आपको पढ़ाई जाती है। ये बात हमने पढ़ी लिखी है, पढ़ी लिखी है ना, यस। अब सुनिएगा, कुछ शब्द बोलूंगा मैं। ये जो केबी है उसकी वैल्यू ज्यादा कब होगी, केबी की वैल्यू ज्यादा कब होगी, जब हम, हम देखेंगे भैया इनका हमें क्या करना है, कंसंट्रेशन बढ़ाना है, तो हम इसका कंसंट्रेशन कुछ इस तरीके से समझेंगे कि देखो भैया अगर, अगर जो ये बेसिक एटम बी है और जो हाइड्रोजन है उनके बीच का बॉन्ड स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा हो, मतलब ये जो बॉन्ड है वो बहुत मजबूत बॉन्ड है, तो भैया ये बी नेगेटिव एच प्लस को पकड़ करके किधर जाना चाहेगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाना चाहेगा, और वो अगर स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाएगा तो वो टूट करके कभी रिवर्स डायरेक्शन में नहीं आना चाहेगा। मतलब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा जाएगा कब, जब इस बी और इस एच के बीच में जो बॉन्ड बना है वो स्ट्रेंथफुल है। तो हम लिखेंगे कि केबी ज्यादा तब होगा जब bond strength between basic atom, basic atom, basic atom का मतलब होता है जिससे इलेक्ट्रॉन डोनेट हो रहे हो, या नेगेटिव चार्ज डोनेट हो रहा हो, चाहे लोन पेयर डोनेट हो रहा हो, बेसिक एटम एंड हाइड्रोजन, ठीक है, इनके बीच में जितना अच्छा बॉन्ड स्ट्रेंथ होगा केबी की वैल्यू उतनी ज्यादा होगी। इसमें कोई शक संदेह और समस्या तो किसी को नहीं है, नहीं होनी चाहिए। मेरी समझ से बहुत बेसिक सी बात करी है, कुछ भी कठिन बात हुई ही नहीं है इसमें। क्लियर है? दूसरी चीज देखिए, एक फैक्ट, एक देखने का नजरिया ये है, दूसरे देखने का नजरिया देखिए। अगर मैं ये कहूं कि जो ये बेसिक एटम बी है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है और वो बहुत दिल खोल के इलेक्ट्रॉन लुटाना चाहता है, वो चाहता है कि भैया हमारा इलेक्ट्रॉन इजीली किसी के पास जाए और वो H plus को खींच कर लाए, ऐसा हो सकता है। दूसरा ऐसा हो सकता है कि ये जो बी या बेसिक एटम है ये बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, और बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव होने पर वो अपना इलेक्ट्रॉन किसी को देना ही ना चाहता हो। अगर वो देना नहीं चाहेगा तो वो H plus को इजीली कैसे पकड़ेगा, फिर नहीं पकड़ पाएगा, फिर वो अच्छा बेस नहीं होगा। इसका मतलब केबी ज्यादा तब होगा जब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी होगी। पूरा लिख देता हूं, ये थोड़ा अजीब लग रहा है। क्या क्या क्या, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग डोनेटिंग टेंडेंसी होनी चाहिए, टेंडेंसी होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी होनी चाहिए बेसिक एटम बी का, तब जाकर केबी की वैल्यू ज्यादा आएगी। क्यों केबी ज्यादा कब आता है पता है? जब रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में भागती हुई रहती है। फॉरवर्ड डायरेक्शन में भगाना है तो क्या देखना है कि भैया ये आराम से इलेक्ट्रॉन दे पा रहे हैं, यहां पे इलेक्ट्रॉन पेयर जाता है, H plus को पकड़ता है, अगर आसानी से जाता है तो ये फॉरवर्ड जाएगा। दूसरी बात, अगर ये मान लो जिस तरीके से भी दे पाए और यहां पर बॉन्ड बना ले गए और ये बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग है, अरे स्ट्रांग है तो ये टूट कर बैकवर्ड नहीं आएगा, इसका मतलब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में बनना पसंद करेगा। तो केबी की वैल्यू इन दो बातों पर क्या करती है, डिपेंड करती है। तो ध्यान रखिएगा केबी की वैल्यू ज्यादा तब होती है जब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी ज्यादा होती है। और एक बात बताओ, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी ज्यादा कब होगी? जब इस बेसिक एटम बी पर खूब सारा इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी। अरे भैया ये कहेगा मेरे पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम है, मैं क्यों डोनेट करूं? तो आप कोशिश करिए उस पर खूब सारा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रखिए। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी तभी ज्यादा होगी जब उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होने का मतलब हुआ नेगेटिव चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी। जितनी ज्यादा चार्ज डेंसिटी होगी उतना इजीली वो डोनेट कर पाएगा और केबी की वैल्यू ज्यादा होगी। केबी की वैल्यू ज्यादा होगी जब bond strength between hydrogen and basic atom ज्यादा देखने को मिलेगा। इन सारी बातों को इस तरीके से बोलूंगा तो समझ में नहीं आएगा जब तक एग्जाम्पल आपकी खोपड़ियों को ऐसे ठड़क से मार के नहीं निकल जाते। आइए फैक्टर्स अफेक्टिंग बेसिसिटी को पढ़ते हैं। पहली लाइन है, आप पहली लाइन है भैया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के थ्रू कंपेयर करना है। अच्छा, आपने पढ़ा हो, अगर आपने थोड़ा भी ध्यान दिया हो पीरियोडिक टेबल में, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फैक्टर तब लगाते हैं जब हम लेफ्ट से राइट जा रहे होते हैं, है ना, वहां जेड इफेक्टिव कह देते थे, है ना। तो यहां पर लेफ्ट से राइट जाने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, बढ़ती है। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी, ध्यान देना, क्या इलेक्ट्रॉन के डोनेट करने की टेंडेंसी बढ़ेगी या घटेगी? सर लेफ्ट से राइट जाएंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखिए बेसिक एटम का बढ़ता जाएगा। यहां कार्बन की खोपड़ी पर नेगेटिव है, यहां नाइट्रोजन की खोपड़ी पर नेगेटिव है, यहां ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव है, यहां फ्लोरीन की खोपड़ी पर नेगेटिव है, और फ्लोरीन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है पूरे पीरियोडिक टेबल में। तो वो कहेगा भैया मैं तो अपना नेगेटिव किसी को नहीं देने वाला, मैं इजीली डोनेट नहीं करता मेरे भाई। तो लेफ्ट से राइट जाएंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू बढ़ेगी और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी घटती जाएगी, क्योंकि ये चाहता है इलेक्ट्रॉन को पकड़ के अपने पास रखना। इलेक्ट्रोनेगेटिव होने का मतलब होता है वो खुद को नेगेटिव रखना चाहता है, वो इलेक्ट्रॉन देना होना नहीं चाहता। अच्छा, इसका मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बढ़ने से इलेक्ट्रॉन के डोनेटिंग टेंडेंसी घट जाती है, और यहां पर तो इलेक्ट्रॉन के डोनेटिंग टेंडेंसी को ही तो केबी कहते हैं, या बेसिसिटी कहते हैं, या बेसिक स्ट्रेंथ कहते हैं। तो सबसे ज्यादा बेसिक इसमें से कौन है? सी एच थ्री नेगेटिव, और सी एच थ्री नेगेटिव शानदार बेस है, शानदार, है ना। आइए देखते हैं साइज का फैक्टर कब लगाते हैं। साइज का फैक्टर आपने पढ़ा होगा जब हम टॉप से बॉटम की तरफ आते हैं, टॉप से बॉटम की तरफ आते हैं पीरियोडिक टेबल में, तब हम साइज का फैक्टर लगाते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मेरे सामने OH नेगेटिव है, अरे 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 OH नेगेटिव है, एक मिनट इसको छोड़िएगा अभी, OH नेगेटिव है और SH नेगेटिव है, इनमें ये नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर है, ये नेगेटिव चार्ज सल्फर पर है। तो एक बात बताइए, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज और सल्फर पर नेगेटिव चार्ज, इन दोनों को देखकर बताइए बड़े साइज का कौन है? सर सल्फर तो बड़े साइज का होता है। अच्छा जी, अगर सल्फर बड़े साइज का है तो उस पर भी एक नेगेटिव चार्ज है। ऑक्सीजन जो है इतना छोटा सा है लेकिन उस पर भी एक नेगेटिव चार्ज है। ये ऑक्सीजन एटम बनाया है मैंने, इसको ऑक्सीजन मत समझना, ठीक है। ये ऑक्सीजन एटम छोटा सा है और ये बड़ा सा है, समझे? हाँ, एक नेगेटिव चार्ज यहां पर, एक नेगेटिव चार्ज यहां पर। बताओ चार्ज की डेंसिटी कहां पर ज्यादा? क्योंकि सारा खेल चार्ज डेंसिटी का है। चार्ज डेंसिटी कहां पर ज्यादा? अरे सर छोटे साइज पर एक नेगेटिव चार्ज, यहां पर चार्ज की डेंसिटी ज्यादा है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर चार्ज ज्यादा मिलेगा, लेकिन एक ही नेगेटिव चार्ज को एक बड़े सरफेस पर फैला दोगे तो एक पॉइंट पर ज्यादा चार्ज डेंसिटी नहीं मिलेगी। तो जहां ज्यादा चार्ज डेंसिटी वहीं पर डोनेटिंग टेंडेंसी ज्यादा। तो डोनेटिंग टेंडेंसी कहां पर ज्यादा है? इलेक्ट्रॉन की डोनेटिंग टेंडेंसी ऑक्सीजन पर ज्यादा है, इसलिए हम कहेंगे कि OH नेगेटिव एक बहुत ही शानदार वाला बेस निकल करके आएगा। क्या आएगा? बहुत ही शानदार वाला बेस निकल करके आएगा। तो ये शब्द कैसे निकाले गए? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के थ्रू बताए गए, ठीक है जी। तो आप ये जान लीजिए कि जिसकी साइज बड़ी होगी, जिसकी साइज बड़ी होगी वहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम होगी, और जहां इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम होगी उसकी केबी वैल्यू कम होगी, बेसिसिटी कम होगी। दैट्स इट, कहानी सिर्फ इतनी सी है। अच्छा सर ये तो बड़ा आसान पूछा आपने। आइए ये बताइए, F negative, Cl negative, Br negative, सब पर नेगेटिव चार्जेस हैं। ऊपर से नीचे जाएंगे साइज बढ़ती जाती है, ऊपर से नीचे जाएंगे साइज बढ़ती जाती है, और जैसे जैसे साइज बढ़ती जाएगी चार्ज डेंसिटी क्या होगी, या इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, जहां मैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी लिख रहा हूं उसके बजाय मुझे चार्ज डेंसिटी शब्द यूज करना चाहिए, चार्ज डेंसिटी, ठीक है। तो चार्ज डेंसिटी ऊपर से नीचे जाओगे साइज बढ़ता जाएगा, लेकिन सब पर तो एक ही नेगेटिव चार्ज है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटती जाएगी। अगर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटती जाएगी तो हम कहेंगे केबी की वैल्यू भी घटती जाएगी।
केबी की वैल्यू भी घटती जाएगी। इसका मतलब साफ है कि बेसिसिटी के हिसाब से सबसे अच्छा बेस एफ नेगेटिव, फिर सीएल नेगेटिव, फिर बी आर नेगेटिव होगा। इसको देखने का एक दूसरा नजरिया तुम्हें देता हूं, खोपड़ी खोलो अपनी। एफ नेगेटिव को भी मैं एच प्लस देता हूं, कहूं कि भैया तुम बेस हो तो चलो साबित, चलो साबित करो। साबित करने के चक्कर में वो कहेंगे कि देख भाई अगर मेरे सामने एच प्लस लाएगा तू तो मैं एच प्लस तो खा जाऊंगा, क्या करूंगा मैं एच प्लस खा जाऊंगा, बॉन्ड बनाऊंगा, चलो भैया बॉन्ड बना के दिखाओ, मैं उनके बॉन्ड पर ही चर्चा कर दूंगा। आज अरे बालक क्या बोलेंगे, ये जो एफ नेगेटिव है ये नेगेटिव चार्ज कहां जाएगा, एच प्लस के पास, तो क्या बनेगा, एच और एफ के बीच में बॉन्ड बनेगा। ये नेगेटिव चार्ज एच प्लस के पास जाएगा तो एच और Cl के बीच में बॉन्ड बनेगा। ये नेगेटिव चार्ज यहां जाएगा तो H और Br के बीच में काम बनेगा। ये नेगेटिव चार्ज यहां जाएगा तो H और I के बीच में बॉन्ड बनेगा। एक बात बताइए, एक बात बताइए, HF, HCl, HBr, HI, इनमें किसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा है, कौन बता पाएगा? समझदारी से जवाब दीजिएगा कि अगर मान लो ये लेंथ L1 है, ये लेंथ L2 है, ये लेंथ L3 है, ये लेंथ L4 है, तो बड़ा लेंथ कौन है और किसका है, कैसे जवाब देंगे? देखो फ्लोरीन जो है सेकंड पीरियड एलिमेंट है, साइज में छोटा होता है, क्लोरीन साइज में बड़ा है, ये और साइज में बड़ा है, ये और साइज में बड़ा है, तो सबसे देखो दो, एक साइज में बड़ा एक साइज में छोटा, लेकिन एक तो बहुत बड़ा है। अरे एक बहुत बड़ा होने की वजह से दोनों न्यूक्लियस के बीच की जो दूरी है जिसको बॉन्ड लेंथ कहते हैं वो ज्यादा आएगी। यहां आओ, ये फ्लोरीन है छोटू सा, हाइड्रोजन भी छोटू सा, दोनों न्यूक्लियस के बीच में दूरी छोटू सा। इसका मतलब साफ है, अगर मैं लेंथ की बात करूं तो L1 बहुत छोटा with respect to L2, with respect to L3, with respect to L4। तो ये बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर है, ये बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर है। कृपया ध्यान देंगे सबके सब लोग, ये बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर है। अब एक बात बताओ, अगर बॉन्ड लेंथ का ये ऑर्डर है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ का क्या ऑर्डर है? बॉन्ड स्ट्रेंथ का क्या ऑर्डर है बताइए। बॉन्ड स्ट्रेंथ किसका बॉन्ड मजबूत है? एचएफ का बॉन्ड मजबूत है, एचएफ का बॉन्ड मजबूत है विद रिस्पेक्ट टू HCl के, विद रिस्पेक्ट टू HBr के, विद रिस्पेक्ट टू HI के। तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर है। अगर ये मजबूत है, ए बालक सुनना ध्यान से, मैंने क्या बोला था, बेसिक एटम और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड है अगर वो मजबूत है तो एफ नेगेटिव एक अच्छा बेस होगा। देखो एफ नेगेटिव अच्छा बेस बताया गया है नहीं, केबी ऑर्डर में, ये केबी ऑर्डर में, केबी ऑर्डर में एफ नेगेटिव ऊपर है, यही तो मैं कह रहा था। देखो इससे भी एक्सप्लेन हो रहा है, तो शायद आपकी खोपड़ियों तक ये बात मैं ले जा पाया हूं। अगर कोई कहे कि एच आई के बारे में बताइए तो आप कहिए एच और आई, एच छोटा सा आई बहुत बड़ा सा, बॉन्ड लेंथ बड़ी आएगी, बॉन्ड लेंथ बड़ी आएगी तो आसानी से टूट जाएगी, आसानी से टूट जाएगी तो रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में भी आएगा, तो केबी की वैल्यू कम होगी, मतलब बेसिक स्ट्रेंथ उसका खराब और घटिया होगा। I hope आपको आनंद आया हो। अगली चीज, अगली चीज है हाइब्रिडाइजेशन। ये कॉन्सेप्ट कब लगाना है? जब बेसिक एटम सेम हो। जैसे अभी हम क्या देख रहे हैं, बेसिक एटम सेम नहीं है, जैसे एक फ्लोरीन है तो अगली बार में क्लोरीन है, लेकिन यहां बेसिक एटम सेम होगा विथ डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशंस। देखेंगे, जैसे देखना यहां पे नाइट्रोजन है, कृपया ध्यान दें भाई सब लोग, नाइट्रोजन पर क्या प्रेजेंट है? Lone pair. नाइट्रोजन पर प्रेजेंट है लोन पेयर, और ये लोन पेयर डोनेट करके वो किसी H प्लस को पकड़ सकता है, इसलिए ये बेस है। अगर मैं इसके हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो मैं कहूंगा कि नाइट्रोजन पर एक सिंगल बॉन्ड इधर है, दो हाइड्रोजन के बॉन्ड हैं, एक ये, मतलब steric number four, steric number four मतलब नाइट्रोजन इस समय sp3 हाइब्रिडाइज्ड है, नाइट्रोजन इस समय sp3 हाइब्रिडाइज्ड है। अच्छा जी, अगला देखिएगा, नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर है। अब देखिए एक सिग्मा बॉन्ड इधर है, एक हाइड्रोजन के साथ एक लोन पेयर, तो steric number two, steric number three, steric number three का मतलब यहां पर sp2 हाइब्रिडाइजेशन है। समझ रहे हो क्या? अरे नाइट्रोजन पे लोन पेयर, अरे नालायकों जहां डबल बॉन्ड आता है वैसे भी sp2 हो जाता है, ठीक है जी, लेकिन कोई बात नहीं, एक लोन पेयर, एक सिग्मा बॉन्ड यहाँ, एक सिग्मा बॉन्ड यहाँ, तो यहाँ पर sp2 आएगा। अगला देखेंगे, यहाँ नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर, आप कहेंगे सर ये भी sp3 होगा इसकी तरह, लेकिन हे नालायक प्राणी, आपको ही बताया गया था कि ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये जो लोन पेयर है, क्योंकि ये रेजोनेंस में है, और जब कोई रेजोनेंस में होता है तो उसके लोन पेयर को कंसीडर नहीं करते स्टेरिक नंबर गिनते वक्त, तो इसलिए इस लोन पेयर को छोड़ दीजिए। कितने सिग्मा बॉन्ड है? एक और दो हाइड्रोजन वाले तीन, तो तीन सिग्मा बॉन्ड के लिए इस नाइट्रोजन पर sp2 हाइब्रिडाइजेशन होगा। लेकिन ये जो sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, यहां पर इलेक्ट्रॉन्स क्या है? लोकलाइज्ड हैं, इसको कहते हैं लोकलाइज्ड। लोकलाइज्ड का मतलब वो नाइट्रोजन पर ही बैठे हुए हैं, वो कहीं घूमने नहीं जा रहे, कोई रेजोनेंस नहीं कर रहे, वो कहां बैठे हुए हैं? नाइट्रोजन की खोपड़ी पर बैठे हैं। हाँ, ये नाइट्रोजन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है, लेकिन उसका इलेक्ट्रॉन कहीं घूमने नहीं जा रहा। ये नाइट्रोजन भी sp2 हाइब्रिडाइज्ड, लेकिन इसका इलेक्ट्रॉन तो घूमता है, मतलब वो डीलोकलाइज्ड है, डीलोकलाइज्ड है, मतलब इनका नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन भैया घूमता रहता है। अच्छा, अगली चीज देखें, यहां पर जो नाइट्रोजन है उसका लोन पेयर नाइट्रोजन के ऊपर ही रहता है, लेकिन ये तो sp हाइब्रिडाइज्ड है। अब प्रश्न ये है कि इनमें कंपैरिजन कैसे करेंगे? माना कि सब में नाइट्रोजन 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 है, सब लोगों ने लोन पेयर रखे हुए हैं, सब लोग डोनेट करना चाहते हैं, कैसे पता करें अच्छे से कौन डोनेट करेगा? तो ये प्रश्न का जवाब मिलता है हमें परसेंटेज एस करेक्टर से। एक कॉन्सेप्ट सीखा होगा अगर आपने कि जहां पे परसेंटेज एस करेक्टर, जहां पे परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होता है, जहां पे परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होता है, वो एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। अगर जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है उसकी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन के डोनेट करने की टेंडेंसी, या सिंपली बोल देता हूं, डायरेक्ट लिखता हूं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी क्या हो जाएगी भैया जी, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है वो इलेक्ट्रॉन देना ही नहीं चाहता, इसलिए जब इले-, इले-, किसी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा हो जाती है तो वहां केबी की वैल्यू उसकी कम हो जाती है। ये ब्रह्मसूत्र हो गया आपका। ये लाइन आपने पढ़ी थी, परसेंटेज करेक्टर के बढ़ने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है। सर ये परसेंटेज करेक्टर का क्या खेल है, देखो sp3 में एक एस है तीन पी, तो 100 को तीन पार्ट में कितने, चार पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि चार हिस्से हो गए ना, एक एस तीन पी, तो यहां पर चार हिस्से डिवाइड हुए, उसमें से एक ही हिस्सा एस है, मतलब यहां पर परसेंटेज एस करेक्टर सिर्फ 25% है, 25% एस करेक्टर है, यहां पर 25% एस करेक्टर है। यहां की बात करें sp2 में तो आपको पता है कि 33.3% परसेंटेज एस करेक्टर है, यहां पर भी 33.3% परसेंटेज एस करेक्टर है, लेकिन यहां sp में 50% परसेंटेज एस करेक्टर है, 50% परसेंटेज एस करेक्टर है। अब आपको पता है कि जहां पे जितना ज्यादा परसेंटेज एस करेक्टर वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, मतलब ये नाइट्रोजन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर ये नाइट्रोजन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तो ये इलेक्ट्रॉन देना ही नहीं चाहता, कहता भैया मैं नहीं दूंगा क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमारे ज्यादा है, भैया हम, हम खुद रखना चाहते हैं उसको। अच्छा, इसलिए केबी वैल्यू उसकी सबसे कम, तो ये ऑर्डर आएगा। sp2 और sp में sp2 ज्यादा, लेकिन इन दोनों को कैसे कंपेयर करें, तो देखो भैया दोनों sp2 तो थे, लेकिन इनका इलेक्ट्रॉन तो वहीं बैठा हुआ है, उनका इलेक्ट्रॉन लोकलाइजेशन में वो लोकलाइज्ड है, वो घूम नहीं रहा है, लेकिन इनका इलेक्ट्रॉन देखो घूमता है। अगर जिसका इलेक्ट्रॉन घूमता है उसके सामने तुम H plus लाओगे, क्या वो H plus इजीली पकड़ पाएंगे? नहीं, क्योंकि इनका इलेक्ट्रॉन तो घूमने निकल चुका है, रेजोनेंस करने निकल चुका है, तो वो H plus को नहीं पकड़ेगा, तो ये अच्छा बेस होगा क्या इनके रिस्पेक्ट में? नहीं, इसलिए ये पीछे आएंगे। जबकि इनके सामने H plus लाओ, इनका लोन पेयर ही बैठा है, लोकलाइज्ड है, तड़ाक से पकड़ लेगा H plus को। अच्छा, यहाँ पे sp3 में तो आसान सी बात है, तो परसेंटेज करेक्टर सबसे कम होने की वजह से इस केस में हम ये कहेंगे कि हे बालक, इनका जो है बेसिसिटी ज्यादा आएगा। आइए अगली बातचीत करेंगे एनिलीन के साथ इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट लगाएं। चलो पहले एनिलीन समझते हैं कि एनिलीन बेसिक है भी या नहीं है। अच्छा जी, ये एनिलीन है, बेंजीन की खोपड़ी पर अगर मैं NH2 लगा दूं तो मैं इसको एनिलीन घोषित करता हूं। यहां नाइट्रोजन पर जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर ध्यान से सुनना, ये लोन पेयर अगर इसके सामने तुम H plus लाओगे तो ये लोन पेयर जाता ही इस H plus को पकड़ता है, ऑब्वियसली पकड़ेगा। जो लोन पेयर डोनेट करके H plus को पकड़ सकता है, निश्चित रूप से हम उसको बेस कहते हैं, इसलिए एनिलीन एक ऑर्गेनिक बेस है। और एक्चुअली OrganicChemistry में ज्यादातर बेसेस नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, मतलब नाइट्रोजन के थ्रू H plus पकड़े जाते हैं। अच्छा जी, ये बात समझ में आई क्या? हाँ सर समझ में आई। लेकिन एक बात समझो हे बालक, एक बात समझो, अगर मैं कहूं इस नाइट्रोजन का, इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन बताइए तो क्या कहिएगा? sp2 है। सर कैसी बात करते हैं, एक लोन पेयर और तीन बॉन्ड बने हैं, तो आपको तो sp3 कहना चाहिए था। नहीं, क्यों? क्योंकि ये लोन पेयर यहां पर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, ये यहां पर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है। जब लोन पेयर आपका रेजोनेंस में इन्वॉल्व है तो हाइब्रिडाइजेशन में उसको काउंट नहीं करते, तो इस लोन पेयर को छोड़ दीजिए। नाइट्रोजन ने कितने सिग्मा बॉन्ड बनाए, एक और दो हाइड्रोजन के साथ, तो तीन सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड के लिए sp2 hybridisation nitrogen पर आता है। I hope ये बात आपको समझ आ रही हो, ठीक है जी। अरे बोलो रे, बोलो रे बालक, है ना। लेकिन देखो अब होता क्या है, ऐसा नहीं होता कि ये लोन पेयर सिर्फ बेंजीन में ही घूमता रहेगा, थोड़ी देर बेंजीन में रहेगा, फिर निकलेगा, फिर तो H plus को भी पकड़ लाएगा, दोनों काम होता है। लेकिन कम से कम ये कह सकते हैं कि अब नाइट्रोजन पर चार्ज की जो डेंसिटी है, नेगेटिव चार्ज की जो डेंसिटी है या जो लोन पेयर है, इसकी अवेलेबिलिटी कम हो गई, क्योंकि इसका लोन पेयर बेंजीन के अंदर ही नाचता रह जा रहा है। I hope इतनी बात समझ में आई। ओके चलिए अब किसी का किसी से कंपैरिजन कराना है। चलिए जी ये अगला आ गया है, एक मिनट, मैं जानबूझकर ये H plus हटा रहा हूं ताकि आपकी खोपड़ी खोल सकूं, ठीक है जी। इतनी बात आपको समझ में आती है ना, समझने में कोई दिक्कत तो नहीं है। ये बात आप नोट कर लीजिए, ऐसा ही नोट कर लीजिए, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। हाँ अब आइए बात करते हैं, क्योंकि मुझे एनिलीन में ही कंपैरिजन करना है। यहां जो नाइट्रोजन है वह उसको भी आप कहेंगे कि देखो भैया वो भी क्या करता है, यहां रेजोनेंस करता है, वो भी यहां रेजोनेंस करता है, तो यहां पे जो नाइट्रोजन है वो भी sp2 hybridised है, यहां का नाइट्रोजन भी sp2 hybridised है, इसको भी H plus पकड़ना है, इसको भी H plus पकड़ना है, लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है पता है, CH3 का। CH3 क्या करता है, CH3 hyper conjugation से और प्लस आई से इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी नाइट्रोजन की तरफ भेजेगा। देखो ये सिग्मा के थ्रू इलेक्ट्रॉन भेजेंगे, सिग्मा के थ्रू मतलब प्लस आई, सिग्मा के थ्रू भी इलेक्ट्रॉन जाएंगे और हाइपर Conjugation होगा तो आपको पता है कार्बन हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन ऐसे ऐसे करके ऊपर जाता है। कुल मिला के ये जो ग्रुप है वो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इकट्ठा कर रहा है नाइट्रोजन पर, नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इकट्ठा कर रहा है, इसकी वजह से इस नाइट्रोजन पर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ज्यादा होगी। हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के ज्यादा होने की वजह से इसका जो केबी होगा वो ज्यादा आएगा, केबी जो होगा वो ज्यादा आएगा, लेकिन यहां पर तो कोई ऐसा इंपैक्ट नहीं है। अगली चीज देखिएगा, यहां जो नाइट्रोजन है उसकी खोपड़ी पर लगा हुआ है लोन पेयर, अरे बोलो ना रे मेरे बालक, यहां लोन पेयर लगा हुआ है, लोन पेयर, लेकिन ये लोन पेयर भी बेंजीन के साथ क्या है, रेजोनेंस में है, इसलिए ये नाइट्रोजन भी sp2 hybridised है। बेंजीन पर लगा हुआ है NH2 group, तो ये लोन पेयर अभी sp2 sp2 हर जगह हाइब्रिडाइज्ड है, तो इसका मतलब हमें sp2 के चक्कर में नहीं पड़ना, क्योंकि हर जगह पर तो sp2 ही आ रहा है, हाइब्रिडाइजेशन अलग नहीं, सेम है हर जगह पर। अच्छा, फिर NO2 group क्या करता है, NO2 तो भैया माइनस एम माइनस आई से किसी का खून चूस लेता है, ये भैया सिग्मा के तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा ही खींचेगा, पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को खूब नीचे खींचेगा, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नीचे आएगी। सोच करके देखो, जो भी यहां इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी नाइट्रोजन पर थी उसको भी NO2 नीचे की तरफ लेता जाएगा तो इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बहुत कम हो जाएगी। अगर यहां इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बहुत कम हो जाएगी तो भैया जी केबी क्या होगा, बोलो रे बालक, केबी भी कम हो जाएगा, है ना। अरे भैया जिसके पास इलेक्ट्रॉन है ही नहीं उसके पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी कहां से लाओगे, क्योंकि जब तक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी अच्छी नहीं होगी केबी अच्छा हो ही नहीं सकता। I hope आपको आनंद आया हो। यहां से मैं समझ में आया कि अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट लगाकर देखूं, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट का मतलब यही होता है हाइपर Conjugation, Inductive Effect, ये सारे इफेक्ट। तो हमें समझ में आ रहा है कि जो लोग इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं बेंजीन को, वो सपोर्ट करते हैं नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाने को, और ये फिर H plus को पकड़ लाता है आराम से। लेकिन ऐसे लोग जो खुद बेंजीन का खून चूस लें, वो भैया जी इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ने नहीं देते बल्कि घटा देते हैं, इसकी वजह से केबी कम हो जाते हैं। लॉजिकल है, पूरी तरह से लॉजिकल, रटना नहीं होता। हर चीज को एनिलीन से कंपेयर करके पढ़ते हैं। आइए एनिलीन एंड एमाइंस में देखते हैं। एनिलीन में देखिए यहां नाइट्रोजन पर जो लोन पेयर है, कृपया ध्यान देना, यहां नाइट्रोजन पर जो लोन पेयर है उसके लिए हम शब्द यूज करेंगे कि ये भैया sp2 hybridised nitrogen है, ये sp2 hybridised nitrogen है। लेकिन ये देखो यहां नाइट्रोजन पर जो लोन पेयर है, क्या वो रेजोनेंस में? अरे भैया ये तो रेजोनेंस में जाता है, इसलिए ये लोन पेयर कंसीडर नहीं होता स्टेरिक नंबर गिनते वक्त, है ना, क्योंकि ये कहां जा रहा है, रेजोनेंस की फिनोमिना में नाचने घूमने जा रहा है। लेकिन इनका लोन पेयर तो कहीं नहीं जाएगा क्योंकि कोई रेजोनेंस की फिनोमिना के लिए यहां पर Conjugation ही नहीं है। तो इसको कहते हैं सिंपल सा एमाइन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, एमाइन। जनरली आपने इसको ऐसे देखा होगा, R N H two type का, R N H two type का देखा होगा, ठीक है। यहां पर आर क्या है, ये ग्रुप है हमारा, ठीक है जी, साइक्लो, इसको क्या कहेंगे, हेक्साइल ग्रुप कह देते हैं, ठीक है जी। इतनी बात समझ में आ रही है। तो ये एमाइन है और ये हमारा एनिलीन है, इन दोनों में हमें कंपेयर करना है। यहां नाइट्रोजन का एक लोन पेयर है और उस पर देखो सिग्मा बॉन्ड और दो सिग्मा बॉन्ड यहां पर, तो यहां पे आप कहोगे इस नाइट्रोजन पर sp3 hybridisation है, इस नाइट्रोजन पर sp3 hybridisation है और यहां पर sp2, और sp3 sp2 में अंतर भी समझ में आ रहा होता है कि भैया जी sp3 का ज्यादा होगा। एक चीज, दूसरा रीजन समझिए, इनका लोन पेयर तो बेंजीन के साथ नाच रहा है, देखो इनका लोन पेयर तो बेंजीन के साथ नाचने में बिजी है, इस तरीके से इसी में घूमता रह रहा है, लेकिन इनका तो ऐसे बैठा हुआ है कि भैया H plus लाओ मैं पकड़ लूंगा, तो इसका मतलब ये थोड़ा नहीं अच्छा खासा बेस होगा, ये वाला अच्छा खासा बेस होगा। दो फैक्टर से ये आगे निकल जाता है, ये चीजें आनी चाहिए। अगला शब्द पकड़िएगा, एनिलीन, पिरिडीन एंड पायरोल। तो देखिए मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, ये एनिलीन है, इसको आपको बताया जा चुका है, नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन पर आप कहेंगे sp2 hybridisation है।
नाइट्रोजन का sp2 hybridisation है। अगली बातचीत देखें, यहां नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है, आपको ये मैंने पढ़ाया था एरोमेटिसिटी में, इसको हम कहते हैं पायरोल, this is pyrrole. और ये जो लोन पेयर है, एक्चुअली ये लोन पेयर यहां रेजोनेंस करता है, यहां का पाई इलेक्ट्रॉन घूमकर यहां आता है, यहां का पाई इलेक्ट्रॉन घूमकर यहां इस एटम पर इस तरीके से आता है। तो यहां पर कितनी इलेक्ट्रॉन्स हुए देखना, दो इलेक्ट्रॉन, दो, दो, छह पाई इलेक्ट्रॉन्स हुए। अगर सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स कहीं मिल जाएं तो हम इसको एरोमेटिक कहते हैं। अरे बोलो ना, अरे बोलो ना, हमको उसको क्या कहना होता है, हमको उसको एरोमेटिक कहना होता है। कुछ नाराज हो गया जी ये? हाँ, नाराजगी ठीक नहीं, नाराजगी ठीक नहीं, तुम इधर आ जाओ, चलो चलो बच्चा पार्टी इधर आ जाओ। ये क्या है, ये एरोमेटिक है, समझ जाइएगा, ये एरोमेटिक लिखा है। अच्छा, अब एरोमेटिक है, शब्द पकड़ना, एरोमेटिक का मतलब होता है कि जो लोन पेयर तुमने एरोमेटिक करेक्टर के अंदर डाल दिए वो लगातार नाचता रहेगा, रुकता ही नहीं है, अंदर ही घूमता रहता है। थोड़ी देर के लिए बस नाइट्रोजन को मिलेगा ये इलेक्ट्रॉन, बाकी इसी में घूमता नाचता रहेगा। है तो ये नाइट्रोजन भी sp2 hybridised, ये नाइट्रोजन भी sp2 hybridised. कैसे? ये लोन पेयर चला गया रेजोनेंस में, तो देखो एक दो तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड के लिए हम लिखते हैं sp2 hybridisation. तो अगर ये लोन पेयर नाचने लग गया, इसका मतलब ये तो आसानी से फ्री नहीं होगा। अगर एरोमेटिसिटी का पार्ट बन गया तो वो नाचता रहता है, नाचता रहता है। अब नाइट्रोजन को मिल ही नहीं रहा, उसका इलेक्ट्रॉन तो चला नाचने, इतना नाच रहा है, घूमता फिर रहा है कि सामने से H plus आके खड़ा है कि भैया हमको भी पकड़ लो। तो ये कहते हैं देखो यार हमारा तो लोन पेयर मेरे पास ही नहीं है, हाँ, ये तो नालायक प्राणी है, पीछे घूम रहा है। आ, तो इसलिए ये आसानी से डोनेट नहीं कर पाते। लेकिन ये कम से कम, ये कम से कम देखो एरोमेटिसिटी यहां भी है, लेकिन एरोमेटिक चीज पर ये लगा हुआ है, इनका लोन पेयर जो है ना एरोमेटिसिटी का पार्ट नहीं है, इनका लोन पेयर एरोमेटिक करेक्टर के लिए नहीं है, इनका बेंजीन ही अपने आप में एरोमेटिक। तुमने एरोमेटिक की खोपड़ी पर NH2 लगाया, एक ये कंडीशन है, दूसरे में आपने नाइट्रोजन का लोन पेयर ही दे दिया एरोमेटिक करेक्टर को बनाने के लिए। तो यहां पे शब्द समझ में आ गया होगा, इनका लोन पेयर भी रेजोनेंस करता है लेकिन उतना नहीं करता, थोड़ी देर के बाद यहां घूम नाच करके फिर से वापस आ जाता है। क्या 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 घूमता तो ये भी यहां है, लेकिन ये घूम फिर के फिर से वापस आ जाएगा इसके पास, ये नाच के फिर से वापस आ जाएगा इसी के पास, लेकिन ये इसका वाला इसी में इतना घूमता रहता है। एरोमेटिक करेक्टर का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन पा गया तो नचाता रहता है उसको, इसीलिए तो ज्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि जितना ज्यादा पाई इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं उनकी रिएक्शन करने की प्रॉपर्टी कम हो जाती है। आ ये बात है जी। आइए अगला देखते हैं। ये देखो, ये बड़ी खास चीज है, इसको कहते हैं पिरिडीन। नाइट्रोजन पर हमने बताया था, स्पष्ट भी बता दिया था वहां पर तो, है ना। नाइट्रोजन पे क्या है, लोन पेयर। अब ये जो लोन पेयर है वो भी sp2 hybridised orbital के अंदर है, और ये लोन पेयर इस एरोमेटिसिटी का पार्ट नहीं है। यहां का लोन पेयर एरोमेटिक करेक्टर का पार्ट है, तो इसलिए इसके अंदर नाचता रहेगा। ये तो इसके अंदर जाता ही नहीं, क्योंकि ये पार्ट अपने आप में सफिशियंट है एरोमेटिक बनाने के लिए।
और ये यहां रेजोनेंस में भी पार्टिसिपेट नहीं करते। सोच के देखो, ये रेजोनेंस में कम से कम ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करते हैं। अब समझो, इसका मतलब मैं H plus लेकर के आया तो पिरिडीन ने कहा भैया मेरा लोन पेयर तो मेरे पास ही रहता है, मैं तो अपना लोन पेयर रिंग के अंदर भी नहीं डालता, रेजोनेंस भी नहीं करता, आओ H plus मैं तुम्हें पकड़ लेता हूं, सबसे अच्छे से ये पकड़ेंगे। फिर भाई साहब ये पकड़ेंगे, क्योंकि कम से कम इनका घूमता तो है लेकिन वापस भी आ जाता है, इनका वाला मिल ही नहीं रहा है, इनका भैया चला गया तो नाश्ता रह गया। तो इसके हिसाब से हमें समझ में आया कि हे बालक, एनिलीन, पिरिडीन और पायरोल में, एनिलीन, पिरिडीन और पायरोल में ये ऑर्डर आएगा। यहां मैं ऊपर लगा लगा दे रहा हूं, है ना, ये ऑर्डर आएगा, ये ऑर्डर आएगा भैया जी, नोट डाउन कर लीजिएगा। जो हमारा पिरिडीन है वो आगे, फिर कौन, एनिलीन, फिर कौन, पायरोल आएगा। I hope आपको आनंद आया हो। अगला देखते हैं, अगली चीज है एनिलीन एंड एमाइडीन्स, नहीं एमाइड्स। एनिलीन देखिए कैसा दिखता है भैया, ये तो हम जानते हैं। हर चीज को मैं एनिलीन से इसलिए कंपेयर कर रहा हूं क्योंकि सवाल जब बनते हैं पेपर में ना, तो उसी के आसपास पूरी दुनिया संरचनाएं बनती हैं। अच्छा जी, आइए देखते हैं, एनिलीन ये है। एमाइड्स की अगर मैं बात करूं, एक मिनट कहां चले गए भैया, हाँ एमाइड्स की बात मैं बात करूं तो R C O N H two, R C O N H two ये है भैया एमाइड। देखना ध्यान से, एमाइड में नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर है, लेकिन ये लोन पेयर क्या अपने ऊपर लेकर के वो बैठ सकते हैं? नहीं, क्यों? क्योंकि देखो सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड, तो यहां पर होगा रेजोनेंस, यहां होगा रेजोनेंस। यहां जब रेजोनेंस होगा तो एक्चुअली are कैसे बनता है आपको पता है, डबल बॉन्ड यहां आ जाएगा, और जिस किसी ने अपना लोन पेयर दिया उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज, ये दोनों आपस में Resonating Structure बनाएंगे। अब हुआ क्या, अरे ये लोन पेयर यहां ऑक्सीजन के साथ क्या कर रहा है भैया, रेजोनेंस कर रहा है। रेजोनेंस कर रहा है बड़ी बात नहीं है, यहां पर भी तो रेजोनेंस कर रहा है, यहां पर भी रेजोनेंस कर रहा है, लेकिन यहां पर जब रेजोनेंस करेगा तो हे बालक यहां पे नाइट्रोजन पर लोन पेयर आएगा और तीन बार कार्बन पर आता है, कहां कहां, ऑर्थो, पैरा और ऑर्थो पर, ये तीन बार यहां यहां दिखाई देगा। लेकिन यहां नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर है, और आपको पता है कि ऑक्सीजन नेगेटिव चार्ज को ज्यादा प्यार करता है, करता है कि नहीं? यहां तो कार्बन पर आ रहा है हे बालक, यहां नाइट्रोजन पर है, यहां पर भी नाइट्रोजन पर है, तो उसको कंपेयर करने की कोई बात नहीं। बचा क्या, यहां इलेक्ट्रॉन कार्बन को मिलेगा, यहां यहां ऑक्सीजन को मिलेगा, और आपको पता है ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को बहुत चाहता है, प्यार करता है, इसलिए जैसे नेगेटिव चार्ज पाएगा वो देना ही नहीं चाहता। अब नाइट्रोजन सोचता अरे यार मेरा तो इलेक्ट्रॉन ही ले गए तुम, हैं, मतलब तुम स्टेबल हो गए तो मेरा इलेक्ट्रॉन खींच लिया। अब H plus आया, कह रहा है भैया नाइट्रोजन तो मुझे H plus दो, अरे तुम मुझे इलेक्ट्रॉन दो, तो कहता भैया कहां, मेरे पास खुद ही नहीं है इलेक्ट्रॉन, मेरा इलेक्ट्रॉन तो खुद ही कोई ले गया। इसलिए इन दोनों में ये भाई साहब ज्यादा बेसिक होंगे। क्यों? क्योंकि इनका जो लोन पेयर है वो जाके कहां टिक रहा है, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर। इनका लोन पेयर कार्बन की खोपड़ी पे। कार्बन कहता कि ठीक है इलेक्ट्रॉन लेना चाहो ले जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं, इसलिए ज्यादा बेसिक ये है। लेकिन ऑक्सीजन तो देना ही नहीं चाहता, ऑक्सीजन तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो देना ही नहीं चाहता। अगर देना नहीं चाहता तो केबी की वैल्यू में पीछे आएगा, तो एमाइड्स पीछे आते हैं with respect to amine, with respect to aniline. ठीक है जी, आइए अगला देखते हैं।
सॉल्वेशन इफेक्ट, पहले शब्द से मतलब पकड़ लीजिए। सॉल्वेशन मतलब सॉल्वेंट के थ्रू मॉलिक्यूल को क्या करना है, घेरना है, उनके साथ इंटरेक्शन करना है। तो इसको कह सकते हैं interaction between solvent and molecule. Molecule और सॉल्वेंट के बीच में जो भी मेल मिलाप, वार्तालाप, प्यार मोहब्बत है, उसी को सॉल्वेशन कहा जाता है। आइए देखते हैं कहां देखेंगे। सैच-, ये अप्लाई कहां होगा, applied in saturated aliphatic amines. तो सैचुरेटेड एलिफैटिक एमाइंस में ये अप्लाई होता है। सुनिएगा बालक, पहले देख लेते हैं N H three. N H three से ही एमाइंस बनता है, इसलिए कंपैरिजन करवा रहा हूं। एन एच थ्री, अब हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन हटाया, उसकी जगह पर एक आर ग्रुप लगा दिया, एक हाइड्रोजन हटाया, एक आर ग्रुप, एक हाइड्रोजन और हटा के एक आर ग्रुप, अब की बार तीनों हाइड्रोजन हटाइए, तीनों लगा दीजिए। इसको कहते हैं अमोनिया, इसको कहते हैं वन डिग्री, वन डिग्री अमाइन, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं वन डिग्री अमाइन, इसको कहते हैं टू डिग्री अमाइन। सुनिएगा बालक, इसको कहते हैं टू डिग्री अमाइन, इसको कहते हैं थ्री डिग्री अमाइन, इसको कहते हैं थ्री डिग्री अमाइन। नोट डाउन कर लीजिए। यस, मामला ठीक लग रहा है, यस। सुनिएगा, अब होता क्या है, सारा खेल एक्वस कंडीशन में खेलना है आपको। जो भी ये सारे बेसेस मिलेंगे ये एक्चुअली एक्वस कंडीशन में मिलेंगे। अच्छा जी, अगर एक्वस कंडीशन में मिलेंगे तो वहां पर पानी प्रेजेंट होगा, एक्वस माने पानी होता ना जी, पानी प्रेजेंट होगा, और वहां पर कोई H plus present करवा के बैठा है इनकी बेसिसिटी को चेक करने के लिए। तो यहां पर समझना, हमारे पास जो वाटर है उनके पास H plus था, उनके पास H plus था, पानी में H plus था, पानी में H plus था, हमें इनकी बेसिसिटी कंपेयर करनी थी, H plus था और यहां पर भी H plus था। ध्यान दीजिएगा, पकड़िएगा ये लाइन, ठीक है जी, सुनना ध्यान से। यहां पे जब N H three H plus को पकड़ेगा तो आपको पता है कि एक तो भैया एन एच थ्री ऐसे बना लो, एन एच थ्री ऐसे बना लो, बाकी जब नाइट्रोजन डोनेट करेगा H plus को तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड बन जाएगा और नाइट्रोजन की खोपड़ी पर प्लस आएगा क्योंकि नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दिया है। सेम कहानी यहां पर बतानी, क्या लिखोगे, आर लिखोगे, एन लिखोगे, यहां पर आप H लिखोगे और यहां पर भी आप H लिखोगे। जो H plus, कृपया ध्यान दें, जो H plus इन्होंने रिसीव किया वो यहां पर इस तरीके से आएगा और इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज ऐसा आ जाएगा। यस, यही चीज आपको यहां दिखाई देगा। जो नाइट्रोजन है उस पर क्या होगा, दो आर ग्रुप और एच होगा, यहां पर एच होगा, यहां पर आर होगा, यहां पर आर होगा। इतनी बात समझ में आई है क्या? Yes sir. अब जो ये H plus इन्होंने रिसीव किया वो मैं यहां बनाता हूं और प्लस बनाता हूं। और सुनिएगा, यहां पर क्या होगा, आर एन आर आर, यहां हाइड्रोजन, यहां पॉजिटिव चार्ज। देख लीजिए, क्या आपको ये लाइनें समझ में आई?
क्या आपको ये लाइनें समझ में आई? एक्चुअली ये सारी घटनाएं कहां पर हो रही हैं? पानी के अंदर हो रही हैं, और पानी में H plus present करके कोई बैठा था, ठीक है जी, तो हमने सबको H plus दिलवा दिया। अब समझना ध्यान से, समझने की कोशिश करना, हुआ क्या पता है? ये जो NH4 plus बना, वहां वो प्रेजेंट कहां था? वाटर में। और वाटर में आपको पता हो अगर, तो ऑक्सीजन पर क्या होता है? छोटा सा नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन पर छोटा सा पॉजिटिव चार्ज। ये क्यों सर, कैसे बता रहे हैं आप ये सारी लाइनें? अरे हे बालक, यहां पर ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ खींचेगा। हाइड्रोजन बॉन्डिंग पढ़ा है, तो वाटर में ऑक्सीजन पर डेल नेगेटिव चार्ज होता है, पार्शियल नेगेटिव चार्ज। और यहां देखो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इलेक्ट्रॉन को ये अपनी तरफ खींचेगा। तो अगर इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन की तरफ शिफ्ट होंगे तो यहां हाइड्रोजन पर क्या आएगा? डेल प्लस। तो हाइड्रोजन का डेल प्लस और ये डेल नेगेटिव यहां क्या करेंगे? इस तरीके से हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेंगे। क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां होगी? यस, ऐसा ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां होगी, ऐसी ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां होगी, ऐसी ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां होगी, ऐसी ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां। जहां हाइड्रोजन होगा वहां हर जगह ऐसा देखने को मिलेगा। लेकिन जहां आर होगा उसके साथ थोड़ी होगा, आर में तो कार्बन प्रेजेंट होगा और हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए हाइड्रोजन जरूरी होते हैं, ठीक है जी। यहां पर कितने हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी? यहां पर सिर्फ दो जगह हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, सिर्फ दो जगह। यहां पर एक जगह हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। इसका मतलब हुआ, ध्यान सुनिएगा, जहां पे जितना ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो चीज बहुत स्टेबल होती है। अगर ये चीज स्टेबल है तो ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में आएगी। अगर ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में आएगी तो इसके लिए केबी की वैल्यू सबसे ज्यादा होगी, इसके लिए केबी की वैल्यू सबसे ज्यादा होगी। समझ में बात आई? क्योंकि ये जो चीज बन रही है वो बड़ी स्टेबल बन रही है। सुनना ध्यान से, पहले NH3 था, H plus पाया, पानी के बाद पानी में गया तो हो गया NH4 plus, और पानी में जाने के बाद उसने वाटर के साथ इंटरेक्शन किया, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसा है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। कैसे? हाइड्रोजन पर डेल प्लस, यहां negative, positive negative, force of attraction. और जहां जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा होता है वो चीज उतनी ज्यादा स्टेबल होती है। मतलब ये चीज ज्यादा स्टेबल है तो ये रिएक्शन भाग भाग करके आगे आएगी फॉरवर्ड डायरेक्शन में, तो केबी की वैल्यू यहां ज्यादा होगी। लेकिन यहां चेक करते हैं, यहां चेक करो, चलो यहां पर तो सिर्फ तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो यहां भी, भी केबी की वैल्यू ठीक ठाक आ जाएगी, ठीक ठाक। यहां पे देखो केबी की वैल्यू क्या आएगी, यहां पर देखो केबी की वैल्यू क्या आएगी, ठीक ठाक आएगी। लेकिन यहां केबी की वैल्यू बहुत ही नॉर्मल होगी, बहुत ही नॉर्मल होगी, क्योंकि एक ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ये ज्यादा स्टेबल नहीं है। पानी में जाने के बाद ये ज्यादा स्टेबल नहीं है, ये ज्यादा स्टेबल है। तो एक्चुअली क्या होता है, पानी में जाने के बाद हमें दिखेगा कि सबसे ज्यादा जो बेसिक है पानी में, सिर्फ अगर पानी में जाने का फैक्टर कंसीडर करें तो NH3 वाला सबसे ज्यादा बेसिक लगता है और सबसे कम बेसिक हमें ये लग रहा होता है, ऐसा हमें पानी के अंदर लगता है। लेकिन एक चीज हम इग्नोर कर रहे हैं अभी, that is inductive effect. Inductive effect वाला फैक्टर अभी हमने लगाया नहीं है क्योंकि हमने सिर्फ पानी का फैक्टर कंसीडर किया। Inductive Effect के अगर फैक्टर को कंसीडर करें तो आपको मैं यहां बता दूं, ये देखिए आर थ्री एन है ना, तो नाइट्रोजन है, मैं इसको बना रहा हूं, यहां पर तीन आर लगे हुए हैं, यहां पर तीन आर लगे हुए हैं, और इस नाइट्रोजन पर क्या है, लोन पेयर, ठीक है। यहां पर एक नाइट्रोजन है, यहां पर एक लोन पेयर है, यहां देखिएगा यहां पर क्या है, एक आर ग्रुप है, एक आर ग्रुप है, एक एच है। देखिएगा यहां पर क्या होगा, एक आर ग्रुप है, नाइट्रोजन है, यहां पर क्या होगा, हाइड्रोजन है, यहां पर क्या होगा, हाइड्रोजन है, यहां पर ये है। यहां की मैं अगर बात करूं तो यहां पर कोई भी सपोर्ट करने को नहीं है, कोई भी सपोर्ट करने को नहीं है जी, ये सिंपल सा ऐसा है। अब शब्द पकड़िएगा, समझाने जा रहा हूं कुछ, देखना। एक्चुअली अगर मैं अगर मैं ये देखो पानी के अंदर डाल के चेक किया, लेकिन अगर मैं कहूं कि यार ये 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 और ये, मान लो ये गैस फेज में होते, ये गैस फेज में होते, वहां कोई सॉल्वेंट ही ना होता, तो क्या ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगता? नहीं लगता। गैस फेज में थोड़ी ना लगेगा यार, सॉल्वेंट रहेगा तभी तो ये सॉल्वेशन होगा, तभी तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। सॉल्वेशन मतलब सॉल्वेंट वाटर और इनके बीच में इंटरैक्शन, तो interaction between molecule and solvent को सॉल्वेशन कहते हैं। तो यहां पर हमने सॉल्वेशन कंसीडर किया है, उसके हिसाब से NH3 ज्यादा बेसिक निकला, ये कम बेसिक निकला। लेकिन देखना एक उल्टी खोपड़ी की बात अभी मिलेगी जो लगेगा आपको कि अरे ये क्या हो गया। इन गैस फेज शब्द पकड़िएगा, इन अगर मैं सिर्फ गैस फेज की बात करूं तो वहां पर तो सॉल्वेशन होने वाला नहीं है ना गैस फेज में, नहीं। यहां देखो, यहां आर जो होगा वो ग्रुप क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, तो नाइट्रोजन पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी थोड़ी सी बढ़ेगी। यहां तो दो आर ग्रुप नाइट्रोजन को सपोर्ट करेंगे, तो यहां पर तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी थोड़ी और बढ़ेगी। यहां पर तो तीन आर ग्रुप इलेक्ट्रॉन को सपोर्ट करेंगे, तो यहां पर तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी सबसे ज्यादा बढ़ेगी। अरे बाप रे, ये क्या करवा दिया सर, यहां पर तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, और आप कहा करते थे जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है वो ज्यादा बेसिक होता है। तो हाँ, गैस फेज में अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो थ्री डिग्री वाला ज्यादा बेसिक निकल गया। अरे बाप रे, ये क्या था सर, ये तो मुझे अजीब लग रहा है, ये तो मुझे अजीब लग रहा है। नाइट्रोजन पर जब थ्री डिग्री है तो तीन आर ग्रुप सपोर्ट करते हैं और यहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा होती है। उस सिचुएशन, उस कंडीशन में हम कहेंगे कि गैस फेज में थ्री डिग्री वाला ज्यादा बेसिक होगा क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी। तो जब पेपर में ये मेंशन हो इन गैस फेज, तब आप थ्री डिग्री को ज्यादा बेसिक बताइए, फिर टू, फिर वन और फिर एन एच थ्री। लेकिन अगर नहीं मेंशन है, कुछ भी मेंशन नहीं है, तब क्या लिखना है मैं बताता हूं। देखो हम हमें ना एक्चुअली दो अपोजिट फैक्टर मिल गए। सॉल्वेशन के थ्रू ये ज्यादा बेसिक है, ये कम बेसिक है, लेकिन Inductive Effect के हिसाब से ये कम बेसिक है, वो ज्यादा बेसिक, ये तो उल्टा केस हो गया। अभी आपको बस ये जानना है, अगर वो अलग-अलग पूछे गैस फेज में तो ये बता देना, लेकिन जो पूछता है मैं याद करा देता हूं एनसीईआरटी में क्या दिया है। अगर आर एन एच थ्री हो, कृपया सॉरी आर सी एच थ्री हो, मतलब ये जो आर है ना एल्काइल ग्रुप, वो सी एच थ्री हो, तो याद करिए मेरे साथ टू और जीरो, क्या टू और जीरो, और बीच में लिखिए वन थ्री। दूसरा सुन लीजिए, याद करवा दूंगा। सी टू एच फाइव में टू लिखो, फिर लिखो जीरो, और यहां लिख दो थ्री, यहां लिख दो वन। याद करने का यह तरीका है कि अगर, अगर, अगर ये जो आर है वो सी एस थ्री है, ये वाला आर सी एस थ्री है, ये वाला आर सी एस थ्री, मतलब नाइट्रोजन पे तीन सी एस थ्री, नाइट्रोजन पर दो सी एस थ्री, नाइट्रोजन पर एक सी एस थ्री है, तो उस कंडीशन में जो टू डिग्री वाला होगा वो ज्यादा बेसिक है with respect to one degree, with respect to three degree, with respect to zero degree. Zero degree का मतलब एन एच थ्री, जीरो डिग्री का मतलब एन एच थ्री। लेकिन सी टू एच फाइव के केस में देखो टू और जीरो तो वहीं रहेगा, वहीं रहेगा, लेकिन बदल क्या जाएगा, थ्री और वन बदल जाएगा बस। ऊपर क्या था वन थ्री। तो याद करने का तरीका बताता हूं, पहले वाले में एक ही कार्बन है, एक ही कार्बन है तो टू के बाद वन आ जाएगा, ये याद रखना। पहला याद रहेगा तो दूसरे में केवल इनको स्विच करना है, टू यहां भी वही है, जीरो वहां पे, केवल इतना स्विच करना है। तो जब कभी भी तुमसे ये पूछा जाए कि केबी का ऑर्डर बताइए, ये किसका ऑर्डर है, केबी का ऑर्डर है। अगर कोई पूछे कि अगर सी टू एच फाइव है, आर अगर सी टू एच फाइव हो गया तो two degree, three degree, one degree, zero degree आएगा। मतलब टू डिग्री वाला ज्यादा बेसिक है, फिर थ्री डिग्री, फिर वन डिग्री। सर ये तो बड़ा अजीब हो गया, अजीब हो गया, लेकिन एक्चुअली इसको याद ही करना पड़ता है। गैस फेज में पूछे तो सिर्फ Inductive Effect, क्योंकि वहां सॉल्वेंट नहीं है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। याद करना यह है क्योंकि एक्चुअली यही पेपर में डायरेक्ट पूछता है, यही एनसीईआरटी में गिवन है। आइए अगली लाइन पे देखते हैं, सॉल्वेशन का इफेक्ट और कहां लगता है भैया। Applied in ortho substituted aniline and pyridine, बहुत आसान है, समझा देता हूं। देखो भैया, अगर ध्यान सुनना, नाइट्रोजन पर लोन पेयर है, यहां पर भी नाइट्रोजन पर लोन पेयर, ये जी ग्रुप, ये जो जी ग्रुप है, अगर ये कोई ग्रुप है तो देखना होगा क्या, हम इसके सामने H प्लस लेकर के आए, H प्लस लेकर के आए, क्या करेगा, ये इस H प्लस को पकड़ लेगा, ये इस H प्लस को पकड़ लेगा, आसानी से पकड़ने में कोई दिक्कत होगी ही नहीं। तो होगा क्या, ध्यान से सुन लीजिए, होगा क्या, H प्लस को पकड़ने के बाद ये बन जाएगा इस तरीके से, ठीक। लेकिन यहां जब मैंने H प्लस पकड़ने को बोला तो भैया थोड़ी दिक्कत आएगी, पता है क्यों, क्योंकि ये G ग्रुप होगा, कुछ बड़े साइज का होगा, तो ये जो H प्लस है उसकी तरफ ये इजीली नहीं जा, जा तो पाएगा, H प्लस ये भी पकड़ पाएगा, बट ये प्रोसेस जितना तेजी से ये होगा उतना तेजी से ये नहीं होगा। अगर ये प्रोसेस आराम से तेजी से हो रहा है, मतलब बहुत तेजी से हो रहा है, तो यहाँ पर केबी की वैल्यू ज्यादा होगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा चलेंगे। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको, अगर आपको क्या दे दिया जाए, एनिलीन दे दिया जाए, नॉर्मल एनिलीन दे दिया जाए और ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन दे दिया जाए, ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड मतलब एन एच टू के जस्ट बगल में यहां कोई ग्रुप जी लगा करके दे दिया जाए, तो उस सिचुएशन, उस कंडीशन में, सुनना ध्यान से, उस सिचुएशन उस कंडीशन में जो आपका ऑर्थो वाला है वो कम बेसिक होता है, एनिलीन ज्यादा बेसिक होता है, जनरली ये देखने को मिलता है। लेकिन, लेकिन जब जी क्या हो, OH ग्रुप और एन एच टू ना हो, बाकी कोई ग्रुप हो चलेगा। लेकिन अगर, लेकिन अगर ये जी ग्रुप OH हो गए या NH2 हो गए, देखो OH और NH2 खुद हाइड्रोजन बॉन्डिंग को क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं, इसीलिए यहां पर ये जस्ट उल्टा हो जाता है, ये जस्ट उल्टा हो जाता है। ये बात आपको याद करनी पड़ती है, बहुत स्पष्ट लाइन बोल रहा हूं, याद करनी पड़ती है, है ना। अगर आप इसको समझने में चले गए तो आपको दिक्कतें होंगी, ठीक है। यहाँ पर NH2 और यहाँ पर जी ग्रुप, ध्यान रखना, अगर जी OH और NH2 है तो ये वाला ज्यादा बेसिक होगा, लेकिन इसके अलावा जी चाहे तुम कुछ भी ले लो, जी तुम कुछ ले लो, सी एस थ्री ले लो, सी टू एच फाइव ले लो, कुछ भी ले लो, हमेशा यही वाला ज्यादा बेसिक होगा। तो कहा जाता है ऑर्थो इफेक्ट के हिसाब से, इसको कह देते हैं ऑर्थो इफेक्ट। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहां प्रोटोनेशन मतलब H plus को पाने में, ये प्रोटॉन ही तो है, H plus क्या होता है, प्रोटॉन, प्रोटॉन को पाना यहां आसान है, यहां प्रोटॉन को पाने में दिक्कत है, हिंड्रेंस है। तो कहते हैं कि H plus को पाना यहां कठिन है क्योंकि ये ग्रुप बड़ा होगा तो ये H plus को इजीली इनकी तरफ जाने नहीं देता है, इसलिए ये इजीली एक्सेप्ट नहीं कर पाते, लेकिन ये इजीली एक्सेप्ट कर पाते हैं। तो इसको कहते हैं स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन, SIP कहते हैं। क्या इसको शॉर्ट फॉर्म में SIP, note down करना चाहें लिख लीजिए, steric inhibition in protonation, steric inhibition in protonation, ये फैक्टर लगा कहां पे, यहां पे। यहां पे H plus को पाना कठिन क्यों है? क्योंकि यहां पर भीड़ है, भीड़ को स्टेरिक कहते हैं, स्टेरिक। तो यहां पर भीड़ की वजह से इनहिबिशन मतलब रुकावट है प्रोटोनेशन में, प्रोटोनेशन में रुकावट है क्योंकि यहां पर ये बड़ा ग्रुप प्रेजेंट है। तो ये हमेशा इस तरीके से ही होगा। जैसे मान लो अगर मैं कहूं कि ये जी ग्रुप जो है सी एस थ्री है, तो क्या ये लाइन सही है? यस सही है। सी एस थ्री नहीं है, मान लो सी टू एच फाइव है, क्या ये सही है? हाँ सही है। तो ऐसे कोई भी जी ग्रुप होगा तो इसके लिए सही है। लेकिन अगर जी, अगर जी जो ग्रुप है वो क्या हो गया OH और एन एच टू, तो ये वाला ज्यादा बेसिक हो जाता है। आइए अगली बातचीत क्या करनी है, सॉल्वेशन में देखते हैं ये क्या दिए हैं भैया। यही चीज जो मैंने आपको एनिलीन के लिए पढ़ाई वो पिरिडीन पर भी अप्लाई होती है। जितना ज्यादा देखना है, बहुत बेसिक सी बात है, नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर है, नाइट्रोजन की खोपड़ी पर लोन पेयर, हमें करना क्या है, हमें H plus को पकड़ना है। लेकिन यहां पर देखो क्या हो रहा है, यहां H plus को पकड़ना तो है, लेकिन यहां दो बड़े बड़े सी एस थ्री ग्रुप लगा दिए, देखो दो बड़े बड़े सी एस थ्री ग्रुप लगा दिए, तो क्या ये आसानी से H plus को पकड़ पाएगा? नहीं पकड़ पाएगा, क्योंकि दो बड़े ग्रुप है, तो H plus को पकड़ पाना कठिन है। तो इसलिए कहते हैं यहां पर स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन सबसे ज्यादा है, SIP ज्यादा है, इसी को ऑर्थो इफेक्ट बोलते हैं, ताकि ये कठिन कठिन नाम ना लेना पड़े, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ऑर्थो इफेक्ट। कहते हैं कि अगर यहां जो नाइट्रोजन बीच में लगा है उसके अगल बगल वाली पोजीशन, इसको क्या कहते हैं, ऑर्थो पोजीशन या ऑर्थो पोजीशन। अगर ऑर्थो पोजीशन सब्स्टिट्यूटेड होगा तो वहां पर तो वहां पर प्रोटोनेशन में दिक्कत होगी। अगर यहां पर बड़े बड़े ग्रुप लगे होंगे तो H plus को ये इजीली नहीं पकड़ पाएगा, H plus को ये इजीली नहीं पकड़ पाएगा, इसलिए यहां पर Kb की वैल्यू कम आएगी। प्रोटोनेशन ही नहीं हो पाएगा आसानी से, तो बेस कैसे? बेस तो वही अच्छा ना जो अच्छे से H plus पकड़ ले। यहां देखो, यहां कोई रोकने वाला नहीं है, ये आसानी से H plus को जाकर पकड़ लाएंगे, इसलिए यहां पर Kb की वैल्यू ज्यादा होगी। यहां स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन नहीं है, यहां स्टेरिक इनहिबिशन नहीं है, is equal to is sorry is equal to zero लिखेंगे ना जी, मतलब steric inhibition in protonation, proton को पकड़ने में कोई दिक्कत है नहीं है, तो यहां पर हम कहेंगे स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन यहां नहीं है, लेकिन वहां बहुत ज्यादा है। यहां देखो कम से कम एक सी एस थ्री ग्रुप है, तो स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन मतलब प्रोटॉन को पकड़ने में दिक्कत है क्या? हाँ थोड़ी सी दिक्कत है, लेकिन वहां बहुत दिक्कत है, थोड़ी सी दिक्कत है, इसलिए केबी की वैल्यू यहां थोड़ी सी कम होगी। तो ऑर्डर के हिसाब से जितना ज्यादा ऑर्थो ग्रुप लगते जाएंगे H plus को पकड़ना कठिन होगा, तो कहेंगे भीड़ की वजह से प्रोटोनेशन नहीं हो पा रहा है, H plus नहीं पकड़ पा रहे हैं, तो हम कहते हैं यहां पर स्टेरिक प्रोटोनेशन बहुत ज्यादा है। I hope आपको आनंद आया होगा। अगला देखते हैं, बहुत आसान था यार, है ना, ये सेम कहानी है, ठीक है। तो आप कहेंगे ये चीज आप यहां पे लगा लीजिए, ये केबी का ऑर्डर होगा, क्योंकि यहां पे H plus को पकड़ना आसान है, यहां पे H plus को पकड़ना बड़ा कठिन काम है भैया, बहुत कठिन काम है, है ना जी। आइए नेक्स्ट देखते हैं भाई, नेक्स्ट में क्या लिखा है भैया, delocalisation of positive charge in conjugate acid. Conjugate acid क्या होता है? जब जैसे मान लीजिए कोई बेस है उसको आप H plus दे देते हो, जब वो H plus को रिसीव कर लेता है तो जो चीज इधर प्रोडक्ट साइड में हम बनाते हैं ना उसी को कॉन्जुगेट एसिड कहते हैं उस बेस का। यहां पे भी समझाऊंगा, डोंट वरी, है ना। ये एक फैक्टर है जिससे बेसिसिटी पर इंपैक्ट आता है, तो कहां कहां ये लगाना है वो चीज हम देखते हैं। देखिएगा, एक है एमाइडीन्स। एमाइडीन्स ज्यादा आप रिलेट नहीं कर पाते, आप रिलेट करते हैं एमाइड से। एमाइड तो आपने अभी पढ़ाया था कि R C O N H two को हम एमाइड कहते हैं। तो क्या करना है बालक, बाकी बातें ठीक लिखनी है, वैसा ही छापना है, लेकिन जहां ऑक्सीजन है वहां पर एन एच लिख देना है, ठीक है। नाइट्रोजन की वैलेंसी पूरी करने के लिए हमें दो बॉन्ड और एक हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी। अच्छा जी, तो ये जो चीज दिखाई दे रही है दिस इज एमाइडीन्स। तो याद रहेगा एमाइड से एमाइडीन्स हमने कैसे बनाया है। यहाँ पे नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन पर लोन पेयर्स हैं, तो ये नाइट्रोजनस बेस है। नाइट्रोजनस बेस मतलब एक ऐसा बेस जहां पे नाइट्रोजन के थ्रू डोनेशन हो रहा है लोन पेयर का या नेगेटिव चार्ज का टुवर्ड्स H plus. अच्छा, अगर हम इसको बेस साबित करना भी चाहेंगे तो हमें सामने H plus लाना पड़ेगा, तभी तो होगा ना जी। हाँ, अब एक बात बताइए, ये वाला इजीली डोनेट होगा या ये वाला इजीली डोनेट होगा? तो कभी अगर मान लो कोई पूछ ले, अरे कठिन क्वेश्चन पूछने के चक्कर में कोई पढ़े ए और बी में, कोई पूछे कि बताओ ए और बी में ज्यादा बेसिक कौन है, दोनों नाइट्रोजन में ज्यादा बेसिक कौन है, तो आप कहेंगे कि बी वाला लेस बेसिक है।
बी वाला लेस बेसिक है। अगर मैं के ए वैल्यू की बात करूं तो यहां पर इस तरीके से देखने को मिलेगा। रीजन क्या बताएंगे कि भैया यहां का जो लोन पेयर है ना, ये देखो यहां रेजोनेंस में इन्वॉल्व है। जब आपका लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व रहता है तो हे बालक ये लोन पेयर फ्री नहीं है। अगर फ्री नहीं है तो सामने वाले H plus को इजीली पकड़ नहीं पाता। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है? यस, तो ये बनाने की जरूरत नहीं है, समझाने के लिए बनाया था। अब सुनिए भैया काम की और बात, इनमें हमें पता चल गया ए जो है अपना लोन पेयर इजीली डोनेट कर पाता है। अच्छा, अगर इजीली डोनेट कर पाता है तो वो क्या करेगा, H plus को अपने पास बुलाएगा। अच्छा जी, H plus उनके पास जाएंगे तो क्या होगा देखिएगा भैया, R C double bond N, एक H पहले से था, एक H और आ गया, यहां पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। देखना भैया, देखना भैया क्या था भैया, एक H plus आ गया, नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दिया और H plus को इलेक्ट्रॉन दिया, तो बॉन्ड बनते वक्त ये न्यूट्रलाइज हो गया हाइड्रोजन और नाइट्रोजन की खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज, और यहां देखिए NH2 में नाइट्रोजन पर लोन पेयर था। अच्छा जी, ये बात तो ठीक लग रही है सर आपकी। हाँ, तो अभी मैंने क्या किया, H plus देकर के बेस को कॉन्जुगेट एसिड बनाया। दिस इज बेस, क्योंकि उसने H plus लिया, और इन्होंने H plus लेने के बाद इनकी शकल देखी हमने, तो ये हो गए कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट एसिड। किसका कॉन्जुगेट एसिड? इस बेस का कॉन्जुगेट एसिड है। ठीक है जी। अगर आप कहिए कि रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में, देखो रिएक्शन तो बैकवर्ड डायरेक्शन में भी जाती है, तभी तो के ए के बी डिसाइड होगा ना भैया। अरे बोल रहे भैया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होते हैं, है ना। तो हम कहते हैं कि भैया ये बैकवर्ड भी आ सकते हैं। अच्छा, तो अगर ये बैकवर्ड आएगा तो क्या करेगा, ये H plus दे करके ये बेस बनाने का काम करेगा। इसका मतलब ये H plus डोनर की तरह काम कर रहा है, इसका मतलब ये एसिड की तरह काम कर रहा है। तो यही कहते हैं कि जब बेस H plus ले लेता है तो कॉन्जुगेट एसिड बन जाता है। अब होता क्या है कि ये जो कॉन्जुगेट एसिड बनाना, वो देखो कैसे स्टेबलाइज कर जाता है। ये लोन पेयर यहां आता है और पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन उठते हैं, नाइट्रोजन की इस खोपड़ी पर चले जाते हैं। तो इस तरीके से यहां पर इसका Resonating Structure बनता है जो कि कुछ इस तरीके का होगा। देखना भैया, हे बालक देखेंगे यहां पर आप क्या लिखेंगे, NH2। क्यों लिखेंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आए, पाई इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां गए, नाइट्रोजन के प्लस को दो इलेक्ट्रॉन दोगे न्यूट्रलाइज कर जाएगा, तो नाइट्रोजन इस समय न्यूट्रल है, एक नहीं दो कार्बन बन जाएगा यहां पर NH2। Lone pair किसने डोनेट किया, नाइट्रोजन, इसलिए पॉजिटिव चार्ज यहां पर आ जाएगा। तो ये और ये आपस में रेजोनेंस करने लग गए। सुनना ध्यान से, इन्होंने H plus लिया और H plus लेने के बाद अपने दो Resonating Structure बना दिए, मतलब वो स्टेबल हो गए। तो delocalisation of positive charge in conjugate acid, आपका पॉजिटिव चार्ज यहां था और यहां था। अगर मॉलिक्यूल के अंदर कोई भी चार्ज पूरे मॉलिक्यूल पर फैलने लग जाए तो एक पॉइंट पर चार्ज की डेंसिटी कम हो जाती है, तो वो स्टेबल ज्यादा हो जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि जो एमाइडीन्स होती है वो क्या होता है, ज्यादा बेसिक होता है। अगर कहें विद रिस्पेक्ट टू किसके, तो कह सकते हो जैसे एनिलीन ले लूं मैं, ध्यान से सुनना, जैसे मान लीजिए मैं एनिलीन ले लेता और एनिलीन और एमाइडीन्स का कंपेरिजन करवाता, एनिलीन और एमाइडीन्स का कंपैरिजन करवाता तो भैया जी ये भैया अच्छा खासा बेस निकल के आता। क्या बहुत ही अच्छा खासा बेस निकल के आता? कौन? एमाइडीन्स। क्यों? क्योंकि ये H plus एक बार पा गया तो H plus को छोड़ नहीं रहा, उसको बल्कि रेजोनेंस में घुमाता रह रहा है, तो वो H plus backward direction में कभी ये रिएक्शन को नहीं ला पाएगा। H plus को इतना पकड़ लिया कि रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में नहीं जा रही, सिर्फ फॉरवर्ड जा रही है, तो केबी की वैल्यू क्या होगी? ज्यादा होगी। इतनी बात समझ में आ चुकी है। ऐसी ही एक चीज होती है गुआनिडीन्स बोलते हैं। तो गुआनिडीन को समझने से पहले आपको यूरिया याद होना जरूरी है। यूरिया आपने जीवन में सुना जरूर होगा, NH2CONH2, इसको कहते हैं यूरिया। अगर यूरिया में ये जो ऑक्सीजन है उसको हटा करके जैसे मैंने ऊपर किया था NH वैसा ही कर दिया जाए तो जो सकल सूरत मिलती है इसको हम कहते हैं गुआनिडीन। क्या कहते हैं बालक? गुआनिडीन। यहां भी ऊपर वाली कहानी दोहराई जाएगी। अरे भैया देखना रिवाइज कैसे की जाएगी। H plus आप यहां लिखेंगे, यहां का लोन पेयर जाएगा, यहां के H plus को पकड़ेगा, पकड़ने के बाद क्या होगा, ध्यान से सुन ले बालक भैया, क्या बोला जाएगा? डबल बॉन्ड NH2 plus बोला जाएगा और यहां पर NH2 बनेगा। बोलो रट तो नहीं रहे हो? अरे बोलो भैया रट तो नहीं रहे हो? लोन पेयर ने H plus को पकड़ा, हाइड्रोजन तो न्यूट्रलाइज कर जाएगा, लेकिन नाइट्रोजन का लोन पेयर कभी इन्वॉल्व हो गया तो उसके खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अभी ये बेस था, बेस का ये कॉन्जुगेट एसिड है, लेकिन कॉन्जुगेट एसिड में धमाल देखो, यहां पर क्या होगा, खूब रेजोनेंस चलेगा, यहां धड़ाधड़ रेजोनेंस चलेगा, इससे एक Resonating Structure बनेगा, इससे एक Resonating Structure बनेगा। और Resonating Structure में जिस पार्ट को आपने टच नहीं किया वैसे उसको एज it is छाप दीजिए, बाकी के सिग्मा बॉन्ड्स को एज it is बना दीजिए। अब देखिए क्या करना है, ध्यान से देखना बालक क्या करना है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर नाइट्रोजन के प्लस को मिल गए, ये नाइट्रोजन न्यूट्रलाइज हो जाएगा और नाइट्रोजन के दोनों इलेक्ट्रॉन अगर कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आए तो यहां पर डबल बॉन्ड बनेगा। इसमें कोई शक और संदेह तो नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। लेकिन नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर दिए, इसलिए नाइट्रोजन पर प्लस चार्ज आएगा। तो ये इसका Resonating Structure है। सिमिलरली यहां का जो लोन पेयर है वो जब डोनेट होगा तब भी तो बनेगा। अरे बोलो रे बालक, अरे बोलो रे बालक, ये बात समझ में आई कि इसको दोबारा दूसरे कलर से बनाता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि नाइट्रोजन का जो ये लोन पेयर है ये यहां आएगा तो पाई का इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा, तो इससे एक और बन रहा है, that is NH2 plus double bond carbon NH2 NH2। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, यहां पर इसके तीन Resonating Structure हैं, इसका मतलब ये वाला कॉन्जुगेट एसिड और ज्यादा स्टेबल, ये तो स्टेबल था लेकिन ये और ज्यादा स्टेबल हो गया क्योंकि यहां तो दो ही Resonating Structure, यहां तीन Resonating Structure है। और एक शब्द होता है इक्विवेलेंट Resonating Structure, इसकी शकल, इसकी शकल, इसकी शकल हूबहू सेम है। मैच करा के देखो, मैच करा के देखो, दो NH2 group एक NH2 plus, दो NH2 group एक NH2 plus, दो NH2 group एक NH2 plus. अगर तीन इक्विवेलेंट सेम शकल वाले तीन Resonating Structures मिल गए तो भैया कहिए बहुत स्टेबल, बल्कि तीन का छोड़ो, अगर दो भी मिल जाते तो कहा जाता है स्टेबल है, ये तो तीन मिल गए तो बहुत स्टेबल है, मतलब कॉन्जुगेट एसिड बहुत ज्यादा स्टेबल है, एक बार H plus को पाने के बाद छोड़ नहीं रहा, बैकवर्ड डायरेक्शन में उसको जाने नहीं दे रहा, इसलिए मैं इसको छोटा सा बना रहा हूं और फॉरवर्ड डायरेक्शन वाले को आगे बना रहा हूं। तो इस कंडीशन में हम कहेंगे केबी तो बहुत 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 ज्यादा होगा। तो अगर कोई पूछे, अरे हे बाला केबी कोई पूछे तो क्या करना, गुआनिडीन इसके भी आगे रख देना, ध्यान से सुनना, गुआनिडीन इन सब के आगे आएगा, तो गुआनिडीन इज द किंग, क्या क्या king of all the bases in organic chemistry. अच्छा जी, एक बात और बता देता हूं, सब्स्टिट्यूशन भी हो सकता है, जैसे हाइड्रोजन हटा करके यहां दो मिथाइल लगा दो, हाइड्रोजन हटा के दो मिथाइल लगा दो, तभी वो गुआनिडीन ही रहेगा। तो आपसे अगर कोई केबी पूछे तो क्या कहिएगा, आप कहिएगा कि एनिलीन पीछे आएगा, इसके बाद एमाइडीन आएगा, इसके बाद गुआनिडीन आएगा। खत्म करते हैं बात एक लाइन में। भैया बहुत ही शानदार बेस पढ़ाए गए लास्ट में, ये पेपर में आए तो लिख ले जाइएगा। आइए अगली बातचीत और चर्चा करते हैं एसिड पर। देखो भैया, एसिड वो जो H plus डोनेट करे, जैसे HF है, HF को हमने पानी में डाला, ध्यान से सुनिएंगे, पानी में डाला, डालने के बाद वो हमें क्या देंगे, H plus देंगे, और क्या देंगे साथ में, वो F नेगेटिव देंगे, H plus देंगे और F नेगेटिव देंगे। ध्यान से सुनेंगे, ये भाई साहब कौन है, एक मिनट, ये भाई साहब कौन है, ये भाई साहब एसिड है। ये एसिड जो है H plus देने के बाद जो चीज बना उसको कहते हैं कॉन्जुगेट बेस। क्या कहते हैं, कॉन्जुगेट बेस, कॉन्जुगेट बेस कहते हैं। दोबारा सुनिएगा, एसिड से H plus निकलवा दिया तो कॉन्जुगेट बेस बन जाता है। इस तरीके से HI में भी देखेंगे, HI में अगर मैं देखूं तो क्या कहूंगा, मैं कहूंगा कि भैया H plus निकाल दिया जाए, यहां पर I नेगेटिव बना दिया जाए, तो ये क्या होगा, ये तो कॉन्जुगेट बेस हो जाएगा, ये तुम्हारा एसिड है। अच्छा, हमें क्या देखना होता है कि भैया किसी एसिड की, किसी एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ, किसी एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ हम के ए से रिप्रेजेंट करते हैं। के ए कहां आता है, अरे भूल गए क्या बालक, जैसे वहां के बी कहते थे बेस में, वैसे यहां के ए मान लो वन कह देते हैं, यहां पर के ए टू कह देते हैं, ठीक। तो ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट्स हैं, तो इनकी वैल्यू अगर किसी के लिए ज्यादा हुई, जैसे के ए वन अगर ज्यादा है तो हम कहेंगे ये ज्यादा एसिडिक है, लेकिन हमें क्या मिलता है, इसका जो है वैल्यू ज्यादा होती, क्यों होती है समझाऊंगा। अभी सुनिए, एसिडिक स्ट्रेंथ के ए की वैल्यू ज्यादा कब आएगी, जब, कब आएगी ज्यादा, जब stability, stability of conjugate, conjugate base ज्यादा होगी। समझाऊंगा, लॉजिकली समझिएगा, रटना नहीं है। अरे हे बुद्धू बालक, क्या लाइन बोली मैंने, मैंने कहा कि भैया कोई एसिड ज्यादा एसिडिक तब माना जाएगा जब इधर बनाना, बना हुआ शख्स ज्यादा स्टेबल है। सिंपल सी बात है, स्टेबल होने का मतलब ये दोबारा H plus से मिलकर के पीछे नहीं आना चाहते, वो खुद में स्टेबल है। अरे जो बन गया वो खुद से कि ठीक है भैया H प्लस ले गए ले गए, लेकिन मैं दोबारा H प्लस के साथ मिलकर रिश्ते में पुरानी बात को लौटाने वाला नहीं हूं। तो मैं बैकवर्ड डायरेक्शन में नहीं आऊंगा, मैं सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाऊंगा। अगर आप सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे तो इसके A2 की वैल्यू हमें ज्यादा मिलती है, ये कहने का इसके मतलब है। तो चलिए देखते हैं कि क्या यहां जो कॉन्जुगेट बेसिस लिखे हैं उनमें से कौन सा स्टेबल है। तो रीजन पता करने के चक्कर में हम गए कि भैया हमें स्टेबिलिटी पता करनी है, हमें स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस पता करना है। स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस, दो लोग थे हमारे सामने, एक था आई नेगेटिव, दूसरा था एफ नेगेटिव। कैसे सॉल्व करेंगे आपको पढ़ाया जा चुका है, साइज के फैक्टर से सॉल्व करेंगे। यहां पर देखिए बड़ी सी साइज पर एक छोटा सा नेगेटिव चार्ज, छोटी सी साइज पर एक छोटा सा नेगेटिव चार्ज, दोनों पर एक एक नेगेटिव चार्ज, लेकिन ये बड़ी साइज में, तो बड़े साइज पर एक नेगेटिव चार्ज अगर फैलेगा तो चार्ज डेंसिटी लोअर होगी, कम से कम होगी। अगर कम से कम होगी तो वो सबसे ज्यादा स्टेबल, क्योंकि चार्ज डेंसिटी जितना कम, अरे बोलो बालक, उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा। इसका मतलब हम कहना चाह रहे हैं कि ये जो है बहुत स्टेबल है। अगर ये स्टेबल है, ध्यान देना ए बालक, ध्यान देना, अगर इसकी स्टेबिलिटी, कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा है तो वो H plus के साथ मिलकर बैकवर्ड नहीं आना चाहेगा, सिर्फ बनना चाहेगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो इस हिसाब से आप कहेंगे कि जो एसिड है ना वो बहुत अच्छा एसिड होगा, बहुत अच्छा एसिड होगा। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रहा है, आसानी से H प्लस डोनेट करवा पा रहा है, आसानी से H प्लस डोनेट कर रहा है, और ये जो एनायन का पार्ट मिला ये इससे मिलकर बैकवर्ड ही नहीं आ रहा, ये खुद में खुश है। तो भैया H प्लस हमें बहुत ज्यादा पानी के अंदर मिलता जाएगा, इसलिए HI एक अच्छा एसिड होगा। और HI बताता हूं बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, ठीक है जी। आइए, शायद आपको आनंद आया होगा, इतनी बातों में कोई दुख तकलीफ समस्या परेशानी नहीं होगी। एक्चुअली होता क्या, जब आप पहले बेस समझ जाते हैं ना, बेस का कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो एसिड आपको फील भी नहीं आता कुछ भी, है ना। आइए देखते हैं factors affecting acidic strength क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। चलिए देखते हैं। पहला फैक्टर वाटर एंड एचएफ में। देखो वाटर और एचएफ ये दोनों हम कह रहे हैं एसिड है, लेकिन हमें कंपैरिजन कैसे करना है, दोनों के H प्लस उड़वा के करना है। क्या करना है भैया, दोनों के H प्लस उड़वा दो। अगर मैं इनके H प्लस उड़वा दूं, थोड़ा सा टेढ़ा बन गया जी, इसको सीधा करो, चलो चलो, हाँ यहां पे हम क्या करेंगे, इनका H प्लस उड़वा देंगे तो क्या बनेगा, OH नेगेटिव। HF से अगर मैं H प्लस उड़वा दूंगा तो क्या बनेगा, F नेगेटिव। अरे बोलना भैया, बोलना भैया, बनेगा क्या? हाँ, तो अभी जो कॉन्जुगेट बेस बना है, ये जो कॉन्जुगेट बेस बना है, इनके स्टेबिलिटी को हमें कंपैरिजन में लाना है। तो stability of stability stability of conjugate base अगर मैं देखूं तो F नेगेटिव ज्यादा स्टेबल है with respect to OH negative के, है ना जी। हमको कैसे पता सर? अरे देख रे बाबा, यहां ऑक्सीजन जो है और फ्लोरीन दोनों ही सेकंड पीरियड एलिमेंट है, एक पीरियड के एलिमेंट है और एक पीरियड में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फैक्टर लगाना है। जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो नेगेटिव चार्ज को चिपका करके अपने साथ रखेगा, छोड़ना नहीं चाहेगा, नेगेटिव चार्ज को अपने पास रखना चाहेगा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, तो ये ज्यादा स्टेबल है। अगर ये स्टेबल है तो एच एफ जो है ज्यादा एसिडिक होगा। तो यहीं पर लिख लीजिए एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ, एसिडिक की एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा है? एच एफ की ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू H2O। हम तो H2O पीते हैं यार, नॉर्मल ही रहता है जी। आइए साइज की बात करते हैं। H2O, H2S, एक बार एक बार, ये अलग क्वेश्चन है, ये अलग क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। H2O जो है जब H plus निकालता है तो वहां OH नेगेटिव बनता है, यहां से निकलता है तो SH negative बनता है। अब तो तुम रिलेट कर पा रहे हो, बेस में भी हमने ऐसा ही कुछ पढ़ा हुआ था, ठीक है, जिसका जस्ट उल्टा पढ़ते हैं बस हम वहां पे, ठीक है। समझ में आया? यस। अगर मैं कहूं यहां Ka1 है, यहां पर Ka2 है, मतलब क्या है? Equilibrium constant for acid, first acid second acid, तो कहां पर ज्यादा होगा? आप इनकी स्टेबिलिटी चेक कर लीजिए। इनकी स्टेबिलिटी कैसे देखते हैं? अरे भैया बोलो, डिफरेंट पीरियड एलिमेंट्स में कैसे देखते हैं? अलग अलग पीरियड एलिमेंट हैं तो हमें पता है कि सल्फर पर जो नेगेटिव चार्ज होता है वो ज्यादा स्टेबल है विद रिस्पेक्ट टू ऑक्सीजन के नेगेटिव चार्ज के, तो इसलिए हम कहेंगे S H negative is more stable than O H negative. इसलिए एसिड के अगर एसिडिक स्ट्रेंथ, एसिडिक स्ट्रेंथ की मैं बात करूं तो H two S is more acidic than H two O. निस्संदेह ये बात सच होगी। और यहां देखिए ऊपर से नीचे जा रहे हैं, कहां हो रहा है जी? अब इसको कहने के साथ दूसरा तरीका बताता हूं। देखो एक तरीका तो हमने ये सीखा कि भैया पहले इनको नंगा करो, इनका H plus निकालो, इनका न, उनको नंगा करके इनका H plus निकालो, इनको नंगा करो, इनको H plus निकालो, इनको नंगा करो, इनको H plus निकालो, इनका नंगा हुए तो भैया ये आई नेगेटिव बन गए। बने क्या? हमने क्या किया, एसिड के एसिड के कॉन्जुगेट बेसिस बना दिए। अब हमें इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करनी है। क्या कंपेयर करनी है भैया? अरे बोलो रे बालक, स्टेबिलिटी कंपेयर करनी। अच्छा, तो स्टेबिलिटी में पता है जो बड़े साइज का होगा उसके ऊपर भी एक नेगेटिव चार्ज, छोटे साइज का उसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज, तो चार्ज डेंसिटी कहां कम है? यहां। तो इसलिए जो चार्ज डेंसिटी कम है वो स्टेबिलिटी ज्यादा है। अगर स्टेबिलिटी का ये ऑर्डर है तो हे बालक एसिडिटी का ये ऑर्डर आएगा, एसिडिटी का ये ऑर्डर आएगा या एसिडिक स्ट्रेंथ का ये ऑर्डर आएगा। निस्संदेह ये बात सच है। या दूसरा तरीका बताता हूं, देखो एच एफ में समझना, एच और एफ दोनों ही छोटे छोटे साइज के हैं, लेकिन एच और आई, आई बहुत बड़े साइज का है, तो इसकी बॉन्ड लेंथ बड़ी, जिसकी बॉन्ड लेंथ बड़ी होती है, जिसकी बॉन्ड लेंथ बड़ी होती है उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होती है, और जिसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होती है वो आसानी से टूट जाएगा, H plus दे देगा, इसका मतलब वो एसिडिक स्ट्रेंथ उसका ज्यादा होगा। अरे बोलो रे बाबा, उसका एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा? ज्यादा होगा। I hope यहां तक में कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं आई होगी। आइए अगली बातचीत और चर्चा का विषय बनाते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड को। देखते हैं भैया इनको हम काहे एसिड बोले।
ऐसा थोड़ी नहीं कि कौन जबरदस्ती हम कह देंगे, ये कहेंगे हम मान लेंगे, नहीं भैया। देखो C S three C double O H, अब देखो यहां पर है क्या, ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन, ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ खींचता है, तो पहले से ही इस पर डेल नेगेटिव और इस पर डेल प्लस रहता है। जैसे ही वाटर के अंदर जाता है, वाटर क्या करता है, इस H plus को खींच ले आता है, तो ये H plus निकल के बाहर आ जाएगा। अरे बोल रहे बाबा क्या आएगा H plus बाहर, साथ में क्या बनाओगे, साथ में बनेगा C S three C double O O negative. ये भाई साहब एसिड हैं और ये भाई साहब कॉन्जुगेट बेस हैं इसी एसिड के, क्योंकि उनका H plus हमने निकाल दिया है। अब प्रश्न ये है कि क्या ये स्टेबल हैं? अरे इनकी क्षमता है H plus देने की, तो कहोगे है, पता है क्यों? क्योंकि ये देखो जो कॉन्जुगेट बेस बना, जो कॉन्जुगेट बेस बना वो यहां पर आपको स्टेबल मिलेगा। अरे बोलो रे बाबा क्या मिलेगा, वो स्टेबल मिलेगा। स्टेबल कैसे मिलेगा भैया? नेगेटिव चार्ज यहां पर रेजोनेंस करता हुआ मिलेगा, और अगर नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस करता हुआ मिलेगा तो बताओ रे बालक स्टेबल स्टेबिलिटी आएगी कि नहीं? एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा थोड़ा सा रुक करके आराम से इत्मीनान से समझ लेते हैं। देखो डबल बॉन्ड उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज यहां पर लेटने आ गया तो मतलब डबल बॉन्ड यहां पे ये बन जाएगा। बोलो रे बालक एकदम सही। अगर इसके Resonating Structure बन रहे हैं मींस that वो चीज स्टेबल है। अगर ये चीज स्टेबल है तो हाँ भैया ये H plus देना पसंद करेंगे और H plus देंगे, और ये H plus जो निकलेगा वो H plus दोबारा इनके साथ जुड़ करके रिएक्शन को बैकवर्ड नहीं ले जाएगा बल्कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में लाएगा। इसलिए कार्बोक्सिलिक एसिड भी एक ठीक ठाक एसिड माना जाता है। वैसे बात समझ में आ गई होगी, कोई कोई भी दिक्कत कोई परेशानी हो तो बताइएगा। बाकी कंपैरिजन देखते हैं। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, सिंपल बात पूछता हूं, अगर मैं कहूं कि कोई ऐसा फैक्टर ले आओ, चलो इसको थोड़ी देर हटाता हूं, ये कोई ऐसा फैक्टर ले आओ जो इसको और स्टेबल कर दे। अगर कोई ऐसा फैक्टर जो इसको और स्टेबल कर दे, चलो रेजोनेंस हो रहा था बात ठीक है, लेकिन कोई ऐसा हो जो इसको और स्टेबल कर दे, इसका मतलब ये रिएक्शन और ज्यादा फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। अगर ये और ज्यादा फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी तो एसिडिटी बढ़ती जाएगी उस पर्टिकुलर एसिड की। उसी का कंपेरिजन हम यहां करने वाले हैं। देखेंगे भैया, ये तीन लोगों को देखना है, हमें तीन लोगों को देखना है। तो जब भी इनको देखना है तो एसिड को तुरंत नंगा कर लीजिए, क्योंकि बिना नंगा किए काम नहीं बनेगा भैया। नंगा करने का मतलब यहां पे कुछ और नहीं है, सिर्फ H plus निकालना है बालक। हाँ यहां पे करेंगे तो क्या होगा जी, यहां पे क्लोरीन लगा होगा, किससे, CH2 से। यहां पे क्या होगा, C double bond O O negative होगा। रेजोनेंस की फिनोमिना तो हर जगह होगी, लेकिन कुछ तो फैक्टर यहां अलग होने वाला है, कुछ तो फैक्टर अलग होने वाला है। अरे बोलो रे बालक, बोलो रे बालक, बात ठीक है। यहां देखिए, यहां पर तो देखो ये जो C S three U C O negative है, बल्कि ये सी एस थ्री क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन देने की ही कोशिश करेगा, है ना। लेकिन यहां पर क्लोरीन खींचेगा तो ये भी खींचेंगे, इसकी वजह से क्या होगा, यहां जो नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी वो थोड़ी कम होगी, और चार्ज डेंसिटी जहां कम होती है वो ज्यादा स्टेबल होता है। तो इन दोनों की अगर स्टेबिलिटी कंपेयर करूं तो this one is more stable. हम क्या कर रहे हैं, हमें कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी निकालनी है, क्योंकि हमें कॉन्जुगेट बेस अगर स्टेबल मिल गया तो उसका पर्टिकुलर जो एसिड उससे रिलेटेड था वो ज्यादा एसिडिक बोल दिया जाएगा। ये बात तो धड़ल्ले से बोल सकते हैं ना जी हाँ। तो क्लोरीन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो ये सामने से इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, यहां दो दो लोग इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत कम होगी। क्या बोलेंगे इसको, बोलेंगे चार्ज डेंसिटी। शब्द सुनेंगे, क्या बोलेंगे, चार्ज डेंसिटी। यहां पर क्या होगा बालक, यहां पे चार्ज डेंसिटी कम होगा। कम क्यों होगा, क्योंकि दो क्लोरीन खींच रहे हैं, अगर चार्ज डेंसिटी कम हो गई तो स्टेबिलिटी क्या होगी, अरे बोलो भैया, स्टेबिलिटी क्या होगी उसकी, ज्यादा। अगर ये कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्टेबल है तो उसका रिस्पेक्टिव एसिड ज्यादा एसिडिक है। अगर ये एसिडिक है, देख लीजिए ये ऑर्डर आएगा किसका, के ए का। के मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर, एसिडिक स्ट्रेंथ का ये ऑर्डर आएगा। I hope आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। अगला है बेंजोइक एसिड। बेंजोइक एसिड मतलब बेंजीन की खोपड़ी पर C double O H, this is benzoic acid. यहां पर बीच में प्रस्तुत होगा, बेंजीन की खोपड़ी पर सी डबल ओ एच बन जाए, इसको कहते हैं बेंजोइक एसिड। ठीक है जी, देखते हैं इसमें क्या फैक्टर्स लगा सकते हैं। अगर यहां पे देखो, सिंपली तुम समझ चुके होगे हमें क्या करना है, इनको नंगा करना है। हमें अगर इनको नंगा करना है मतलब इनका H plus निकाल देना है। अगर H plus निकाल देना है तो क्या बनेगा, C double bond O O negative बनेगा, और यहां पर देखो सी एच थ्री बनेगा। हे बालक, सी एच थ्री क्या करता है, हाइपर Conjugation लगाता है और प्लस आई इफेक्ट देता है। उससे क्या होगा, अरे उससे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऊपर की तरफ शिफ्ट होगी। क्या आप चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऊपर शिफ्ट हो अच्छी एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए? नहीं। इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर इकट्ठा होंगे तो यहां पर, यहां जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होनी चाहिए थी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बजाय आदत में चार्ज डेंसिटी डालते हैं, चार्ज डेंसिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। और आपको पता है कि कहीं पे चार्ज की डेंसिटी बढ़ती है तो वो स्टेबिलिटी घट जाती है, स्टेबिलिटी घट जाती है, समझे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन भेज रहा है, यहां तो कोई फैक्टर लगेगा नहीं। बेसिकली सिंपल सा है कि इनका आप क्या करिए, इस तरीके से इनको बस नंगा करके देखिए कि भैया ये ऐसा रहेंगे, क्योंकि बाकी यही फैक्टर तो यहां भी है, यही इतना कॉमन चीज तो यहां भी है ना। यहां ये यहां पर NO2 क्या करेगा आप बता सकते हैं, यहां पर NO2 क्या करेगा? अरे भैया हमने सुना है सर कि NO2 जो है माइनस एम माइनस आई दोनों से खून चूसता है, दोनों से खून चूसता है, पढ़ाया जा चुका है अब तक, कई बार प्रैक्टिस कर चुके हैं। ये जो माइनस एम और माइनस आई से जब इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी नीचे की तरफ फ्लो होगी, चार्ज डेंसिटी नीचे जाएगी, नेगेटिव चार्ज पूरे बॉडी पर फैलेगा। तो यहां पर्टिकुलर इस डोमेन पर आप क्या देखेंगे कि जो चार्ज की डेंसिटी है वो कम हो रही है। ये इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं इसलिए चार्ज यहां पर कम होंगे, क्योंकि इनके चार्ज भी नीचे की तरफ जाएंगे, ये नेगेटिव चार्ज में से कुछ चार्ज नीचे जाएंगे और चार्ज डेंसिटी कम तो स्टेबिलिटी ज्यादा।
और अगर, अरे बोलो रे बाबा, अगर कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्टेबल तो एसिड ज्यादा एसिडिक, ये एसिड ज्यादा एसिडिक है with respect to benzoic acid, this is benzoic acid, और ये वाला तो सबसे कम। ठीक है, समझ में आ गया होगा, कोनो दिक्कत, कोनो समस्या, कोनो परेशानी नहीं है। आइए फिनॉल्स को देखते हैं। फिनॉल क्या होता है भैया? बेंजीन की खोपड़ी पर OH लगा दो, हम इसको फिनॉल कहते हैं। अब देखो फिनॉल को हम एसिड माने क्यों, कैसे मान लें भाई? आपने कहा हम मान लें, इसको थोड़ी ना साइंस कहते हैं, ऐसा आप ही कह रहे थे। हाँ, तो यहां पर देखिए हमने क्या किया, H plus निकाल के इनको नंगा किया। जब ये नंगा हुए तो ये जो O नेगेटिव बना, इनका कॉन्जुगेट बेस बना, उनकी स्टेबिलिटी चेक करनी थी। तो हमने देखा ये O नेगेटिव क्या कर रहा है, देखो रेजोनेंस कर रहा है। अगर रेजोनेंस कर रहा है इसका मतलब नो डाउट इनका कॉन्जुगेट बेस ठीक ठाक स्टेबल होगा, तभी तो ये भाई साहब अपना H प्लस निकालना पसंद करेंगे। तो हाँ भैया ये एसिडिक है, ये बात हमने यहाँ पे ठीक ठाक तरीके से प्रूफ कर दी है। चलिए मेरी बात से सहमत हैं? सहमत हैं। आइए अगली चीज देखते हैं। यहां पर भी इनको अगर हम नंगा करके देखें तो हमें पता चलता है कि इनका H प्लस उड़ गया। क्या हुआ भैया? इनके H प्लस का पूरा फ्यूज उड़ गया भैया, H प्लस गायब कर दिया हमने, NO2 लगा दिया। पुरानी बातें लग रही है ना, ऐसा लग रहा है ना पुरानी वाली बात पढ़ रहा हूं। जस्ट इसके पहले जैसे बेंजोइक एसिड में पढ़ाया है उसी तरीके से आपने यहां पर देख लिया। देख ले भैया, है ना जी, बोलो, अरे बोलो, यही होगा ना जी। सी एस थ्री क्या करेगा, हाइपर Conjugation से इलेक्ट्रॉन ऊपर भेजेगा, प्लस आई से ऊपर भेजेगा। इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर जाएंगे तो यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बजाय हमें आदत में क्या डालनी थी, चार्ज डेंसिटी। चार्ज डेंसिटी बढ़ेगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी, स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस घटेगी। स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस अगर घटेगी तो हे बालक ये कम स्टेबल है, तो ये भाई साहब क्या होंगे, ये कम से कम स्टेबल है तो ये लेस एसिडिक होगा, इन सब में ये लेस एसिडिक होगा, ये लेस एसिडिक होगा क्योंकि स्टेबिलिटी नहीं मिल पाई। ये भैया बहुत खतरनाक स्टेबिलिटी आएगी। NO2 क्या करेगा, माइनस एम माइनस आई से इनका इलेक्ट्रॉन खींच करके नीचे की तरफ लाएगा, तो यहां पर क्या होगा, चार्ज डेंसिटी क्या होगी भैया, बहुत कम होगी। और चार्ज डेंसिटी अगर कहीं कम हो जाए तो हे बालक ध्यान रखना, चार्ज डेंसिटी अगर कहीं कम हो जाए तो हे बालक ध्यान रखना वो ज्यादा स्टेबल होगा। अगर कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्टेबल तो हम कहेंगे ये मोस्ट एसिडिक है, इन सब में मोस्ट एसिडिक है, बल्कि मोर एसिडिक लिखेंगे ना जी, लेस है मोर होगा, बीच में मान लीजिए ये आ जाए मोस्ट लिख दो, तीन लोग हो गए ना, चलो ठीक है, चलो समझ तो जाओगे, बुद्धि तो इतनी है ही तुम्हारे पास, ठीक। फिनॉल के साथ ये कहानी हुई। चलिए फिनॉल में एक फैक्टर और लगता है, वो आपकी खोपड़ी में डालते हैं, बहुत जरूरी चीज है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग से क्या इंपैक्ट आता है किसी एसिड के एसिडिक स्ट्रेंथ पर, वो चलिए देखते हैं। If hydrogen bonding is present in acid, अगर आपके पास जो एसिड दिया गया उसी के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, उसी के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो भैया जो Ka की वैल्यू होगी वो कम हो जाएगी। रटना नहीं है, लॉजिकली बताएंगे, ये सेंटेंस को खाली लिख लीजिए, यहां पे मैं समझाऊंगा, ठीक है जी।
समझाऊंगा, भरोसा रखना पड़ेगा जी। हाँ, आपको क्या लगता है, देख करके क्या लगता है कि इन सब में सबसे कम एसिडिक कौन होगा? ये तो प्रेडिक्ट किया जा सकता है, सिंपल है। देखिएगा, ये जब आप OH से, अगर आप OH से यहां पे O नेगेटिव वाला फैक्टर बनाएंगे तो आपको पता है कि OH के रिस्पेक्ट में NO2 कहां लगा, मेटा पोजीशन पर। मेटा पोजीशन पर सिर्फ इसका माइनस आई काम करता है, यहां माइनस एम काम नहीं करता। इतनी बात समझ में आ गई। NO2 para position, sorry ortho position पे OH के रिस्पेक्ट में यहां पर क्या होगा, माइनस एम से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, माइनस आई से इलेक्ट्रॉन खींचेगा। ठीक है जी, इतनी बात ठीक है। लेकिन यहां आइए, यहां पर तो माइनस आई से भी खींचेगा और यहां पर भी माइनस एम से खींचेगा, लेकिन इसका माइनस आई थोड़ा कम लगेगा क्योंकि यहां से देखो दूर पड़ रहा है, लेकिन ये पड़ोस में पड़ रहा है। इतनी बातें समझ में आती है क्या आपको? पहले ये बता दीजिए, पहले ये बता दीजिए, इतना समझ में आता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके रिस्पेक्ट में बाकियों को देखें तो बाकी तीनों में NO2 ग्रुप ऐसा है जो कम से कम इलेक्ट्रॉन खींचने का काम तो उसके कॉन्जुगेट बेस में करेगा ही, और कॉन्जुगेट बेस को स्टेबल करने का काम करेगा। NO2 क्या करता है, कॉन्जुगेट बेस को स्टेबल करता है। तो इन तीनों में कॉन्जुगेट बेस स्टेबल आएगा with respect to this one, इसीलिए ये सबसे कम एसिडिक होगा, इसीलिए सबसे कम एसिडिक होगा। इतनी बात तो क्लियर है ना, NO2 के लगने से यह बात क्लियर हो जाती है। अब एक बात समझिएगा, हमें करना क्या था, हमें निकलवाना है H प्लस, लेकिन देखो होगा क्या, यहां ऑक्सीजन और हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ही मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा ऑक्सीजन की तरफ, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर डेल नेगेटिव, हाइड्रोजन की खोपड़ी पर डेल प्लस आएगा। अरे बोल रहे बाबा क्या आएगा, डेल प्लस आएगा। अब अगर यहां डेल प्लस चार्ज है और ऑक्सीजन के पास लोन पेयर, या कहिए यहां पर डेल नेगेटिव चार्ज, कैसे, एंड नाइट्रोजन से जुड़ा है, नाइट्रोजन पर क्या आएगा, देखिए नाइट्रोजन ऑक्सीजन में ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इसलिए उस पर नेगेटिव चार्ज है। तो इस प्लस और इस माइनस के बीच में जो गठबंधन, इसी को हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहते हैं। एक बात देखो, हाइड्रोजन बॉन्डिंग सिर्फ यहीं पर दिखाई देगा, मॉलिक्यूल के अंदर ही इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिलती है। तो बताइए, अगर मैं इससे इनका कॉन्जुगेट बेस बनाना चाहूं तो क्या ये आसानी से वो वाला H प्लस जाने देंगे? ये वाला H प्लस जाने देंगे? यही H प्लस तो निकालना है। अरे तो ये H प्लस ऑक्सीजन से भी कनेक्टेड है, इधर ऑक्सीजन से भी कनेक्टेड है, एक रिंग के अंदर वो ट्रैप हो चुका है, तो ये H प्लस अब इजीली नहीं निकलेगा। तो इनके और इनके रिस्पेक्ट में ये भाई साहब की क्या हालत हो गई बताइए, बोलिए बोलिए। इन बल्कि इनसे देखिए, देखो जहां फैक्टर सेम है, माइनस आई माइनस एम यहां भी है, माइनस आई माइनस एम यहां भी है, इन दोनों में माइनस आई माइनस एम, देखो माइनस आई माइनस एम दोनों में, लेकिन यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ये H प्लस निकालना कठिन हो गया, इसलिए ये वाला जो होगा लेस एसिडिक होगा, ये वाला मोर एसिडिक होगा। अरे इनका H प्लस निकालो कोई दिक्कत नहीं, इनसे डायरेक्टली ये बनाना कोनो दिक्कत की बात नहीं है।
ये आसानी से बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहां कोई इस H plus को निकालने में रुकावट पैदा नहीं कर रहा है, लेकिन ये रुकावट पैदा कर रहा है, ये उसको रोक रहा है H plus को कि भैया तुम हमारे प्यार मोहब्बत में फंस जाओ, तुम मत निकलो, क्योंकि यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग और hydrogen bonding force of attraction है, तो उसको रोकेगा, निकलने नहीं देगा। तो इसके रिस्पेक्ट में यहां एसिडिटी कम आएगी क्योंकि H plus easily नहीं निकल पाएगा। हमारे ये फैक्टर हमने इन दोनों में क्यों कंपेयर किए? क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर है ये और ये इन दोनों में सेम आ रहे थे, ये इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर इन दोनों में सेम आ रहे थे, इसलिए हमने यहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग कंसीडर किया है। इसमें ना कंसीडर कर देना क्योंकि यहां माइनस एम थोड़ी ना है, ठीक है, यहां सिर्फ माइनस आई है, तो सिंपल बात है जहां माइनस आई है वो पीछे ही आएगा। I hope आपको याद कर मतलब खोपड़ी में डालने में समर्थ रहा होऊंगा, इतना मैं मान लेता हूं, बहुत बेसिक सी बात है, ठीक है जी। आइए आगे बढ़ जाते हैं। अगली चीज क्या है भैया, देखिए एल्कोहल। एल्कोहल में ले लेते हैं भैया, क्या होता है आर ओ एच। एल्कोहल के बाद क्या, फिनॉल। फिनॉल में भैया दी देखते हैं हम फिनॉल, एल्कोहल फिनॉल, ये क्या कार्बोनिक एसिड होता है, C double bond O O H और O H, this is carbonic acid. Carboxylic acid C S three C double bond O O H. अगला क्या, sulphonic acid. Sulphonic acid is S double bond O double bond O O H. यहां पर कोई आर लगा दीजिए, बल्कि मैं आर लिखता हूं ना, ये लिखना गलत हो जाएगा, जनरलाइज कर रहा हूं मैं। सी एस थ्री लिखूंगा तो एक पर्टिकुलर चीज हो जाएगी ना जी, यहां पर कोई एक आर लिख देता हूं जनरलाइज करने के लिए, ठीक। आपको क्या लग रहा है एसिडिटी का क्या ऑर्डर आएगा? सिंपल है सर, यहां पे निकलेगा इसका हम कॉन्जुगेट, तुरंत दिमाग में कॉन्जुगेट बेस घूमना चाहिए। H plus निकालने के बाद नंगा होते ही ये बनाएंगे, ये भाई साहब नंगा होते ही क्या बनाएंगे देख लो, फिनॉक्साइड आयन बन जाएगा क्या फिनॉल का। ये देखिए यहां पर बाकायदे रेजोनेंस इन्वॉल्व है, यहां पर बाकायदे रेजोनेंस इन्वॉल्व है, थोड़ा देखने में ठीक नहीं लग रहा तो उसको इज्जत से बनाना पड़ेगा, वो नेगेटिव। बताइए यहां तो रेजोनेंस इन्वॉल्व है, अब जहां रेजोनेंस इन्वॉल्व होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा, तो इनकी स्टेबिलिटी में ये आगे आएंगे, है ना। अरे नहीं रे बाबा, दिमाग कमजोर है का, ये ज्यादा स्टेबल है क्योंकि यहां रेजोनेंस और यहां रेजोनेंस नहीं है। इनको बना करके चेक कर लीजिएगा, इनको बना के चेक कर लीजिएगा, यहां पर OH आ जाएगा, C double bond O O negative आ जाएगा। यहां पर तो ऑक्सीजन पर रेजोनेंस होगा, इसलिए ये वाला और ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है जी, तो ये ऑर्डर आएगा। इस तरीके से इनके कॉन्जुगेट बेसिस में ऑर्डर आ जाएंगे। सबके H plus को निकाल करके देख लीजिएगा। अरे अब तो आ गया होगा भैया जी। हाँ सर आप सब बताया करिए, हमारे भरोसे मत रहिए। अरे बाबा पेपर तुमको ना देना जी, पेपर हमसे दिलवाओगे का? हाँ फिर इसके बाद पता चला एक न्यूज आ जाए कि फलाने मास्टर चला गया जेल क्योंकि वो पेपर सॉल्व कर रहा था।
नालायकों पढ़ लो, हमारी भी इज्जत बचा लो, ठीक है। ये एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा क्योंकि नीचे जो मैंने लिखा है वो स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस है, और हमें पता है कि स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एसिडिटी के, है ना। अरे बोलो भैया, हमने सही लिखा कि गलत लिखा? ऊपर वाला सही लिखा कि गलत लिखा? चलो सोच के बताओ। गलत है गधों, तुम्हें कुछ भी पढ़ा दूंगा तुम कहोगे जय श्री राम जय श्री राम। ये लाइन कट मारनी पड़ेगी। तुम तो कहोगे सर सब सही है, एकदम सब झक्कास है, आप गलत पढ़ाओ सही पढ़ाओ, हम सबको सही बोलते हैं। अरे नालायक प्राणी, जब ये ऑर्डर है कॉन्जुगेट बेस के स्टेबिलिटी का, तो एसिडिटी का ऑर्डर भी तो सेम ट्रेंड में होगा। अरे बाबा प्रोपोर्शनल होते हैं ना जी। हाँ, खोपड़ी खुली, खुल गई सर, अब थोड़ा बुद्धि काम कर रही है। आइए अगला देखते हैं। अगला है ऑर्थो इफेक्ट। पीछे हमने पढ़ा था वैसा सब कुछ, लेकिन यहां पर देखते हैं बेंजोइक एसिड में लगाना सीखना है। ये हम सल्फोनिक में भी लगा सकते हैं, लेकिन ज्यादातर कोर्स में बेंजोइक एसिड ही है हमारे, ठीक है जी, NEET के हिसाब से। तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड बेंजोइक एसिड मैं समझाऊंगा, ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा ध्यान से। पहले देखिए ऑर्थो इफेक्ट क्या कहता है। देखिए हमारे पास क्या दिख रहा है, ये बेंजोइक एसिड है, ये इसको पैरा पोजीशन पर कोई ग्रुप है, यहां मेटा पोजीशन पर कोई ग्रुप है, यहां ऑर्थो पोजीशन पर कोई ग्रुप है। तो यहां पर होता क्या ऑर्थो इफेक्ट के अंदर कि ऑर्थो वाला ज्यादा एसिडिक होता है, चाहे ये ग्रुप जी कुछ भी हो, मतलब चाहे तुम इसमें माइनस आई लगाओ, चाहे तुम इसमें प्लस आई लगा दो, चाहे तुम + एम लगा दो, चाहे क्या करो भैया माइनस एम लगा दो, लेकिन फर्क नहीं पड़ता। हमेशा ये देखने को मिलता है कि ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड, इसके जस्ट बगल में अगर कोई ग्रुप है तो ortho substituted is more acidic than all these three. इनमें कैसे डिसाइड होगा बाद में देख लेंगे, लेकिन एक बात सर्वसत्य होती है ऑर्थो इफेक्ट के हिसाब से कि ये वाला ज्यादा एसिडिक है। सर हम कैसे मान लें, आपकी बात हम कैसे मान लें भाई कि ये ज्यादा एसिडिक है? आप ऐसे कभी कभी कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट लगाओ, तो सुनो ना भैया समझाएंगे। यहां जी ग्रुप है, क्या करना इसको नंगा करना। चलो जब ये नंगा होगा तो इसको चेक करिएगा क्या बनेगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा बाप। होता है एक्चुअली क्या है कि C double bond O O negative ये ग्रुप होता है, मतलब ये लगा होता है। लेकिन अगर यहां कोई बड़ा सा ग्रुप लगा हो जी, या कोई ऐसे ठीक ठाक ग्रुप बड़ा जी ग्रुप लगा होता है, तो होता क्या है इस जी ग्रुप की वजह से जो इसका प्लेन है, अब ये कार्बन कैसा है कौन बताएगा? एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कौन बताएगा कि ये जो ये जो ऐसा लग रहा है वो गाना याद आ रहा है, ये जो हंस रही है दुनिया, तेरी पता नहीं आगे क्या नहीं आता, नाकामियों पे, ठीक है। अरे छोड़ो यार, वैसे मजाक कर रहा था। देखो ये कार्बन क्या है, sp2 hybridised है। अगर sp2 hybridise तो ये प्लेनर होगा। प्लेनर होने का मतलब है कि ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन प्लेन में होगी, मतलब ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और ये बेंजीन एक प्लेन में होने चाहिए, ये सब एक प्लेन में होने चाहिए। प्लेन में होंगे और उसी प्लेन में ये जी ग्रुप भी है। तो सोचो अगर जी ग्रुप बड़ा हुआ तो इस प्लेन को क्या करेगा, डिस्टर्ब करेगा, और डिस्टर्बेंस की वजह से ये जो प्लेनर था वो ऐसे टेढ़ा हो जाएगा, ऐसे उठ जाएगा या पीछे चला जाएगा, वो बेंजीन के प्लेन में नहीं आ पाएगा फिर, क्योंकि यहां पे जी ग्रुप प्रेजेंट है। और अगर वो प्लेन से बाहर चला गया, वो आउट ऑफ द प्लेन हो गया बेंजीन के रिस्पेक्ट में, या तो वो ऊपर या तो नीचे हो गया, तो हे बालक बेंजीन जो ये इलेक्ट्रॉन भेजता था ऊपर की तरफ, ये नहीं जाएगा, ये नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस के लिए वहां पर प्लेनर होना जरूरी था। तो ये बेंजीन तो प्लेनर था, लेकिन इसके सामने वाला प्लेनर नहीं रहा। ये या तो ये ऊपर उठ जाता या तो ये पीछे चला जाता इस ग्रुप की वजह से, तो इलेक्ट्रॉन्स ऊपर नहीं जाते। अगर ये इलेक्ट्रॉन्स ऊपर नहीं जाते तो ये भाई साहब ज्यादा स्टेबल हो गए। सिंपल है ना। यहां ओ नेगेटिव है, बेंजीन इलेक्ट्रॉन भेज रहा था, यहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा देता, अच्छा हुआ कि इलेक्ट्रॉन नहीं गया, तो कम से कम इसके पास जो चार्ज डेंसिटी है वो कम रहेगी, तो ये ज्यादा एसिडिक हो जाएगा। लेकिन अगर ऑर्थो के अलावा बाकी किसी में देखो तो ये जी ग्रुप जो है इससे बहुत दूर है, ये जी ग्रुप इससे बहुत दूर है, तो इसका प्लेन नहीं बदलेगा, इसका प्लेन नहीं बदलेगा। अगर इसका प्लेन नहीं बदलेगा तो यहां बेंजीन के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो यहां नाचने कूदने झमाझम जाया करेंगे, झमाझम जाया करेंगे बेटा। तो क्या होगा, यहां इन तीनों में तीनों में बेंजीन इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट ऊपर भेज रहा है, ऊपर भेज रहा है, ऊपर भेज रहा है। उससे पता है क्या होगा, इनके जो कॉन्जुगेट बेसेस होंगे वो कम स्टेबल होंगे। अगर कम स्टेबल होंगे तो इन तीनों में लेस एसिडिटी देखने को मिलती है। यहां ज्यादा स्टेबल क्यों है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऊपर जा ही नहीं पा रहा, तो यहां पर चार्ज डेंसिटी, अरे बोल रहे बाबा, यहां पर क्या होगा, चार्ज डेंसिटी ऊपर इलेक्ट्रॉन्स नहीं गए तो चार्ज डेंसिटी कम है, तो इसलिए इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है। अगर इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है तो इसकी एसिडिटी भी ज्यादा आनी तय है। अभी हम इतना कह रहे हैं, बाकी बातें बाद में करेंगे। लेकिन if all benzoic acids are, अच्छा एक बात और बताता हूं, इनमें कैसे जज करोगे, इनमें जज करना है कि भैया ये जी ग्रुप कौन है। यहां तो देखना ही नहीं है, ऑर्थो को एकदम उठा करके आगे रख दो, पहले ऑर्थो कहीं बैठा हो, घूमो टहलो, देखो ऑर्थो मिल गया उसको उठा के आगे रखो। ऑर्थो बेटा हमेशा तुम आगे रहोगे, बाकी में हम चेक करेंगे तुम्हारी क्षमताएं क्या हैं, कौन ज्यादा स्टेबल करता है, ठीक है जी, बाकी देखेंगे बाद में। आइए अब अगला देखते हैं। ये एक प्रश्न क्या कहता है, कहता है नहीं ये पॉइंट है कि इफ ऑल बेंजोइक एसिड है, if all benzoic acids are ortho substituted then Ka is decided by SIR effect, steric inhibition in resonance. अच्छा एक बात बताओ, ये जो काम हुआ, ये जो रेजोनेंस की फिनोमिना नहीं हो पा रही, क्यों नहीं हो पा रही? अरे इस भीड़ की वजह से नहीं हो पा रही। भीड़ को Chemistry में स्टेरिक कहते हैं, तो स्टेरिक इनहिबिशन मतलब भीड़ की वजह से रुकावट, किसमें?
रेजोनेंस में। तो इसको कहते हैं एसआईआर इफेक्ट। जो ये इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जा पा रहे हैं, रेजोनेंस नहीं कर पा रहे हैं किसी भीड़ की वजह से, उसको कहते हैं SIR effect, steric inhibition in resonance. Steric मतलब भीड़, इनहिबिशन माने रोक देना, रेजोनेंस को रोक देना। ठीक है जी, हाँ। तो यही यहां पे, यहां पे देखो लैंग्वेज क्या है कि अगर सारे मान लो बेंजोइक एसिड जो दिए गए वो सारे ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड रहे तब, अगर सबके सब ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड रहे तब, तो जो भी ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड हैं ये ग्रुप चाहे जो हो, कम से कम वो बेंजोइक से तो ज्यादा एसिडिक है, क्योंकि ऑर्थो वाला क्या होता है, ज्यादा होता है। अरे बोलो रे बाबा, यहां कोई इनका प्लेन रोटेट नहीं हो रहा, इसी प्लेन में रहेंगे तो इसको इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, इनसे बना हुआ कॉन्जुगेट बेस लेस स्टेबल होगा। लेकिन यहां देखो C H three C two H five, यहां ऑर्थो पोजीशन पर ग्रुप्स लगे हुए हैं, ऑर्थो पोजीशन पर ग्रुप्स लगे हुए हैं, इसका मतलब ऑर्थो वाला ज्यादा होगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। लेकिन एक बात सुनो, अगर इन तीनों में देखो और ये तीनों क्या हैं, ये सब के सब ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड हैं, ये तीनों ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड हैं, तो वहां पर एसआईआर इफेक्ट लगेगा। वहां पर देखो स्टेरिक क्राउडिंग किसकी ज्यादा, कौन भीड़ ज्यादा लेकर के आया हुआ है, तो आपको दिखेगा यहां भीड़ ज्यादा है, यहां एक कार्बन, यहां दो कार्बन, यहां तीन कार्बन, रिस्पेक्टिवली वैलेंसी के हिसाब से हाइड्रोजन भी तो होंगे, मतलब ये ग्रुप बहुत बड़ा है। अरे हे बालक, ये ग्रुप बहुत बड़ा है, ये ग्रुप थोड़ा छोटा है, ये ग्रुप और छोटा है, तो कौन ऐसा है जो प्लेन को पूरा रोटेट कर देगा, रेजोनेंस को नहीं होने देगा? जितना बड़ा ग्रुप है, ग्रुप जितना बड़ा होगा इसका प्लेन उतना ज्यादा टिल्टेड होगा, टेढ़ा होगा, तो नीचे से इलेक्ट्रॉन का सपोर्ट नहीं जाएगा और वो ज्यादा स्टेबल रहेगा, उसका कॉन्जुगेट बेस इसलिए ये ज्यादा एसिडिक होगा। सिंपल बात है। तो क्या देखना है, जब भी आपको ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड तीन लोग मिल जाएं तो देखो किसकी शकल बड़ी है, जिसकी शकल बड़ी है उसने प्लेन को रोटेट किया होगा और वहीं पर एसिडिटी ज्यादा आएगी। That's it, ज्यादा बुद्धि नहीं खर्च करनी है अपने आप में। यहां देखो, यहां दोनों तरफ ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड है, दोनों तरफ ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड है, यहां एक तरफ ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड है, तो इसका मतलब ज्यादा एसिडिक कौन है, ये ज्यादा एसिडिक है with respect to this one और with respect to this one. I hope आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। यहां दोनों ऑर्थो में है, यहां एक ऑर्थो में, यहां तो ऑर्थो पे है ही नहीं, तो इसको पीछे रखने का मेरा हक बनता है। अगला टॉपिक है that is tautomerism. ये हमें पढ़ना था, कहां पे, कहां पढ़ना था बाबा, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में, लेकिन कॉन्सेप्ट सीखने के बाद ही हम ये पढ़ सकते थे। तो ये जान लीजिए कि tautomerism is the part of structural isomerism. यहां कुछ कंडीशंस होती हैं, उन कंडीशंस को सेटिस्फाई करने के बाद ही आप हकदार होते हैं किसी को टोटोमर कहने के। सर टोटोमर क्या होता है? जैसे वहां आइसोमर कहते थे, वैसे टोटोमेरिज्म में अपने आइसोमर को टोटोमर कहते हैं। अलग से नाम, अलग से इज्जत बख्शी जाती है। यहां कंडीशन सिर्फ इतनी है, पहले देख लेते हैं क्या क्या कंडीशंस हैं। एक, हमें कार्बन ऐसा चाहिए जो कि sp3 hybridised है, हमें एक sp3 hybridised carbon चाहिए।
हमें एक sp3 hybridised carbon चाहिए और यहां XY relation रखने वाला माइनस एम ग्रुप चाहिए। क्या बात कर रहे हैं, माइनस एम ग्रुप चाहिए, एक्स वाई रिलेशन वाला माइनस एम ग्रुप चाहिए। बस इतना ध्यान रखना है कि बगल में जो आपका माइनस एम ग्रुप है उसके जस्ट बगल वाला जो कार्बन है उस कार्बन पर sp3 hybridisation होना चाहिए, एटलीस्ट वहां एक हाइड्रोजन होना चाहिए, एटलीस्ट वहां एक हाइड्रोजन होना चाहिए। तो तीन चीजें एक साथ मैंने कंबाइंड की, एक ऐसा कार्बन जो कि sp3 hybridised है और उसी पर एक हाइड्रोजन लगा है और उससे जुड़ा हुआ कोई माइनस एम ग्रुप मतलब एक्स वाई रिलेशन वाला। आइए देखते हैं इसके आगे क्या होगा। इतना होने के बाद एक कंडीशन और है कि भैया ये जो टोटोमर्स होते हैं ये नॉर्मली नहीं बनते, या तो ये बेस में बनते हैं, तो बेस मतलब OH नेगेटिव के प्रेजेंस में बनते हैं, या ये स्लैश है, या तो एसिड के प्रेजेंस में बनते हैं। मतलब टोटोमर्स जो होते हैं वो एसिड या बेस इनके प्रेजेंस में एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो एसिड या बेस का प्रेजेंस चाहिए। तो कंडीशन समझ में आई, इतनी कंडीशंस हैं यहां पर। अब क्या होगा देखिएगा, यहां पर ऐसे दिखाते हैं कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो इलेक्ट्रॉन है, ध्यान से सुनेंगे, आइसोमर बनाने में इतनी नौटंकी है। ये जो यहां पर इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन कहां आते हैं, कार्बन और एक्स के बीच में, और एक्स और वाई के बीच में जो पाई के इलेक्ट्रॉन है वो दोनों उठकर कहां जाते हैं, अरे हे बालक कहां जाते हैं, वाई की खोपड़ी पर। और जो नेगेटिव चार्ज आते हैं उसी पर ये वाला एच प्लस आ जाता है। अभी आप समझ जाएंगे देखेंगे तो। कार्बन है, इस तरीके से बना लीजिए, एक है एक्स बना दिया, सिंगल बॉन्ड को करके वाई बना दिया, बना दिया क्या, बोल रहे भैया बना दिया क्या। ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आए तो पाई बॉन्ड यहां बनेगा, हाइड्रोजन यहां से निकलेगा कैसे, देखो दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ गए, मतलब हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी आप ले गए, और हाइड्रोजन अगर अपना इलेक्ट्रॉन खो दे तो क्या बन जाता है वो H plus. तो देखिएगा क्या होगा, यहां के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके कहां आएंगे, यहां Y पर नेगेटिव के रूप में आएंगे। बोलो आएंगे कि नहीं, देखो ये यहां आएंगे तो Y पर नेगेटिव के रूप में, लेकिन इसी नेगेटिव को ये वाला H plus मिल जाएगा। तो आप सोच कर देखिए, ये H plus आपने क्या किया, H plus को आपने ये नेगेटिव चार्ज दे दिया, तो बताइए क्या होगा, ये बताइए क्या होगा, नोट डाउन कर लीजिए, मैं डायरेक्ट बनाऊंगा। ये नेगेटिव चार्ज अगर आपने इसको दिया तो होगा क्या, Y ने नेगेटिव चार्ज दिया तो हाइड्रोजन का H plus को मिल गया इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन मिल गया तो हो गया न्यूट्रल। तो इस तरीके से यहां पर एक बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। अरे बोलो क्या होगा, यहां पर बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई हो। तो चलिए एक बार मैं सारी बातें समराइज करता हूं। देखो क्या देखने को मिलता है। टोटोमेरिज्म में कंडीशन यह है कि एक कार्बन ऐसा हो जिस पर कम से कम एक हाइड्रोजन तो मौजूद हो और वो कार्बन sp3 hybridised हो, उससे लगा हुआ कोई एक माइनस एम ग्रुप हो, एक्स वाई रिलेशन रखने वाला हो सकता है, और वहां पर एसिड या बेस का प्रेजेंस होना जरूरी है, और तब जाकर के एक ये स्ट्रक्चर इस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होता है, जहां पे हम देखते हैं कि पहले डबल बॉन्ड या कहिए पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड पहले एक्स वाई के बीच में था, अब सी और एक्स के बीच में है, सी और एक्स के बीच में। पहले कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड था, अब वाई और एच के बीच में। इसका मतलब टोटोमेरिज्म करते वक्त दो चेंजेस देखने हमें कि भैया हाइड्रोजन को उठा करके वाई पर रखना है, ठीक है, और यहां का पाई इलेक्ट्रॉन को उठा करके इनके बीच में रख देना, तब जाकर के ये जो ये जो चीज है, मान लो इसका नाम मैंने ए रख दिया, ये जो चीज है मान लो इसका नाम मैंने बी रख दिया, तो ए और बी एक दूसरे के टॉटोमर्स बोले जाएंगे। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था नो डाउट, लेकिन मैं आपको बताऊं पेपर में इतना आसान पूछते हैं कि आप भी सोचोगे ये क्या पूछते हैं। आइए प्रैक्टिस करवाते हैं, आ जाओ आ जाओ, सब लोग आएंगे। देखना यहाँ पे कार्बन है और ये कौन से कलर से लिख दिया जी, ये कार्बन है, कार्बन पर कार्बन पर मान लीजिए कि एक हाइड्रोजन है और यहां पर सी एच थ्री लगा दे रहा हूं मैं, C H three, C H three, C H three hydrogen, ठीक है। यहां पर इसके बाद मैं लिख रहा हूं सी, ये भी सी एच थ्री है, डबल बॉन्ड। देखिए कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है क्या। अब मान लीजिए बेस और एसिड का प्रेजेंस है, एसिड और बेस का प्रेजेंस है, चाहे आप बेस लिखिए चाहे आप एसिड लिखिए। चलिए मैंने बेस लिख दिया, OH नेगेटिव लिख दिया। फिर क्या होगा, ध्यान सुनना, पूरा मैकेनिज्म देखना चाहोगे तो वो भी बता दूंगा, लेकिन फिलहाल आप इतने से काम चला लीजिए। क्या होगा देखना, एक कार्बन जो कि sp3 hybridised है, देखिए X क्या है यहां पे कार्बन, Y क्या है ऑक्सीजन, मतलब कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। तो इसको बनाते वक्त हम क्या करेंगे देखना ध्यान से, हमें कार्बन बनाना है, उस पर क्या लगा CH3 और CH3, ये क्या है CH3 और CH3। Carbon और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, कार्बन ऑक्सीजन यहां आ जाएगा, कार्बन ऑक्सीजन यहां आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड। पहले क्या करिए, सारे ये सिंगल बॉन्ड बना लीजिए, सारे सिंगल बॉन्ड बना लीजिए। बट क्या करना, कार्बन हाइड्रोजन वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन को कहां रखना देखना, इनके दोनों इलेक्ट्रॉन को उठा करके यहां रखिए, इन दोनों के इलेक्ट्रॉन को उठा के यहां रखिए, और जहां इलेक्ट्रॉन जा रहा है वहीं पर हाइड्रोजन आ जाएगा, मतलब ऑक्सीजन पर हाइड्रोजन लगा दीजिए। बोलो रे बाबा, ऑक्सीजन पर हाइड्रोजन लगा दीजिए। ये दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन कार्बन के बीच में आएंगे, मतलब यहां आ जाएंगे। अब बताइए ये बात आपको समझ में आई क्या? यस आ गई। देखना यहां पे क्या है, इसको कहते हैं कीटो फॉर्म, इसको कहते हैं कीटो फॉर्म। क्या? Keto, C double bond O present है जिसको कीटो कहते हैं। यहां देखो क्या है, ये ईन है, डबल बॉन्ड के लिए शब्द यूज करते थे ईन, और OH के लिए क्या यूज करते थे ऑल, तो इसको कहते हैं इनॉल फॉर्म। डबल बॉन्ड के लिए ईन, OH के लिए ऑल, तो इसको कहते हैं इनॉल फॉर्म, और इसको नाम दिया जाता है कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म, और आपके कोर्स में उन्होंने कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म ही दिया हुआ है। तो सिंपली आपको ये बनाते चलना है, प्रैक्टिस करना है, सिंपल है, ठीक है जी। अब एक बात बताना चाहूंगा, देखो हो क्या रहा है, ये वाला जो हाइड्रोजन है, इस वाले हाइड्रोजन की वजह से ही ये काम हो पा रहा है, तो इस हाइड्रोजन को कहते हैं इनोलाइजेबल हाइड्रोजन। क्या? इनॉल, बता दूंगा इसका मतलब क्या है, इनोलाइजेबल हाइड्रोजन, ऐसा हाइड्रोजन जो इनॉल बनाने में हेल्प करे। इनॉल कौन बना सकता है? अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन आगे नहीं जाएंगे तो कभी OH बनेगा, कभी डबल बॉन्ड बनेगा कार्बन कार्बन के बीच में, कभी नहीं बनेगा। इसीलिए हम कहते हैं इस हाइड्रोजन को इनोलाइजेबल हाइड्रोजन। इसी हाइड्रोजन की वजह से ये कार्यक्रम संपन्न हो पाया, इसलिए ये इनोलाइजेबल हाइड्रोजन से। चलिए कंडीशन जो मैंने पढ़ाई है वो पढ़ लीजिए। एसिडिक या बेसिक मीडियम होना चाहिए, एक कार्बन ऐसा होना चाहिए जहां पर एटलीस्ट एक हाइड्रोजन हो, कार्बन पर एक अ, अ, क्या होना चाहिए, एक हाइड्रोजन होना चाहिए और वो कार्बन sp3 hybridised हो, attach to minus M group होना चाहिए। और इसके बाद देखो it involve change in the position of pi bond and hydrogen atom. तो ये सारी बातें मैंने समराइज कर दी। एक्चुअली टॉटोमेरिज्म इतना ही है। क्या प्रैक्टिस करना है अब उस पर आ जाते हैं, प्रैक्टिस छोटी सी बाकी है। इनोलाइजेबल हाइड्रोजन मैंने बता भी दिया, चलो पहले अब बताइए कितने इनोलाइजेबल हाइड्रोजन। तो आप कहेंगे ये जो एक्स वाई रिलेशन वाले हैं उसके बगल वाले कार्बन को कहिए अल्फा कार्बन, ये भी अल्फा कार्बन। इन कार्बन पर जितने भी हाइड्रोजन मौजूद हैं वो सारे हाइड्रोजन इनॉल्स बना सकते हैं, है ना, ये सारे इनॉल्स बनवा सकते हैं। अगर मैं इनका इनॉल बनाने की कोशिश करूं तो हमें ऐसा इक्विलिब्रियम का साइन बनाना पड़ता है। फिर हम कैसे बनाएंगे बोलो, अगर इसको बनाना तो कैसे बनाएंगे, देखो इसको सी एच टू लिख देता हूं, सी एच थ्री को, और एक हाइड्रोजन में यहां लगा देता हूं इस तरीके से, ठीक है। अरे बोलो ठीक है क्या भैया? हाँ, तो क्या होगा, C H two double bond, देखो ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन कहां आ गया, हाइड्रोजन का दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ गया, पाई पर दोनों इलेक्ट्रॉन ऊपर चले जाएंगे, इस तरीके से होगा ना, और जहां इलेक्ट्रॉन जाएंगे वहीं पर हाइड्रोजन आ जाएगा। मतलब क्या हुआ, सिंगल बॉन्ड ओ और इधर हो जाएगा एच, यहां पर हो जाएगा सी एच थ्री। एक बार देख लीजिए, ये मैंने एक बना के दिखा दिए। इसी तरीके से आप और भी बना सकते हैं, मतलब इधर भी बन सकता है लेकिन सेम ही बनेगा। कुल मिला के यहां के तीनों हाइड्रोजन, यहां के तीनों हाइड्रोजन, मतलब अगर मैं नंबर ऑफ इनोलाइजेबल हाइड्रोजन की बात करूं, क्या नंबर ऑफ इनोलाइजेबल हाइड्रोजन, तो इनोलाइजेबल, एक चीज रुक जाए भैया, क्या निकालना है, number of enolizable hydrogen, number of enolizable hydrogens, number of enolizable hydrogens यहां पे छह निकल कर आएंगे, ये तीन और ये तीन, नंबर ऑफ इनोलाइजेबल हाइड्रोजन सिक्स होंगे यहां पर। अगली बातचीत करते हैं, यहां पर कितने होंगे, तो आप कहेंगे देखो भैया ये हाइड्रोजन मैंने दिखाया भले एक है लेकिन एक्चुअली ये भी जाएंगे। तो देखें भैया ध्यान से, हे बालक, ये और ये यहां पर प्रेजेंट हाइड्रोजन्स क्या करेंगे, अरे बोलो रे बालक, यहां पर क्या करेंगे, इनोलाइजेबल हाइड्रोजन्स का काम करेंगे। तो फोर आएगा number of enolizable hydrogens, number of enolizable hydrogens. और अगर इनॉल बनेगा तो कैसा दिखेगा, यहां इनॉल बनेगा तो कैसा दिखेगा, देखो भैया हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन को उठा करके यहां लगा दिया, डबल बॉन्ड को यहां पे लगा दिया इस तरीके से। तो ये इसका क्या बन जाएगा, कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म है। ये कीटो है, ये इनॉल है, ये कीटो है, ये इनॉल है। इनॉल क्यों, डबल बॉन्ड पर OH, डबल बॉन्ड OH मतलब डबल बॉन्ड को ईन कहते हैं, OH को ऑल कहते हैं, तो इसलिए ये इनॉल है, ये इनॉल है। अच्छा जी समझ में आ गया। ये बड़ी जबरदस्त चीज है, देखना यहां पर हमें आदत होती है कि हम सिर्फ अल्फा कार्बन देखते हैं, लेकिन हमने क्या कहा था, हमें ऐसे देखना है जहां पे sp3 hybridised carbon हो और वहां पर रेजोनेंस चल सके। देखना कैसे होता, हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में जो दोनों इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन आएंगे यहां पे, देखो यहां पाई बॉन्ड बनेगा तो जो पाई का इलेक्ट्रॉन है वो उठ करके यहां आएगा, फिर यहां पर जो दो, दोनों पाई के इलेक्ट्रॉन वो उठ करके कहां आएंगे, यहां आएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
चलिए आगे देखते हैं बालक क्या होगा। जिनको मैंने परेशान नहीं किया उनको एज it is छापिए, इनको एज it is छाप लिया। यहां पे देखो सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन बना लीजिए, ठीक है, बन गया क्या भाई? हाँ। अब सुनना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां पर आ गए, मतलब ये इलेक्ट्रॉन यहां पर आ गए, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां, और ये इलेक्ट्रॉन उठ करके यहां आएंगे, यहां आएंगे तो डबल बॉन्ड यहां आएगा। देख लो भैया, हाँ, पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन कहां जा रहे हैं? ऑक्सीजन पर, तो ये हाइड्रोजन जाकर के वहां लग जाएगा। तो एक्चुअली जो हम सिर्फ अल्फा पर देखते थे बगल में, अल्फा का हाइड्रोजन अब तो कर ही नहीं सकता, क्योंकि यहां पर जो हाइड्रोजन है, अरे हे बालक सुनना ध्यान से, ये हाइड्रोजन, ये वाला जो कार्बन है ना, वो sp2 hybridised carbon है, हमें तो sp3 चाहिए। तो कभी भी इनोलाइजेबल में ये मत गिन लेना, यहां का मत गिनना, डबल बॉन्ड वाले सिर्फ ऐसे लोग गिने जाएंगे। कितने होंगे? तो आप कहेंगे इनोलाइजेबल हाइड्रोजन दो होंगे, यहां पर दो इनोलाइजेबल हाइड्रोजन होंगे और दोनों यही होंगे, ठीक। अब देखो इससे ये बन जाएगा, तो ये कौन है? ये तो कीटो फॉर्म है, ये इनॉल फॉर्म है। सही से बोलूं तो इसको हम फिनॉल कहते हैं, इसी को हम फिनॉल कहते हैं। डबल बॉन्ड पर OH इनॉल कह सकते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम फिनॉल होता है, है ना। तो इस तरीके से ये मॉलिक्यूल बेस या एसिड में जाते ही तुरंत अपने आप को एरोमेटिक करेक्टर में डाल देता और एरोमेटिसिटी हो गई, तो ये रिएक्शन बहुत तेजी से फॉरवर्ड डायरेक्शन में आता रहेगा। मतलब अगर मैं कहूं कि मैं शुरू में एक पात्र में सिर्फ ये ले लूं और उसमें OH नेगेटिव डाल दूं, तो एक्चुअली ये जो है करीब करीब 100% यही बन जाएगा। पता है क्यों? क्योंकि ये तो एरोमेटिक भी नहीं है, ये एरोमेटिक है। एरोमेटिक चीज बहुत ज्यादा स्टेबल होती है, इसीलिए रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में भागती हुई आ जाती है, ठीक है जी। तो यहां पर कहा जाता है कि परसेंटेज इनॉल कंटेंट बहुत ज्यादा है। क्या कहते हैं? Percentage enol content, percentage enol content, content मतलब कितना बना है। तो ये कितना बना है? अरे करीब करीब 100% मान लो, 99.9% बन जाता है। याद नहीं करना, ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि एरोमेटिक करेक्टर बन रहा है। क्या ये एरोमेटिक है? नहीं। तो नॉन एरोमेटिक से एरोमेटिक में कोई भी चीज जल्दी से कन्वर्ट होना चाहती है, तो इसलिए इसका कंटेंट बहुत ज्यादा है, इनॉल का कंटेंट बहुत ज्यादा है, कीटो का कंटेंट बहुत कम है। तो इस रिएक्शन में कीटो कंटेंट बहुत कम, इनॉल कंटेंट बहुत ज्यादा होगा। I hope आपको आनंद आया हो। आइए अगला देख लेते हैं। यहां पर अगर कोई पूछे तो क्या करिएगा, सिंपल बात है, यहां वाला हाइड्रोजन तो मत गिन लीजिएगा, क्यों पता है? क्योंकि ये कार्बन sp2 hybridised है। हमें क्या चाहिए था? sp3। चलिए यहां देख लेते हैं, हमको सर यहां नजर आ रहा है कुछ, देख लेते हैं। ये है CH2, ये है CH2, ये है H, ठीक। अब देखो कार्बन हाइड्रोजन के बीच में दोनों इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन को मैं यहां लेकर के आऊंगा, फिर कार्बन कार्बन के जो पाई इलेक्ट्रॉन्स उनको दोनों को उठाकर मैं यहां लेकर के आऊंगा। वही पीछे वाली बात वही मैंने दोबारा दोहराई है, ठीक। ध्यान रखना, ये बगल वाले कार्बन को देख के बड़ा आसान लगता है कि इसको भी गिन देता हूं, नहीं ये sp2 है, इसको गिनो क्योंकि ये sp3 है। और इस तरीके से देखो कि रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है कि नहीं, और मैं जितना पढ़ा रहा हूं उतना ही कोर्स में है, उतना काम बन जाएगा आपका, ठीक है, ओके। तो आपको अगर मैं पूछूं कितने इनोलाइजेबल हाइड्रोजन, अच्छा बनाना चाहोगे क्या, एक बार देख लूं मैं, जगह है क्या? हाँ जगह है, आइए देखते हैं। इनोलाइजेबल हाइड्रोजन अगर मैं बनाना चाहूं तो हमें पहले इक्विलिब्रियम का साइन, हमेशा याद रखना टोटोमर्स के बीच में इक्विलिब्रियम का साइन होता है। फिर यहां कैसे बनेगा, देखो सी एच टू यहां पर बनेगा डबल बॉन्ड, एक था एक और आ गया डबल बॉन्ड, फिर क्या रहेगा सी एच, फिर देखो यहां का पाई इलेक्ट्रॉन आगे चला गया तो ये सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड, तो सी एच, फिर क्या हो जाएगा यहां डबल बॉन्ड, कार्बन ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज, वहीं पर हाइड्रोजन, तो यहां ओ और यहां एच हो जाएगा और यहां पर हो जाएगा सी एच थ्री, तो एक्चुअली ये बन जाएगा। तो अभी तो ये बन गया, लेकिन और भी तो है कोई, अरे कौन है सर, इसको देख लो भैया, ये तो इनोलाइजेबल कर सकता है, तो ये भी तो तीन गिनोगे, तो तीन अल्फा हाइड्रोजन ये वाले, ठीक है, तीन अल्फा हाइड्रोजन ये वाले, बल्कि तीन हाइड्रोजन लिखो, आदत में डालते हैं हम, तीन हाइड्रोजन ये जो कराएंगे, बाकी ये तीन, तो टोटल कितने हो जाएंगे छह, तो सिक्स हाइड्रोजन जो होंगे वो इनोलाइजेबल हाइड्रोजन हैं, सिक्स जो है वो इनोलाइजेबल हाइड्रोजन है। बोलो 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 क्या है, सिक्स इनोलाइजेबल हाइड्रोजन है। इतनी बात समझ में आ गई होगी। आप सिंपली आप इसको खुद बनाएंगे, मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट कमेंट करने वाला हूं क्योंकि बहुत आसान सी बात है। देखिएगा यहां पर क्या है, कार्बन हाइड्रोजन, बस आप एक बार बना करके देखेंगे तब समझ में आएगा। यहां पर क्या है, इस तरीके से कार्बन पर हाइड्रोजन, तो आपको क्या दिख रहा है, इनोलाइजेबल कहां होगा, देखो ये इनॉल यहां बना देगा, ये इनॉल यहां बना देगा, ये इनॉल यहां बना देगा, बना देगा ना जी, हाँ। तो इसका डायरेक्ट प्रोडक्ट मैं कमेंट कर रहा हूं, देखता हूं कितने लोग बना पाते हैं। अरे सर हम बना लेंगे, हमको चैलेंज मत करिए। ठीक है जी, करके देख लीजिएगा, आनंद की अनुभूति होगी। मैं तो कह रहा हूँ, अब मैं तो यही चाहूंगा ना नालायक प्राणी कि बन जाए। हाँ तो देखिए ये इसमें और ये इसमें कन्वर्ट होगा, लेकिन सबसे ज्यादा ये बनेगा, तो इसका मतलब ये रिएक्शन केवल फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, सीधा जाएगी, लेकिन बैकवर्ड बहुत कम आएगी, है ना। क्यों? क्योंकि ये देखो ये कैसा बन गया भैया, एरोमेटिक। तो इसलिए यहां पर कहा जाएगा कि जो ये वाला इनॉल है वो बहुत ज्यादा है, तो इसको लिखते हैं परसेंटेज इनॉल कंटेंट बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। यहां कीटो फॉर्म तो इक्विलिब्रियम में बहुत कम मिलेगा, मतलब मैंने एक पात्र लिया, उस पात्र में अगर इसको डाला, मैंने OH नेगेटिव डाला या H plus डाल दिया, तो वो ये ना रह करके इसी में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत स्टेबल चीज है, वो बनना चाहेगा। ठीक है जी, इसलिए कहा जाता है कि ऐसे कंडीशन में जहां पर एरोमेटिसिटी है वहां पर परसेंटेज इनॉल कंटेंट अप्रॉक्स 100% के आसपास पहुंच जाता है। अब एक प्रश्न आता है कि ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है कि कौन सा ऐसा है जो टॉटोमेरिज्म शो नहीं करेगा, सिर्फ इतना है। तो आप देख लीजिए कहां पर नहीं करेगा, यहां देखिए करेगा कैसे, पहले वाले में यहां पर हाइड्रोजन मौजूद, माना ये सी एच थ्री है, लेकिन अगर एक भी हाइड्रोजन है तो इनोलाइज, यहां पर क्या होगा, ये इनोलाइजेबल हाइड्रोजन है, इनॉल बनेंगे। लेकिन यहां पर आइए, ये कार्बन देखिए, ये कार्बन पर तो सी एच थ्री है, इस कार्बन पर भी सी एच थ्री है, इस कार्बन पर हाइड्रोजन तो है, लेकिन ये यहां आ ही नहीं सकता। किसने मना किया, ब्रेट्स रूल में मना किया गया है, तो ये कभी नहीं आ सकता क्योंकि डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो यही है जहां पर टॉटोमेरिज्म आपको नहीं मिलेगा। ये कैसा एग्जाम्पल है, यहां देखो ए सी डी ई, जिसको टाइप करने को दिया था उन्होंने शायद जो है, हम्म, समझ रहे हो ना, यस। अगला देखते हैं परसेंटेज इनॉल कंटेंट। मैं बता चुका हूं कि इसको आप कन्वर्ट करा करके देखेंगे, क्योंकि यहां पर जो इनॉल बन रहा है, देखो हमारे पास दो चीज है, एक तो कीटो फॉर्म है, एक तो कीटो फॉर्म है ये वाला कीटोन वाला सी डबल बॉन्ड ओ वाला, एक हमारे पास इनॉल फॉर्म है ये वाला, और ये जो इनॉल है ये एरोमेटिक है, ये क्या एरोमेटिक है। अगर ये एरोमेटिक है तो ये ही बनना चाहेगा, इक्विलिब्रियम बार बार शिफ्ट करके इधर ही भागना चाहेगा और बहुत ज्यादा भागेगा इधर, तो देखो कीटो कंटेंट रहेगा लेकिन बहुत कम, लेकिन ये बहुत ज्यादा, तो हम कहते हैं कि यहां पर परसेंटेज इनॉल कंटेंट ज्यादा होगा, मतलब ये बहुत ज्यादा बनेगा, करीब करीब 99.9% एग्जैक्टली मैं बताऊं तो 99.8% के आसपास इजीली बन जाता है ये, ठीक है। तो ये बस 0.2% बनता है। तो कोई कहे कि कीटो कंटेंट कितना है यहां पर, तो कहिएगा बहुत कम है। तुमसे ये नहीं पूछेगा ये सब, तुमसे कोई परसेंटेज नहीं पूछेगा, बस तुमसे ये पूछेगा कहां कीटो ज्यादा है, कहां इनॉल ज्यादा है। तो देखो इनॉल में अगर एरोमेटिसिटी का फैक्टर लगा तो वो सबसे ज्यादा बनेगा। तो कोई भी एक स्टेबिलिटी का फैक्टर हो सकता है, चाहे वो एरोमेटिसिटी होगा, चाहे हाइपर Conjugation, चाहे हाइड्रोजन बॉन्डिंग, चाहे रेजोनेंस, इन्हीं में से कुछ हो सकता है। आइए कुछ और चर्चा करते हैं, थोड़ा सा और है देख लेते हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाना वन थ्री डाई कीटोन में, पहले लिखना सीखिए। देखिए अगर यहां पर C double bond C double bond O, एक बीच में कार्बन, इसके बाद सी डबल बॉन्ड ओ और इधर कार्बन इधर कार्बन, देख लीजिए इसको वन थ्री डाई कीटोन मैं बोल रहा हूं, क्यों? क्योंकि वन टू थ्री एक दूसरे से वन थर्ड पोजीशन, मतलब एक वन पे एक थ्री पर, इस तरीके से गिना जाता है वन थ्री डाई कीटोन। अब यहां पे जो हाइड्रोजन है ये वाला, वो क्या है, इनोलाइजेबल हाइड्रोजन है। अच्छा जी, इनोलाइजेबल हाइड्रोजन में किसी एक तरफ बना दीजिए, तो क्या करिए, कार्बन हाइड्रोजन के बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उन इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के आप यहां पर आइए और पाई के दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन पर चले जाएंगे। चले जाएंगे क्या? हाँ सर चले जाएंगे, इसमें क्या बड़ी बात है, इसमें तो कोई बड़ी बात नजर नहीं आ रही मुझे। अरे बोलो रे बालक, क्या होगा? यहां पर डबल बॉन्ड होगा, यहां पर ऑक्सीजन होगा, लेकिन जो ये वाला हाइड्रोजन है वो कहां सवार होगा? ऑक्सीजन के इस हाइड्रोजन पर। तो ये इस तरीके से बन जाएगा। देख लो, देख लो भैया, ये बन जाएगा कि नहीं? सर बन जाएगा। अब एक बात देखो, यहां ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इलेक्ट्रॉन ये अपनी तरफ खींचता है, तो हाइड्रोजन पर डेल प्लस चार्ज, यहां ऑक्सीजन पर तो रहेगा डेल नेगेटिव, तो इनके बीच में क्या होगा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। देखो एक रिंग का फॉर्मेशन और बाकायदे हाइड्रोजन बॉन्डिंग लग रही है। अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहीं बन गई मतलब वो स्टेबिलिटी का फैक्टर है। तो ये है क्या? डबल बॉन्ड पर OH, मतलब ये इनॉल है, ये इनॉल है, तो इनॉल कंटेंट कम आएगा कि ज्यादा? सर ज्यादा आएगा कंटेंट, इनॉल कंटेंट ज्यादा आएगा। पता है क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, तो ये अपने आप बेस के प्रेजेंस में या एसिड के प्रेजेंस में भाग भाग के सामने की तरफ जाएंगे, तो यहां परसेंटेज इनॉल कंटेंट बहुत ज्यादा होगा और ये जो कीटो कंटेंट है मतलब ये है, ये बहुत कम होगा, ये बहुत कम होगा। क्यों? क्योंकि यहां कोई स्टेबिलिटी का खास फैक्टर नहीं है, स्टेबिलिटी का एक फैक्टर यहां पर ज्यादातर दिखाई देता है। ये बहुत काम की बात है, ये पेपर में पूछा जाता है। अगर तुमसे कहे कोई कहे कि मान लो ये मैंने क्या किया हुआ, एक पात्र में एक बीकर में रखा है, मैंने उसमें OH नेगेटिव डाल दिया, तो बताइए एक मिनट के बाद ये क्या बन जाएगा? तो कहिएगा ये बन जाएगा, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द चीज यही होगी। करीब ये जो 75% बनता है और ये 25%, बट रटना नहीं है, केवल इतना जानना है क्योंकि यहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग लग रही है इसलिए इसका इनॉल वाला कंटेंट ज्यादा बन रहा होगा। That's it. One two di ketone की अगर मैं बात करूं, देखो वन टू डाई कीटोन में ये देखो वन टू डाई कीटोन मतलब अगल बगल, तो यहां पे अगर मैं अगर बात करूं तो देखो यहां कैसे देखते हैं, डबल बॉन्ड, एक्चुअली कंपैरिजन आता है साइक्लिक और एसाइक्लिक के बीच में। तो ये साइक्लिक में क्या होता है देखना, क्योंकि साइक्लिक रिंग होती है तो यहां पर देखना ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, यहां पर देखो फाइव मेंबर्ड बाकायदे रिंग बन रही है। कैसे? एक दो तीन चार पांच, फाइव मेंबर्ड रिंग के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, इसका मतलब ये इसमें कन्वर्ट होना चाहेगा, ये इसमें कन्वर्ट होना चाहेगा। लेकिन ये भाई साहब जो है, ये देखो ये साइक्लिक है, ये एसाइक्लिक है, ये साइक्लिक है, ये एसाइक्लिक है। एसाइक्लिक में पता है क्या दिक्कत है, ये अगर ऊपर आ गए तो दिक्कत ये है कि यहां पर लोन पेयर्स हैं, यहां पे भी लोन पेयर है, ये आपस में रिपेल करने लग जाएंगे, इसीलिए ऐसा रोटेट करके, ये यहां रोटेशन पॉसिबल है क्योंकि कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है, यहां रोटेशन पॉसिबल नहीं क्योंकि वो रिंग के अंदर है। ये बात हमने आइसोमेरिज्म में सीखी हुई है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये रोटेशन यहां पॉसिबल है, तो इस तरीके से हम बना देते हैं कि भैया देखो एक्चुअली ये ऊपर नहीं आ सकता, तो देखो भैया ये O और H यहां हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इधर नहीं बनाएंगे, इधर कैसे बनेगा भैया, वहां तो हाइड्रोजन ही नहीं है। अरे यहां कहां हाइड्रोजन है, यहां बनाएंगे आप, ठीक है, यहां हाइड्रोजन है। देखो यहां पर हाइड्रोजन था ना, जैसे देखो ये सी एच थ्री है, तो यहां पर मैंने इनॉल बना दिया, देखो इस पार्ट पे मैंने इनॉल बनाया, इसको कीटोन। अब यहां पर कोई फैक्टर लग ही नहीं रहा है, आप इसको इधर घुमाएंगे तब भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होगी, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग या तो फाइव मेंबर्ड में होती है या तो इस तरीके से सिक्स मेंबर्ड में होती है, तभी वो स्टेबल मानी जाती है। इसलिए अगर कोई पूछे साइक्लिक और एसाइक्लिक में, तो कहिएगा साइक्लिक वाले के अंदर जो इनॉल कंटेंट है वो ज्यादा होता है, साइक्लिक वाले के अंदर इनॉल का कंटेंट ज्यादा होता है इसके रिस्पेक्ट में, यहां इनॉल कंटेंट कम होता है, बस इतना आना चाहिए, ठीक है। आइए अगला देखते हैं क्या है। ये तो आपको कंपेयर करके खुद देखना पड़ेगा भैया, यहां पर क्या लगेगा मैं बना के एक बार बता देता हूं। C H two double bond C O H और एच, इनका इनॉल ये है, इनका इनॉल बना के देखिए C H three C H double bond C O H H. अच्छा, यहां पर आइए, यहां पे तो इससे कोई मतलब नहीं, यहां का जो हाइड्रोजन है वो यूज किया जाएगा। यहां हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन यहां आएगा और इनका इलेक्ट्रॉन यहां आएगा, वो कंफ्यूज करने के लिए ऐसा लिख दिया था, ठीक है जी। आइए देखते हैं, तो ये जो कार्बन है यहाँ क्या होगा, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ये हाइड्रोजन, इस कार्बन पर O और H, यहां पर क्या होगा सी एच थ्री और सी एच थ्री। देख लीजिए सर, एक बात बताइए, यहां कैसे जज करें कि इनॉल कंटेंट किसका ज्यादा होगा? तो सुनिएगा, यहां पर क्या डबल बॉन्ड पर क्या लगे हैं, दो सी एच थ्री ग्रुप, दो सी एच थ्री ग्रुप। अच्छा, इसका मतलब सिक्स अल्फा हाइड्रोजन के थ्रू यहां हाइपर Conjugation लगेगा, हाइपर Conjugation के थ्रू स्टेबल होगा। यहां सिर्फ तीन अल्फा हाइड्रोजन है, देख लीजिए। अरे इस कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन को देखो, बाकी कुछ मत देखो। Carbon double bond carbon alkene के लिए यहां तीन अल्फा हाइड्रोजन का हाइपर Conjugation है, यहां कोई भी हाइपर Conjugation नहीं है। तो ज्यादा स्टेबल कौन, ज्यादा स्टेबल कौन, इनॉल कंटेंट कहां ज्यादा आएगा ये। अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो ये कीटो फॉर्म जल्दी जल्दी अपने आप को इनॉल फॉर्म में बनाएगा, तो यहां पर इसका कंटेंट ज्यादा मिलेगा। ये थोड़ा कम तेजी से आगे आएंगे, ये तो आना बहुत कम चाहेंगे, ठीक है, ये बहुत कम स्टेबल है। तो इस तरीके से आप इसको जज कर सकते हैं। मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए, खुद का ख्याल रखिए और आसपास कोई परेशान दिखे कोई बच्चा तो उसको नॉर्मलाइज करिए, बातचीत करिए कि देख बेटा जिंदगी एक है, इसको भैया जीना है, हार जीत जीत हार ये सब लगी रहती है। Bye bye, take care, love you all.